यहें, देर ना करते हुए, शुरुवात कर रहा हूँ, आज के पहले सीरीज की, सीरीज का पहला प्रश्न, मैंने बताया कि जीयस को 10 पोर्शन में हमारी टीम डिवाइट करती है, और 10 पोर्शन से सवाल बनते हैं, सबसे पहला प्रश्न आपके उत्तर प्रदेश से आ रहा है प्रश्न कहे रहा है उत्तर प्रदेश में सरबाधिक भूमिगत जल को उपियोग करने वाला जिला कौन सा है आगरा सीतापुर मेरट या उन्नाव प्रश्न ध्यान से सुनिए सरबाधिक भूमिगत जल को उपियोग करने वाला जिला कौन सा है उत्तर प्रदेश में चलिए अ और चुन नहीं है शिविकल पारे हैं चलिए इसका अगर सही जबाब हम देखेंगे इसका सही जबाब की अगर बात करें कि उत्तर प्रदेश का वह जिला जो सरवाधिक भूमिगत जल का उपियोग करता है वो जिला आपका होता है आगरा ठीक है बिकल ए जो लोग चुनने हैं वो एकदम राइट हैं आगरा आपका एक ऐसा जिला है जो सबसे ज़्यादा भूमिगत जल का दोहन करता है तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्ण पर दूसरा नमबर प्रश्ण कहरा है साब की तरह टेड़े मेड़े की भाती चलने वाली नदी कौन सी है बताइए जी ए विकल पा रहा है और रेज जेक्षन ए विकल पा रहा है बहुत बढ़ी हां दो नमबर प्रेश्न आप लोग देखचुके हैं यह जबाब आ रहा है विनीज जी बेरी गुड विने जी बहुत अच्छे विकल चुनन्हे सपना जी वी विकल अंबिका मिश्रा जी डे विकल बहुत बढ़ी हैं बहुत अच्छे प्रवेश जी बहुत बढ़ी हैं सक्सी जी चलिए बहुत बढ़ी हैं देखते हैं दो नंबर प्रशन जो लोग विकल चुनने हैं भी होते हैं एकदम सही सारदा नदी ऐसी है आपकी यह नदी आपकी टेड़े मेड़े चलती है लगातार ठीक है ऐसे ऐसे चलती ही इसलिए इसको सांप की तरह चलने वाली नदी भी बोला जाता है प्रदेश से प्रशन है अभ अगला प्रशन है तीसरा तीसरा प्रशन ध्यान से सुनिए कच्छुवा पुनर्वास योजना राज में कब आई थी राज इमनलब उत्तर प्रदेश में कब आया बताओ 1986 से 1987, 1999 से 2000 या 1985 से 85 होना चाहिए और 1986 से 87 मान सकते हैं इन चारों में से चुनिए कौन सा है यहां 85 कर दीजे 85 से 86 ऐसा कर लीजे 85 से 86 चलिए बताइए वही कौन सा विकल्प इसमें सही है कचुवा पुनरवास योजना राज जी में कब आया उत्तर प्रदेश में कब आया B विकल्प अम्भिका जी C विकल्प गुनगुन जी C विकल्प बहुत बढ़ी हां फरीन जी C विकल्प देखते हैं कौन सा ही होता है वही अगर सही जब आप देखें उत्तर प्रदेश राज में कचुवा पुनरवास योजना ये लोग जो बिकल्प चुन है 1986-1987 ये बेकल्प एकदम राइट है 1986-87 की बात है जब राजज में कचुवा पुनरवास योजना आई अच्छा थोड़ा सा ध्यान रखिए ये चीज थोड़ा सा दिमाद से क्यों फिसल जाती है क्योंकि ये एक प्लान के अंतरगत आया था एक प्लान के अंतरगत आया था और उस प्लान का नाम क्या है जानते हैं गंगा एक्षन प्लान ये गंगा एक्षन प्लान के तहत आया था इसलिए ये चीज डायरेक्ट हमारी नेजर में नहीं आती है और कहीं न कहीं हम भूल जाते हैं तो गंगा एक्षन प्लान आया और गंगा एक्षन प्लान के तहत 1986-87 में कच्वा पुनर्वास ही हो जाना क्योंकि कच्वे नदी के किनारे होते हैं उसी के किनारे अंडे देते हर एक चीज़े रहती तो इनको कहीं न कहीं सेटल करना है अगर जो है गंगा की सफाई से रिलेटेड तमाम चीज़े आज तक हैं कुछ हुआ नहीं है आप भी जानते हैं चाल नंबर प्रशन ध्यान से देखिए और फिर जबाब दीजिए और इडिएफ क्या है भाई ये कोई न कोई आपका शंगठन है किस से शणकों के विकास से संबंधित या नाबाड की साहता से गाउं को पक्की सणक को जोड़ ना या विकल्प A और B या फिर इन में से कोई नहीं R.I.D.F अगर फुल फॉर्म आप जानते होंगे तो जरूर कमेंट करेंगे पतिरम जाटो जी आपको भी भाई गर्व का विशय है थलसेना दीवस सभी को भाई मुभारग बहुत-बहुत मुभारग शपना जी सी विकल्प चुन्ने अशोग कुमार द्रवेदी जी सी विकल्प फरिन जी सी शुवं सिंग ए विकल्ब गरिमा जी ए विकल्ब चलिए देखते हैं इसका सही जबाब क्या होगा उपेन सिंग जी सागत है भाई सी विकल्ब से आप आ रहे हैं बहुत बढ़ी हाँ बेरी गोड गुंजा जी गुंजा गुंजन या दो ठीक है आज मुझे ध्यान है कि दो योजना है ठीक है एक बिसेस फंड है इसलिए थोड़ा सा जो है रोड इंवेस्टमेंट करके है डेवलम्मेंट फंड करके तो यह चीजे नावाड की साहता से चलता है यह चीज ध्यान रखिएगा अगला है आपका प्रश्न ग्रेंट जो है ट्रंक रोड बहुत बार पढ हुआ है तो करेंट वो किनकिन राज्जियों से किनकिन जीलों से नहीं गुजरेगा अब ग्रेंट रंक रोड अगर आप सही से देखें हैं उत्तर प्रदेश के परिवाहन को तो जवाब ज़रूर देंगे बताइए चलिए बाचीत बाद में होती रहेगी रामनिवास जी थोड़ा लेट हो गए गोडेवनिंग चलिए जवाब दीजिए ए विकल पा रहा है शोरिभान जी बहुत बढ़ी हाँ बहुत अच्छे मारजन सी अभशेक जी सी विकल चुनने हैं मोना जी आभी श्री विकल गरिमा जी बहुत बढ़ी हाँ चलिए सभी के जवाब आ रहे हैं अगर सही जवाब देखें पांच नंबर का तो पांच नंबर प्रश्ण जो लोग विकल चुनने हैं सी एकदम राइट हैं ठीक है अली गड़ से यह होकर आपका नहीं गुजरत अब करेंड के प्रश्ण जैसे अभी बुंदेल खंड वाला छिव जो है लेन पास हुआ जो इसको सारे लोग रटे बैठे थे कि किस जिले से होकर नहीं गुजरेगा पता चला कि PCR-19 इसको छोड़ दिया तो यह थोड़ी सी चीज़े आपके लिए हटके हो गई आगे बढ प्रश्ण पर छे नंबर प्रश्ण जो है एकोलोजी से संबन्दित है ध्यान दीजिए किसी भी प्रजात के जियों में एक समान जीन के अलग-अलग रूपों का आकलन क्या कहलाता है अनुवानसिक विभित्ता जलिय विभित्ता या पारिश्तिकी विभित्ता या जी ए विकल्प सपना को स्वाहा ये बहुत बढ़ी आंजनी जी सी विकल्प दे रहे हैं जितेन ए विकल्प आप दे रहे हैं बहुत बढ़ी हां बेरी गुड बहुत लोगों दीपक प्रेमी जी थोड़ा लेट हो गए कोई नहीं हैपनिय संकित सिक्से नेट वफरिंग र बार बार ए बता रहे हैं एकदम राइट हैं यह आनुवानसिक बिवित्ता कहलाती है एकोलोजी अगर आप देने जा रहे हो मिशन 2020 ठीक है या UPPCS का आपका BO देने जा रहे हो या UPPCS आप ROAR 2016 देने जा रहे हो तो एकोलोजी एक ऐसा टर्म है ना इसको बहुत अच्छे से क रहे होंगी ना हर दिन लगभग 5 क्वेशन होता है पूरा सेक्षन जो है जैसे 50 प्रशन है इसको 10 अलग-अलग छेत्रों में डिवाइड किया जाता है कुछ भी पढ़ो यहां 8 बजे सामको आओ पूरा रिवाइज करके जाओ ठीक है कुछ भी दिन भर पढ़ो क्या सही द नंबर साथ नंबर थोड़ा सा ध्यान दीजिए प्रशन आपसे ऐसा बोला है कि आकसीजन और नाइट्रोजन गैस लगभग कितने किलोमेटर की उचाई के बाद लुप्त हो जाती है 50 किलोमेटर 20 किलोमेटर 140 किलोमेटर 150 किलोमेटर ध्यान दीजिएगा नहीं तो गलत चलिए भाई इसका जवाब 6 नंबर के बाद 7 नंबर वीक में एक दो बार चलिए हो भी जाएगा कोई दिखकर नहीं है च्रिविकल्ब ए विकल्ब सिएम जी इधर तो समस्या नहीं है नेट की उफर सकता है आपके उफर्व नबर प्रस्णिं अगर शही जवाब देखें तो सही जवाब इसमें क्या होगा शही जवाब इसका होगा 140 किलोमेटर 144 किलोमेटर क्योंकि सिर्फ आक्सिजन आपकी लेकिन नाइट्रोजन काफी दूरी तक पाई जाती है, इसलिए इस चीज को आपको ध्यान रखना है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन की ओर, अगला प्रशन आपका है, आठ नंबर, आठ नंबर आपसे कह रहा है कि भारत देश में लगभग कितने प्रत्सत भाग पर पा आठ नंबर प्रशन का आप लोग जबाब बताएं, शिवम जी, बेरी गुड, ए विकलब आप चुन रहे हैं, मनोर्मा जी, इससे पहले अब आठ नंबर पर आईए, आठ नंबर प्रशन पर अगर सही जबाब इसका देखें, कि क्या होगा, प्रत्वी जो अपना एक तरी यहां मैंने परशन्टेज उठाया है, पादप प्रशातियां कितने प्रतित्सत भाग पर, ठीक है, यह सीज में देखें, तो संपूर्ड, आप यह जानते ही हैं, ठीक है, कि 2.4 जो यह पॉइंट दिया है, यह 2.4 आप जानते हैं, पूरे बेस्व का भारत देश के पास ज चुनिएगा, 6.5 परशन्ट जो है, अगर देखा जाए, तो 6.5 परशन्ट पर यह जीव प्रजातियां हैं, 6.5 परशन्ट पर जीव प्रजातियां हैं, ठीक, और बाकी अगर इसमें देखें, जो 8 परशन्ट पर जो है, क्या है, पादप प्रजातियां पाई जाती हैं, 8 8% पर पादप्रजातिया पाई जाती हैं ये चीज ध्यान रखिएगा ये पूरा का पूरा आपका जितनी लेंड हमारे पास है उस लेंड को डिवाइड करके निकाला गया है थोड़ा सा ये अपने आप में टफ है नो नंबर प्रशन अगले कह रहा है सीती रित्में राजिक में हो गया कोई नहीं दिपक जी सही हो जाएगा ए विकल्ब कलमनाज जी गोड इबनिंग थोड़ा लेट हो गए जीतन जी जो है बफरिंग इधर से तो भाई स्वेड ठीक ठाक है चले इसका जबाब दीजे क्या है भाई नो नंबर प्रशन का अगर सही जबाब हम देखें कि नो नंबर प्रशन का आपका सही जबाब क्या होगा तो नो नंबर प्रशन का सही जबाब आपका होगा विकल्ब बी जिते लोग बी विकल्ब चुनने हैं कि उत्तर पश्मी ज जो तापमान होता है, ये सबसे कम होता है, सीत रित्म के दोरान, ठीक है? क्योंकि जब आप सीत रित्म में दच्छन से नीचे की ऊपर की और आप बढ़ेंगे, तो तापमान धीरे-धीरे क्या होगा? घटता चला ही जाएगा, इस चीज को आपको ध्यान दखना है, नौके ब आकार कैसा है? गोलाकार है आपका, या फिर बेलनाकार है, या अंडाकार है, या लंबवद? बताइए, अगर भारत कमायब सही से देखा होगा आपने, चले बई, बहुत जबाब आ चुके हैं, अब इसका अगर हम सही जबाब देखें, कि इस प्राश्चन का सही जबाब क्या है? बी विकल पा रहा है, बहुत बड़ी हैं, नेटवर्क गिरर, समर जी, अज आप कई दिन बात देखें, हाँ कुछ इशू लग रहा है, थोड़ा सा नेटवर्क हो सकता है, आपको उधर इशू हो, लेकिन इधर स्पीट सही आ रही है अभी, बी विकल पा रहा है, चले दस नंबर प्रशन का अगर सही जबाब देखें, तो दस नंबर प्रशन का सही जबाब आपका विकल डी जो लोग चुनने हैं, लंबवत, ये एकदम राइट होगा, ठीक, क्योंकि उत्तर प्रदेश का आकार जो है, ये आपका लंबवत है, लॉंगी टीडिनल एक तरीके से ह तो इसलिए दस नंबर का जबाब आपका डी विकल फोगा, आगे बढ़ते हैं, ग्यारा नंबर प्रशन पर, ग्यारा नंबर प्रशन आप लोग ध्यान से देखें, कहरा है, नागरिक शैवागिता मंज, माई जीयोबी पर पंजी कृत, उप्वियोग करताओं की संख्या क अहां तक पहुँच गई है, जो माई जीयोबी एप है, इस पर कितने लोगों ने आज तक रेजिस्टर किया है, ए विकल फोग पर जो है कितने लोग, केतकी जी बहुत बढ़िया, वन करोर, ये करेंट से संबंधित प्रशन आपके आने लगे हैं, अब, श्रेया जी, ए विकल जो नहीं, बहुत बढ़िया, मनोर्मबा जी, वी विकल फरींजी, सी, बी जवाब आ रहा है, चले इसका सही जवाब देखते हैं, कि माई जीयोबी एप, जो है, इस पर कितने लोगों ने रेजिस्टर किया है, तो इस पर लोगों की जो संख्या है, नितिन जी, ए विकल ए आ रहा है, चले बहुत बढ़िया, ग्यारा नमबर प्रस्चन का सही जवाब होगा, जो लोग विकल C को राइट बता रहे है, एक करोण कमेंट कर रहे हैं, एकदम सही हैं, आप लोग करेंट अच्छा पढ़ रहे हैं, और करेंट अगर आप UPPSC में बढ़ना है, त उसको ज़रूर आप जो है, नोटिफाई हो, ग्यारा के बाद 12 नमबर प्रस्चन है, 12 नमबर आपसे कहरा है, भारती वाईशेना का कौन सा बिमान 27 दिसंबर 2019 को सेवानिवर्थ हो गया, पढ़ा होगा ना करेंट में, बताइए, मिक 21, मिक 29, मिराज 2000, मिक 27, कौन सा बिमान है, जो सेवानिवर्थ हुआ, सूचित किया जाएगा, कल साम में बता दूंगा, सियोम जी, कित की जी, मिक 27, बहुत बढ़ी हाँ, बी विकल पौधेश जी, ए विकल पारा है, सियोम जी आपका, भाई 12 नमबर प्रस्चन का जबाब दीजिए, रितिका जी, थोड़ा लेठ है, बी विकल बहुत बढ़ी हाँ, संपना जी, डी, शुरभान जी, सी विकल अरपिज सिंग जी, गूड इबनिंग, स्वागत है भाई, चलिए अब प्रस्चनों पर आजाईए, बारा का जबाब दीजिए, मनोर्मा जी, डी विकल बिनिज जी, डी, गुंजा जी, डी वि रिटायर कर दिया गया, इसमें क्या हो रहा था, लगातार कई पाइलेट सहीद हुए हैं, इसमें जो होता था, कि जैसे ही उडान भढ़ने के दौरान, ये बीमान बहुत जादा दोरगणा ग्रस्ट होने लगे थे, और कई पाइलेट अपनी जो है, इस हाथसे में जान गम बैठे, तो इसलिए इसको जो है रिटायर कर दिया गया, मिक 27 बहुत दिन से खामिया थी, रिटायर इसलिए नहीं हो रहा था, क्योंकि इसको जो उपनाम दिया गया है, ये कारगिल इद्ध का नायक बोला जाता है, कारगिल में विजय दिलाने में सबसे बड़ी भूमिका मिक 27 की रही है, इसलिए इसको रिटायर नहीं किया जा रहा था, आगे बढ़ते हैं तेरा नंबर प्रश्न पर, तेरा नंबर प्रश्न ध्यान से देखिए, सईक्त राष्ट द्वारा हाल ही में किसे दसक में बेसुकी सबसे प्रशिद की सोरी बताया गया, दसक में मेटा थन्बर्ण, मलाला इश्वजई, मारले डियाज, या क्रिष्टीना अरगटेन, चलिए इसका सही जबाब दीजिए, सही पतराष्ट ने ये घोश्रा की है, कौन है वो बेड़, बहुत बढ़ी हां केतकी जी, शुरिभान जी विकल्बी, मलाला इश्वजई आ रहा ह है, बहुत बढ़ी हां, निधी जी, कल आप परशों गायब थी, कल भी नहीं देखी हैं, नितिल पांडे जी, ये विकल्ब बहुत बढ़ी हां, बेरी गुड, मलाला इश्वजई जी, बहुत बढ़ी हां, रवीन कुमार जी, चलिए देखते हैं, इसका सही जबाब क्या है तेरा नमबर प्रश्ण का, सही जबाब अगर हम ध्यान दे हैं, तो सही जबाब इसका विकल्ब बी जो लोग चुनने हैं, वो एकदम राइट है, मलाला इसुब जई, दसक की जो है रही हैं, सबसे ज़्यादा जो है, फेमस की सूरी, अगर मान लीजिए हाल ही में कहा थन जो है, बर्ग रही, क्योंकि इसने जो है, जब आपका क्लाइमेट चेंज को लेकर बहुत जो है, एक तरीके से भासर दिया था, और काफी इसका भासर बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था, उस दोरान, आगे बढ़ते हैं, तेरा का बाद 14 नमबर प्रश्ण है, 14 नमबर दीजिए, मैच के प्रेमी है, तो बेल आइकोन पुश कर लीजिए, निधी जी, तभी नोटिफिकेशन पता चलेगा, लेकिन हर दिन 8 बजे आपको पहुँच जाना है, ठीक है, कई भी रोंगा, तो लाइक भी पूरी कोशिस होती है, गरिमा जी बेविकल्ब बहुत अब ये चुनने, ये एकदम सही है, साउथ अफरीका के ये आपके खिलाडी है, वर्नर, फिलेंडर, इन्होंने हाली में क्रिकट से, अंतरराश्टी क्रिकट से सन्यास लेने की घोश्टा की है, आप देखते हैं, करेंड में उन्हीं खिलाडीों को उठाता है, जिनका नाम पर सो किशानों को 1000 वीबाक्स बित्रित किया है, सो किशानों को 1000 वीबाक्स बित्रित किया, चंदीगड में, कुलकाता में, लुधियाना में, अगरतला में, चलिए भाई, जबाब दीजे इसका, बहुत बढ़िया, गोड इबनिंग केदार जी, थोड़ा लेट हो गए, आप 27 मिनेट, कोई दिकर नहीं मनुर्मा जी, चलिए मिस्ठाकुर, जबाब दीजे, सपना जी, सी वीकल्ब, नितिन पांडे जी, सी वीकल्ब, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, डी, शबराती खुल्ब, जी, बहिरी गोड सी वीकल्ब आप चुन्ने है, पंदरा नंबर का सही जबाब अगर देखें, तो वीकल्ब डी, जो लोग चुन्ने है, एकदम सही है, अगर तला में यह हुआ था, अगर तला में क्या किया है, कि खादी ग्रामदोग आयोग ने, सो किशानों को 1000 वी बाक्स बित्रित किया है इसलिए ये थोड़ा सा आपका important बनता है अगला है 16 नंबर चलिए बताईए भाई उत्पत की द्रिष्टी से निम्न परब स्रेणियों में सबसे नविंतम कौन है भुगुल में हम आ चुके हैं अजंता स्रेणी, पाक्ष कुंडा स्रेणी, कैमूर स्रेणी या पठकोई स्रेणिया कौन सी स्रेणी उत्पत की द्रिष्टी से सबसे नमेंतम है चलिए भाई जबाब दीजिए सुभम जी वी बिकल बहुत बढ़ी हां स्रेया जी सी मनुर्मा जी शी हो सकता है स्युम जी दिक्कत आ रही हो मैं मानता हूँ कैमूर चलिए भाई देखते हैं इसका सही जबाब क्या है शुरिभान जी ये विकल चुन्ने प्रदीब जी बी विकल पा रहा है बहुत बढ़ी हां नितिन जी बी विकल गरिमा जी शी विकल पा इसका सही जबाब देखें 16 नमबर प्रश्ण का 16 नमबर प्रश्ण का जो सही जबाब होगा न ये जबाब एकदम इसका राइट है पटकोई जो स्रेंडिया है ये उत्पत्य की द्रिष्ण से सबसे नमिंतम है इन चारों में ठीक है क्योंकि इसका निर्माड जो है ये जो पटकोई आपकी स्रेंडिया है इसका निर्माड अगर देखें तो इसका काल ला है टर्शेरी का इसका जो काल ला है ये टर्शेरी युग में इसका निर्माड हुआ था अगर से सभी को देखें ठीक तो सभी की सभी ये दच्छेण और मत इभारत में हैं इसलिए ये चीजे आपकी सबसे पुरानी होती और सबसे नमींतम आपकी पटकोई स्रेडी होती है इन चारो विकल्ब में 16 नमबर प्रश्ण में बढ़ते हैं 17 नमबर 17 नमबर आपसे कह रहा है कि निमलिक्षित इग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है इस शीज को ध्यान रखेगा इधर परबत दर्रे दिये इधर राज दिया है पहला बोला सिपकीला हिमांचल प्रदेश बामडीला और अंचल प करिए शी विकल परपेजी बहुत बढ़ी हां शी सी एक तरफ से सी आ रहा है क्या बात है बहुत बढ़ी हां देखते हैं 17 नमबर का अगर जब आप देखें तो जित्ते लोग इसमें अभी सी बाले भी बहुत लोग कमेंट कर रहे हैं तो इसमें कहीं कौन सा जबाब सही हो होगा अन्य लोगों के भी कमेंट आ रहे हैं बहुत बढ़ियां सारे लोग वही कमेंट करते रहे हैं देखते हैं कितने लोग आपके परबत माला सहीं पढ़ रहे हैं बहुत बढ़ियां सारे लोगों के जबाब आ रहे हैं तो 17 नमबर अगर प्रश्ण का हम सही जब आ रहे हैं तो 17 नमबर का जो लोग बिकलब C चुनने एकदम राइट हैं नाथुला यहां दिया है मेघालया तो जाहिर सी बात है धिमाग सभी का गूम गया होगा कि नाथुला आपका हिमाले में नहीं पढ़ता है इसलिए यह आपका किस राजी का दर्रा है यह आपका सिक्किम राजी का दर्रा है नाथुला जो है सिक्किम राजी का दर्रा है तो सारे लोग इसलिए फटा-फट C पर उतर आए अठारे नमबर प्रश्ण आपके सामने ध्यान दीजिए कौन सा मेगाले पठार का अंस नहीं है भूमन पहाडियां गारू पहाडियां खासी पहाडियां जैनतिया बहुत ध्यान से पढ़ा होगा तो आप इसका जबाब देंगे बहुत बढ़ी हाँ दिब्बया जी स्वाग आपके हैं स्वागत है अब इकल पा रहा है अब इकल पा रहा है श्रेया जीव बेरी गुड बहुत अच्छे जबाब आ रहे हैं एक बहुत बढ़ी हां केतकी जी चलिए देखते हैं बाई अठारा नंबर प्रश्ण का अगर सही जबाब देखें तो अठारा नंबर का जो लोग एक बिकल चुन हैं एकदम राइट हैं मेघाले पठार जो है उसका भाग भुवन पाहडिया नहीं पड़ती है ठीक है यह भुवन पाहडिया जो है जब आप जाओगे यहां पर क्या करता है मीजो हिल्स जब आप मीजो हिल्स में जाएंगे तो मीजो हिल्स का एक पा पहाडियों में, तो ये मीजो हिल्स की, क्योंकि इस पहाडियों से अभी 2019 देखिए, उसमें भी सवाल था, इसलिए थोड़ा सा ये जो आपका पोर्षन है, इंपॉर्डेंट बनता है, 18 के बाद 19 नंबर, चलिए बताइए बाई, निमलेखित में कौन साईगों सुमेलिद न नहीं है, सही जबाब आप लोग दीजिए, इनमल से, चलिए बताइए भाई, फड़ा फड़ जबाब आने शाहिए, बिकल्प D को राइड बता रहे हैं, यहां सिक्किम में दे रखा है तिबबती, जबकि सिक्किम राजी की अगर आप मुख्य भासा देखोगे न, तो सिक्किम में आपको नेपाली मिलेगी, ठीक, नेपाली के साथ साथ दूसरी इसकी एक भाशा होती है भूटिया, ठीक, औ सुमेलिद हैं, अगला है आपका 20 नंबर प्रश्ण, 20 नंबर फिर से वहीं चीज़े हैं, सुमेलिद नहीं है, शेरपा, नेपाल, थारू, उत्तराखन, टोडा, दच्छन भारत, जुलू, ओडिशा, अब यह क्या चीज़े दी हैं, यह मैं कमेंड नहीं करूँगा, कि देखा, इधर राज जी लिखे, आप लोग समझदार हैं, चलिए बताइए, राजे जी एकदम अच्छे हैं, बहुत-बहुत स्वागत है, चलिए भाई आजाईए, नितिन जी ये विकल्ब, शबराती जी डी विकल्ब आप दे रहे हैं, बहुत बढ़िया, और पिद बिकल्ब डी को चुल्ब हैं, ये डी वाले एकदम राइट हैं, यहीं आपका सुमेलिन नहीं है, जुलू ये देखो, इधर जो लिखा हैं ये एक तरीके से जंजातियां लिखी हैं, इधर राज जी लिखें एक तरीके से, सेरपा नेपाल में पाई जाती, थारू जुलू ओडिशा में नहीं, जुलू ये जब आप जाओगे साउथ अफरीका, ये वहां की जंजाती है, जुलू जो है ये साउथ अफरीका की जंजाती है, इसलिए ये आपका युगम गलत है, बाकी आपके सारे युगम सही हैं, आगे बढ़ते हैं 21 नमबर प्रश्म, 21 और प्रश्म आपसे कहह रा है कि भारत में यलूंग जंगबो नधी को किस नाम से जाना जाता है, गंगा नदे के नम से, सिंधो नदी, ब्रह्मपूतर नदी, महा नदी, बताईए, भारत में यलूंग जंगबो नदी किसको कहते हैं? निधी जी आपने 21-3 विकल्ब चुना है C विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ शिवाकान जी C विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ बहुत अच्छे I think C देखते हैं भाई भोजपुरी सर C विकल्ब पारा है ब्रह्मपुत्रा very good very good देखते हैं किश नमबर प्रशन का जो लोग C विकल्ब चुनने 100% right होते हैं ब्रह्मपुत्रा को भारत में वह मलब भारत में तो इस निधी को ब्रह्मपुत्रे नाम से हम जानते ही जानते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर 22 नंबर प्रश्ण आपके स्क्रीन पर है कैरा कयाल क्या है ठीक है कयाल तराई मैदान को बोलते हैं गंगा डेल्टा को बोलते हैं धकन पठार की रेगड है या फिर आपकी केरल के लाइगून है किसको क्याल बोलते हैं बताइए क्याल से सम्मधि इस बार भी प्रशन था ठीक है question team मेनत करती है हर जगे से होते हैं आपके डी विकल बार है बहुत बढ़ी हाँ डी विकल बेरी गुड अंजनी जी डी विकल चली देखते हैं सही जबाब क्या है क्याल का अगर सही विकल देखें तो जो लोग डी विकल चुनते हैं एकदम राइट होते हैं भाई क्याल के लैगूनों को बोलते हैं ठीक है केरल के लैगून जीलो को क्याल नाम दिया गया है और केरल पर आप जाओगे तो बहुत सारे लाइगून मिलेंगे जैसे आप एक नाम सुना है ना पुन्नानाद कयाल ये वहां के लाइगून है एक नाम अगर मैं और बता हूँ तो ये पढ़ता है वो अश्टमूदी यहां केरला में पढ़ती है अश्टमूदी कयाल अगर औ और देखा जाए तो एक वो बेंबानाद से इस बार प्रश्ण था ठीक बेंबानाद ये सब केरला के हैं इस बार इससे प्रश्ण था केरला के इंसे मनलब कयालों से इसलिए थोड़ा सा मैंने चुना तेइस नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर जूट का पता लगाने वाला यकोंतर किस नाम से जाना जाता है पॉलिग्राफ या पॉलिग्राफ पाइरोमीटर गाइरो इसको प्यमोग्राफ कौन साफ़ा इब भाई बताइए नमसकार विकास जी ठीक है लेगून बताए तो एजीले जो होती उनको लेगून बोलते नहीं लेगून और सीलो में खास सही जवाब तेश नंबर प्रशन का अगर सही जवाब की बात करूं तो विकल्ब ए जो लोग चुनने पॉलिग्राफ ये एकदम राइट है जूट का पता लगाने वाले जो यंत्र है इसको पॉलिग्राफ बोलते हैं कुछ लोग ऐसे हैं उनमें तो ये यंत्रकाम ही नहीं करता है आगे बढ़ते हैं 24 नंबर पर ठीक है 24 नंबर प्रशन क्या बोला है पानी से भरी डाट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी क्योंकि जमने पर बोतल सिकोरती है जमने पर जल का आयतन घट जाता है जमने पर 24 नंबर शी विखल्ब बहुत बढ़ी यहाँ भ brighter वरी गुड देखते हैं सही जबाब इसका क्या है सही जबाब 24 नंबर परशन की बात करें तो जिते लोग विखल्ब सी चुनने हैं बहुत अच्छे हैं वाई साइंस जगत आप लोगों का बड़ा सहीयोग कर रहा है और पढ़ते भी रही है क्योंकि 28-30 प्रशन तो साइंस से आता ही है बस आप जो है अपना साइंस साइंस इंटेक पोर्शन भी अच्छा कर लीजेगा एक जम जाने से पहले यानि करेंट पोर्शन में साइंस इंटेक देख लीजेगा तो यह चीज़ें आपकी और बहतर हो जाएंगी वहाँ पर क्योंकि जब बोतल पानी से भरी है अगर बोतल जब जमेगी जाहिर सी बात है 0 degree centigrade पर पानी जमेगा तो जब बर्प बनेगा तो जल का आयतन बढ़ जाएगा ठीक और इसलिए क्या होगा कि यह चीज़ें अब यहां से इस question को आप जानते हो कच्छा 10 की किताब उसमें आपको यह question कम से कम 5 तरीके से मोड़ के इसको पूछा जा सकता है UPPCS कहीं से भी इ में कौन उत्तर दाई है कालसियम और मैंगनीशियम के क्लोराइड सब्सक्रेज वी बोला कैल्सियम और बाई करभोनेंड जी बोला इस सिलवर पोटैसियम के क्लोराइड सइस जबाबर दें अस्त्य कंठोड़ता किसकी वज़े से आती हैं इंधि को त पर क्ये दोरा क्या है अम्बिका जी मैं बिल्कुल कोसिस करूँगा आज हो सकता है यह दिक्कत आ गई हो फिर से ठीक है गरिमा जी यह विकल्ब बहुत बढ़ी हैं चलिए सही जबाब देखते हैं 26 नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है फोटोग्राफी में उप्योगी तक तो कौन सा है सिल्वर नाइट्रेड, सिल्वर ब्रोमाइड, सल्फियूरिक एसिड या साइट्रिक एसिड कौन सा इसमें जवाब सही है बताएं B विकल पा रहा है 26 नमबर प्रश्ण का सही जबाब बताईएं B विकल बेरी गुड इंद्रे जी, इंसेन जी, B विकल बेरी गुड चलिए बएई शही विकल देखते हैं, इसका सही विकल क्या है आपका, A आ रहा है कई लोगों के 26 नमबर प्रश्ण का जो लोग विकल बीच उनने एकदम राइट है silver bromide इसका प्रियोग फोटोग्राफी में किया जाता है ठीक है जब फोटोग्राफी plate विक्सित की जाती है उसमें क्या करते है उसको एक घ्रोल में डालते है एक आपका solution होता है उसमें डाल देते है photographic plate को और जब तक silver आपका bromide घुल नहीं जाता सही से ठीक तब तक उसमें इसको डाले रखते हैं आगे बढ़ते हैं अगला है 27 नंबर प्रश्ण ध्यान से पढ़िए फिर जबाब दीजिए निमलेखित में से कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसी लंबी अवत तक रह सक कान जी बहुत अच्छे भाई सभी के जबाब आ रहे हैं कोई दिक्कर नहीं है गोड इबनिंग भाई याशु जी थोड़ा लेठ है चले इसका सही जबाब देखते हैं कि आखिर क्या है 27 नंबर प्रश्ण का जो लोग विकल डी को राइट बता रहा है एकदम 100 प्रशंट सही है कंगारू चुहा ये एक आपकी ऐसी प्रजाती है जो बिना पानी पिये सबसे लंबी अवद तक जीवित रहती है ठीक है इसलिए इसको जो है अब विशेश इसकी खोज हुई है कंगारू चुहे को अभी तक हम लोग उट को जानते थे ठीक है लेकिन कंगारू चुह है एक ऐसा प्राड़ी है जो आपका सबसे लंबा जीवन जीता है बिना पानी पिये क्योंकि इसका उत्सरजन तंत्र जो है ये बहुत ही ज्यादा बेटर है निद्रा रोग किस नाम जो है निद्रा रोग नामक बीमारी होती है किसके कारण बताओ विटामिन ए की कमी से सरी इसका सही जवाब देखते हैं भाई है क्या डी विकल पा रहा है 28 नंबर प्रश्ण का सही जवाब देखें तो विकल डी जो लोग चुन है प्रिपैनो सुमा नामक एक कोस्की जीव से यह बीमारी निद्रा रोग हो जाती है इस चीज को ध्यान रखेगा कहीं ऐसी समस्य आ पीस इंटरनेशनल का मुख्याल है कहाँ इस सित है एमस्ट्राडम में, कैनवरा में, इउटावा में या नागा साकी में ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्याल है कहा हैं बिल्कुल सपना जी डेविकल पा रहा है अरे भोजपुरी शर भाई आप अपना नाम बता दीजिए कृष्ण गोपाल जी इत्ते दिनों बाद एविकल चलिए देख गए हैं लेकिन आट बजे हर दिन आईए इसका सही जबाब देख्ते हैं प्रदीव जी बहुत जादा लेट हो गए गोडविं को डिपनिंग परिस्तिस की निशे या जिसको निचे बोलते हैं हिंडी में याला बोला जाता है कि संकलपना को किसने प्रत्पादित किया था ग्रीनल ने डार्बिन ने एपी ओडम ने या अर्नीज ने पारिश्त की निशे या पारिश्त की निचे कि संकलपना को किसने जो है सबसे पहले बताया निदी जी network problem हो रही है चलिए बिल्कुल मैं कोसिस करूँगा कि जो है कल से ऐसी समस्य आपको बिल्कुल ना आए 34 D विकल पा रहा है बहुत बड़ी हाँ शम्यार जी बहुत अच्छे भोजपूरी शहर C विकल ओडम चलिए देखते हैं भाई 30 नमबर का 30 नमबर का जो लोग विकल्प ए चुन ने ग्रीनल ठीक यह सबसे बेस्ट आपका विकल्प है क्योंकि ग्रीनल ने 1917 की बात है 1917 की बात है ठीक जब जोशप ग्रीनल ने एक वो प्रस्तूत किया था अपना पूरा का पूरा एक संकल्पना दी थी जिसमें इन्होंने कहा था कि इसे पारिस्तिकी निशे को इन्होंने परिभासित किया था सूच्म आवास से पारिस्तिकी निशे को इन्हों ने सूच मा आवाज से परिभासित किया था तो ये चीज आपको ध्यान रखने है आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर 31 नंबर आपके सामने है 31 नंबर ध्यान दीजिए भारतिय संसद्वारा जय विवित्ता अधिनियम कब पारित किया गया मई 2000 में, दिसंबर 2002 में, जन्वरी 2004 में या अक्टूबर 2008 में भारतिय संसद्वारा जय विवित्ता अधिनियम गर्मा जीब, बिल्कुल श्यूरमन जीब, चलिए भाई नाम जान गया हूँ कल से बिल्कुल ऐसा जो है नहीं होगा आज जैसे कई लोग कमेंट कर रहे कि हां नेटवर्ग प्रॉब्लम है कोई दिक्कर नहीं ठाकुर जी लगे रहे ये बोजपुरी सर्शी विकल अचा रमन जी चली भाई शिवरामन आपका नाम है 31 आ रहा है जबाब 31 का सही जबाब देखें तो विकल बी जो है एकडम राइट है दिसंबर 2002 की बात है ठीक और वो भी अगर सही देखा जाए तो 11 दिसंबर 2002 की बात थी जब संसन ने जय विवित्ता अधिनियम आपका पारित किया था 11 दिसंबर 2002 आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर अगला प्रश्ण है 32 नंबर 32 नंबर आपसे कहे रहा है कि निमलिखित में से भारत के निमलिखित पारिष्ट की छित्रों में कौन सा सही जो है सुमेलिद नहीं है इधर ये पूरे के पूरे आपके प्रदेश एक तरीके से दिये हैं इधर उधर जो है इस साइडिन में उनमें पाई जाने वाली विशेश तरीके की आपकी प्रजातिया हैं यह वहाँ पर अस्थल में जो कुछ हो गता है 32C, very good, केदार जी, जया जी, सी विकल चुन नहीं, शमर जी, सी, बहुत बढ़ी हाँ प्रिवस्क्रेशन आप जो है थोड़ा लेट मिले हमेश, जया जी, सी विकल देखते हैं बाई, सही जबाब क्या है तो यहाँ आपको सबसे ज़्यादा मिलेंगे सुस्क सदाबाहार बन, पूरवी दखन पठार में सुस्क सदाबाहार बन आपके सबसे ज़्यादा पाये जाते हैं इसलिए ये विकल्प आपका राइड नहीं होगा, यहां आद्र बन नहीं, सुस्क सदावाहार बन पाये जाए जाए जीज को आप ध्यान रखिएगा आगे बढ़ते हैं, 33 नंबर प्रशन आपके सामने है, कह रहा है, 33 नंबर निमलिखित इगमों में से कौन सा एक इगमों सुमेली नहीं है, पहला बोला बायो स्फियर रिजर्ब, एड़ड स्वियेस, बी बोला एको सिस्टम, ADP कंडोल, सी बोला एकोलाजी, AG टांसले, डी ब कलमन जी, C विकल्प आ रहा है, कलमना जी, C विकल्प, very good, सरद जी, थोड़ा देर से दिख रहा है, D विकल्प है, केदार जी, बहुत बढ़ी है, 33 नंबर का विकल्प जो लोग A बता रहा है, एक दमराइट है, बायो स्फियर रिजर्ब इधर दे रहा है, एड़ड स्वि इस ने किया था, बाकी जो आपके दिये हैं, ये अपने आप में कोई भी विकल्प सुमेलित नहीं है, 33 के बाद 34 नंबर देखिए, हिस्ट्री के प्रशन आपकी स्क्रीन पर आने लगे हैं, पुस्तक कथा सर्था सागर किस ने लिखी, शोमेशर थर्ड ने, कलहर ने, प्र श्रेया जी, बे विकल्प बहुत बढ़ी हां, उदय जी, चलिए भाई, सही जबाब देखते हैं, 34 नंबर प्रशन का, अगर कथा सर्था सागर की बात करें, तो के रचाईता है, सोम्देव, विकल्प D राइट होगा, इस शीज को ध्यान रखें, कथा सर्था सागर को सोम विकल्प आपका राइट है, 35 नंबर प्रशन, ध्यान दीजिए, जबाब दीजिए, बोला है, एनालेक्टेस, एनालेक्टेस, पवित्र ग्रंथ है, किसका, सिंतो धर्म का, या सिंतो बोलते हैं, ताओ वाद, या दाओ धर्म का, कन्फियूसियस वाद का, या यहोदी, जि का पवित्र ग्रंथ है, बताइए भाई, 35 टू, C, A, विकल्प, इंशेन मोरेया जी, B, विकल्प, रवीन जी, C, विकल्प, चले भाई, देखते हैं, जबाब क्या सही है, जया जी, बहुत बढ़ी हाँ, B, विकल्प आरा, अमित पाठक जी, पहली बार देख रहा हैं जबाब क्या है, 35 नंबर का अगर सही जबाब देखें, तो एनलेक्टस को बोला है, यह किसका आपका पवित्र गरंथ है, कन्फूसियस बाद, जो कन्फूसियस को मानने वाले हैं, यह उनका पवित्र गरंथ माना जाता है, एनलेक्टस, इस शीज को ध्यान लखें, आगे पंडिता रमाबाई, दयानन सरस्वती, महादेव गोविंद रानाडे, ठीक, अब निवेशिक भारत में, यानि जब अंग्रेजों का सासन था, भारतिये विध्वाओं के लिए सार्दा सदन स्कूल, किसने अस्थापित किया, जबाब दीजे भाई, बहुत बड़ी हाँ, शिवयारमन जी, बहुत बड़ी हाँ, बीरा हैपवी, चलिए भई, देखते हैं, इसका विकल्ब क्या सही है, बी विकल्ब पार है, देखता लोगों के, 36 नंबर प्रशन का सही जवाब आपका होगा, जो लोग विकल्ब बी को राइट बता रहा है, एक दम सही है, पंडित में बिध्वाओं के लिए, भारतिये बिध्वाओं के लिए, क्या किया था, जो है, सार्दा सदन स्कूल की अस्थापना की थी, आगे बढ़ते हैं, 37 नंबर प्रशन, 37 नंबर आपसे बोला, 1877 के इंपीरियल दबाव में, हाथ से काटी वी, खादी के कपड़े पहन कर, ठ तिलग, विपिन चंदरपाल, जी भी जोसी, चलिए सही जबाब बताएं इन में से, समर जी बहुत बढ़िया, ए बिकल्प आपने चुना है, शिवाकान जी, ए बिकल्प, डाक्टर सुर जी, सुल्तान पुर भाई, बहुत बढ़िया, थोड़ा लेट हैं, लेकिन स्वाग अगर सही जबाब देखें, तो जो लोग डी बिकल्प को चुनना है, ये राइट है, जी बी जोसी की बात करें, ठीक, पूर्णा सार्वजनिक सभा हुई थी ना, पूर्णा सार्वजनिक सभा, काफी फेमस हैं, इसमें हुआ क्या था, कि वासदयो जोसी, ये जी बी जोसी की बात है, ठीक, वहाँ पर जब ये गए, तो इंपीरियल दर्बार में हाज से काटी हुई खादी का पजामा पहन कर गए थे, ठीक, खादी का पजामा पहन कर गए थे, इस चीज को ध्यान रखिए, चलिए आगे बढ़ते हैं, अच्छा, यहाँ गड़ेश वासदयो जोस प्रशन है, 38 नमबर प्रशन आप से कह रहा है कि भारत में प्रांतिये स्वायत्ता सुरू की गई थी, पहला भारतिये परिश्टत अधनियां 1909 द्वारा, बी बिकल्प कह रहा है भारतिये सरकार अधनियां 1909 द्वारा, शी बिकल्प आप से कह रहा है भारतिये स्वायत्त कब आई चलो बताओ भई जबाब दीजे भई विकाजी आपने कुछ कमेंट किया बहुत बढ़ी हाँ ठीक है मैंड अच्छा चल रहा है अच्छा लगता है वाई कि आप लोग जो है जबाब अच्छे दे रहे हैं बहुत बढ़ी हाँ सब्राती जी सी विकल पा रहा है देख गई थी प्रांतों के सासनांत कर पूर्ण उत्तरदाई सरकार यहां बनाने की बात हुई थी ठीक हर एक चीजें आई लेकिन कुछ भी जो है सही से नहीं हो पाया आगे बढ़ते हैं 49 नंबर प्रश्ण बहुत ध्यान से जबाब दीजिए बाल गंगा धर तिलक किसे अपना राजनीतिक गुरु कहते थे श्वामी विवेकानन को राम मोहन राय को फिर आपका जो है रिशित घोस को डी बिकल्फ है आपका दादा भाई नौरो जी को किसको बाल गंगा धर तिलक अपना राजनीतिक गुरु मानते थे चलिए जबाब यहां सिसिर घोस होना चाहिए र जी डी विकल्फ, जया जी सी विकल्फ पा रहा है अरपिजी, अरपिजी आपका नाम मैंने ले लिया भाई, केदर जी डी विकल्फ चुनने, बहुत बढ़ी हां, बहुत अच्छे जबाब आ रहे है सभी से, चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है, सोरिभान जी सी विक चालिश नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, कह रहा है कि भारत में कैबिनेंट विशन किस लिए भेजा गया था, एक राष्टी सरकार की अस्थापना के लिए, बीबिकल्फ कह रहा है सक्ति के अंतरण के लिए, संभैधानिक व्योस्था निशित करने के लिए, सी कह रहा ह भारत को आजादी देने से इंकार करने के लिए, कैबिनेट विशन भारत में किस के लिए आया? बैधानिक ब्यवस्था निश्चित करने के लिए कैबिनेट मार्ज जो है कैबिनेट इस्टन भारत में 24 मार्ज को पहुचा था ये डेट भी धियान रखिएगा आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर 41 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर किसी दी ही अवध के लिए देश की राष्टि ये आए एकौनमी से संबंदित प्रशन आपकी स्क्रीन पर पहला बोला नागिर कोद दोरा उत्पादित वस्थूँ और सेवाओं के कुलि मोलिक के बराबर होगी बी कह रहा है कुछ भोग और निवेस बे के योग के बराबर होगी सी कह रहा है सभी वेक्तियों की व्यक्तिक आय के योग के बराबर होगी D कह रहा है उत्पादित अंतिम वस्तुआं और सेवाओं के मौद्रिक मोली के बराबर होगी बताईए नेशनल इंकम क्या है दिये गए प्रशनों से आप बताएं बिरेंज सिंग जी B विकल्ब बहुत बढ़ियां अनूब निर्मल जी A विकल्ब बाग चुनने है C विकल्ब बार है जितन जी D विकल्ब थोड़ा लेट दिखाई दिये में चले सही जबाब देखते हैं इसका क्या है तो 41 नमबर प्रशन का जो लोग जबाब आपका A विकल्ब चुनने है एकदम सही है नागरिक को द्वारा जितना प्रोड़क्ट जो है निकाला जाता है जितनी वस्त में उत्पादित होती है और जितनी सर्विसेज होती है इन सभी का टोटल जो है वैलू देखा जाता है फिर उसे नेंशनल इंकम में सामिल किया जाता है 22 नंबर प्रशन आपके इस screan पर 22 नंबर आपसे कह़ए आर्थिक विकास सुगमेत होता है किस से अवसफीत के साथ इसफीत के साथ इस्टैक प्लेशन के साथ अती स्फीत के साथ सही जबाब बताई आर्थिक विकास सवराती जी A. विकल्ब, B. जयादो जी, बहुत बड़ी हाँ, C. विकल्ब आप बोल ले, 42 नंबर का जबाब भाई, B. विकल्ब पा रहा है, इंसेन जी, बहुत अच्छे, प्रदीव जी, A. विकल्ब, परपित सिंग जी, B. विकल्ब, सही जबाब देखते हैं, 42 नंबर का जो लोग से, भारी उद्दोग से, उपिक्त सभी से, नायक समित के बारे में, चलिए बताइए, किस से संबंदित है, बिरेंजी, A. विकल्ब पा रहा है, नेदी जी, बढ़िया, इस्विती, 43 नंबर का जबाब दीजे भाई, इंसेन जी, D. विकल्ब आप चुने, शीवा रमन जी, बिकल्ब आपका आ रहा, गरिमा जी, D. बिकल्ब, बहुत बड़ी हाँ, चलिए देखते हैं, इसका सही जबाब क्या है, 43 नंबर का जो लोग बिकल्ब बीच उनेंगे, वो एकदम राइट होंगे, लगू उद्दोग से संबंदित है, नायक समित, ठीक है, इसका गठन हु प्रशन आपकी स्क्रीन पर, निमलेखित में से कौन सा एक कोश्कीय नीत का भाग है, उत्पादन नीती, कर नीती, बिदेश नीत, या ब्याज नीत, एक राजकोशीय नीती का कौन सा भाग है, बताइए, डिबिकल्ब पारा है, मादवेंजी, बहुत बड़ियां, चलिए 24 नमबर प्रशन, राजकोशीय नीति का भाग, बिविकल्ब पारा है, बिविकल्ब पारा है, शिवाकांत, अंधाना वी विकल्ब भाई, रितिका जी, बिविकल्ब देखते हैं, एलोन बुआए, चलिए भाई, देखते हैं, अगला प्रश्णा है 45 नमबर कह रहा है आपसे निमलिखित में कौन सा कारिकरम ग्रामीड भारत में गरीबी दूर करने है तुथा IRDP, Trisame, NREP, उपेक सभी, चलिए बताइए ग्रामीड भारत में गरीबी दूर करने के लिए कौन सा कारिकरम आया था बीजे कुमार जी डी विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ चलिए बताइए भाई 45 नमबर डी विकल्ब सारज जी बेरी गोड डी विकल्ब पारा मनोज पंडे जी S डी विकल्प शमर जी बहुत बड़ी हाँ बहुत अच्छे अंजनी जी बहुत बड़ी हाँ चले सही जब आप देखते हैं 45 नंबर का सही जब आप अगर देखें तो विकल्प डी जो लोग चुनने एकदम राइट हैं IRDP, Trisame, NREP ये सब के सब कारिक्रम आपके ग्रामीड भारत कारिकास से संबंदित पॉलिटी के प्रशन आपकी स्क्रीन पर आने लगे हैं भारती शंबिधान के किस अनुच्छेद के तहर लोगसभा में अनुसूची जातियों और जन जातियों के लिए आरच्छन दिया गया A बोला 330, B बोला 332, C बोला 222, D बोला 345 किस अनुच्छेद के तहर लोग सभा में अनुच्छी जाती और जन जातीओं के लिए आरच्छन का प्राउधान है बताईए कौन सा अनुच्छेद है वो एलोन बॉय जाट भाई नाम तो कमेंट कर दिये आपका नाम क्या है तब तो मैं बताऊं चली डी विकल पा रहा बहुत बढ़ियां भाई ए विकल देखते हैं सही जबाब क्या है 46 नमबर का अगर सही जबाब देखें तो 330 जो लोग चुन है एकडम सही है अनुच्छे 330 के तहट लोग सभा में अनुच्छित जातीओं और जन जातीओं के लिए जो है आरच्छन दिया गया है 47 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है केंसासित प्रदेश लक्षिद्यूग के नियाइक छेत्र का कारी कौन सा नया आले करता है तमिल नाड़ो हाई कोड केरल हाई कोड कलकत्ता हाई कोड या बंबे हाई कोड ठीक लक्षीदिव का नियाई छेत्र का कारी जो है कौन सा निया आले करता है साई जबाब दीजिए देवा जी अब आपका नाम जान गया हो भव कभी गलती नहीं होगी ओदे सिंग जी, सी विकल्ब, देवा खीरवार, श्वागत है भाई, चलिए सही जब आप इसका देखते हैं, केन सासित प्रदेश जो आपका पढ़ता है लक्षी दिव ना, लक्षी दिव और केरला दोनों का एक ही हाई कोर्ट है, तो विकल्ब बी इसका एकदम राइट ही है, चालिश में, एकतालिश में, बैलिशा में या चोलिशा में, प्रसासनिक प्राधिकरण, चलिए बताईए, एड्मिस्टेटिव जो है, प्रोसी जो एक तरीके से हैं, जितने भी आपके यह स्थाफित हुए हैं, दीरे-दीरे भारत में विभाग संभाग आए, बहुत बढ़ियां देवा जी, बहुत बढ़ियां, चलिए देखते हैं, इसका सही जबाब क्या होगा, 48 नमबर का अगर सही जबाब की बात करें, तो बिकल्ब जो लोग सी चुनने, बैलिशा में संभिधान संसोधन, क्योंकि यह मिनी कॉंस्टिटिउशन भी बोला जाता किस वर्स जाती और धर्म से संबंधित अपराधों के लिए सजा देने के लिए नागरिक अधिकार अजिनियम की सुरच्छा पारित की गई थी, 1950 में, 1954 में, 1955 में, 1988 में, बताईए, 48 आ रहा है, बिजय जी डिवी कल्ब, गलत होने पर कुछ भी अपने मन में नहीं लाना है, हर दिन इसको पढ़ना है, हर दिन आना है, 8 बजी, सारे लोग ध्यान में रखिये, 8 बजे हर दिन आना है, मनुनुन्बा जी, वीवी कल, परपिज जी, इनसे जी, बहुत बड़ी हैं, बहुत अच्छे, चलिए सही जब आप देखते हैं, उन्चास नंबर का अगर बात करे 1955 की बात है, जब भारतिय संसद ने, जाती और धर्म से संबंधित जो अपराध होते हैं, इन पर सजा देने के लिए, एक नागरिक अधिकार अधिनियम पारित किया था, 1955 में, तो 1955 इसका राइट है, आगे बढ़ते हैं, 50 नंबर पर, मिस्र की संसद, के उच्छ सदन का ना से जाना जाता, अनुराधा तिवारी जी, याद रखे कल से जो है, आठ बजे जरूर पहुचना है, ठीक है, आठ बजे मेरी लाइब क्लासे होती है, सारे लोग पहुचे, समर जी ये विकल्प, बहुत बढ़ी हां, रवीन जी ये विकल्प, दिग ग्या है भाई, बहुत संग्राम सिमी, शीवा कान जी, पेडियाफ आप अभी बता रहा हूं सारी चीजे, इसका जबाब बताने के बाद सारे लोग रूखिएगा, एब इकल मादविन जी, चलिए देख लेते हैं, पचास नंबर का सही जबाब, मेसर की संसत का जो उच्य सदन है, उसका नाम है सूरा परिशद, ठीक, अपने यहां क्या बोला जाता है, राजी सभा, संसत का उच्य सदन राजी सभा, निवन सदन लोग सभा, लेकिन मेसर में बोला जाता है, क्या, सूरा परिशद, मेसर की संस पहला प्रश्ण आप से बोला है, आज हम जॉगर्फी से पहले स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है कमेंट करिए जो भी आ रहा है, बाकी तो मैं सही गलत का जबाब बताता ही बताता हूं, ठीक है पीडियम में लेगी उसमें लिखा रहता है, बिश्व में चांदी का सबसे बड़ ये विकल्ब बहुत बड़ी हैं, भाउना जी शीविकल्ब अमिद जी शीविकल्ब पा रहा है आपका, गोपालियादो जी बहुत बड़ी हैं, बिश्व में चांदी का अगर उत्पातक देखें, कि सबसे अग्रणी उत्पातक कौन सा आपका वो देश है, तो ये हैग उसके बाद अगर मैक्सिको के बाद देखा जाए तो दूसरा क्रम आता है चाइना का चीन का और चीन के बाद अगर तीसरा देश इसमें देखा जाए राष्ट देखा जाए तो वह राष्ट है आपका पेरू तो मान लीजे कहीं पर आपको क्रम भी दे दे तो पहले मैक्सिक को होगा नंबर वन नंबर टू आपका चायना है और नंबर थ्री आपका पेरू है यह तीन आपके बिसु के ऐसे राष्ट है जो चांदी उत्पादन में अग्रडी राष्ट के तौर पर गिने जाते हैं दूसरा आपका प्रश्ण है मेल सुमेल से है के रहें निमलिखित में किसका सुमेल नहीं है ठीक है कौन सुमेलिद नहीं है पहला बोल है डेट्रोइट आटो मोवाइल्स के यहां बनती दूसरा बोल ला है मैगनिटो गोर्स ये एक सहर है लोहा तथा इस पाद सी बोल ला है जोहांसबर्ग शोना खनन के लिए डी बोल है बर्मिंगम जलपोर निर्माड के लिए इसमें कौन सा सुमेलिद नहीं है यह इधर प्रसिद्द आपके सहर दिये गए इधर वहां निर्माड होने वाले कुछ ये अंत्रशन दिये हैं बहुत बढ़ी हां रहुल जी बेरी गूड अफशेग जी डीविकल पा रहा है प्रैक्टिस परिवार बी टाइम है रश्मी वाला जी बीविकल बहुत बढ़ी हां सरज जी बीविकल बहुत बढ़ी हां बीरा है पी डीविकल पा रहा है गरिमा जी डीविकल चलिए देखते हैं क्या जबाब है इसका ठीक है महाजन जी थोड़ा लेट लेकिन टाइम पर बहुत बढ़ी हां दूसर ये तो जानते हैं ये सहर किसका है ये सहर है UK का United Kingdom का Birmingham ठीक वहाँ पर जब आप जाएंगे तो Birmingham सबसे ज़्यादा famous है लौह इस पाद के लिए यहाँ पर जो सारी चीजे होती है ये लौह इस पाद से जोड़ी सारी की सारी यहाँ पर activity होती जलपोत निर्माण से जोड़ी नह यहीं है आगे बढ़ते हैं तीसरा नंबर प्रश्न है पृष्ञ पउर्वाफरी का डी बोलना नूबा सूड़ान ये इधर एक तरीके से जनजातियां दी है इधर उनसे मिलने वाले राश्ट तो कौन सी जंजाती किस राश्ट में पाई जाती है ठीक वो सुमेलित होगा और कौन सी गलत दी है वो सुमेलित नहीं है चलिए जब आप दें आप लोग मैच आ रहा है अरे इधार आ जाओ 50-50 खेल लो उसके बाद मैच देखना मादविन जी बहुत अच्छे बीविकल पा रहा है गरिमा जी बीविकल शायरां श्टेक कल आप थे नहीं भाई आज है बहुत अच्छा लग रहा है कौन्टिन्यूटी बनाई है जित्ते भी लोग है ठीक है राकेश जी बीविकल पा रहा है चलिए देखते हैं तीन नमबर प्रशन तीन नमबर में जो लोग विकल बी को बता रहा है कि यह सुमेल नहीं है वो लोग एकदम सही है ठीक है जन जाती है जो है अगर देखा जाए वर्ड लेबल पर आपकी पढ़ाई अच्छी है जो लोग इन सारी चीजों में सुमेल में अगर आप अच्छी इतने कम समय में कल ले जा रहे है तो आप समझ लीजे कि आप UPPCS फोकस हैं रियली तीन नमबर प्रशन बीविकल पी इसमें बीविकल में जैसे बंतु दिया है बंतु को सहारा का एक तरीके से जन जाती है यह पूर्वी, अफरीका, मध्य अफरीका, यों दचडी अफरीका यह तीनों जगे पर पाई जाने वाली एक तरीके से जन जाती है ठीक इसलिए बंतु आपका सुमेल नहीं था बाकी तीनों के तीनों आपके सुमेल है आगे बढ़ते हैं चोथे प्रश्ण बर चोथा प्रश मिटियों की जल धारन छमता जो है औरो ही क्रम में आपको बताना है बताएं भई राकेश जी हर दिन आठ बजे आईए भई लाइब रहता हूँ मैं पचास क्वेश्ण के साथ इधर तो कम से कम चार प्रोग्राम होने वाले हैं आपके ठीक है बहुत बढ़ी हैं सारे लोगों के जबाब आ रहे हैं बहुत अच्छे चलिए देखते हैं इसका सही जबाब क है सबसे पहले मृतिका सबसे ज़्यादा फिर गाद उसके बाद बालू ठीक है बालू जानते ही है कि इतनी ज़्यादा जो है जल धारण चमता होता है तो सबसे कम इसी में होता है तो यह चीज़ दिमाग में हो तो एक आप्शन अगर दिमाग में है तब भी आप UPPCS के बह भूमध्य सागरिये जलवाई प्रचलित नहीं है ठीक बताएं मध्यचिली में केप टाउन में या एडिलेड में या पंपाज में कहां पर भूमध्य सागरिये जलवाई प्रवाहित जो है प्रचलित नहीं है यह वहां पर प्रवाहित नहीं होती है बताएं भाई आप लो इसका सही जबाब क्या है पांच नंबर प्रशन जो लोग विकल्प ए बता रहें ठिक कि भूमध ये सागरीय जलवाई प्रशली नहीं है वो लोग गलत हैं अगर इसमें देखा जाए कि राइट विकल्प क्या है तो विकल्प इसमें डी जो है पंपाज को दे रहा कि यहां भूमध ये सागरीय जलवाई ऐसा नहीं है जब आप पंपाज की बात करेंगे न तो यहां पर जो है यह आपका उसका उस्र जलवाई आपका छेत्र पढ़ता है यह उस्र कड़बंध है जलवाई का छेत्र है उस्र जलवाई का छेत्र है किसके अनुसार आपने पढ़ा न करिया का है यह दोनों सहर आपके जो है साउथ अपरीका के यहां पर जब आप जाएंगे तो यहां भुम्मद सागरिय जलवाईू जो कोपेन ने ला दिया है और कोपेन का ला ध्यान करिए आपने पढ़ा होगा सी एस से ठीक और सी एस भी तो यह दोनों ला आपके इन तीनो से मैच करते हैं बाकी पंपाज वाला यह CWB कोपेन का कहता है आगे बढ़ते हैं इसमें सुमेल नहीं है कुछ न कुछ आपको समझ में आ रहा होगा किसके बारे में सुमेल पूछ रहा है गरिमा जी नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही है ऐसा तो नहीं है इधर गीता जी सी भीकल्ब आ रहा है विद्यानन जी डीमी कल्ब आ रहा है महाजन जी बेएगल भाई केदार जी सिक्सी बहुत अच्शे छली देखते हैं किसका सही जबाब क्या है कि अब भी भीकल्ब चुनने हैं सिक्स नंबर जो लोग क्वेश्चन बीबी कल्ब को बत होती है देरना करते हुए सुरवात कर रहा हूँ आज के प्रशनों की पहली स्रेंगला से पहला प्रशन आज विज्ञान जगत से आप से सुरवात होगा तरीक भी अपने आप पर प्रेशन नहीं लेना है कि क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं तो हमें थोड़ा सा भी अपने आपको हतोत सही महसूस करना है मैं जबाब दोंगा हर एक चीजों की इसलिए कर्मेंट ज़रूर करो आ रहा नहीं आ रहा आप लोस से जुड़ जाओगे पहला प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर कौन सा सही सुमेलित है ध्यान दीजिए पहला कहरा थर्मोरेजिस्टर, एलेक्टरानिक थर्मामीटर, संधारित्र, थर्मामीटर, सी बोला हाग, वाई पोलर फंक्शन ट्रांजिस्टर, देश्टकारी, डी बोला, जंसन डायट, आवरधर इधर इनका एक तरीके से कारे किस लिए उपियोग किये जाते हैं और इधर वो यंत्रों के नाम है, इनमें से बताई कौन सही सुमेलित यंत्र है, इधर यंत्रों के जो नाम लिखे, इधर उनके एक तरीके से लिए जाने वाले उनसे कारे हैं, तो क्या जो यंत्र लिखे, बोहत बढ़ी हैं सारी लोगों के जबाब आ रहे हैं गोड़ इविकल भी आ रहा है बहुत बढ़ी है चलिए इसका सही जवाब देखते हैं कि विग्यान जगत आपके लिए के लिए बहुत ज़रूरी है सुनु बर्मा जी विकल्प इनसे जी डे विकल्प सरज जी बहुत बढ़ियां बहुत अच्छे सी विकल्प पा रहा है सही जबाब अगर देखें तो प्रशन नमबर एक जो लोग विकल्प को चुनेंगे आपके यह एकदम राइट होंगे क्यो हैं किसी चीज को जो है भेजने में या किसी तरंगों को अपने पर जो है उसको रिशीद करने के लिए जंसन डायोड है इसका तरम आवर्धक का नहीं है यहाँ पर यह आवर्धक के तोर पर दिया है जो की गलत है तो प्रशनख्या एक सही जबाब थर्मोरेश्टर एलेक् की स्प्रीड पर कह रहा है मनुष्यों के लिए सोर की अधिक्तम ठीक सहसी मां कितनी होती है करीब करीब कितनी होती 45 डेस्बल 85 डेस्बल और 105 डेस्बल चलिए बताइए भाई मनुष्यों के लिए गोड़ इवनें कलबनाजी स्वागत है भाई मनुष्यों के लिए सोर की सहसी मां अगर देखी जैक कितने तक हतों ज्यादा से ज्यादा आप बरदास कर सकते हैं तो उसके लिए अगर देखा जाए तो आपके लिए सबसे ज्यादा सोर बरदास करने की इसमें बत्चीत से भी प्रशन उठाता है इसमें कई बार आये हैं साधार बत्चीत की सीमा क्या होती है तो 30 से लेकर के ठीक 60 डेस्बल के बीच में ये साधार बत्चीत हमारी होती है अगर कोई बत्ची सो रहा है और सोती बत्ची को हमें उठाना है तो उसके लिए आपको लगभग जो है 50 डेस्बल धुनी की आवसकता पड़ती है 50 डेस्बल धुनी हमें किसी सोते व्यवेक्टी को उठाना है उसके लिए और जो 90 डेस्बल तक की आवाज होती है यह हमारे बरदास्त करने तक की होती है सबसे ज्यादा 90 डेस्बल तक की जो आवाज होती है यह हम अधिक्तम बरदास्त कर सकते हैं तो इस चीज को ध्यान र बी कह रहा ऑक्सीजन तथा एसेडली सी बोला है डूजन तथा अक्सीजन डी बोला है डूजन तथा हीलियूम चलिए इसमें सही जबाब क्या है वही तीन नंबर प्रश्ण का बेरी गुड जीतनाम साइज नहीं बहुत बढ़ी हां शिवरमन जी बीविकल्प बेरी गुड अन्सु जी डीविकल्प बहुत बढ़ी हां बी आ रहा अनूम डेरमल जी बहुत अच्छे अंतिमा जी डीविकल्प है राजु जी बेरी गुड चलि भई शमर जी बहुत बढ़ी हां एविकल्प चुनने हैं इसका सही जबाब देखें अगर तीन नंबर का कि वह कौन सी है जो आपकी गैस मिक्चर है जो बेल्डिंग में प्रिंट होता है तो बेल्डिंग में सबसे ज़्यादा जो प्रमुक रूप से इस्तेमाल होता है वह सरवाधिक उत्तम अगर मैं बात करूं तो वह मिस्रण है आकसीजन और एसिड लीन का यह दोनों का जो गैस मिस्रण है यह बेल्डिंग के लिए सरवाधिक प्रयुक तो होता है आगे तीन नंबर के बाद चार नंबर प्रशन है चार नंबर आपसे कह रहा है कि निमलिखित बेस्पोर्ट को में से किसमे नाइट्रू ग्लिसरीन एक आवश्यक संगठक के रूब में नहीं पाया जाता है काड़ किसमे नाइट्रू ग्लिसरीन जो है आवश्यक संगठक के रूब में मौजूद नहीं होता है बताइए यह एक बेस्पोर्टक है नाइट्रू ग्लिसरीन डे बिकल फोर्थ धर्वेंजी बैरी गुड रेतिका अब बी विकल पाद्चुन नहीं है अमिजी श्री कलम्दाजी डे विकल अंतिमा जी वीजय जी बहुत बढ़िया बहुत अच्चे सारे लोगों के जबाब आ रहे है इसका सही जबाब देखा जाए зачार डंबर नहीं होता है इसे कहीना कही वह मख़र होता है क्या नहीं हुटते हैं एक तो ना कि दूसरा चीज इसमें इसी ताensed है जाता है आमोनियम जो है नई-ट्री सिंटता है यह तो है में नैट्रूट गुल्स्रींग का इस्तेमाल ना होकर के टी यंगडी और अमूणीम नाइट्रीट का इस्तेमाल होता है यह शीज को आपको ध्यान रखना है के विकल पार है अब लेकल बढ़ियाश जी बहुत बढ़ियां शियोरमन सीविकल पाक चुनन्ने हैं चलिए भाई देखते हैं राधा जी अच्छा जैतिन को आप बता रही है चलिए इसमें देखते हैं इसका जो पांच नंबर का सही जबाब होगा तो जो लोग विकल्ब C को राइब बता रहे हैं कैरिका जैन्थिन ठीक है वो 100% सही है पापीते में पीले रंग का कारण आपक तो आपका वानस्पतिक नाम अगर हम देखें कि इसका वानस्पतिक नाम क्या होता है तो इसका वानस्पतिक नाम होता है करिका पापाया इसका जो वानस्पतिक नाम है यह करिका पापाया नाम है तो इस चीज़ को आपको भी सेस ध्यान रखना है इसमें जो है कैरोटीन भ के बारे में एक दिन प्रश्ण था मैंने उस पर पूरी डिटेल आपको बताई थी छे नंबर प्रश्ण आपके सामने प्लवमान जीन यानि तैरता हुआ जिसको जंपिंग जीन कहते हैं कि सिधान का प्रित्पादम किस ने किया था ग्रेगोर जॉन मंडल टॉमस हैंट मॉर् आरबरा मेकलन टॉक या फिर बाटसन एंट क्रिक ने किष्ट ने जंपिंग जीन का सिध्धान दिया बताईए अगर इसका देखते हैं गरिमा जी सी विकल प्लवमान जीन यानि जो जंपिंग जीन होता है अगर इसके हम सही विकल्ब की बात करें तो विकल्ब इसका सी जो लोग चुन है वो एकनम सही हैं बारबरा मैंकल टॉक जो है इन्हों ने सबसे पहले इसका उसकी सिध्धान का प्रतपादन किया था और यह सिध्धान 1983 की बात है 1983 की बात है ठीक इनको विशेस अनुष संधान के लिए सब इज्ञान में नोबेल पुरसकार से भी सम् सही क्रम है बताइए डाइटम फिर आपका है क्रश्टे सियाई फिर कहरा हेरिंग दूसरा बोला क्रश्टे सियाई डाइटम हेरिंग सी बोला है डाइटम हेरिंग क्रश्टे सियाई डी बोला क्रश्टे सियाई हेरिंग डाइटम कौन सा इसमें आहार सिंखला का सही क्रम है अविलाज जी सी विकल्प इतने टाप कोई दिक्त नहीं है आपको जो आ रहे हैं वो कमेंट आपको जरूर करने हैं उपएंजी सी विकल्प मादवेंजी ये विकल्प बहुत बढ़ी हां आ चुके हैं आप अपनी उपस्तिती दर्ज करा है बहुत अच्छा लगा असोग जी एक दम राइट है पहले डाइटम फिर क्रश्टे सी आई उसके बाद हेरिंग ठीक डाइटम अब इसका यहां इंगलिस इसलिए बर्ड लिखें हैं कि आप हिंदी वाला भी समझते हैं कई लोग इसकी अगर हिंदी रिखें तो डाइटम को स्वापोसी बोलते हैं ठीक है स् पहले स्वापोसी फिर साकाहारी फिर्मान सा पोसी तो ए विकल्प आपका एकदम राइट है आगे बढ़ते हैं साथ के बाद आठ नंबर प्रश्न ध्यान से सुनी जवाब दीजिए दस प्रेशन नियम किससे संबन देते हैं उर्जा का खादी के रुब में पोसी अस्तर स दूसरे पोसी अस्तर तक पहुंचना बी विकल्प दोला उर्जा का एक पदार से दूसरे पदा में पहुंचना इब ला पानी का एक जोन से दूसरे घोन में पहुंचना 10 परशंड डा क्या है वाई जवाब दीजिए ए विकल्प हर दिन आई ये संगर जी आठ बजे मैं हर दिन लाइब होता हूँ बेरा हैपी है बेविकल बहुत बढ़ियाँ एविकल धर्वेंजी चलिए देखते हैं इसका सही जबाब क्या है 10% का जुला है ये उस्मा का एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में पहुंचना या एक तरीके से इसको ऐसा भी बोल सकते हैं इसका अगर सही जबाब देखें एविकल भोगा यानि एविकल उर्जा का खाद के रूप में पोसी अस्तर से दूसरे पोसी अस्तर तक पहुंचना सबसे राइड विकल आपका ये है तो एविकल जो लोग बता रहा है एक दम सही है क्योंकि खाद रूप में जाहिर सी बात है इकोलोजी का जो अपना आहर से इंकला बना है एक तयार करता है दूसरा उसको खाता है दूसरा एक को तीसरा खाता है तो इस तरीके से पूरी ये सीरीज आपकी चलती रहती है तो खाद रूप में पोसी इस्तर यानि जो तयार किया ठीक उसको दूसरे पोसी इस्तर पहुंचाना ये 10 परशंट का लाव आपका कहता है आगे बढ़ते है आठके बाद 9 नमबर प्रश्न 9 नमबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है पारिस्त की ये पद्चाप के माप की इक आई गया है ठीक भूमंडली हेक्टेर नैनो मीटर हॉपस क्यूबिक फूट या क्यूबिक टन चलिए बताइए पारिस्त की ये पद्चाप के माप की इक आई चलिए सही है बहई ये विकल पार आया है सभी का ठीक है राजुजी बिल्गुल कोसिस होगी प्रश्नितों सारे हिंदी में यह है शी विकल, डी विकल, चलिए देखते हैं इसका सही जबाब क्या है आके पारिस्त्रकी पद्चाप की अगर हम बात करें ठीक, पारिस्त्रकी प च्छा के मां की काई भूमंडलिय हेक्टेर होती है यानि विकल्प ए जो लोग चुन है वो एकदम राइट हैं आगे बढ़ते हैं नौ के बाद दस नमबर प्रश्ण कहे रहा है निमलिखित में से किसने सरप्रथम गहन पारिश्थित की यानि डीप इकोलोजी सब्द का इस् अगर सही जब देखें तो दस नमबर प्रश्ण जो लोग विकल्प डी को राइट बता रहे हैं एकदम राइट हैं बहुत अच्छे ठीक है अनिजनेस ने जो है सबसे पहले डीप इकोलोजी सब्द का इस्तेमाल किया था और वो साल था आपका 1973 जब डीप इकोलोजी वर्ड हमें जो है पढ़ने में आई किसी जर्णर में आई जहां पर इन्होंने अपना जो है अगला प्रश्ण है निमलिखित भारती प्राणिजात पर विचार करें पहला कहरा घडियाल दूसरा कहरा चर्म कूट चर्म पीट कूर्म यानि जिसको लेदर बैक ट प्राणिजात इसमें आपके संगटापन इस्थित में है जी राकेज जी पूरी चीजे रहती है एकोलोजी आप देखिए तो आपको पता चलेगा यूपीपीसेस इकोलोजी पर विसेस फोकस हो रहा है अब सी बिगल पा रहे हैं सी बिगल्ब सी बिगल्ब चलिए देखते हैं 11 नमबर प्रशन का जो लोग विगल्ब सी को चुनने हैं वह एकदम राइट है पहला दूसरा और तीसरा इसमें जो तीनों के बारे में कहा गया चाहे घड़ियाल है चाहे आपका चर्म पीठ कूर्म है कूर्म का मिनलब का चुवा होता ठीक यह अनूप म्रिग है यह त तीनों के तीनों आपके संकताफं स्थितू कोई भी डैट डिटा से संबंदित आपकी पूक आती है अगर त्वीrale डैटा से हमेसा सवाल होते हैं यह तो प्रसू करा आपके 12 quantity तुकन की एक लिए कि ने से किसने सुझाओ दिया है कि प्रत्वी की उत्पत्ति गैसों और धूलकनों से हुई बताएगे जिन्स जीन्स में े एच ऐलफेंड ने एफ वहले या ओश्मिडने किसने यह जानकारी दी थी किसने यह सुझाओ दिया था डी विकल पा रहा है, बी विकल पा रहा है, डी विकल सीम जी बहुत बढ़ी हाँ, असोग जी ये विकल, जया जी डी विकल, सही जबाब देखते हैं, 12 नम्र प्रशन का सही जबाब क्या होगा, वो विद्वान जिसने ये बताया कि प्रत्वी की उत्पत्ति गैसों और धूल समंदित अपने से धांक दी है, जेम्स जीन की बात करें, तो इसने जवारिये परिकल्पना को इन्होंने बताया था, कि किसी जवार से प्रत्वी की दीरे दीरे उत्पत्ति हुई होगी, तो जवारिये परिकल्पना ये जेम्स जीन की तेवरी है, वहीं अगर इनकी होयल की भी बात करें ठीक हैं तो वैल ने जुआ नोवा परिकल्पना नोवा परिकल्पना होइल की टेयल के साथ एक वैकती ओर ते जिनकानाम था Leet Leg जब बिंगेन झो आम था उन्हों ने इन दोनहों ने जो एतर तारग धूर परिकल्पना का एक सिधान दिया था तो participant निमलिकित में से कौन समूह से संबंदिद नहीं है नीस बालुका पथर चूना पथर सेल चार में से तीन एक समूह बनाते कौन साइस से संबंदिद नहीं है बताएए विकास जीव होशला आपका अभजाई करना है यहां पर यह गलती नहीं कि इस गलती को सुधार नहीं सकते गलत हो जाएगा ठीक है तो उसको आपको बाद में इस लेक्षर को देखकर पीडियाप को देखकर सही कर लेना है ठीक है चलिए मनो जी थोड़ा लेठ है चलिए है यह तरीके से कैसे कैसी होती है यह आपकी औसाधी चत्ताने होती औसाथी चतने इसलिए अपकी समूँबाता है तो इस पैसाओं welfare यह एन सभी के साथ आपको भी मिलती नहीं इसका जो है अगर देखें ग्रेनाइट से होता है ठीक ग्रेनाइट से इसका रूपांत्रण होके फिर जाकर के इसका जो है निर्माड होता है नीज का आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर चौदा नंबर प्रशन आपके सामदे ध्यान दीजिए के राज सं दूर्बोरती घाटी घाटी का या रेट गारी रिट घाटी का बताइए डेध बारी किसका उधारण है इन में से सही जब आप जी कमेंट करिए उपेंजी डीबीकल शरिता जी बेवकल आइखने ये रिट वैली का उधारण है इस प्रश्ण को दूसरे तरीके से घुना के पूछा था ठीक है उनके सामने लिखे कौन सा इसमें गलत है चलिए बाई जबाब दीजिए अप लोग नीरेज शारशत स्वागत है भाई कि डीविकल्प सभी क्या रहें कि ऐसा सही है मनोर्मा जी डीविकल्प आपने भी शुना है धर्मिन जी 15C विकास जी डी आर्ती जी ये विकल्प देखते हैं 15 नंबर प्रश्नका जो लोग डीविकल्प को बता रहें कि हां ये सुमेलेद नहीं वो लोग राइट है क्योंकि अगर घ्थर्म की बात करें तो आप जाओगे आस्टेलिया में वहां पाया जाता है ये मरुस्तल का अब पचल्प नहीं नहीं अ कर दोसरे तरीके से पूछे तो पूछ लेगा यह में रूस्तल किन दो हो के बीच में इसलिभ एए तो ये जो मरुस्तल ना इधर तो पड़ता है इसका The Great Sandy और इस साइड अगर देखें तो इसके आप पड़ता है वो Great Victoria Great Victoria और Great Sandy के मध्य में इस्थित है आपका कौन सा Gibson कहां पर पश्चमी आश्टेलिया में चलिए आगे बढ़ते हैं, आगले 16 नेंबर प्रश्ण पर, कह रहा है कौन सही सुमेलित है, सही सुमेलित, कैमपास, उत्तरी प्राजिल, लानोज, वेनेजोला, पंपास, चीली, सेलवास, दच्छन्री प्राजिल, इधर घास के मैदान है, इधर वो अस्थल है, जहां पर य यहां, बीवी कल पा रहा है, कृतगा जी, शीवी कल, गरिमा जी, बीवी कल, अंके जी, भी जवाब आ रहा है, चलिए भाई देखते हैं, जवाब इसका सही क्या है, 16 नंबर का, जो लोग जवाब के तोर पर बीवी कल आपके बता रहे हैं, ये लोग एकदम उचित हैं, ठ उनको बोलते हैं, ठीक है, वहीं अगर दच्छिड पूर्वी ब्राजील में देखा जाए, ठीक, तो वहाँ पर आपका पाया जाता है, कुन सा, पंपास पाया जाते हैं, ठीक है, उनको बोलते हैं, आगे बढ़ते हैं, अंगले प्रशन पर, 17 नंबर प्रशन आपके सामने बताईए ध्यान से, निमलेखित सागरों का पश्यम से पूर्व, ठीक है, सही क्रंग क्या है, जब आप वेश्ट से इस्ट की और पढ़ेंगे, तो उनका क्रंग क्या-क्या मिलेगा, ए बोला है, काला शागर, भूमदी सागर, कैस्पियन सागर, अरल सागर, बी बोला है, क कौन सागरम इसमें उचित लग रहा, सीवं जी थोड़ा सा जो है, कभी विकल्ब बहुत तेजी से आपके कमिट निखल जाते, तो देखता नहीं, ए विकल्ब पा रहा है, सीवं जी बढ़िया, मादवें जी सी विकल्ब, अमें जी सी विकल्ब, बहुत बढ़िया, चलिए भूमति सागर, उसके बाद काला सागर, फिर कैस्पियन, फिर अरल सागर पड़ेगा, इनका सही क्रम आपका ये होगा, तो सीविकल्ब जो लोग चुन है, वो राइट है, आगे बढ़ते हैं, 18 नमर प्रशाव की स्क्रीम पर, वो लाएं, निम्न महासागरिये धाराओं मे से कौन सी प्रशाव महासागर से संबंदिद नहीं है, ठीक, ध्यान से सुनिएगा, कनारी या कैनेरी बोलते, फिर आपका किरोशियो है, कलिफोर्णिया है, हम बोल्ट है, कौन सी धारा आपकी प्रशाव महासागर से संबंदिद नहीं है, चलिए बताइए भई, अमें जी बहुत अच्छे सी विकल सी उम जी सी विकल अंगिल जी सी बहुत बढ़िया सभी के बाई जबाब आ रहें बहुत अच्छे सही जबाब इसका देखते हैं 18 नुम्मर प्रश्ण के अगर सही जबाब की बाद करूं तो इसमें कनारी धारा ये प्रशांत महासागर से संबंधि सभाल मैचिंग से एफ़ी पीचिस 2019 में पूछे गया है आगे बढ़ते हैं 19 नंबर प्रश्ण चलिए बताइए फिर है कौन साइग में सुमेलिद नहीं है इधर नदिया धर्देश दिया पहला है नीपर उक्रेन बी बोला है पोर नदी इटली सी बोला है राइन जर्मनी इनमें बताई कौन सी नेदी उस देश से सब बद्द नहीं है कि सी बिकल्प बेरी गुड है 19 पर हम लोग है तो 19 के जवाब अंजनी जी डी बिकल्प बहुत बढ़ी हा रामनिवाजी भी शिवम जी डी बिकल्प रिया जी डी बिकल्प चलिए वाइब देखते हैं क्या है इसका सही जवाब तो 19 नम्बर प्रशने जो लोग जवाब के तोर पर चुनने हैं बिकल्प डी को रौनग इसर्ससा इसका यह गल्प दिखा रहा तो यह गल्प सुमेलित नहीं होगा यह जो रौन नधी पड़ती है ना यह रौन नधी आपकी पड़ती है कहां पर जब आप जाओगे स्विजर्ड लेंड जब आप विजिट करेंगे तो वहां पर जैनवा बार बार सुनते हैं ना जैनवा के बारे में बहुत सारे उनका अंतराश्टि उनका मुख्याले है यह जैनवा से होकर बैती है और भूमद शागर में जाकर के लियोन की खाड़ी है लियोन की खाड़ी से यह मिलती है तो इन इतनी चीजों को आपको ध्यान रटना है आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर बीस नंबर है बीस नंबर प्रश्ण कहे रहा है सूर्तुगोई ठीक है या सिंद्धुघाटी शभिता किस देश में है सूर्तुगोई एक पर आए क्रितका जी बेरी गोड बीविकल्व बहुत बढ़ी हां राम निवास जी डीविकल्व अंकित जी भी शिवा ठाकूर बैविकल्व बाई स्वागत है गर्मा जी बीविकल्व सही जवाब देखते हैं इसका सही जवाब क्या है वीश नंबर प्रश्ण बीस नंबर का प्रश्ण है जो लोग विकल्व सी को राइट बता रहे हैं यह एकडम सही है सोर्थगोई और एक आपका है मुंडिगाग एक पढ़ता है मुंडिगाग दूसरा है सोर्थगोई यह दोनों के दोनों संद शिंद घाटी से संब्दित पुरा स्थल हैं और यह आपके अफ किस नंबर प्रश्ण है कि जयान से सुनिए गौतम गुद्ध का जन्मस्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है एक बोलहा अशोग मैरिक मौरिका रुमन देई अस्ताम भी बोलहा मुर्ति के द्वारा शी बोला पीपल बिरक्षि के द्वारा डी बोला है बोल्दमट के द्वारा किसके द्वारा अंकित किया जाता है जन्मस्थान चली वाई कीस नंबर प्रश्ण है जबाब रितिका जी बहुत बढ़ी हां अशोग जी दीविकलब आप चुनने हैं बहुत बढ़ी हां मनोजी डीविकलब पारा इंसें जी एविकलब किदार जी 21A बेरी जो एक तरीके से करते हैं असतंबलेक हैं इसने क्या किया था कि जब इस आशोग का जो है राजा भीटिसेख हुरत यह 20 वर्ष क 자 किया कि लुम्बनी गाम गया था लुम्बनी नामक गाउं में गया और वहां पर इसने क्या किया कि पत्थर की दिवार बनवाई और सिला जो है वहाँ पर एक सिला खड़ा करवाई और उसमें इसने लिखवाया था ठीक है उसमें इसमें जो है भगवान बुद्ध का जन्म 563 इसापूर्ग जो है लोग मानते हैं यह वहीं से लेते हैं क्योंकि आसूग ने क्या किया था इस लुम्बनी पर जो वहां पर पहले भूमिकर लगता था वह भूमिकर को एक बटे आठ कर दिया था घटा कर इसने तो तीन चार चीजे आपको एक साथ ध्यान रखनी है कि यह रुम्बनी अभलेख आपका आखिर अस्तंबलेग इतना फेमस क्यों है 22 नंबर प्रश्ण आप सबसे बाद वाला धर्म का ग्रंथ है बताइए देवेवंदना दोहा कोसा बज्र हैदिका फिर डी बोला है बाम साथ पाक सिनी कौन साइस में से है सही जब आप बताएं बेविकल पाप चुन ने हैं 22 नंबर प्रश्ण आर्यश प्रोडक्शन स्वागत है पहली बार आप सबसे बाद में रचित की है अगर इसकी रचना की बाद करें तो वह था लंभग दस्वी सताबदी के करीब जो है इस ग्रंध की रचना हुई बहुत ग्रंध की कहाँ पर भारत में आगे बढ़ते हैं 23 नंबर प्रश्ण आप से कह रहा है निम्नमेसक कि सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रियास किया अलाव दिन खिल जी मुहम्मद बिन तुगलक जलालु दिन खिल जी या फिर तुगलक कौन सा रहा सुल्तान निराश शारश्वत जी ए विकल्प बेरिगुड शी बिकलपार है अंजनी जी डीविकल्प मनोज जी ए विकल्प बिकल्प आए असूग जी डीविकल्प जलिए देखते हैं 23 नंबर प्रश्ण जो लोग बिकल्प चुन है है भी होंगे ए हिस्सा लेता था मुहम्मद बिन तुगलक आगे बढ़ते हैं तेश के बाद 24 नंबर यह समय इतिहास के प्रश्ण आपके चल रहे हैं निम्न में कौन सा सुमेली थे बताईए समसे सिदाज आज सिब जो है अपिभ तारिक फिरोज साही जियाउदीन बढ़नी तारिक मुहम अधी विकल्प मशारस्वती में economist बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां स्वाघय थे थे में तारिक आपकर श्राज सिराज सिराज अफीप को वता रहा है यह आपका आपका राइट अरहा दो देंगा है वहीं जियादीन बरनी की अगर बात जाए तेकर बनी ने आखिर कुंसा लिखा तो इसने तारी के जötटिक की निका नाम में किसन उस सदिन किसन वो सदिन ये अमिर खुसरू की रचना का नाम है इस चीज को ध्यान रखना है और इबन बदूता ये तुम फेमस रहा रहला के लिए ठीक रहला आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर अगला प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर 25 नंबर 25 नंबर कह रहा ह अइसा फेमस बेखती है जिसके कथन को हम उठा रहे हैं यहां डेविकल्ब बहुत बढ़ी आणुग निर्मल जी यह विकल्ब अंजनी जी बी आ रहा है रहा है रमन तिवारी जी डेविकल्ब स्वागत है भाई माशार्दे मैथमेटिक्स बीविकल्ब चले इसका सही जव सब्सक्राइब करें जब पूछ सकता है पिछले के पिछली बार में कि किस मुस्लिम ने गांधी जी को कंधा दिया था तो आप समझ सकते हैं कि आप से डीप इनलेसिस मंगता है गांधी जी की तेहरी पर 1937 में गएर कांग्रेस मंत्री मंडल बने थे बताइए 1937 में बिधान सबाद चुना हुए थे यादना पहला पाश्म वह बंगाल और पंजाब बी बोला है पंजाब और उत्तर्पर्देश सी बोला है मदरास और मधी प्रांथ होना चाहिए यह बोला है बिहार और उत्तर प्रदेश चलिए भाई बताइए गैर कंग्रेस मंत्री मंडल किंदो राज्यों में बने 1937 का इलेक्शन बीजय जी डेविकल बहुत बढ़ियां राजय मिश्रा बहुत बढ़ियां भाई श्वागत हैं इंसेन जी बीविकल बारे धर्में जी बहुत बंगाल और पंजाब इन दोनों की बाप करें तो यहां गैर कंग्रेस मंत्री मंडल थे ठीक है 1937 में और दूसरा आपका जो है एक तरीके से यहां पंजाब और सिंद्ध यहां पूर्ड बहुमत कंग्रेस को मिला ही नहीं ठीक है ग्लै इस घुन की अधर कंग्रेस को पूर्ड बहुमत मिला था च्षे मंडलों में वहां पर कंग्रेस से ने सरकार भणाल ही और आगे बढ़ते हैं अगला 27 प्रशन पर सुनइन पर बोला भीट्राओं को करन और नससाव लगा है। पौन साई पहला तीसरा कॉस्रा तीसरा मुझे दोसरा हो गा थी हैं त्रविक उच्छत च्छतरों जबाप है रस्मी गालाई जी अब मुझे दिखी हैं थोड़ा लेट हैं गुंजा जी आप मुझूद थी ठीक है इससे पहले जबाब आए हैं चली भई कि देखते हैं सही जबाब इसमें क्या है 27 नंबर प्रश्ण का अगर सही जबाब देखें तो जो लोग इसमें विकल्ब सी को चुनने हैं दो तीन एक ये लोग एकदम सही है क्योंकि दो अगर इसका देखें तो वास्को डिगामा जानते हो 1498 में भारत आया ठीक है उसके बाद क्या हुआ था बाबर्द जो है मुगल सामराज की सुरुवात इसने 1526 में किया था ठीक है और उसके बाद जब बात कर प्रश्णाव की स्क्रीम पर किस पंचवर्षी युजना ने मानो विकास को सभी विकासों के प्रयास का मूल बताया था पहली पंचवर्षी युजना दूसरी आठमी या नौई कौन सी पंचवर्षी युजना रही ऐसा करने वाली बात है इस पंच वर्षी युजना को ठीक है मानो विकास के सभी विकासों के प्रयास को मूल बताया गया था ठीक क्योंकि इसमें जो है 5.6% अपना जो क्या था एक तरीके से लच्छित ब्रिदि प्रत्सत थी ठीक लेकिन वास्तविक 6.8% रही थी वास्तविक ब्रत्सत 6.8 रही थी इसलिए जो है इसको सर्वत्तम बताया गया प्रयास अगला है कि रहाएं निमन में किसे उत्प्रावी द्रब्र वाना जाता है ठीक है कौन सा है कौन उत्प्रवाही द्रब्र यानि बहुत जल्दी खिसक लेता है बताईए कि शी विकल राधा जी इधर तो नेट की शमस्या नहीं है ठीक है कि शी विकल पार रहा है बीरा जी अनी लोग भी बताएं भई शी आ रहा है अंजनी जी असुक जी सही जवाब देखते हैं 29 नंबर प्रशन का इसका विकल ए जो लोग राइट बता रहे हैं ठीक है FII foreign institutional investor इसका पूरा नाम है foreign institutional investor इसको जो है hot money या उत्प्रवावी द्रवी के तोर पर FII यानि foreign institutional investor को जाना जाता है तीस नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर लोग बित में अधिक्तम सामाजी गलाव का सिधान किसके द्वारा दिया गया है लोग बित में ठीक है अधिक्तम सामाजी गलाव Robinson ने या Robins मुस्ट ग्रेव ने फिंडले ने या डेटर ने किसनी यह जो है सिधान दिया है जब आप बताएं बहुना जी 29 ने 30 पर हम लोग हैं ठीक है 30 नमबर ए विकल बहुत बढ़ी हां राम जी खिलावन जी विकास जी है तो विकल जो डी चुनेंगे वो एकदम सही होंगे लोग बित में अधिक्तम सावाजिक लाव का सिधान डेल्टन और इनके साथ एक बेक्ती और था जिसका नाम था पीगू डेल्टन और पीगू ने इस सिधान का प्रित्पादन किया था अधिक्तम सावाजिक लाव आगे बढ़ते हैं शे विकल पा रहा है आपका शपना ज प्रशन है जो लोग ए विकल्ब चुनने हैं जो है गिरीश चंद चतुरवेदी वो लोग एकदम सही है ठीक नेशनल स्टाप इस्चेंज आफ इंडिया लिम्टेंड ने जो है गिरीश चंद चतुरवेदी को अपना नयाध्यच बनाया है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर अगला प्रशन है 32 नंबर आपकी स्क्रीन पर एफ आई ए ठीक है जिसका पूरा नाम फेड्रेशन आप इंडियन एसोसियेशन ने निव्यार्ग में गर्तन दीवत समारों के लिए किसे नहोता दिया है आनन्द कुमार को संजय लीला भंसाली को करन जोहर को या इन में से कोई नहीं एफ आई एफ एफ एडरेशन आप इंडियन एसोसियेशन बताइए वड़िये विकल्व बहुत बढ़ियां अगल पा रहा है अन्जनी जी एविकल्व इंसे बीविकल्व पा रहा है मलब करेंट अच्छा पढ़ रहे हैं करेंट बहुत ज़रूरी यह गर्तन दीवस समारोग के लिए आगे बढ़ते हैं 33 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर बोला है निम्न में से मानो पुस्तकाले का आयोजन कहां किया गया है केरला में गोवा में जम्मू में या करनाटका में मानो पुस्तकाले का आयोजन एविकल्व प्रदीव जी चलिए गई 33 नंबर एविकल्व पारा राम खिलाम जी बहुत बढ़ी हां विकास जी एविकल्व जया जी डी विकल्व सही जवाब देखते हैं 33 नंबर प्रशन जो लोग विकल्व पर डी को राइट बता रहा है एकदम सही है करनाटका में मानो पुस्तकाले का आयोजन किया गया भगवती प्रशाद मोहांती का निधन हो गया वह कहां के पूर मंत्री रहें भगवती प्रशाद मोहांती ओडिशा करनाटका जम्मू या हिमांचल पर्देश बताइए अगर इसकी बात करें भागवत प्रशाद मुहाती जो एक तरीके से हैं यह ओडिशा के थे ए विकल्प आपका राइट है तिगर ए विकल्प जो लोग चुन है एकदम सही है यह पूर्व में मंत्री थे 35 नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर ध्यान दीजिए किस सरकार ने कच्छा च्छा से आठ के लिए पाटकरम में बी आर अमबेट कर के जीवन और कारियों पर ए आरेश प्रोडेक्शन डी विकल्प भाई आप अपना नाम भी कमेंड कर दें रही अजी सी बहुत बढ़ी हां गुंजा जी ये विकल्प सही जब आप देखते हैं 35 नमबर का जो लोग जब आप ए विकल्प चुन है एकदम सही है दिल्ली शरकार ने 6-8 का जो पाटकरम है उस पाटकरम में डक्टर वी आर अमेटकर के जीवन और कारियों पर एक पुस्त का सुरू की है आगे बढ़ते हैं 37 नमबर आपसे पूछ रहा है कि उच्छतम नयाले के नयाजिशों की संख्या में ब्रिध करने की सक्ति किस के पास है राश्पती के पास राजिपाल के पा या संसत के पास उच्छतम नयाले के नयाजिशों की अगर नीट इग्जाम तयारी भाई सागत है भाई शिवरमन डिविकल पारा रहा है राश्मी बाला जी डिविकल आरती जी एविकल गरिमा जी यह चलिए बाई सही जबाब देखते 36 नमबर 36 नमबर का जो लोग के तोर पर विकलब डी चुनन है एकदम सही है उच्छतम नयाले शुपरिंगोड के नयाजिशों की संख्या में ब्रिदी संसत आपकी करती है संसत के पास यह जो है ताकत है 36 के बाद आपका 37 नमबर आपकी स्क्रीन पर 37 नमबर प्रशन आपसे कह रहा है कि उत्तर प्रदे है कि विकलब बीविकलब रामनिवास जी बहुत बढ़ियां चलिए अगर नहीं की बाद करें इंद शेंजी 37 नमबर का जो लोग जबाब एविकलब चुनने हैं एकदम राइट हैं ठीक है उत्तर प्रदेश की डार्धानी से नहीं होकर नहीं गुजरता है ठीक है अलिगर कौनी गेहूं नारीम टेन सेरा या इन में से कोई नहीं चलिए बाई बताइए 38 नमबर का ठीक है बताइए कि कौन सी इसमें से गोहूं गेहूं की प्रजात ही नहीं है बताएं कि यहां कि चलिए आप लोग कमेट करें फिर मैं बता रहा हूं इसका अगर हम सही जवाब देखें कि कौन सा इसका सही जवाब है ठीक है कि इसका सही जवाब आपका क्या आएगा तो उसके लिए अगर देखें इसमें जैसे माइक्रोनी जो आपकी है ठीक नारेंटेंड त político यह सभी कि सभी आपकी घ्यूं कि प्रजातियां हैं थीक तो इसमें उपरोक्त सभी होना चाहिए यहां विखल्ब में उपरोक्त सभी इससे आपका जो है यह ञता होता ऱोगने खेकल चुन्मे वे यहां है जो सुखि ग्रस्त आपके प्रदेस हैं वेहां उगाया है ज्यान रहीएगा जितनेुन सूख ग्रस्त छेत्र रहें वहां पर आपका तो इसमें से जबाब दीजिए नीरत जी डिविकल पाप बता रहें 49 नंबर जया जी डिविकल पाप का भी आ रहा है परवेज जी ए विकल बहुत बढ़ी हां इंसेंजी विकल देखते हैं सही जबाब धान की बौनी प्रजातियों की बात करें ठीक तो इसमें साकेद बुंदेल आत्युक्त है थीक या साकेद बुंदेला भी इसको बोलते हैं यह दान की सबसे लंबी परजात है शीच को ध्यान रखिएगा ज्यास की सबबनीendPraadis सरस्वती कृष्ण विजय यह सब की सब बाउनी प्रजातियां लेकिन धान की सबसे ज़्यादा लंबी प्रजात साकेद बुंदेल है इस चीज को आप लोग ज्यान रखेंगे चालिश नमबर प्रश्ण आपसे बोला है अरहर में जो उक्ठा रोग होता है यह किसके कारण सपेद मक्खी के कवक के या काली मक्खी द्वारा या इन में से कोई नहीं किसके बज़े से जो है उक्ठा रोग हो जाता है शमा अलें जी चलिए बिलकुल कोशिस होगी आवाज पूरी आये जया जी बिविकल्प धर्में जी बिविकल्प आ रहा है आपका गर्मा जी डिविकल्प देखते हैं 40 नमबर प्रश्ण चालिश नमबर प्रशन जो लोग विकल्प आपका जो है बी राइट बता रहे हैं अरहर में उठा रोग ये कवक के द्वारा लगता है ठीक है तो बी विकल्प आपका एकदम राइट है चालिस के बाद एक तालिश नमबर प्रशन है बोला है कि स्वेट स्वन्ड किसे कहा ज विखल्प विघणड़ विखल्प ऑप चुनने हैं चली भई दिखते हैं सलसरंड जो लोग विखल्प जो है एको यारी कापास को राइट बता रहे हैं एकदम सही है सुनेरा सुना ठीक है यह आपका एक तरीके से कापास को ही बोलते हैं 41 के बाद 22 नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर कह रहा है कि काफी का मूल अस्थान क्या है कोफी का आश्रेलिया केन्या अभी सीनिया तंजानिया काफी का मूल अस्थान क्या है बताए भाई ये विकल पा रहा है शरिता जी विकल प्रदीव जी एससे परवेश ज चलिए देखते हैं सही जवाब क्या है बैयालिश नमबर का अगर देखे का जो है मूल अस्थान तो काफी का मूल अस्थान या उत्पत्ति ये आवी शिनिया है इस चीश को ध्यानें रखेगा बाबा बदून की पहाड़ियां पर पहुचिए तो इसके पीछे रिजन कुछ कुछ रहा है बाकी आपको ध्यान आ गया होगा अंगोरा उन किस से प्राप्त होता है बक्री से खर्वोस से या खर्वोस और बक्री दोनों से या फिर भेड़ से किस से प्राप्त होता है बताएं सही विकल का चुनाओं करिएगा सी विकल पा रहा है सी विकल पारा है जस्पाल लाठी डे विकल पारा है अंगोरा उन अगर देखे ना सही उसमें वे में तो ये बक्री से प्राप्त होता है ए विकल पारा राइट होगा तैतालिश नंबर का आगे बढ़ते हैं चववालिश नंबर ट्राइफेड की अस्थापना कब हुई ठीक है ट्राइफेड की अस्थापना कब हुई 1987 से 1987 में 1986 1989 1908 ट्राइफेड की अस्थापना कब हुई है चलिए बढ़िश नंबर अगर देखें ट्राइफेड की अस्थापना तो ट्राइफेड की यह स्थापना वोई थी 1987 की बात है यह विकल जो लोग चुन है वो इंदम राइट है 1987 की बात है अच्छा दूसरा इससे क्या प्रश्ण पूल सकतर ट्राइफेड का संब्ध किस से है तो ट्राइफेड का संब्ध ही यह जंजातियों से है ठीक है जंजातियों को लेकर इसका जो है लटन किया गया था तो इस चीज को भी धियान रखना है आगे बढ़ते हैं प्रथाफ्ञ नमबर प्रश्ष आपसे बूला प्रथांजंगर्णा भारत में कब हुई थी बतायाएं अठारा सुबाद्तर उनीच सुबाद्तर अठारा सुबाद्तर अठारा सुबाद् अगर देखें इसमें बिखल पापका राइट क्या होगा तो जो लोग जो है 1872 को जब आप बता रहे हैं वो लोग आपका ठीक है प्रथम जंगर्णा 1872 लाड़ मेयों के जो है कारिकाल में शाशंकाल में शुरू हो यह थी ठीक है बाकी बढ़ते हैं छियालेश नमबर अब प्रशन आप चुके हैं पॉलिटी के गोबनेता के निहित अधिकार जिसको जीमन और बैक्तिकत स्वत्रनतरता के अधिकार का एक हिस्सा है जिसके तरह भारत के समिधान के निमलेखित अनुछेदों में से एक है आपको जीमन का ठीचावेशी कि सिघ्व बैसी स्युदा से विकल्पम के अनतर ग्रताया है सिफ मनोच जी विकल्पनब पारव देखते हैं साई जवाब क्या है न लाइट ऊप्राइसी करण नियवर नेडवा को नेडाय रहा है तो द्श्राफεται तो 46 नमबर बलो बीगा है एक डम साहिए ह आपको देता है तरीके से अधिकार जीवन और व्यक्तिगत स्वत्रतता का अधिकार और इसी के तहए सब्डूर्इन कोड़ ने आपको राइट टू प्राइबेसी का अधिकार दिया है ठीक है आपकी फोन टैपिंग वगएरा यह सारी चीजें जो है तरीके सानुच्छे 21 के तहट ही आपकी 19 के तहट तो फॉन टैपिंग के बिरूद दिकार है 21 के तहट गोपनेता का अधिकार है ठीक है जीवन जीने का भारत में आपको मरने का जो है अधिकार नहीं है अगर मरने से बच गया है सुसाइट से तो पुलिस उठा ले जाएगी इसलिए ध्यान रखे ठीक है कुछ कंडिशन में जो है हुआ है लेकिन वह कंडिशन बहुत ज्यादा टफ है 47 नंबर है 47 नंबर आप से बोल ला है कि निम्लेकर अनुछेद में से किसके अनुसार भारत के राश्पत को छमा राहत रात या छूट देने से या किसी अपराधी के दोसी वेक्तिकों किसी भी अपराध की निलंबित अनुबोदर या यात्रा करने की सकती है सत्तर नंबर 72 या चोहतर या चियत्तर किस अनुछेद के तहंत ऐसा हुआ है बताएं बही बिनी जी सी विकल्प जया जी बीवी कल्प आपका आ रहा है रिद्गा जी बीवी कल्प भाई चलिए कर सकता है परिहार कर सकता है यह सारी चीज़े कटावती कर सकता यह सब राश्पत को अनुछेद 72 के तहट मिलता है प्रश्चांख्या 48 साब की स्क्रीन पर बोला है निमलेख्यत में से कौन सा कानून भारत की संसरद्वारा नहीं बनाए गया धान दीजिए पहला बोला है अब पिछले साल की बात को याद करें पिछले के पिछले साथ की ठीक यह महराज सरकार का अपना अधिनियम है जैसे यूपी को का के बारें जानते हैं यूपी को का भी योगी योगी आधितनाक गवर्मेंट ने फिरसे लागू किया है वैसे महाराष्ट नें एम को का लागू किया है यूपी को का प्रेहां करहा है और यह महाराश्ट का है तो यह सीज को ध्यान रखेगा आगे बढ़ते हैं उन्चास नमबर प्रश्ण है उन्चास नमबर आपसे कह रहा है कि भारत में प्रशासन की बुनियादी छेत्री एक आई निमलिखित में से कौन सी है प्रशासन की बुनियादी छेत्री एक आई राजश्मंडल तहसील जिला या पिर गाउं बताईए गुंजा जी 47 थोड़ा उन्चास आगे बढ़ें उन्चास नंबर पर हम लोग आये हैं उन्चास नंबर का जो लोग जबाब C चुनने यह एक्डम सही है बुनियादी चेत्र रेकाई प्रशासंकी जिले अस्तर से सुरवात होती है। कि जिले अस्तर पर ही आपके क्या SP, DM सबकी नियुपती होती है। आगे बढ़ते हैं लाष्ट प्रश्ण पर आपका है 50 नंबर. पचास नमबर बूला आप से यह कि निमलिखित में से किस सब्द का भारत के संविधान में कोई जिक्र नहीं है अटार्णी जन्रल नियंत्रक और महालेखा परिष्छा बजट कैबिनेट इन चारों में से कौन सा वा सब्द है जो भारती संविधान में लिखा नहीं है बताए बिखल्ब कृति जी अनिलोग ब्यंप जब आप दें जया जी सी विकल्ब आप चुननेए निरश जी ए विकल्ब को आप चुननें है बिजे जी, C विकल, अंजनी जी, D विकल पारा है, बीला जी, चलिए भाई, जब आप सभी के आ रहे हैं, रितिका जी, A विकल, आर्ती जी, A विकल, सपना जी, A बाउना जी, शी आराक्षे, A विकल को चुनने आप, बिकास जी, D विकल को आप चुनने हैं, केदार जी, C विकल पारा है, बिनोट जी, A विकल, बहुत बढ़ियां, बहुत अच्छे, शर्ता जी, सही जब आप इसका देखते हैं, भारत के अगर शंबिधान की मैं बात करू आप से, तो भारत के संबिधान में कई भी बजट सब्द का उलेख नहीं है, ठीक है, शिर्प आयवे का विबराण अनुच्छे देख सुबारा कहता है, आयवे का जो है, लेखा जो खा, अदाश्पस संसत के सदन के समक्ष रखवाएगा, तो अनुच्छे देख सुबारा यह अफरीका, ठीक है, मलावी जैसे नाम सुने, वैसे आपके दिमाग में अफरीका घूं जाना चाहिए, बाकी अनी जो दिये हैं, वो सबके सबाब के सुमेलित हैं, आगे बढ़ते हैं, आगले प्रशन पर, साथ नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर, साथ नंबर प्रशन बढ़ता है, ये UPPCS में इस बार भी इससे रिलेटेड एक क्वेशन था, पूछ रहा है होकेडो, होन्सू, क्योशू, सुकोकू, ये दीपों के नाम है वहां के, फिर बोला होकोडो, सिकोकू, होन्सू, क्योशू, फिर अगला बोला है होकेडो, होन्सू, सिकोकू, क्योश जी अभी रुकिएगा अंत में सारी चीजे मैं जबाब दूँगा ठीक है मैं लेक्चर के बाद रुकता हूँ पांस-दस मिनिट कि आपकी जो समस्या है वो पूछ सकते हैं मुकेश जी बी विकलब पा रहा है गीता जी नेटवर्क प्रावलम इधर तो ऐसा तो कुछ नहीं दिख रहा है नेटवर्क तो इधर ज़्यादा सही दिखा रहा है अंजनी जी थोड़ा लेड लेकिन सही है जया जी सी विकलब देखते हैं साथ नंबर प्रश्ण का साथ नंबर जो लोग विकलब सी को राइट बता रहा है एकदम सही है पहले होकोडू आपका पढ़ता है फिर उससे नीचे होंसू फिर सी कोकू फिर आपका क्यूसू एक दिन होंसू दीव से संबंदित मैंने सवाल लखे थे उसमें इसके बारे में थोड़ा आपसे डिसकस किया था साथ के बाद आठ नंबर प्रश्ण आपके स्क्रीन पर आठ नंबर अब हमें इतिहास के प्रश्णों में आ गए हैं ठीक है असो के निमलिखित अबलेखों में से किसमें दच्छिड भारतिये राज्यों का उलेख हुआ है किसमें जो है दच्छिड भारतिये राज्यों का उलेख हुआ है बताएं भाई आप लोग C विकल पा रहा है, B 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 विकल बहुत अच्छे, C विकल पा रहा है, B विकल बहुत अच्छे, C व दोतिये जो आपका मुख्य अभलेख है इसमें बात हुई है दच्छेंड भारतिये राज्यों की तो सेकेंड आपको याद रखना है दोतिये मुख्य अभलेख में असो के दच्छेंड भारतिये राज्यों की बात कही गई है आगे बढ़ते हैं नौ नंबर आपकी स्क्रीन नौ नंबर आपसे पूछ रहा है कि निमलिखिद मेंसे कौन सा एक काक्तिय राजी में अतिमहत्पूर्ण समुद्र पत्तन था काक्तिय राजी बताईए काकिनाडा मोटू पल्ली मचली पड़नम और फिर मेलोरू चारू मेंसे कौन सा जबाब सही है मादविन जी थोड़ा नेटवर्क हो सकता आपके उधर इशू हूँ इधर तो अभी सही है हर एक चीज़ें चली देखते हैं इसका सही जबाब क्या है राजा जी सी विकल्फ है पत्तन से संबंधित तो मोटू पल्लू आपको याद रखना है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर दस नंबर आपकी स्क्रीन पर दस नंबर आपसे पूछ रहा है कि चीनी लेखक भारत का उलेख किस नाम से करते थे चले बताएं चीन के लेखक भारत को किस नाम से करते थे परविज जी गड़ इवनिंग भाई स्वागत है जबाब देते रहे हैं राम खिलाओं जी से विकल बहुत अच्छे AG Buff Staff नेट की ऐसी समस्या दिखा नहीं रहा मुझे चलिए देखते हैं इसका सही जबाब क्या है 10 नंबर प्रश्ण का सही जबाब अगर देखें तो विकल B जो लोग चुन है वो एकड़म राइट है ठीक, इन्टू कहीं भी किताब आप पढ़ोगे तो उसमें इन्टू नाम मिलेगा ये इन्टू भारत का नाम होता है किसमें जो चीनी लेखा कुलेख करते थे वो इन्टू का अब इसमें कई लोग सीउ की भी मार सकते हैं विकल ठीक है, सीउ की नहीं होता कि है ना कि चारों में से जब हम देखते हैं कि कोई option आपको एक आ रहा है उसका जबकि सही जबाब हमें नहीं पता तब भी हम उस शीच को try कर देते हैं कि चलिए हो सकता है, ये सही हो जाए blind guess तब करिए जब दो आपके कट जाए option, दो बाकी रहें उन पर 50-50 करें, आगे बढ़ते हैं 11 नंबर, यहां करिए, यहां मैं हूँ, ठीक है right option होगा, बात होगी, संगम यूग में उर्ययूर विख्याब था, किसके लिए उर्ययूर, मशालों के ब्यापार के लिए, कपास के ब्यापार के लिए, बिदेशी विख्यापार के लिए, आंतरिक विख्यापार के लिए, बताएं, उर्ययूर जो एक नगर था, बहुत ज़्यादा फेमस था संतोस, 84 जी, बिविकल्प आप चुन रहे, नितेश जी आपका विकल्प A आ रहा है, रिया जी A विकल्प, B जे जी, B विकल्प बहुत अच्छे, B आ रहा है, C आ रहा है चलिए भई, यतिन जी थोड़ा लेड़, लेकिन सही टाइम पर देखते हैं, इसका सही जबाब क्या है, 11 नंबर प्रश्ण का, अगर सही जबाब देखें तो उरेयूर जो है, वो समय कपास के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध था, तो आपको विकल्प, B एकदम ध्यान रखना है मैंने बताया ना कि UPPSC का मोह संगम साहित्ति से बहुत ज़्यादा होता है तो संगम काल आपको अच्छे से पढ़के जाना है तो इस चीज का ध्यान रखें आगे बढ़ते हैं, अगले बारा नंबर प्रशन आपके सामने बोल क्या रहा है प्रशन नुश्खा ये दिलकुषा के रचनाकार कोन है इसानी, भीम सेन, आनंद भट, अबास खां सेर्वानी नुश्खा ये दिलकुषा इसके बताएं भई, रचनाकार कोन है चली भई, इसके जवाब बताएं बारा नंबर शी आ रहा है, जवाब गीता जी बहुत बड़ी हाँ, प्रमोज जी, डी विकलब आप चुनने है राम खिलाओं जी, ये विकलब पा रहा है बहुत बड़ी हाँ, बी विकलब पा रहा है केदार जी हाँ, डी दिग गया आपका मैमा जी डी विकलब, देखते हैं भाई बारा नंबर प्रश्ण का, बारा नंबर प्रश्ण जो लोग विकलब बी को चुनने है वो यहाँ पर सही होंगे, क्योंकि नुष्खा ये दिलकुसा जो है, ठीक, इसके रचनाकार भीमसेन है, ठीक जब यह फेमस थोड़ा सा किस लिए है इसके बारे में अगर मैं बात करूँ तो यह जो है, औरंग जेब के काल के दोरान क्या हुआ था कि दच्छन भारत के इतिहास का वरणन इस किताब में किया गया था ठीक, डच्छन भारत का जब आप इतिहास देखेंगे तो उसमें वरणन बहिमसेन नुष्खा ये दिलकुसा में किया है किस के दोरान? औरंग जेब के सासन के दोरान, ये आपकी पुस्तक रची गई थी, आगे बढ़ते है तेरा नंबर पर, तेरा नंबर आप से प्रस्ण पूछ रहा है कि चोलो के आधीन, ग्राम प्रशाशन के बहुत से बेवरे, जिन सिलालेखों में हैं, वो कहां पर हैं, तंजावुर में, औरेवूर में, कांची पूरम में, या उत्तर मेरूर पर हैं, बताएं भाई, ग्राम पूरम प्रस्ण से सम्बंधित जितनी चीजे हैं, वो कहां पर हैं, इमानसु जी, यह, बी विकल पा रहा है, जर्ब है, जर्ब पेखर देखते हैं, सही जबाब, तेरा नंबर प्रस्ण का, अगर सही जबाब देखें, कि उत्तर मेरूर, ठीक, उत्तर लेखों में चोलो के आधीन कहां पर होते हैं तो इसमें उत्तरमेरूर जो डी विकल्प को चुन हैं वो लोग एकडम राइट हैं ठीक उत्तरमेरूर एक जगे हैं यहां पर जितने भी आपके सिला लेख मिले हैं वहां पर ग्राम प्रशाशन के बारे में बहुत से वेवरे अ अंकित हैं उन सिला लेखों में, तो ध्यान रखना है कि चोलो के आधीन ग्राम प्रशाशंग की बात हो, सिला लेख की बात हो, तो उत्तर मेरूर आपको ध्यान रखना है, आगे बढ़ते हैं अगला प्रशने 14 नंबर आपकी स्क्रीन पर, 14 नंबर आप शे बोल ला है कि निम इबनिंग, स्वागत है भाई, चलिए जुट जाएए, C विकल्ब पारा, राम निवास जी बहुत अच्छे, C विकल्ब, अंजनी जी C, डॉली नंबर C, चलि भाई, 14B अफशेक जी, गीता जी A विकल्ब पारा है, मनोज जी B विकल्ब, देखते हैं भाई, क्या जबाब इस प्रशन पर आपके, 15 नंबर प्रशन आप ध्यान दीजिए, विज्ञान जगत में आप प्रवेश कर चुगे हैं, प्रकास सजावट तथा विज्ञापन के लिए बिसर्जन लिकाओं में, प्रयोग तो होने वाली गैस कौन सी है, कार्बन डैयक्साइड, अमोनिया, सल्फ देखते हैं, क्या जबाब सही है, 15 नंबर प्रशन है, जो लोग इसमें बिकल्प सी को बता रहे हैं, कि सल्फर डैयक्साइड वो गलत हैं, जो लोग डी को चुनने वो राइट है, नियान भरी जाती हैं, प्रकास सजावट करना है, विज्ञापन करना है, तो वहाँ पर ज जाते हैं, उनमें जो है, नियोन गैस से भरेवे बिस्टारजन लाइंप लगाये जाते हैं, चमकीला बनाना के लिए, तो इस चीज का ध्यान रखिए, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रशन पर, 16 नंबर, ठीक है, 16 नंबर आप से पूछ रहा है, फिर से प्रकास से संबंध प्रशन है, किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग, उस रंग के कारण होता है, जिसे वाहा, अवसोसित करती है, आपरिवर्तित करती है, परावर्तित करती है, प्रकीनड करती है, बताएं भई, जबाब दीजिए, कोई दिक्कर नहीं है, चलें, 16 नंबर बताएं भई, प्रमो जी, C विकल पा रहा है, महिमा जी, A विकल्ब, D, बहुत अच्छे, देखते हैं, 16 नंबर प्रशन का, जो लोग जबाब दे रहे हैं, विकल्ब C, वो एकदम राइट होते हैं, भई, कोई भी चीज, जैसे अप हरी वस्तु हरी इसलिए दिखाई देती है, क्योंकि प्रकास में सात रंग होते हैं, याद है न, B, I, B, G, Y, O, R, विकल्ब, तो प्रकास में सात कलर होते हैं, कोई भी वस्तु आपको मालो हरी वस्तु है, यह आपको हरी इसलिए दिखाई दी, क्योंकि इस पर जो प्रकास उसमें से यह हरी छोड़ के बागी सब कुछ होसोसित कर लेती यह हरी प्रकास आप जो है परावर्तित करती है वो हमारे रेटिना पर पढ़ता है हरा प्रकास तब हमें प्रतीत होता है कि अच्छा यह वस्तु हरी है तो कोई भी वस्तु जिस कलर की दिखाई देती है वो उस परावर्तित कर देती बलेक आपकी होती है वो किसी भी रेंगों को परावर्तित नहीं करती ठीक इसलिए वो काली निजर आती सोलगे बाद 17 नंबर आपकी स्क्रीन पर बोला है graphene होता है क्या आव़य जार कांपन का नैनोप्रतिरूप कार्बन का समस्थानिक या उप्रोग तमें से कोई नहीं ग्रैफिन क्या होता है बताएं आप लोग मादविन जी सी विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ सोला नंबर का जबाब दें बहुत बढ़ी हाँ राम निवास जी बहुत अच्छे गीता जी देखते हैं इसका सत्रा नंबर प्रस्ण का सही जबाब क्या होगा तो सत्रा नंबर जो लोग विकल्ब बी को राइट बता रहा है एकदम सही है बहुत अच्छे है साइंस जगत पर आप लोगों की पकाड़ अच्छी है कार्बन का नैनो प्रत्रूप होता है आपका graphene, समझ गए ना, यह होता क्या है कि एक आणू-मोटाई के लगभग, एक आणू-मोटाई के लगभग जो है graphene होता है carbon के, तो यह शीज को आपको ध्यान रखना है, आगे बढ़ते हैं अठारा नंबर, अठारा नंबर आपसे सवाल है, प्राकि जी उसके लिए जो है आप चिंता ना करें, आइसो प्रीन, राधा जी, बहुत बढ़ी हाँ प्रमोट जी, C विकल पा रहा है, परविज जी, C विकल, बहुत बढ़ी हाँ 18B, राकेश जी एकदम क्लियर हो गया, चलिए 18 नंबर का सही जबाब देखते हैं, तो जो लोग व पहुलक है, ठीक है, यह आपका कार्बनिक कही ना कहीं पॉलिमर है, इस चीज को भी दिमार में अपने बनाए चलना है, 18 के बाद 19 नंबर, देखें बढ़ी, 19 आप से बोला है कि पशुओं, बिसेष्ता दुधारू जैसे गवो है, या गवो बोल सकते, कि अनपूरक भोज वो में कुछ चीजें हम एक्ट्रा खिलाते हैं उन्हें, जादा दूद दे, कौन सा है इसमें से, बताइए, रिशी जी, गोड इबनिंग भाई, आपका स्वागत है, थोड़ा लेट है, कोई नहीं, निलम जी, 19C, बहुत बढ़ी हाँ, प्रैक्टिस परिवार, ए प्रश्ण का, जो लोग जबाब के तोर पर बिकल्प बीच उनने हैं, एकदम सही हैं, एजोला क्या करते हैं हम लोग, ठीक, ये दुधारी पश्णों पर अभी जब प्रियोग हुआ है, तो एजोला से ये चीज आई है, कि एक लगभग डेड़ से 2 किलोग्राम, अगर पश्णों में दूध की मात्रा बढ़ जाती है उत्पादन की, तो ये चीज ध्यान रखना है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर, 20 नमबर आपसे पूछ रहा है, कि निम्नमेसिक किस फल में लोह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, क्या वो जामुन है, करोंदा ह लोकाट है या अम्रूत है, बताएं वाई, किस में सबसे ज़्यादा लोहा होता है, कोई दिकतर नहीं कीता जी, ठीक है, अभी तो यहां तो हर एक चीज़ें है, बी बिकलप आ रहा है, बी बिकलप, शिवरमन जी, मनो जी, ए बिकलप आपका आ रहा है, शमर जी, ए देखते हैं इसका सही जबाब क्या है सही जबाब में 20 नंबर का अगर जो लोग विकल इसमें देखें बी को बता रहें वो एकड़म सही है ठीक विकल बी आपका एकड़म राइट है करौंदा जो है ठीक करौंदे में सबसे जादा लोह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है इसलिए करोंदा खाना बहुत फाइदेमंद होता है, इसमें एक तो लोहा, दूसरा बिटामिन C, ठीक है, दूसरा है बिटामिन C और जो है इसके अलामा आपका आइरन, ये बहुत ज़्यादा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए करोंदा बीच-बीच में खाना ज आगे बढ़ते हैं, 21 नमबर प्रशन आपके सामने, बोला है निम्निमे से कौन सही सुमेल नहीं है, A बोला है कस्तूरी, ब्रिहद हिमाले परवच छेतर में पाये जाता, B बोला है गिबन कपी, गारुखासी और जैनतिया पहाडियों में पाये जाते, C बोला है श्यामिग ठार के मरु अस्थल शेतर में पाये जाते, D बोला है गोर पश्मी हिमाले में, चले बताए भई, कौन सा जवाब सही है, दीपक जी प्रशन से मैं आगे बढ़ चुका हूँ, अखेल जी A विकल बहुत बढ़ी है, गीता जी D विकल, C विकल पा रहा है, प्रैक्टिस C जैसे बता रहे है, स्याम में मरिक को, ठीक, ये चीज नहीं, ये आपका सही है, विकल जो D लोग बता रहे है, ये लोग राइट है, क्योंकि गौर को बता रहा है, कि ये आपका पश्मी हिमाले, जबकि आप इसका अगर देखें, गौर कहां पाये जाते हैं, तो ये पाये रखें, ठीक है, 21 के बाद 22 नमबर, 22 नमबर, एकोलोजी से संबंधित प्रश्णों पर आ चुके हैं, निमलिखित में से कौन कृतिम पारिष्ट की तंत्र है, धान का खेत, बन, घास का मैदान या जील, कृतिम पारिष्ट की तंत्र कौन सा है, जबाब दीजी आप लोग कोई नहीं राके जी, यहां गलतियां हो जाएंगी, उनको सुधारा जा सकता है, बहुत बढ़ी हैं प्रमोजी, ए बिकल्ब, बहुत बढ़ी हैं अनुब जी, ए जबाब ही आ रहा है, देखते हैं भाई, क्या है आखिर, 22 नमबर, जो लोग ए बिकल्ब चुन हैं ना, सही ह 22 का ए एकदम सही है, क्योंकि वन, घास का मैदान, जील, यह सब प्राकिर्तिक आपके पारिश्च की तंत्र हैं, धान का खेज जो होता है, यह मानो निर्मित है, यानि कृतिम है, शीज को ध्यान रखें, उसके बाद 23 नमबर, 23 नमबर बताएं भाई आप लोग, के बारे में आपने पढ़ा होगा, बहुत बढ़ी हाँ, इम्रान जी, कोई नहीं, थोड़ा सा जो है, जरूरी है, हार एक चीज है, डे विकल्फ है, बहुत बढ़ी हाँ भाउना जी, 23 ए आ रहा है आपका, ए विकल्फ आ रहा है, प्रमोज जी, बहुत अच्छे, देखते अस्तंधारी, ठीक है, ये डुगोंग जो है, ये एक अस्तंधारी है, और एक विसाल समुद्री अस्तंधारी है, ठीक है, समुद्र में पाई जाते हैं, और काफी विसालतम होते हैं, बढ़े होते हैं, जैसे वह लावका है, वह उसी प्रकार से अस्तंधारी है, आगे बढ आद्ट पांद्याव है आपकी भी के से संबंधित तो इसका बताएं जारा टूमा रोज भाईल ऩायविस्टि पुस्तक के या कि लेख Unters दो पारु मेधर पार टेकर टूमा रोज भाईल डाइवस्टि चले बही बताएं अब लोग D विकल्प पा रहा हैं A विकल्प पा रहा है C विकल्प, D विकल्प, उपेन जी बहुत अच्छे गिता जी B विकल्प, गरिमा जी C देखते हैं सही जवाब क्या है आखिर 24 नमबर प्रश्ण, 24 नमबर का जो लोग विकल्प A राइड बता रहे हैं एकदम सही हैं, वंदना सिवा, इनसे संबंदित एक क्वेशन मैंने इससे पहले डाला है किसी सीरीज में आपको ध्यान होना चाहिए न उन्होंने इस बुक को लिखा है, तुमा रोज बायो डाइबस्टी आगे बढ़ते हैं, 25 नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है आपको और सवाल ये है, बैग्यानकों की निम्न टीमों में से किसने सरप्रथम अंटार्कटिका के उपर ओजोन छिद्र का पता लगा है, रूसी टीम ने, जर्मन टीम ने, अमेरिकन टीम ने या ब्रिटेश टीम ने बताएं भाई, किसने सबसे पहले है, बहुत बढ़ियां प्रदीव जी, चले बाई, बताएं इसका रादा जी, बहुत बढ़ियां, ए विकल्प आ रहा है, जया जी, 25D, बहुत बढ़ियां, सुमिच जी, ए विकल्प आपका भी है, प्रिया जी, C विकल्प, चले देखते हैं, इसका सही जबाब क्या है, आखिर, 25 का जबाब, जो लोग विकल्प के तोर पर चुलन हैं, यह पर D, वो होंगे एकदम सही, ब्रिटिस टीम ने सबसे पहले अंटारिकटिका के ऊपर यह पता लगाया था कि वहाँ पर, और यह मतलब अगर मैं येर की बात करूँ, तो येर था 1985, 1985 वो साल था, जब ब्रिटिस टीम ने सबसे पहले ओजो उनचितर का पता लगाया था, ठ हम आ चुके हैं, इकॉनमी जगत में, ध्यान दे और समस्त ग्यान को अपने जो है, कंसंट्रेट करें यहाँ पर, जब RBI ने आरचिन नगत निधी अनुपाद, CRR जिसको आप बोलते हैं, मैं ब्रिटिकी घोषडा की, तो इसका मतलब क्या है, बताएं वाई, वाणिज बै क्यों के पास उधार देने के लिए अधिक धन होगा, CRR अगर आप सही से पढ़ें एकॉनमी तो जबाब जरूर देंगे, थोड़ा सा लेट है प्रवेश जी, बता दिया आपने अच्छा किया, तयब जी आज थोड़ा मुझे लेट दिखाई दिया, सुमेच जी, D विकल रहा है, बहुत अच्छे, C विकल मनो जी, बेरी गुड, चले भई, A विकल पा रहा है, शमर जी, F, चले केदार जी, C विकल पा रहा है, 26B, यतेन जी, बहुत अच्छे, देखते हैं, 26 नंबर प्रश्न, 26 नंबर का जो लोग विकल एक के तोर पर राइट बता रहें, इनक तो क्या ऐसा माना जाए कि ये लोग सही हैं, बिल्कुल सही हैं बहुत अच्छे, मलब आप लोग जो है, इकॉनमी में बहतर करेंगे भारत के, भारत में जूट का अगरणी उत्पादक राजी कौन सा है, बिहार, असम, पश्रिम बंगाल, ओडिशा, कौन सा राजी है, जूट उत्पादन में, अमिज जी, ये विकल बता रहे हैं आप, चले बाई, 27 नमबर, सी विकल पा रहे हैं, बहुत अच्छे मनोज जी, बहुत बढ़ी हाँ, ओपें जी, चले मोनिका जी, सी जबाब आ रहा है, 27 नमबर प्रश्न जो लोग विकल इसको, सी वाले को, पश बंगाली है, ठीक है, गोल्डन फाइबर, जनते ही जनते हैं इसका उपनाम है, 27 के बाद 28 नमबर बताएं, ठीक 28 नमबर आपसे कह रहा है, नौ मल्थूसियन सिध्धान्त, निमलिखित में से किस से संबंदित है, रोजगार से, गरीब से, संसाधन की कमी से, आय से, किस से स संबंदित है, बताएं भाई आप लोग, मादवेन जी डी, अलका जी, शी विकल्ब, चले भाई बताएं, 28 नमबर, नितिन जी डी, इसका सही जबाब देखते हैं, 28 नमबर प्रशने, 28 नमबर का जो लोग विकल्ब, सी चुनेंगे, वो राइट होंगे, संसाधन की कमी से स मंदिर, नौ मल्थूसियन सिधान्त आया था, ठीक है, इस सीच को आपको ध्यान रखना है, एक थे आपके वो, क्या नाम है, रोबार्ड माल्थस, इनका पूरा नाम था, रोबार्ड माल्थस, अगर और पूरा नाम देखें, तो थामस आगे लगा दीजे, थामस, रोबार माल्थस, इनका पूरा नाम था, इन्होंने 1798 में एक थेओरी आपकी पूरी तरीके से इनकी जो थेओरी थी उसको नकार दिया था, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर, 28 के बाद 29, 29 नंबर आपसे कह रहा है बाई, कि राजकोशियनीति का संबंध किस से है, अर्थ ब्योस्था में मुद्रा इस पूर्ती से, या B बोला है कि बैंकिंग ब्योस्था के बिनमे से, C बोला है कि आर्थी विकास के नियोजन से, D बोला है सरकार की याय तथा B से, चले भाई, अब लोग जबाब बताएं, गीता जी, बहुत अच्छा, A विकल्प आ रहा है, बहुत बड़ी हाँ, अंजनी जी, D, गरिमा जी, A विकल्प, बहुत अच्छे, सभी के जवाब आ रहे हैं, बहुत अच्छे भाई, सुश्मा जी, मनुर्मा जी हो सकता है, कोई दिक्कत हो, चले देखते हैं, 29 नमबर प्रश्नकार, जबाब इसमें, सरकार की आय बेश से, इसी को राजकोसिय नीती बोलते हैं, ठीक है, तो यह चीज आप ध्यान रखें, डिबिकल्प एकदम राइट है, जो लोग बता रहे हैं, सही है, 29 क या कर से, पी रामा राओ समित किस से संबन दीत है, जबाब दें आप लोग, सी विकल्प पा रहा है, बहुत बढ़ी हाँ, उपेन जी सी विकल्प बहुत अच्छे, गुंजा जी यह विकल्प पा रहा है आपका, अरे बिनी जी ऐसी कोई बात नहीं है भाई, सभी का जो न जबाब क्या है, तीस नंबर, तीस नंबर का सही जवाब आपका विकल्प A है, यह रच्छा से संबंधित आपका रहा, ठीक, डाक्टर पी रामा राओ जो समित बनाई गई थी, इसका संबंध रच्छा छेतर से है, यह चीज ध्यान रखें, एक तिस नंबर प्रश्न बताएं भई, सुमे जी स्वारी उसके लिए हो सकता, मैं देख न पाया हूँ, ए विकल पा रहा है, अलिगड़ राधा जी, ए, ए, ए सभी का ए है, क्या बात है भई, देखते हैं, 31 नंबर, बिल्कुल सही, बरेली का सुर्मा सभी को ध्यान है, तो ए विकल बताने वाले सह है, ठीक है, बरेली अपना सहर सुर्मे के लिए बहुत फेमस है, इसका नाम सुर्मा नगरी है, उपनाम सुर्मा नगरी है, समझ गए ना, 32 नंबर पर आ जाईए वही, चलिए जंजाती से संबन देते हैं, कह रहा हैं, निमलिखित में से कौन सी जंजाती उत्तर प्रदेस म पता हैं, इनमें से कौन सी जंजात नहीं पाई जाती है, रिसी जी, ए विकलब पा रहा है, अनुजी, सी विकलब, मादबेन जी, बहुत अच्छे, डी विकलब चुनने हैं आप, बरेली, हाँ, आगे आजाए आप, चलिए अमित जी, बहुत अच्छा, देखते हैं बाई, एक आपकी होती है वो पारवो, एक होती है लुसाई, ये सब आपकी बहां की मिजोरम की जंजातिया है, ठीक, बाकी तीन जो दी हैं, ये आपके यहाँ पाई जाती हैं, उत्तरप्रदेश में, उत्तराखन से कुछ निचले भी स houses में पाई जाती हैं, तो ये संबंदित, ल यह इधर देश दिये इधर उनकी राजधानी बताओ कौन सी सुमेलिद नहीं है अंजनी जी यह बिकल पा रहा है मुंम्मद इम्रान बड़ी है भई इम्रान जी बहुत अच्छे मनुर्मा जी यह बिकल पा रहा है चले देख लेते हैं कि सही है यह बिकल 33 नंबर का जबाब जो लोग बिकल इसमें देखें ठीक तंजानिया को यह बोला है कि आपका दारेश शलाम ठीक वैसे इसमें सबसे बेस्ट देखा जाए कौन सा अप्षन है ठीक इसमें डी बिकल पापका एकदम राइट है मकाव यह चाइना के अंतरगत चीन गणराजी के अंतरगत पढ़त की है दस्मिक सीरिया की है इन चीजों को जो है दिहान रखें बेकल के अनुसार भी अंसर होते हैं 33 गेबाद 34 नंबर बताएं भाई राजियो गांधी का जन दिन हमें मनाना है 20 अगस्त किस रूप में मनाएंगे हम सिछक दीवस मनाने सर्भावना दीवस मनाएंगे प्रग अगर सही जब आप देखें कि राजियो गांधी का जन दीवस यह सद्भावना दीवस के तौर पर मनाया जाता विकल्प बी जो लोग बता रहा है एकदम सही है ठीक है विकल्प आपका सही है 35 नंबर आपको दिख रहा है स्क्रीन पर आपके बोला पूर्ब में श्याम ना आप मैं बताएं भाई सुमी जी चलिए भाई आप सही है थोड़ी सी जो है गलती के लिए मैं माफी मांगता हूं आप से अगर ऐसी कोई बात है चलिए बहुत बढ़ी हां सभी के जबाब आ रहे है 35 नंबर का जबाब देखते हैं 35 नंबर का जबाब इसमें जो लोग बी विकल्प को चुन्ने एकदम सही है भाई थाइलेंड पूर्ब में स्याम नाम दिया गया है थाइलेंड का इस चीज को ध्यान रखें 36 नंबर पूर्ण भारत एक जो है सर पीडिया योगें जी अभी इसके बाद जो है जो बाचीत करनी है करते रहेगा ठीक मैं रुकूंगा तुरंत लेक्षर बंद नहीं होगा ए विकल पा रहा है डी बहुत बढ़ी हां चलिए देखते हैं इसका सही जबाब क्या है 36 नंबर का जो लोग विकल एब राइट बताएंगे उनको हम सही कहेंगे डी बताने वाले या ने बताने वाले गलत हैं बाई सियार दास ने बोला था वाई कि समूचा भारत एक विसाल बंदी ग्रे है आगे बढ़ते हैं अगले प्रस्ट पर 37 नंबर आपके सामने 37 आप से बोला है कि य नुईयार को जापान को बेलजियम को बहरीन को इरोब का खाड़ा ठीक है बताएं भाई 36 नंबर का बताएं भाई C आ रहा है श्वाती जी बेवी कल्ब बहुत बढ़ियां आप थोड़ा पीछे हो गया है राहुल जी अभी आप बरेली पहुंचे हैं जल्दी आईए हम लोग बेसुम्हें हैं इस समय C आ रहा है इमराज जी बहुत अच्छे देखते हैं भाई सही जबाब क्या है इरोब का खाड़ा अगर इसका जबाब देखें तो बिकल्ब C जो लोग बता रहा है एकदम सही हैं बेल्जियम को बोलते हैं तो 37 नंबर का जबाब होता है C Now 38 नंबर क्वेश्चन आपके सामने बोला है उत्तर प्रदेश में मार्डन बेकरीश का जो है कहां आवस्थित है बाई कानपुर में है नैनी में है गोरकपुर में अपने की वारारसी में बताइए कहां पर है बाई पीडियप भाई एप पर लगी है योगिन जी एप डाउनलोड करिए बहां पर लगी है मिल जाएगी अंजनी जी बहुत बड़ी है एब इकल्प एकदम क्लियर दिखा दिया आपने बहुत अच्छे शिवनाएक 38A बेरी गुड चलिए देखते हैं बाई जबाब क्या सही है 38 नंबर का जो लोग ए वाले को बता रहे ना कि सही है मान लेते हैं कि हां 100% आप लोग सही है बाई कानपूर में है modern बेकरीज बहुत बड़ा कार खाना है modern बेकरीज प्राइब लिम्टेट के नाम से जानी जाती है 49 नंबर आपके सामने है चलो बताओ भईया कहरा उत्तर प्रदेश में राज जी चर्म विकास यों विपणन निगम की अस्थापना कब की गई है 12 फर्वरी 1974 12 जनुरी 1974 12 मार्च 1974 12 प्रुएल 1974 थोड़ा सा भी अगर डिसमिस हुए ठीक इधर उदर हुआ तो गलत होगा तुरंद बताएं भई 49 नंबर का जबाब दीजिए योगें जी ये विकल्प बहुत अच्छे हैं इम्राण जी सी विकल्प आ रहा है आपका बहुत बढ़ी हामिद जी ठीक है राकेश जी 49 देखते हैं भई क्या जबाब इसका सही है 49 का जो लोग यहाँ पर बिकल्प ए राइट बता रहे हैं ठीक है कि ये बिकल्प सही है एकडम सही है बारा फरवरी 1974 को जगे आपकी है आगरा आगरा में बारा फरवरी 1974 को राजजी में चर्म विकास योम विपणन निगम के स्थापना हुई अगला है 40 नमबर देखने भईया उत्तर प्रदेश राज में संजीवनी परिवहन योजना प्रारम की गई किसके लिए भई गरीबों की आर्थिक सायता के लिए ग्रामेट शेत्रों में जच्चा बच्चा को वहन उपलब्द कराने है तो क्रिसी छेत्रों की बिद्धत आपेर्थ हो आपूर्ती है तो या इन में से कोई नहीं कोई और यह है बताएं भई बहुत बढ़ी हां मोहमबत तैयब जी बहुत अच्छे भई शोष्मा जी बीबिकल इम्राण जी बीबिकल पार आए आपका बहुत बढ़ी हां शीरोवन चले भई देखते हैं इसके जब आप कौन से सही है तो 40 नमबर जो लोग बिकल बी को राइट बता रहे एकदम सही ह है यह वाहन उपलब्द काराने के लिए जच्चा बच्चा के लिए है ग्रामीड शेत्रों में तो इस चीज को आपको धियान देना है एक तालिश नमबर आपकी स्क्रीन पर बोल ला है अब आपके जो है करेंट अफेर के प्रशने सुरुवात हो रहे है हाली में ग्रे मंत बहुत बढ़ी हाँ भाई अमिज जी ए विकलप आप चुनने हैं लामनिवाज जी ए विकलप अंजनी जी डी जया जी बहुत बढ़ी हां बे विकलप आ रहा है रादा जी भी देखते हैं बिद्यानन जी बहुत अच्छे एक तालिश नमबर का अगर हम सही जब आपकी बा इसलिए जो है अर्दसाइनिक बलों के लिए ये स्किम लाई गई चलिए भाई बैयालिश नमबर दिख रहा आपकी स्क्रीन पर और बता दीजिए जबाब फटाक से दिसंबर 2019 में उत्तरप्रदेस सरकार द्वारा राज में रजशा उद्धोक अस्थापित करने पर कितनी सबसेडी और इस टाम सुलक में सत प्रतिसत छूट प्रदान करने का निड़े किया गया 15 प्रत्सत 20 प्रत्सत 25 प्रत्सत 30 प्रत्सत बताईए भाई जबाब दीजिए सुमिज जी बहुत बड़ी हाँ भई विकल्ब पा रहा है अंजनी जी ए विकल्ब, ब popcorn विझे जी डी विकल्ब, सोरेभान जी बहुत बड़ी हाँ ए विकल्ब पा रहा हैं चलिए भई सही जबाब देखते हैं क्या है 42 नमबर का जो लोग विकल्ब के तोर पर यहां पर बता रहे हैं कि C आपका राइट है वो एकदम सही है 25 परशंट क्या किया है इसने सबसेटी दीगी और इस टाम सुल्क में 100 परशंट दो चीज़े याद रखना है इस टाम सुल्क में 100 परशंट दे रहा है छूट और सबसेटी कितना दे रहा है 25 परशंट तो यह उत्तरपरदे सरकार की नीती है कि इसमें रच्छा उदो अगर जो है अस्थापित करना है तो उन कंपनियों के लिए यह किया गया है आगे बढ़ते हैं करेंड का प्रशंट है उत्तरपरदे से तो ध्यान रखिएगा तैतालिस नंबर आपकी स्क्रीन पर दिसमबर 2019 में किसे आस्टेलिया के प्रतिष्ठिट टाउब टेनिस अवार्ड जिसको न्यू कोम मेटल्स बोलते हैं से सम्मानित किया गया निक कॉर्जियोस, स्रेग बार्टी, फिर एलेक्स डी मिनावर, बर्नार्ड टॉमिक कौन सा वो नवजवान है बताएं बढ़ी राहूल जी बहुत पीछे हैं बाई अब जल्दी आगे आईए इम्रान जी बहुत अच्छे C विकल पा रहा है बाई आप लोग एकदम राइट हैं बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया करेंट पर पकड़ आपकी है ये एल्सरेग बार्टी हैं जिनको जो है ये पुरस्कार दिया गया है 43 के बाद 44 नमबर आपकी स्क्रीन पर ध्यान दें और जबाब दें सही दिसंबर 2019 में किसे महिला बिग बैस लीग जिसको WBBL बोलते हैं में इस संस्करन का सर्वस्रेष्ट खिलाडी नामित किया गया बैथ मूनी को भाई, अलिशा पेरी, सोफी डिवाइन या मेग लैनिंग बताएं भाई, सही जबाब क्या है चलिए, 43 के बाद जो है, 44 नमबर का जबाब आना चाहिए बहुत बढ़ियां फाउना जी, C बेकल पारा, मुकेस जी, B बेकल बहुत अच्छे सुमिझ जी, देखते हैं, सही जबाब क्या है 44 नमबर, जो लोग बेकल C को राइट बता रहें, एकदम सही है सोफिरी डिवाइन को जो है, महिला बिग बैस लीग में जो है सरस्रेष्ट खिलाडी के तौर पर नामित किया गया है तो इस चीज को ध्यान रखना है आपको आगे बढ़ते हैं अंगले प्रस्ट पर, 45 45 नंबर आप से पूछ रहा है कि अंतर राष्टी स्वयम सेवक दिवास बोलेंटीर डे जी इसको बोलते हैं इंटरनेशनल कब मनाया जाता है भाई, 4 दिसंबर, 3 दिसंबर, 8 दिसंबर, 5 दिसंबर बताये, स्वयम सेवक दिवास कब मनाएंगे हम लोग बताएं भाई, बहुत बढ़ियाँ जञा जी, CP कल भाई, sometime बढ़ियाँ उपलन जी, रादा जी, 5 दिसंबर, सरज जी, वी क्येदर जी, डिविकल, चलिये देखते हैं भाई, 45 का जो लोग विकलब ड को बता रहे एकदम राइट है भाई पांच दिसंबर को इंटरनेशनल वॉलेंटियर जो है डे मनाया जाता है इस चीज को ध्यान रखना है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं 2019 के लिए इसकी जो थीम है वो थीम रखी गई है कि समावेशी भविश्य के लिए प्रशंख्या 46 निवास जी डिविकलप आप का आ रहा है कि अबिकलप जैया जी शुरेण जी अबिकलप आप का है बहुत बढ़ी है भाई दीपक प्रेमी जी डिविकलप देखते हैं 16 होते हैं जो बैलेट होता है उसमें 16 होते हैं और इसमें 64 होते हैं ठीक है चलिए इसमें एक में 16 हैं अब 16 से ज्यादा उम्मेदवार होगे तो सबको जो है समानांतर क्रम में सभी को जोड़ देते हैं तो यह उस जो है 64 हो जाते हैं यह मिला के आगे बढ़ते हैं 47 नमबर आपसे बोला है कुछ बताएं भाई भारत के दूर संचार और नियामक प्राज करण की अस्थारना कब हुई 1997 भारत सरकार का एक कारिकारी आदेश के द्वारा 2001 भारत सरकार के एक कारिकारी आदेश के द्वारा 1997 कानून द्वारा संसद ने बना है या 2001 में कानून बना जो है संसद द्वारा बताएं भाई कौन सा जबाब सही है सुमिट जी 16 मैं यहां पर हूँ अगले बिकल पर आपके 47 में 47 का जबाब C आ रहा है बहुत बड़ी आंजनी जी देखते हैं सही जबाब क्या है भाई 47 का अगर सही जबाब देखें तो जो लोग विकल C को बता रहे एकदम राइट है ठीक है 1997 में कानून जो है संसद ये कानून के माध्यम से दूर संचार और नियामक प्राधी करण की अस्थापना की थी 48 नवमर आपके सामने हैं बोला है कि राजियों और केंद्रों के बीच राजस्व साजाकरण ब्यास्था को हल करने के लिए बितायोग रखने का प्राउधान संभिधान का हिस्सा है जिसके तहट निमलेखित अनुच्छेदों में से एक है किस अनुच्छेद के तहट बताओ 265, 270, 274, 280 चलिए भई फटा फटा आप लोग जबाब दे डी विकल्प बेरी गोड डी विकल्प ग्रामनिवाज जी बहुत अच्छे बहुत बढ़िया है इमरान जी डी विकल्प पार रहा है आपका बीजे जी विकल्प देखते हैं भाई क्या जबाब इसका सही है 48 का जबाब जो लोग विकल्प डी बता रहे एकदम सही है अनुच्छेद 280 के तहट बितायों की अस्थापना की जाती है ठीक है तो 280 इसमें एकदम राइट है आगे बढ़ते हैं 49 नंबर आपकी स्क्रीन पर 49 नंबर आपसे कह रहा है संबिधान के भाग 4 का अनुच्छे 43 B किस से संबंदित है ग्रामीड व्यापार किन सहकारी समितियां ग्राम पंचायद 1 व्यापार बताएं 43 B किस से रिलेटेड है आपका 49 शिवनायग जी बहुत पीछे हो गए आप रिसी जी B विकल बहुत बढ़ी है केदार जी B विकल पा रहा है आपका बहुत अच्छे चले इसका सही जवाब देखते हैं खिर क्या जवाब है तो 49 नमबर का जवाब जो लोग विकल बी को राइट चुनने है सहकारी समितियों को वो लोग एकदम सही है ठीक है B विकल पे एकदम सही है 43 B में आपका सहकारी समितिया है उसके बाद अंतिम प्रशनास सीरीज का 50 नमबर आपके सामने है कहरा है दूई सद्निय विधाई का निमलिकित में से किस सरकार की एक विसेस्ता है संसदिये विवस्ता है राश्पत विवस्ता है या संगिये विवस्ता है या एकता प्रणालिये दूई सद्निय विधाई का किस की विवस्ता है बताएं भई बी विकलब आ रहा है बहुत बढ़ी हाँ ए विकलब डी विकलब सी विकलब बहुत बढ़ी हाँ बहुत अच्छे सारे लोग एकदम रिलेक्स माइंड से जवाब दे रहे हैं मुझे अंतिम समय में आप लोगों के बड़े अच्छे जवाब आ रहे है चलिए सही जवाब देखते हैं जो लोग पचास नंबर का विकलब ये सी वाला बहुत लोग बोल ले हैं मैं देख रहा हूँ ठीक है कि ये संगिय वे उस्था का हिस्सा है ऐसा है कुछ भी या बेलगुल सही है आप लोग भाई ठीक है ये पढ़ लीजेगा पॉलिटी में कि ये कात्मग में कौन गौन से आते हैं और जो है ठीक है आपके संगिय वे उस्था में कौन गौन से पॉइंट है इसको इतना जरूर पढ़ लीजेगा पॉलिटी का ये बहुत इंपॉडेंट है ये उपीपीसियस में खासकर पूछा जाता है पहला प्रशन आपकी स्क्रीन पर पहला प्रशन आपसे पूछ रहा है कि निमलेकित में से किसका सुमेल नहीं है इनमें से जबाब आप लोग कमेंट करें कि कौन सा इसमें सुमेल नहीं है शुरू हो जाए भाई बहुत-बहुत स्वागत सारे लोग सिवरमन जी अभी बाद में सारी चीए होंगी हिमा ठाकुर जी स्वागत है चलि भाई जबाब आना सुरू होगे बहुत-बढ़ियाँ पहले क्वेशन का अगर सही जबाब की बात करें तो जो लोग कमेंट के तोर पर यहां लगातार सही जबाब को बोल लहें हैं क्या इन्हें हम सही मानेंगे बिल्कुल क्योंकि इन लोगों ने जानकारी जो है अच्छी इकठा की है अपने मस्तिक्स में भोर घाट जो है यह हिमाचल प्रदेस यहां दे रखा है यह हिमाचल प्रदेस में नहीं है आपका भोर घाट की अगर हम बात करें तो यह महाराष्ट्रा में पढ़ता है महाराष्ट राज्जी का आपका एक दर्रा है तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है किसका महाराष्ट राज्जी का ठीक है समझ गए मैंने एक दिन इससे पहले एक और question उठाय था उसमें बताया था कि दर्रों से संबंदि सवाल पूचता है तो इसको ध्यान कर लीजिएगा आज इस प्रशन को सामिल किया गया है ठीक है दूसरी चीज ये पूचता है कि कहा से कहा किसके किसके बीच तो आप ये समझ जाओ ठीक ये करजत और खंडाला के बीच में इस्तित है करजत और खंडाला के बीच में है दूसरी जानकारी आपके लिए ये जरूरी है मालो ये नहीं दिया थोड़ा डीप पूछ लिया तो वहाँ आपको ध्यान रखना है करजत और खंडाला आगे बढ़ते हैं अनी जितने दिये हैं ये सब सुमेलित हैं दूसरा प्रश्ण बताए भाई अगर हिमाले आच्छे से पढ़ाए तो जबाब देंगे हिमाले में हिम रेखा निम्न के बीच होती है पहला बोल ला है तैतालिस सो से छे हजार मीटर पूर में दूसरा बोल ला है चार अजार से ठावन सो मीटर पूर मीटर पस्चिम में सी बोल लाए 4500 से 6000 मीटर पस्चिम में डी बिकल बोल लाए उप्युक्त में से कोई नहीं चलें बताए बाई जो आपकी आइस लाइन होती है आइस बेल्ट होता है कहां से कहां तक होता है सुरेज जी अभी सारी चीज़ें मैं बताऊंगा ठीक है अभी रुकूंगा मैं जब ये लेक्षर खतम होगा उसमें सारी जानकरिया मैं दूंगा आपको बहुत बढ़ियां सुरुभान जी सी यतेन जी बहुत अच्छे आगे राइट टाइम से केतकी जी बहुत बढ़ियां सी जबाब है केदार सोनी जी चले भाई देखते हैं सही जबाब क्या है दो नंबर का जो लोग जबाब के तोर पर ए विकल चुन है एकदम राइट हैं ये तैतालिस सो मीटर से छे हजार मीटर जब आप पूर्व में हेमालिया जब आप जो है रेंज पढ़ना सुरू करते हैं और जब आप पूर्व रेंज पढ़ना सुरू करते हैं तो वहाँ पर तैतालिस सो से छे हजार मीटर जो आपकी उचाई है उसको हिम रेखा दिया गया है नाम ठीक है हिम रेखा इसका नाम दिया गया है तो ये इसका जबाब बताएं तीन नमबर राम निवाज जी बहुत अच्छे बहुत बढ़ी है प्रमोज जी 6 बेरी गुड चलिये वई देखते हैं गरिमा जी question number 3 C देखते हैं इसका सई जबाब क्या है भारत के प्रादेशिक जलशेत्र की अगर मैं बिस्तार की बात करूँ तो जो लोग विकल्ब सी को राइट बता रहा है एकदम सही से आपने पढ़ा है धंग से ठीक है जो तट रेखा से समुद्री मेल की है जब आप इंडिया का ऐसे मैप उठाओगे ना तो ये अपनी जो है हम एक तट रेखा डिफाइन करते हैं ठीक और वहां से ज देशिक जलशेतर सीमा है और दोसो जो आपकी समुद्री मेल होती है ये अननिछेतर कहलाता है इसमें आप कुछ भी कर सकते हैं जो है ये दोसो जो आपकी एक तरीके से समुद्री मेल सीमा होती है ये अननिछेतर कहलाता है किसी भी देश का उससे जुड़े हुए सागर से आगे बढ़ते हैं चार नमबर पर, ध्यान दे भाई, केराय दियूप हैं और इधर उनकी अवस्थित दी है, सुमेलिद नहीं है, ये आपको पहचानना है, इस चीज पर गौर गरिएगा, पहला बोरा है, बेयंत सयोधर, कच्छिकी खाड़ी में, बी बोला है पिरम, अगर में, डी बोला है, दियू, कठिया वार तट पर, कौन सा इस में सुमेलिद नहीं है, बताएं भई, गोड इबनिंग, विद्यानन जी, थोड़ा लेट हैं, जितेन जी, थोड़ा लेट, लेकिन चलिए, सुरू हो जाईए, चोथा नमबर प्रश्न है, अंजनी जी, ब आप के तोर पर यहां चुनेंगे, विकल्ब B को आप ध्यान दीजी, पिरम दीवप को रामेशर में इसकी अवस्थित बता रहा, जबकि रामेशरम स्वयम एक दीवप है, तो यह विकल्प आपका सुमेलिन नहीं है, अगर मैं बात करूँ आप से कि जो है यह यह पिरम दी स्री लंका के बीच में जो पढ़ता नहीं है, पंबन दीवप, बताये थे इससे पहले भी मैंने जिक्र किया था, भारत और स्री लंका के बीच में जो है रामेशरम दीवप आपका अवस्थित है, तो इसलिए बी विकल्प आपका राइट नहीं है, आगे बढ़ते हैं बिलाने वाले या मिलने वाले चार नगरों या सहरों का कौन सा सही क्रम है, यानि आप जो है बेश्ट से चल दिये, ठीक है, पास्चिम से आप चल दिये, पूर्व की ओर, अब कौन कौन सा नगर आपका कब कब पड़ेगा, उसका सुमेल बताएं, पहला कह रहा है, राजक चले सुमेच जी, कोई दिक्कर नहीं भई, गीता जी आप थोड़ा सा लेट हैं, लेकिन अब जो जाएं, जो है, क्वेशन्स पर, पांच नमबर पर हम लोग हैं, आठ बजे करेक्ट आजा करें आप लोग, ठीक है, बेबी कल्ब बहुत बढ़ी हैं, अनुज जी, चले बेबी कल्ब आगिया, गीता जी, बहुत बढ़ी हैं, प्रमोज जी, बेबी कल्ब, अखिल जी, आप ही लेट हो जाएंगे, तो मैं किसको बोलूँगा, आठ बजे करेक्ट, चले भई, सबराती जी, बेबी कल्ब, बहुत बढ़ी हैं, सुमेच जी, देखते हैं, पांच न पहले बीकानेर आपका होगा, पस्चिम से जब सुरुवात करेंगे, उसके बाद आपका पढ़ जाएगा, अलीगर, फिर आपका दरभंगा पढ़ेगा, उसके बाद नोगाओं पढ़ेगा, ये इन सहरों का सही क्रम होगा, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना है, बीबी क एक तरीके से जन जाती है, ये उनके अस्थान, चलिए बताईए, कौन सी सुमेलिद नहीं है इनमें से, बहुत बढ़ी हाँ, जी तेन जी, बीबी कल्प, इस पर आजाएं, आप लोग 6 नंबर के जबाब देए, 6 नंबर प्रश्ण है, डी विकल्प पा रहा है, बहुत बढ़ी हाँ, मनो जी, सी विकल्प, अमिजी, आभी सी विकल्प चुनने, बहुत बढ़ी हाँ, बी विकल्प पा रहा है, बहुत बढ़ी हाँ, कलमना जी, अभी दिखे, सी है, चलिए अमिजी, बी विकल्प चुनन तो बोंडा तमिलनाडू नहीं आपकी ओडिशा में पाई जाती है, कहाँ पर? ओडिशा में इस चीज को ध्यान रखना है, बोंडा जंजात ओडिशा में, बाकी जो तीनों दी हैं ये अपने आप में सही है, ठीक है? तो बोंडा ओडिशा में ही पाई जाती है, डोंगरिया क अमिल, माराथी, कौन सी भासा है जो सबसे ज़्यादा बोली जाती हिंदी के बाद, बहुत बढ़ी यहां संदीब जी, चले भई, सुरेज जी, सचिन जी, सी विकल्ब, सवराती जी, ए विकल्ब, बेरी गुड, बहुत बढ़ी यहां प्रमोज जी, चले भई, ब्रिजे जी, देखते हैं, इसका सही जबाब, साथ नमबर की, अगर मैं सही जबाब की बात करूँ, तो जो लोग विकल्ब, एक को सोच रहे हैं, ठीक है, वो एकदम सही है, जो हिंदी के बाद देखा जाए, ठीक, तो आपकी बंगाली सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भासा है, उस सुमेलिन नहीं है, मेसां की खोज, हिडे की, कावा ने की, पोजिटरान की खोज, सीडी एंडेशन और जो है, यू या फेस ने की, सी बोला, सूरी तथा तारूम में, उर्जा उत्पादन का सिद्धान, एचे वेथे ने दिया, डी बोला है, परा यूरेनियम तत्तो का संस स्लेशन, एन्रिको फार्मी ने किया, कोन इसमें सुमेलिन नहीं, बिज्ञान जगत से प्रश्न हैं भाई, बता दें आब लोग, बहुत बढ़ी आखिल, बेंगाली, आगे आजाएं, आट नंबर पर बताएं, बिज्ञान जगत के आपके प्रश्न हैं, बहुत बढ़ी हा पर आएं, चलिए देखते हैं, शिवरमन जी, से बिकल, आट नंबर परश्न, अगर मैं सही जबाब बात करूं, तो जो लोग, डी बिकल को राइट बता रहे हैं, कि ये आपका सुमेल नहीं है, वो एकदम सही है, बिज्ञान जगत पर अच्छी पगड, ठीक है, अगर पर को फरमी, इससे संबंधित ना है, ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं, भाई, नौ नंबर प्रश्न, आपकी स्क्रीन पर, आइंस्टीन को निम्न में से किस सिध्धान के लिए, आइंस्टीन को निम्न में से किस, जो है सिध्धान के लिए, नोबेल पुरसकार दिया गया था, अमिद जी, ए विकल्ब पारा है, शिवरमन, ए, कलबना जी, आप भी ए विकल्ब दे रहे हैं, चलिए देखते हैं, किसके लिए मिला, सी विकल्ब, सियुम जी, देखते हैं, सही जबाब कौन से लोग दे रहे हैं, तो 9 नमबर प्रशन, जो लोग यहां देखें, प्रकास के बैदुद सिधान के लिए इनको जो है दिया गया था, तो यह विकल्ब आपका राइट होगा, बी वाला, ठेक, बैदुद जो प्रभाव था प्रकास का, उसकी ब्याख्या और नियम के अविस्कार के लिए इनको 1921 की बात है, जब नोबल पुल असकार इसके लिए सम्मान किया गया था, आगे बढ़ते हैं अगले प्रस्ट पर, दस नमबर आपके स्क्रीन पर है, ध्यान से देखें और फिर जबाब दें, निमलिखित में से किसके निर्मान में फिनल का प्रियोग किया जाता है, ठीक है, पहला बोला है पीवी सी के, बी बोला है नैलान के, सी बो डी विकल्ब, सी विकल्ब, मनोजी, चले भाई देखते हैं, इसका सही जबाब दस नमर की अगर मैं बात करूँ, डी विकल्ब, भाउना जी, बहुत बढ़िया, डी विकल्ब, इसका ही राइट है, बेकलाइट के निर्मान में फिनल का प्रियोग होता है, इस चीज को आप ध्यान रखें, ठीक है, होता क्या है कि जब फार्मेल्डी हाइट, बेकलाइट के साथ आपका जब फार्मेल्डी हाइट मिलाया जाता है, तो दोलों का जब है, बेकलाइट के साथ जब आपका फार्मेल्डी हाइट मिलता है, तो दोनों के साथ इसके मिक्चर से, क्या होता है आपका फीन जो है उसका निर्माड हो जाता है क्या बोलते हैं बेकलाइट का ठीक तो इसलिए थोड़ा सा ज़रूरी है फीनाल और फार्मेलडी हाइट जब आपस में मिलते हैं तो बेकलाइट का निर्माड होता है इस चीज को आपको दिमाग में रखना है आगे बढ़ते जबाब उची थे इनमें, डी विकल बहुत बढ़ी हैं, चले भाई हर्विंदर जी, अनि लोग भी इसका जबाब बताएं, ग्यारा नंबर प्रश्ण आपका जबाब क्या होगा, कलमना जी, C, आप दीपक जी थोड़ा पिछड गया है, केदार जी बहुत बढ़ी हैं, बी जी थोने वाला रसाइन आपका, पोटेसियम ब्रोमाइड है, ठीक है, इस चीज को ध्यान दखना है, के वियार, पोटेसियम ब्रोमाइड, ये आपका एक साल्ट होता है, यानि लमड होता है, जिसका जो है, इस्तेमाल हम करते हैं, सांधिकारक औसद के रूब में, ठीक है, और इसका सबसे ब्यापक, अगर मैं प्रियोग आपसे पूछू कि किस में होता है, तो जो मिर्गी रोग होता है, उसमें सबसे जादा आपका प्रियोग के बियार का होता है, यानि जो है, पोटेसियम ब्रोमाइड का होता है, दो चीजे ध्यान रखना है, आगे बढ़ जा जड़ों को नाम दिया जाता है तो कौन साइस में सुमेलिन नहीं बताएं आप लोग अब लोग डी दिपक जी अब जहां पर हैं बारा पर बात करिए अब बहुत बढ़ी हैं दी विकल पा रहा है मनुझी सी विकल बहुत अच्छे चले अखिल जी देखते हैं भाई डी विक घंणन दिया है यह आपका जिंदी कंद सूरन होता है गन्ने की जड़ नहीं होती है ठीक है किसकी जिसको आप जिम्मी कंद बोलते हैं ना जिम्मी कंद सूरन सूरन का मलब एक उसमें अपनी लेंग्वेज में क्या बोलते हैं यहाती लेंग्वेज में सूरन को बोलते हैं क जीवाण द्वारा संसलेशित होता है आत के जीवाण द्वारा संसलेशित होता है क्या बताएं बाई विटामिन B12, विटामिन C, विटामिन E, विटामिन A कौन सा जो है आत के जीवाण वो द्वारा संसलेशित होता है बिलकुल अखिल जी बहुत बढ़ियां एबिकल पा रह जो लोग प्रश्ण के बिकल्ब के तोर पर A चुनने है, ठीक है, इनको मैं राइट बोलता हूँ, बहुत अच्छे, बहुत बढ़ी हाँ, ठीक है, बायो पर पकड़ अपनी अच्छी बनाया रखिए, ठीक है, किसी भी एक्जाम में बायो का रोल बहुत ज़्यादा है, तो B बिटामिन के और दूसरा बिटामिन B12, दोनों का संसलेशन करते हैं, इस चीज को दिमाग में रखना है, नाओ गोइंग टू नेक्स्ट क्वेशन, क्वेशन नमबर 14, 14 आप से बोल लाएं, निमलिखे दिगमों में से कौन सा सही रूप में सुमेलिद नहीं है, पहला बोल लाएं, दीवान हिब बंदगान, फिरोज तुगलग, B बोल लाएं, दीवान हिरें, को ही, अलावत दीन खेल जी, D बोल लाएं, दीवान हिर्ज, मुحम्मद बिन बीविकल्ब बहुत बड़ी है बाइप प्रमोज जी चलिए देखते हैं बीविकल्ब राम निवास जी ऐसे ही मैचिंग आती है हिस्टरी से एकनम बीविकल्ब पीचेस आपको फील होगा कि आप पेपर दे रहे हो बैठके बीविकल्ब बहुत बड़ी है चलिए जवाब दे है दीवाण ये मुस्त खराज इसको बोला है बलबन तो बलबन नाहीं नहीं किया था ये विकल्ब आपका जो है राइड नहीं होगा इसमें सुमेलित पूछा है तो ये विकल्ब बताने वाले एक्डम सही है दीवान ये खिलजी ने की थी तो यह सीज को ध्यान रखना है। पूरा नमबर प्रशनाव की इस्क्रीन पर है बोला है निमलेखित में से कौन सा इग नहीं है फिर से धयांदे पहला बहादुर साह गुजरात बी बॉला है चांद बीवी अवद सी बॉला है रजिया सुल्तान दिल्ली डी बॉला है बाज बहादुर मालवा चलिये इसमें के करीब हैं चलि भाई जबाब आ रहे हैं देखते हैं इसका सही जबाब क्या है किदर जी आप डीवी कल्ब चुननें बहुत बढ़ी है प्रमोजी बीवी कल्ब है देखते हैं सही जबाब 15 नंबर प्रशन अगर मैं सही जबाब की आप से बात करूँ कि इसमें कौन सा सुमेल आपका नहीं है तीक अहमन नगर का तीसरा सा सक्था जिसका नाम था हुसैन निजाम अहमन नगर का जो है तीसरा सा सक्था जिसका नाम था हुसैन निजाम ये हुसैन निजाम की तीसरी पुत्री है कौन चान बीवी इसलिए इसका सुमेल सही नहीं है आगे बढ़ते हैं अगला ध्यान दीजिए अगला प्रश्ण आप से बोला है अधोलित लिखेत इग्मों में कौन सही सुमेलित है ए बोला 1849 भी 17 का बिले बी बोला 848 भी जैगपूर का बिले सी बोला 8456 भी अवद का बिले डी बोला 8455 भी कौन सा इसमें सही सुमेलित है बताएं भाई 16 नंबर यतेन जी सी जबाब चलिए देखते हैं सुमित जी डी विकल्ब सी जबाब सी आ रहा है भाई चलिए देखते हैं कौन सा विकल्ब सही है अगर इसकी बात करें 16 नंबर प्रश्ण की तो 16 नंबर प्रश्ण जो लोग विक आगले प्रशन पर अगला प्रशन 17 नंबर आपकी स्क्रीन पर आप से बोल लांगा है संग्राम का जो है नेटित किया या नेता था कौन बताएं भाई नाना साहब अजी मुल्ला तात्याटो पे मौल भी लिया का तली कौन था जिसने इलाहाबाद में ठारसो सत्ताओं की कांधिका अगवा रहा बहुत बड़ी है अंजनी जी डी विकल्ब पा रहा है दी विकल्ब देखते हैं भाई डी चले देखते हैं इसका जबाब क्या है आखिर सही जबाब 17 नंबर प्रश्ण जो लोग विकल्ब डी को बता रहे हैं मौल भी लिया का तली ठीक है एकदम सही हैं ठारसो सत्ताओं में इलाहबाद के संग्राम में विद्रोहों की जो कमान थी ठीक है वो किसने संभाली थी मौल भी लियाकत अली ने संभाली थी तो डी विकल्ब पाले एकदम राइट होते हैं आगे बढ़ जाते हैं अठारा नंबर पर चले बताएं वही अठारा नंबर फिर से पूछ रा कौ इसमें सही सुमेली नहीं है बताएं ये क्रम अधिकतर पूछा जाता है ध्यान रखिए नहीं गीता जी हर दिन लगी रही है यहाँ पर जो है जी नहीं है जी आठ बजे मैं हर दिन आता हूँ आज सुलाहवी क्लास है इससे पहले आप सोचिए साड़े साथ सो क्वेस्टन छोड़ चुकी हैं वो क्वेस्टन के सारे वीडियोज पड़े हैं उनको जाकर देख लीजिए बहुत बड़ी हाँ संदीब जी चले देखते हैं सही जबाब 18 नमबर प्रश्ण का अगर मैं सही जबाब की बात करूँ तो इसमें जो लोग विकल्ब D को बता रहे है वो एकदम सही है क्यों कोल विद्रो को 1870 दिया है जबकि कोल विद्रो का सही अगर टाइमिंग देखे तो कोल विद्रो की सही टाइमिंग है 1831 से 32 1831 से 32 के दोरान आपका कोल विद्रो हुआ था तो विकल्ब D आपका सुमेलित नहीं था बाकि अन्य आपके सब सुमेलित है इस क्रम को जरूर ध्यान रखना विद्रों से संब्धित हमेशा क्रम UPPCS का pet question रहा है ठीक है और फिर स से पूछेगा 19 नंबर 19 नंबर ध्यान से question सुनिए इंडियन ओपनियन पत्रिका के प्रथम सब पादक कौन थे एमके गांधी अलवर्ट बेस्ट महादेव देसाई मनसुख लाल नजर कौन सा बेक्ति था जिसने प्रथम जो है किया था कुछ विहारी जी एकदम feeling UPPCS की आएगी इसलिए प्रश्ण के अस्तर थोड़ा अच्छे रखे जा रहे हैं कि फाइदा मिले उसका बहुत बढ़ि हैं तो 19 नंबर में अगर जो लोग विकल डीको राइट बताएंगे वो लोग सही होंगे मनसुख लाल नजर इसके प्रथम संपादक थे दिमाग में एक दम गढ़ लीजिए इंडियन ओपनियन पत्रिका एमके गांधी से संबंदे लेकिन मनसुख लाल जो है इसके प्रथ मनसुख लाल नजर समझ गए और यह जो है नटाल कांग्रेस के सचिव भी थे मनसुख लाल नजर जी उस समय साथ ही साथ यह भी पूछा जाता है कि इंडियन ओपनियन किस भासा में प्रकासित हुई मैंने भी उस सवाल को रखा था तो यह गुजराती तमिल हिंदी और अं 1986-1995-2000 में कब आया था पर्यावरण सनचन अधनियम हर्विंदर जी बीविकल्ब 20 नंबर विकास जी बहुत अच्छे बीविकल्ब पा रहा है बहुत बढ़ी है अनुब जी थोड़ा लेट दिखाई दी हमें आप सुमिद जी चले वही बहुत अच्छे देखते हैं सही ज हैं 1986 की बात है जब पर्यावरण सनचन अधनियम आपका पारित किया था किया गया था यह संपूर्ण भारत में आपका साथी साथ लागू है जितने अधनियम आते ना पहले क्या होता था जंबू कास्मिर को छोड़ कर ठीक मानलो कोई इस्पेसल जैसे आया आसम वाले यह आपके पूर्वी राजियें इनर एरिया वाले इनर लाइन वाले इनको छोड़ कर आइसे कई आपके होते थे लेकिन आप जो है यह जब आया था तो यह संपूर्ण भारत में लागू हुआ था पर्यावरण सन्राचान अगला आपके से है आहार सिंखला से निमलिखित में इसे कौन आहर सिंखला का निर्मार करते बताएं भाई घास गेऊं तथा आम घास बकरी तथा मानो बकरी गाये तथा हाथी घास मचली तथा बकरी आहर सिंखला किन से बनेगी बताएं भाई जी एक्षिल जी थोड़ा सा सग्यान में लिया गया इस शीच को जो है सारे लोग जब बोनेल लगे तो देखा गया आखिर समस्या क्या है एक केस नंबर जब आप बहुल लोगों के आ चुके हैं भाई बहुत अच्छे हैं चले देखते हैं इसका सही जबाब क्या होगा थोड़ा सा भी आप दिमाग लगाएंगे आहार संखला ठेक है कुछ सोचना नहीं है इसमें बीबी कलप आप देख लो घास बकरी मानों घास को बकरी खाती और बकरी को मानों खाता तो जायर सी बात है आहार संखला बन गई अपनी आगे बढ़ जाते हैं 22 के 22 नंबर पर कह रहा है रामसर संबेलन संरच्छन किस से संबंदित था बताईए भाई जैवी इंधन से वनों के जो है संरच्छन से नंब भूमी से या स्वस्क भूमी से किस से संबंदित रहा है रामसर इंसान कुछ भी खा सकता है शाहुसैन डी बी कलब ए चले वई नंब भूमी बहुत अच्छे खिल जी चले इसका सही जब आप देखते हैं 22 नंबर का जो लोग सी बी कल बता रहे है एकदम सही है बहुत अच्छे ठीक है रामसर संबेलन नंब भूमी संरच्छन से संबंदित था इसलिए इसको जो है ध्यान रखना है आगे बढ़ जाते हैं 23 नंबर 23 नंबर जो है आपसे बोलाए कि इस परियावरण में जयद्र बिमान का वार्सिक उत्पादन नियुन्तम होता है किस परियावरण में जयद्र बिमान का वार्सिक उत्पादन नियुन्तम होता गहरे सागर प्रेरी पज़डी वन टैगा चले बताएं इसमें सही जबाब क्या है भाई 23 नंबर बहुत बड़ी हाँ सुमिच जी जी जो है डी आप बोले है टेगा अखिल जी देखते हैं भाई सही जबाब 23 नंबर का क्या हो सकता है डी जबाब दी जबाब आ रहे हैं देखते हैं इसका सही जबाब अगर 23 नंबर के मैं right option की बात करूँ तो इसमें right option अगर देखा जाए ठीक है कि परियावरण में जैयुद्र विमान का बार्सिक उत्पादन नियुंतम जो होता है तो यह होता है गहरे सागर में नियुंतम पूछा है इस इसको ध्यान रखना ठीक है यहां नियुंतम पूछा है इस इसको अगर छोड़ देंगे तो गलत होंगे गहरे सागर में ए उस्ण कड़ बन दिये जितने भी आपके बन होते हैं, ये सब नंबर बन अस्थान पर होते हैं, किसके वार्सिक उत्पादम के देश्टी से जयोद्र बिमान में, तो नंबर बन पर कौन? उस्ण कड़ बन दिये बन और सबसे कम कौन? गहरे सागर. आगे बढ़ जाते हैं, चोविस नंबर प्रश्णाप की स्क्रीन पर. चोविस नंबर आपसे कुछ ऐसा बोला है, कि निमलिखित में से कौन सा पदार, सावत्त्रिक तापन, जिसको ग्लोबल वार्विंग बोला जाता, उत्पन करने में युगदान नहीं करता है. सलफर तथ बहुत बढ़ियां भाई, दीपक जी, पुरवीन जी, दी, शुष्वा, बीविकल्ब, मिश्ठाकु, रेविकल्ब, चलिए देखते हैं भाई, सियोटो, सही जवाब इसका क्या होगा, अगर 24 नंबर प्रश्ण की मैं सही आपसे जवाब की बात करूँ, तो जो लोग इसम अब यहाँ पर सही है, ध्यान दीजिए, कहरा है कौन सा पदार्त, ग्लोबल वार्विंग उत्पन करने में युगदान नहीं करता, मिथेन करता, सियोटो करता, जलवास भी तीनों के तीनों करते, सालफर ततन नाइटोजन के आकसाइड जो है, ग्लोबल वार्विंग में युगदान नहीं देते हैं, इस चीज को दिमाग में रखना है अपने, ठीक है, हमेशा, आगे बढ़ जाते हैं अगले प्रस्ण पर, पचीश नमबर देखिए, भारतिये वनी जी उसंस्थान इस्तित है कहां पर, नई दिल्ली में है, सिमला में है, देहरादून में है, भ बहुत बढ़ी हैं, बिजे जी, सी विकल पा रहा है, धर्मेन गुण, थोड़ा लेट दिखाई दिये, चलिए देखते हैं, सही जबाब पचीश नमबर का, पचीश नमबर जो लोग देहरादून बता रहे, एकदम सही हैं, सी जबाब एकदम राइट है भाई, भारतिये बनी जी उस संस्थान जो है, देहरादून में पढ़ता है, तो बिकल सी चुनने वाले एकदम सही हैं, उसके बाद बढ़ते हैं, 26 नमबर पर, एकउनमी से सम्मधियत प्रशन आपकी स्क्रेन पर, दीरकालिक क्रिशी रेण, प्रदान किया जाता है, किसके द्वारा, मलब क सी जबाब आ रहा है, ए भी आ रहा है, अभी जी, प्रविंजी वी विकल्ब, सी जबाब है, सी, देखते हैं, सही जबाब 26 नमबर का, जो लोग विकल्ब के तोर पर सी जबाब बता रहे हैं, एकदम सही हैं, भूव विकास बैंक के द्वारा जो है, दीरकालिन क्रिसी प्रशन ध्यान से सुनें, फिर उसका जबाब दें, क्योंकि यहीं गलतियां हम वहाँ एक्जाम में भी कर बैठते हैं, जिससे की प्रशन हमारे गलत हो जाते हैं, निमने में से किस पंचवर्शी योजना के दोरान, आद्म निर्भरता और सोनी विदेशी सहायता घोसित कि गया, दोतिये, पंचवर्शी योजना, तृतिये, चतुर्थ या पंचम, किस पंचवर्शी योजना में ऐसा हमने घोसित किया, अभी जी अभी लास्ट में सारी चीजे हो जाएंगी, फिफ्ट आप्शन डी, चलिए देखते हैं भाई, अभी जी सारी चीजे अभी बात हो जाएंगी, अभी रुकिएगा जो है, अभी बहुत सारी जवाब आ रहे हैं, तो उसमें 27 नंबर का जो लोग विकल्ब के तोर पर डी बता रहे है, प्रथम जो है, पंचवर्शी इस पर फोकस थे कि आत्म निर्भरता है और सोनी विदेशी साहता, क्योंकि हमने जितनी चीजे ली, देश हमारा 1947 से आजाद हुआ, तब से हम विदेशों से हर एक चीजे मांगते रहे, तो पंचम में हमने मोड बनाया कि आत्म निर्भरता लानी अब जरूरी है, ठीक है, 28 प्रइस नंबर आप देखें, बताया है भाई, कहरा अर्थसास्त्रियों के निमलिखित वर्गों में से किस वर्ग ने बाजार अर्थ बेउस्धा का प्रबल समर्थन किया था, एड़म स्मित कीन्स और हिंक्स ने या एड़म स्मित मार्क्स औरikleन ने, या एड़म स्मित हे C विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ, कलबना जी, A विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ खेल, C विकल्ब पा रहा है, देखते हैं भाई, विकास जी, C विकल्ब, 28 नमबर, जो लोग जब आपके तोर पर यहाँ पर बता रहे हैं, कि विकल्ब C, ठीक, वो लोग एकदम जो है, 100% वाले ग C विकल्ब ब्रेप भी है, इसी में सामिल, उसके बाद एक पीगू भी हैं, वो भी इसके समर्थक रहे हैं, जीवीशाय हैं, जीवेशाह, यह सारे लोग इसके समर्थक रहे हैं, किसके 200 अर्थब्यूस थाके, आगे बढ़ जाते हैं अगले प्रस्ण पर, 29 नमबर ध्यान सवाल हमेशा होते हैं बहुत बढ़ियां अर्विंद जी से विकल्ब आप चुलने हैं बहुत बढ़ियां विकास जी विकल्ब है भाई प्रवीन जी ए शिवरमन जी सी ए भाई अखिल जी ए जवाब देखते हैं 29 नमबर जो जबाब के तोर पर यहां पर जो है काका कालेलकर समित की अगर बात करें तो विकल्ब भी आप ध्यान रखिए पिशड़ी जातियों पर पहली समित जो है बनी थी काका कालेलकर समित इस चीज को आपको दिमाग में हमेशा बनाये रखना है आगे बढ़ जाते हैं अगले प्रश्ण पर 29 के बाद 30 नमबर देखें 30 नमबर समित राश्ट से संबंदित है बोला है निमलेखित में किस वर्स में समित राश्ट संग ने परम गरीवी की परिभासा अंगी क्रिद की थी 1994-95-96-97 परम गरीवी कब आई परिभासा इसकी कब दी जी बेलकुल विजे केल कर अलग हैं सी जबाब आ रहा हैं सी जबाब मनु जी ए विकल बी विकल बिजेजी बी विकल चलिए भाई देखते हैं इसका कमल किसूर जी 96 बेरी गुड देखते हैं सही जबाब 31 का ठीक है ओ तीस नमबर सॉरी तीस नमबर का विकल बी जो लोग तो चुन है एकदम सही है 1995 में सही तो राष्ट ने परम गरीवी की परिभासा को अंगी करेत किया था आगे बढ़ते हैं इक तेस नमबर आपकी स्क्रीन पर उत्तर प्रदेश से संबंदित सवाल उपर हम लोग पहुच चुके पहला सवाल उत्तर प्रदेश राज मुक्त बिद्याले की अस्थापना कब की गई दो जार आठ दो जार छे दो जार तीन दो जार नो कौन सा सन नहा जब ऐसा कुछ घटा रिया जी थर्टी वी थर्टी वन पर है कमल के सूर जी ए विगल पार आए भई सी दिखते हैं सही जब आप 31 नंबर अगर बात करें तो विगल ए को ध्यान दीजिए 2008 की बात है जब राजी में जो है पने मुक्त बिद्याले की अस्थापना होई थी ठीक है इसका उद्यसी था बिद्याले में निवमेत अध्यम जो लोग नहीं कर पाते उन बच्चों को घ घर बैठें माधमिक अस्थर की सिच्छा देना माधमिक अस्थर की सिच्छा के लिए जो है यह चीज को चलाया गया था तो इसलिए जो है राजी मुक्त बिद्याले की स्थापना 2008 में की गई थी 32 नंबर 32 नंबर बताएं बाई अत्रॉली घराना के संस्थापक कौन है बं पूरेजी सी बिकल पाप चुनन हैं बहुत बढ़ियां विकाश डी आ रहा है डी डी सही जवाब देखते हैं तुक्का डी बिकल सही जवाब देखते हैं 32 नंबर 32 नंबर का सही जवाब अगर देखें तो जो लोग यहाँ पर डी बिकल बता रहा है एकदम सही है ठीक है का आले खां और चांद खां या तरोली घराणना के संसापक थे दोनों ने मेलकर किया था इसलिए इसीश को ध्यान रखना है तैतिस नंबर राई निरति कहां का प्रशिद्य निरति बताए बाई बुंदेल खंड का रुहेल खंड का ब्रजशेत्र का इन में से कोई नहीं राई निरति कहां पर चलता है अपना डी बिकल पा रहा है 32 33 पर है रिया जी सुधिर जी ये बिकल ए ही आ रहा है बी भी है चलो भाई देख लेते हैं तैतिस नंबर जब आब ए के तोर पर जो लोग बता रहे बुंदेल खंड होते हैं सही ठीक है ये जो राई निरति है ये बु पूछा मैयूर नित्र पूछ लिया तब भी सही मार देना दोनों का एक ही नाम है क्या करती है महिलाएं कि जन्माष्टमी के आउसर पर मैयूर के तरीके से नाच करती है वहां की महिलाएं गुंदेल खंड की मोडनी बनके नाचती है तो इसलिए ये इसको जो है मैयूर नि 1988, 1988, प्रोड सिच्छा के लिए अलग ब्योस्था बताएं, बहुत बढ़ियां संदीब जी, 34 नमबर, दी विकल्ब, ए भी आ रहा है, अनन जी, प्रदीब जी, C, UPGS, जी, चले इसका देखते हैं, सही जवाब क्या होता है, तो 34 नमबर, जो लोग जवाब के तोर पर देंगे विकल्ब, ए होते हैं एकदम राइट, 1982 की बात है, जब प्रोड सिच्छा हेतु जो है, अलग ब्योस्था की गई थी, कब 1982 में, अपने प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, अगला देखें 35 नमबर, 35 आप से पूछ रहा है कि बड़ा ख्याल, जैसे नई गयान सैली का आ जबाब आजिद अली, केसन महाराज, अलग दास, हुसेन सर की, किसने हैं, बड़ा ख्याल, ठीक है, चले बताएं भाई, डी विकल्ब, बी विकल्ब, बहुत बढ़ी हैं शबना, ए विकल्ब आपने चुना है, सुरेज जी, बी विकल्ब, ए विकल्ब आ रहा है, ठाकुर जी, चले भाई, प्रबीन जी, अलाबाद में होई थी, बहुत बढ़ी हैं, बहुत अच्छे दीपक जी, देखते हैं, सही जबाब 35 नमबर, जो लोग विकल्ब के तोर पर, यहां डी विकल्ब चुनेंगे, उनको मैं राइट बूल आउं, आप सही हैं भाई, बिल्कुल, हुशेन सरकी ने जो है, बड़ा ख्याल जैसे घराने का जो है, क्या किया था, आविस्कार किया था, ठीक, यह जौनपूर के सुल्तान थे अपने, जौनपूर के यह थे सुल्तान, तो इसलिए इन्होंने एक नया घराना बनाया, जिसका नम था बड़ा ख्याल, समझ गए चलो, 36 नमबर बढ़ जाए, 36 नमबर में, उत्तर प्रदेश में फल पट्टी छेतर ककराला, किस जिले में है भाई, बंदाईव में पढ़ता, कौसांबी में, उन्नाव में, चंदोली में, ककराला कहां पर है, बताएं, बंदाईव में पढ़ती है, बंदाईव में पढ़ती है, ककराला, और ये सबसे ज़्यादा किसके लिए फेमा से जानाव में, जानते हैं, अमरूत के लिए, ये अमरूत के लिए फेमस है, तो बंदाईव में कौन सी पट्टी, ककराला, फल शेतर पट्टी, किसके लिए, अमरूत के लिए, आगे बढ़त जाते हैं, सहतिस नंबर देख लिए, अशुगंधा, और एलो वीरा, कि ड्रहत खेती उत्तर प कमल जी, D आ रहा है, चलिए देखते हैं, सहतिस नंबर, केदार जी, बहुत अच्छे, रिशी मोहन, D विकल भाई, चलिए देखी लेते हैं, इसका सही जवाब, सहतिस नंबर अगर बात करूँ मैं, कि सहतिस नंबर का सही जवाब क्या है, तो सहतिस नंबर में, जया जी, ब बाबा रामदेव का ये प्रोग्राम है अगला देख लीजिए 38 नंबर आप से यह बोला कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में सगन कपास विकास का रिक्रम चलाया गया था भाई आग्रा मतुरा हातरस या उपिप सभी कहां पर किस जिले में ये कपास को लेकर विशेस का रिक बताए भाई विकास जी डी चले भाई आनन जी डी डी नेहा जी डी प्रबीन जट सी संदीब जी जब आप देख लेते हैं इसका कौन सा है आखिर तो इसका सही जबाब 38 नंबर जो लोग विकल्ब डी के तोर पर बता रहे एकदम सही है आगरा मतुरा हातरस इन सभी में कारिकरम चलाया गया था ठीक है आगे बढ़ लेते हैं 49 संबर देख लो भाई है 49 आप से कह रहा है कि निम्न में राज जीवें नियुंतम लिंगा अनपात वाला जीला कौन सा है गोतम बुद नगर हमेरपूर कानपूर बांदा चले बताए भाई प्रमुद माली डी विकल्प भाई रिया जी 38 से थोड़ा पीछे हैं जल्दी आए ये सीम जी बहुत अच्छे चलिए देखते हैं सुमेज जी डी विकल्प है आखिल जी ये विकल्प साही जब आप देखें 49 का जो लोग यहां बुलंस गौतम बुद नगर को चुनने एक किस फसल के अंतरगत आती है रभी, खरीफ, जाहिद या सभी में आती बताईए वई 40 नंबर तंबाखु चलिए इसका सही जवाब देख लेते हैं 40 नंबर की अगर मैं बात करूँ तो इसमें जो लोग विकल्प एको बता रहा है एकदम सही है तंबाखु रभी फसलों के अंतरगत आती है चीज को ध्यान लगिए 40 के बाद 41 नंबर देख लें करेंट से संबंदियत प्रशनाव की स्क्रीन पर आने लगे राश्पर दामनात कोविंद ने पाई का विद्रो इसमारक का सिलन्यास कहां किया है कटक ओडिशा में या जो है बलांगीर ओडिशा या ख बता दीजे भाई अगर करेंट पड़ रहें तो जवाब तो आएगा ही बहुत बढ़ी या मनों जी अखेल जी ए विगल सभी के आ रहा है देख लेते हैं 41 नंबर जो लोग विकल्प यहां पर अगर बात करें कि राम जो है राश्पर रामनात कोविंद ने पाई का विद् परती है बारूनी ठीक बारूनी तलहटी है वहां पर जो है इन्हों ने इसका जो है सिलन्यास गिया था समझ गए यह 10 एकड का पूरा इसमारक बनाए ठीक 2017 में इस जो है इसमारक की घोष्रा केथी सरकार ने बन माने की अब जो है 19 में इसका हो चुका है एक तरीके से सेलन्याज भी अगला प्रश्ण पूरा देख रहा है चलो प्रश्ण ये है कि हैदराबाद यानि तेलंगाना में एक गैंगरेप और एक पस्ट के सक्की हत्या के मामले में सामिल चार आरोपियों की मुटभोएड की जांच के लिए सुप्रिम कोर्ट द्वारा गठित तीन सदस्य जांचायों का प्रमुक कौन है असोक कुमार माथूर कल्याण कुमार सेन गुपता कल्याण जियूती सेन गुपता सुरेंदर सिंग निजर या फिर बी यस सिरपुरकर चलो बताओ भाई बहुत चर्चित मामला था अगर 42 नंबर क्या है तो 42 नंबर अगर सही जबाब देखें तो सही जबाब इसका वो बनेगा जो लोग बिकल्प इसमें डी को राइट बता रहे है बी यस जो आपके सिरपुरकर बने हैं ठीक है इनको जो है सब क्या किया गया है अध्यश बनाया गया है यह आपके जो है निया अधीस हैं, ठीक है, 6 महीने के भीतर, रिपोर्ट संपनी है, कितरे महीने के भीतर, 6 महीने के भीतर, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ जाते हैं, अगले प्रशन पर, करेंट का मुद्धा है, बहुत चर्चित रहा, तो इसलिए ऐसे भी प्रशन बन सकते हैं, 43 नंबर आप CS बोलते, प्राइद करंण विधेक 2019, या अंतर राष्टिय वित्तिय सेवा केंद्र प्राइद करंण विधेक 2019, कौन सा है बताईए, डे विकल पारा है, बहुत बढ़ी हैं सुमिज जी, अकिल जी, बी विकल गुंजा जी, ये विकल गरिमा जी, 43 डी, बैरी गुड, कमल कि सोर जी बहुत अच्छे भाई 47 का जबाब देख लेते हैं कि आखिर इसका सही जबाब क्या है तो सही जबाब में अगर देखें तो 43 का जो लोग विकल B के तोर पर बताएंगे एकदम सही है ठीक है बित्तिय सेवा केंद प्राज़कन विधेग 2019 केंसरकार लेकर आई थी IFCS इसको ध्यान लखना है ठीक है IFCS लेकर गवर्मेंट आई थी ये संसर ने इसको जो है पारित किया है बात थी 12 दिसंबर की कबकी 12 दिसंबर 2019 की बात है जब राजसभा ने इसको जो है पास किया ठीक चले आगे बढ़ जाते हैं इसके बाद 43 के बाद 44 नंबर कुछ ऐसा है 44 आपसे पूछ रहा है कि डेल के साथ साजेदारी में साइंतराष्ट सैचिक बैग्यानिक और सांस्कृतिक संगेठन UNESCO यानि महत्मा गांदी सिंचर्ण संस्थान सांती और सतत विकाज जिसको EMG IEP बोलते द्वारा सुरू किये गए कारिकरम का नाम क्या है जिसका उद्दे से स्कूलों में सिच्छकों को प्रसिचित करना डेल सांग की कारिकरम डेल सिच्छा कारिकरम डेल वोकेशनल प्रोग्राम या डेल आरंब कारिकरम कौन सा है बताएं इसमें B विकल पारा है आनल जी B विकल अखिल जी D संजे जी A विकल पाप चुनने हैं बहुत बड़ी हां B रेंज जी B रेंज शीमा C विकल पारा है 44 जो है B गरिमा जी बहुत अच्छे संदीब जी बहुत बड़ी हां भाई देख लेते हैं जबाब क्या है 47 नंबर जो लोग विकल डी को बता रहे हैं एकदम सही है डेल आरंब कारिकरम का नाम है ठीक है क्या नाम है डेल आरंब आगे बढ़ जाते हैं अगले प्रस्ट पर 45 नंबर देखे भाई 45 नंबर आपसे पूछ रहा है कि बियतनाम प्यूपिल सार्मी के चीफ आप जनरल स्टाफ का नाम बताएं जिन्होंने हाली में भारत का दोरा किया था इतने अच्छे अच्छे नाम है कि बोलने नहीं आ रहे चलिए भाई इसका सही जबाब बताएं पैतालिस का रिया जी बी बिकल्प है अनि लोग भी जबाब बता दें आप भी नाम सुनके परिशान हो गया भी जी बी बिकल्प चलिए भाई देख लेते हैं बी आरा सी आरा अख्यल जी बहुत अच्छे पैतालिस का अगर सही जबाब की बात करूँ तो बिकल्प इनका सी ध्यान दो ठीक है फानवान गियांग यह आपके जो है 24 से 28 नॉम्बर पर भारत की जो है राज की एक तरीके से राज की जो है या अधिकारी की यात्रा बोलेंगे 24 से 28 नॉम्बर 2019 में यह भारत की यात्रा पर रहे समझ गए ना नाम से चलो अब आगे प्वालिटी के आपके पस्ट बताएं भार्य सरकार अधनियम 1911 के उन्सार राजी परिशद और विधान परिशद का कारिकाल इस प्रकार था पांच वर्स, पांच वर्स, तीन वर्स, तीन वर्स, पांच वर्स, पांच वर्स, तीन वर्स, बताओ, राजी परशद और विधान परिशद का कारिकाल, अभी जी, जो है, अभी मिल जाएगा आपको, डी विकल्प पारा है, डी विकल्प है, सची जी, बहुत अच्छे, डी की भी आ रहा है सही जब आप देखते हैं 46 नंबर का 46 नंबर का जो लोग विकल्ब के तोर पर यहां पर डे विकल्ब चुन हैं एकदम सही हैं ठीक है पांच वर्स और तीन वर्स यह इसका था 1919 के अनुसार राज परिशत का जो कारिकाल था यह पांच वर्स का था और वहीं च सम्विधान के निमलेखित अनुछेदों में से कौन सा ओच नियालेओं को रिट जारी करने के सक्ति देता 222,224,226,228 बताएं ओच नियाले किस अनुछेद के तहट रिट जारी करता है इसमें कौन सा है इसका सही जबाग अगर देखें 47 नंबर का तो 47 नंबर भईया एकदम ध्यान रखो दिमाग में बनाए रखो C जबाब एकदम सही है अनुछेद 226 के तहट है थिक है हाइड कोड को ये ताकत दी गई है कि आप रिट जारी करो और अनुछेद 32 के तहट सुप्रीम कोड को ये पावर दी गई है कि आप रिट जारी करो तो 226 के तहट किसको हाई कोट को और अनुछित 32 के तहट किसको सुप्रीम कोट को दोनों चीजें एकदम याद रखिएगा आगे बढ़ लेते हैं अगले प्रस्ट पर 47 के बाद 48 48 आपसे बोला है कि सुप्रीम कोट ने किस वर्स तक वर्तमान परिशद में जाने से पहले संस भवन से अपनी बैठा की 1950 तक 52 तक 55 तक या 58 तक ठीक है आज तो आपको देखता है सुप्रीम कोट का अपना सब कुछ अलग है चले बताए बहुए 48 नंबर जबाब दीजी आप लोग बी जबाब आ रहा हरा हर विंजजी सी जबाब है भई अखिल जी 1952 मनो जी बहुत अच्छे बी बिकलब आ रहा है चले इसका देखते हैं सही जबाब क्या है सही जबाब के तोर पर अगर 48 का जबाब आप लोग बिकलब चुन लेंगे कौन सा 1958 तो इसमें सही होंगे वर्तमान परिशर से जाने से पहले परिशर में जाने से पूछ रहा है तो 1958 तक नहीं ठीक है 1958 में वर्तमान परिशर में अपनी कारिवाही शूरू की थी हुआ क्या था था थोड़ा सा इसका इतिहाद जानलो 1937 भारत सरकार अधिनियम जो 1935 में आया था उसके माध्यम से भारत का संगियन आले जो था ये 1937 से लेकर 1950 तक संसत भवन में एक चैंबर बना था जिसका नाम था प्रिंस चैंबर उसी में सुनवाई करती थी 1937 से 1950 तक प्रिंस चैंबर में फिर 28 जनवरी 1950 को अस्तित्त में आ गया कोई 28 जनवरी 1950 को सुप्रिम कोर्ट अस्तित्त में आया अब सवाल ये पूछ ले कि सुप्रिम कोर्ट अस्तित्त में कब आया तब आपका जबाब होगा 28 जनवरी 1950 या केवल 1950 लेकिन परिसर में जो कारिवाई इसने शुरू की थी यह 1958 की बात है जो वर्तमान परिसर इसका है वो इसमें इसने कारिवाई कब से प्रारम की तो यह 1958 की बात है ठीक है तीन अलग-अलग चीज़े इसमें सामिल है उनचास नमबर देख लें, उनचास नमबर आपसे कहई रहा है कि भारतके संबिधान में संसोधन द्वारा निमलिखित आयोग में से कौन सा अस्थापित किया गई था भाई राष्टी बालदकर संवरचण आयोग, भारत अलवशंखका आयोग, राष्टी महिला आयोग या राष्टी अनसूची जनजाती आयोग संविधान में संसूतन के उपरांद कोन आया है? बताए भाई इसन में से अभी जी, B. विकल्ब है, कमल किसूर जी, A. विकल्ब, बहुत बढ़ियां, संदीब जी, C है बिजे जी, B. विकल्ब, बहुत बढ़ियां, मनोज जी, J. जी, D. विकल्ब है आपका, देख लेते हैं इसका सही जबाब अगर मैं बात करूँ कि कौन सा है, तो 49 नंबर जो लोग विकल्ब, D. बता रहे हैं, एकदम सही है तेक है, राष्टी अनसूची जनजाति आयोग जो है, ये आपका हुआ था, उनिस्वमा जो है, नमाश्रीव में संभिधान संसोधन के द्वारा 89 जो आपका constitutional amendment हुआ था, उसके द्वारा जो है, राष्टी अनसूची जनजाति आयोग जो है, अस्थापित किया गया था अन्तिम प्रशन आज की जो है, क्लास का प्रशंख्या 50 है, ध्यान से सुनिए, जबाब दीजिए उच्चिन आले के नया जीजिस का बेतन किस में से दिया जाता, भारत की समय किनिद, राजी की समय किनिद, भारत की आकस्मिंद या राजी की आकस्मिंद, किस से बेतन जाता है बहुत बढ़ी हैं, अंजनी जी, 338A, 50 बता दीजिए अप लोग, C विकल पा रहा हैं, रियाज जी ये विकल, कमल के सोर जी ये, अखिल जी ये, A जबाब, A जबाब मलब, सही है, सही है जबाब दे लो तब बताएं ये जबाब, चलिए आगे बढ़ रहा हूँ, इबुक पर एक ग्रूपी वार्मिंग सेंटर अवस्थित है, चिन्नई में, नाकूर में, हैदराबाद में, या पोर्ट बलेयर में, भाहाँ पर अवस्थित है सभी का भाई स्वागत अब शुरू हो जाएं, गोड इबनिंग सुस्मा जी, पाप देने को याद दे रहे हैं, एकदम सही है, भारत में सुनामी वार्मिंग जो सेंटर है, ये जो है, हैदराबाद में है, और इसका अगर मैं परिशालन आपसे बात करूँ, तो बात थी ज जुलाई की, वो जुलाई थी आपकी 2005, जुलाई 2005 में भारत में सुनामी वार्मिंग सेंटर जो है, हैदराबाद में अस्थापित किया गया, यहां से ये चलू हुआ, पहली क्वेशन हो चुका है, दूसरे क्वेशन पर बढ़ते हैं, दूसरा क्वेशन आपसे कह रहा है, निम्न कत्नों में कौन लेटराइड मिटियों के लिए सही नहीं है, जो लेटराइड मिटिया पाई जाती है, वो किसके लिए इसमें उन से संबंदित चार कतन है, देखें पहला कह रहा है, वह आद्र अपग्यालित प्रदेशों की मिटिया है, भी बोला हुए बहुत ही अ बहुत ज्यादा लेट कर दिया है, सुरिकान जी, स्वागत है बाई, गोड इबनिंग, हरविंदर जी, स्वागत है, गरिमा जी, गोड इबनिंग, चलिए आप सारे लोग जबाब पर आ जाए, बिनेश जी, गोड इबनिंग, बाई, डी विकलप आ रहा है, दूसरे नमबर इसका सही जबाब अगर देखें क्या है तो दो नंबर प्रश्ण का जो लोग जबाब इसमें यहां पर देखिए ध्यान दीजिए कौन सा उसे रिलेटेड नहीं है तो डी विकल्प अगर आप चुने तो एकदम सही है इसमें बोल लाए उनमें चूना प्रचुर मात्रा में पाया जाता है यह बिकल्प कहीं से भी लेटराइड मित्यों के संब्ध में और चुना इन सभी की कमी पाई जाती है ठीक है पोटाज़ चूना नाइट्रोजन फासपोरस इन सभी की लेटराइड मित्यों में को पहला बोला है यानि परत अपरदन फिर आपका आसफल या उनालिका रिल परत और आसफल क्या इसका जो है सही क्रम है उसको बताएं बीविकल तीन नमबर प्रश्ण का सही जबाप क्या होगा आप लोग विकल चुनें अराम से सोच ले फिर बहुत बढ़ियां केदार जी हर्विंदर जी बीविक आप चुनें बी आ रहा है सही जब आप देखते हैं तो तीन नमबर प्रश्ण में आप थोड़ा सा इसमें ध्यान दें कि जैसे इसमें जो ए विकल आपका दिया है ये ए विकल एक दम आपका उचित है जब मिर्दा का छरण होता है तो जो लोग ए विकल पिसमें चुनें एकदम सही है पहला दे रहा है आसपल अपर्दन इसको समल्लो होता गया है आसपल अपर्दन ये होता है जब वर्सा की बूंदे हैं ठीक है बारिस की बूंदे जब मिट्टी पर पढ़ती है तो उसकी वज़ा से जो मिट्टी का छरण होता है ठीक है जाईर सी बात है कुछ कुछ उनकी स्पीड होती है तो जब धरातल पर पढ़ेंगी तो मिट्टियों का छरण होगा बारिस की बूंदों की वज़े से ठीक है इसी को जो मिट्टियां प्रिथक होती है इसी प्रिथक करण को क्या नाम दिया जाता है आसफल अपर्दन उसके बाद फिर परत अपर्द कहलाता है फिर उसके बाद अउनालिका आता है जब यह नालिया बहुत बड़ी हो जाती है तब उसको अउनालिका पर्दन कहते हैं तो सही क्रम यह है सबसे पहले बारिस की बुंदों से मिट्टियों का छरण होगा फिर धीरे-धीरे मिट्टिया कटके बहने लगेंगी फि चार नंबर का जबाब दीजे चार नंबर प्रस्ण यह विकल पा रहा है गोड इबनिंग अंजनी जी थोड़ा लेट है चलिए जूट जाहिए भाई सुसमा जी नेटवर्क इसू इधर तु सही है चलिए भई चार नंबर प्रस्ण का जबाब क्या हो सकता है सही इन में से रुग रुग के चल ला है हो सकता है कि कुछ नेटवर्क इसू हो सी विकलप पा रहा है विजय जी बहुत बढ़िया है फोर का बीज जेतिन जी बहुत अच्छे चलिए देखते हैं इसका सही जबाब अगर देखें कि चार नंबर विकलप का सही जबाब क्या है कौन सा इस में से सुमेलिद नहीं है? तो इसमें इंद्रागांधी नेहर जैसे सतलज दे रहा है ठिक और नागारजुन सागर को इसने कावेरी पर दिया है ठिक ये विकलप आपका उचिद नहीं है तो सी विकल्प कहीं से भी उचिद नहीं है क्योंकि ये नागारुजन सागर जो बांध है ये कृष्णा नदी पर आपका बना हुआ है, कावेरी नदी पर बना नहीं है, तो सी विकल्प आपका सही नहीं है, बाकी जो दिये हैं दुलास्ती चिनाब, इंद्रा गांधी नहर स सतलच उकाई पर योजना था, अपती नदी ये तीनों के तीनों आपके सुमेलित थें। 5 नम्बर म प्रशण आपकी स्क्रीन पर है। 5 नमबर ध्यान से देखें कह़ा है हरित खेती में सन्नीत है। सन्नीत का मलब मिला है अपने आअप में सामील है क्या गया। जैवी खेती यों बागवानी खेती पर जोर, B बोला है बागवानी तथा पुस्प क्रिसी पर ध्यान के इंद्रित करते समय, केड़नास को और रासाइनिक उर्गरों को से बचाओ, C बोला है समेकित कीड़ प्रवंधन, समेकित पदार्था पूर्थी, यों समेकित प्राकृ किस में, हरित खेती में किस पर जोर दिया जाता है बताएं, ध्यान से विकल पढ़िए और इसका जबाब दें, पांच नमबर का है, D आ रहा है, बहुत बढ़िया, चलिए और लोग भी, 5 A आ रहा है, बहुत बढ़िया, क्रिंज कांजी, हरित खेती में क्या चीजे आती है इस चीज को समझ के आपको जबाब देना है, B विकल पा रहा है, केदर जी, A विकल पा रहा है, बहुत बढ़िया हरित का, गुंजा, थोड़ी लेट हैं आप, गो डिवनिंग, चले लग जाएं, देखते हैं, समर जी, A विकल, जहा जी, बहुत बढ़िया, A विकल, इसका अगर 5 नमबर का हम सही जबाब देखें, तो 5 नमबर जो लोग विकल C को सही बताएंगे, वो एकदम सही होंगे, क्योंकि जो हरित खेती होती है, हरित खेती में सबसे पहले समेकित कीट प्रपंद का जुगार किया जाता है, क्योंकि हरी फचलों में कीटों से संबंधियत बहुत ज़्यादा समस्या, उसके बाद समयकित पदार्थापूर्थी, ठीक, पदार्थापूर्थ का मलब इसमें, पोसक तब तो, जितने पोसक पदार्थ होते हैं, उनकी आपूर्थी हमें कैसे करनी है हरी खेती में, हरे जो आपकी होती है, तो पदार्थापूर्थ का यह पर हम ला सकते हैं, खाद वगेरा से संबंदित, प्राकिर्तिक संसादग, तो ये तीन चीजे बिशेस रूप से हरित खेती में ध्यान दी जाती हैं, आगे बढ़ जाते हैं छे नंबर पर, छे नंबर फिर से आप से पूछ रहा है कुछ क्रांतियां हैं, उनका संबंद है, आउन साइस में से सुमेलिन नहीं है, जवाब दें आप लोग, छे नंबर का जवाब, अंतिमा जी ये दिक्कत वाली बात है, ठीक है, डेली आने की कोसिस करिए, इसके बाद में भी आप वीडियो जाकर देख लें, पड़ा तो रहता है, C जवाब बहुत बढ़ी हैं, रि अगर जवाब की बात करें, तो इसमें ध्यान दीजिए, सुमेलिन नहीं आप से पूछा है, तो जो लोग विकल्प सी को राइट बता रहे हैं, या नेली क्रांट का संबंद को कोट पालन से दे रहा है, नेली क्रांट का संबंद आपका मतश्च पालन से था, ठीक है, नेल अगला ध्यान दीजिए, अगला प्रशन आप से कह रहा है कि ट्रिटिकल, निमने में से किन दो के बीच संकर यानि क्रास या हाइब्रिडाइजेशन जिसको बोलते हैं, जो योम राइक का, गेहू योम योम जो का, या गेहू योम राइक का, दो आपके सेम हो गये हैं, चल में बताइए कौन सा सही है, A, B, C में, A, B, C में बताएं कि कौन सा विकल्प इसमें राइट है, बिरजेन दी, भाई स्वागत है, पहली बार आप देख रहे हैं चैनल पर, जया जी, C, विकल्प ही है, रामनिवाजी, C, बहुत बढ़ी हैं तिमा जी, C, देखते हैं इसका सही जवाब साध नंबर का, मनो जी, बहुत बढ़ी हैं आ चुके हैं, टाइम से थोड़ा लेड लग रहे हैं, साध नंबर का अगर सही जवाब देखें, तो जो लोग यहाँ पर विकल्प के तोर पर गेहूं योम राई को चुनने हैं, ठीक, वो लोग सही होंगे, क्योंक अगला प्रशन है आपका, साथ के बाद आठ नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, करनाल बंट एक बीमारी है, किस से संबंदित है करनाल बंट, धान की खेती से, या मतर में लगती, या राई में लगती, या गेहूं में, किस में करनाल बंट नाम की बीमारी लगती है, सा इंजलेश जी, C विकल्फ बहुत बढ़ी हां, रितिका, A विकल्फ पारा, बहुत बढ़ी हां सुमेच जी, D विकल्फ है आपका, बहुत बढ़ी हां मनोज जी, B विकल्फ सही जबात देख लेते हैं, तो आठ नमबर का जो लोग करनाल बंट ये बीमारी PCS में कई बार पू गेहूं में लगने माला एक रोग है, ठीक, तो ये चीजे आपको दियान रखना है, कभी-कभी पूछ लेता है करनाल बंट किस से लगता है, ठीक है, तो ये कवक से लगने माला एक रोग है, गेहूं की फसलों में लगता है, आगे बढ़ जाते हैं, गेहूं के अलामा भी कई फसलों में लगता है वो उस चीज को भी पढ़ लीजेगा करना अलमंड आगे बढ़ते हैं नौ नंबर आपसे पूछ रहा है प्रश्ण है कि गाये का दूद पीले सफेद रंग का होता है जिसका कारण उसमें निमलिकित में से किसकी उपस्तित होती है बताएं भई कैसीन के साथ लैग रोध मिला होता है या लैग रोध के साथ वेटरिक एसिड मिली होती है या कैसीन के साथ कैरोटीन पाया जाता है या वेटरिक एसिड की वज़ा से दूद का रंग पीला सफेद होता है बताएं इसमें सही जबाब कौन सा है नो नमबर बताईए भाई आप लोग नो नमबर का जबाब बहुत बढ़ियां सूरकान जी A विकल बिनिज जी बहुत सही C आ रहा है विजय जी बहुत अच्छे अनुराधा शी विकल पापका आ रहा है रस्मी बाला जी कुछ लोग बहुत लेट से मुझे देख रहा है ये चीजे आप लोग सुधारे 8 बजे करेक्ट पहुचे टाइम पर बहुत बढ़ियां सारी लोग जबाब आच चुके हैं 9 नमबर देखते हैं 9 नमबर जो लोग विकल चुनने हैं एकदम सही हैं दूद का रंग पीला और सफेद ये क्वेशन दो तरीके से पूछा जा सकता है कभी आपसे पूछ सकता है कि दूद में पीलेपन का कारण क्या होता है और कभी आपसे पूछ सकता है कि दूद के सफेद रंग होने का कारण क्या हो सकता है तो दो question इसमें है, मैंने दोनों को एक साथ पूछा है, तो दूद में जो कैसीन होता है ना, दूद में कैसीन की वज़े से आपके जो दूद होता है, ठीक, इसका रंग सफेद होता है, लेकिन पीला पन रंग इस वज़े से होता है गाय के दूद में, क्योंकि इसमें कैरोट की भी उपस्थित होती है तो कैरोटीन की वज़े से पीला रंग आता है और कैसीन की वज़े से सफेद रंग होता है और सफेद पीला रंग कैसीन के साथ जब कैरोटीन प्रेजेंट होता है इस वज़े से दूद का रंग जो है गाय के दूद का रंग खास कर पीला और सफेद रंग का होता है तो समझ गए ना इस चीज को दिमाग में हमेशा बनाए रखना है आगे बढ़ते हैं दस नंबर आप से पूछ रहा है कि रुधर के प्लाज्मा में निमलेखित में से किसके द्वारा एंटी बाडी निर्वित होता है बताएं मुनोसाइड लिंफोसाइड फि हो था बोला है निटो फिल कि इसकी वज़े से एंटी बाडी का निर्माड होता है बताएं इसका सई जवाब एंजल जी हर दिन इससे पहले सोला क्लासेज मैं लेज चुका हूँ उसको जो है आप जा करके देखिए चैनल पर पड़ी हुई है जितने लोग नए हैं सभी से भाई ये सजेशन है कि उन क्लासेज को जरूर अटेम्ट करें बहुत बढ़ियां सी विकल पा रहा है एंजली की बात करूँ ठीक है और प्लाज्मा में खासकर एंटी बॉडी का हिउमन बॉडी बायो से हिउमन से क्वेस्चन हमेशा पूछता है या तो रोग पूछेगा बीटामिन्स पूछेगा बीमारियां पूछेगा ठीक है जैसे फसलों से वैसे हिउमन बाडी बहुत इंपॉर प्रतिरच्छी प्रोटीन का निर्मार करती है लिंफोसाइट और यह एक तरीके से एंटीबोडी कहलाती है तो जिन से जो भी विसाक्त पदार्थ अपने मालीजिये कि सरीर में पहुच गए नुकसान करने वाले पदार्थ पहुच गए ये सारे पदार्थ क्या होते हैं इ अगला प्रशन कहरा है कि सुई चुभाने पर निमलेखित अंगों में से कौन सा दर्द महसूस नहीं करेगा ध्यान से सुनिए फिर जबाब दीजिए किसमें सुई चुभाई जाएगी तो आपको दर्द महसूस नहीं होगा बताएं अनुरादा जी कोई दिखकर नहीं है आप देख सकती है आराम से 11 नंबर प्रश्णों के जबाब दें आप लोग सी बिकल्प बहуд बढ़ीयान दाँ बहुत बढ़ीयान समेच सी बिकल्प पा रहा है चलिए भाई देखते हैं इससका सही जबाब क्या है चंचले जी यह विकल्प है बहुत बढ़ीयां क्रिश्कान जी देखते हैं 11 नंबर का जो लोग विकल्प में यहां सुई चुभाने पर सवाल आपसे किया है सुई चुभाने पर अगर मस्तिक्स में सुई चुभाई जाई तो आपको कभी भी दर्द का एसास नहीं होगा मस्तिक्स में जो दर्द से संबंधित आपकी एक तरीके से ग्राहिकाएं होती हैं दर्द को जो महसूस करती हैं ऐसी ग्राहिकाएं मस्तिक्स में पाई ही नहीं जाती है तो मस्तिक्स कभी भी दर्द का एसास नहीं करेगा अगर इसमें सुई चुभाई जाती है तो मस्तिक्स में सुई चुभाने पर आपको कभी भी दर्द का एसास नहीं होगा आगे बढ़ते हैं 11 के बाद 12 नमबर आपसे पूछ रहा है और सदियों से जानते हैं आप लोग की UPPCS का पेट कोश्चन है निमलिकित में से कौन सा एक सलफा उसाद है पैंसलीन, स्टेप्टोमाईसीन, सिबाजूल या फिर एस्पेरीन कौन सी इसमें से सलफा उसाद है ठीक है बताएं इन चारों में से कौन सी वो चीज है इन में से कों सी आपकी सलफा उसद है B विकल बहुत बढ़ी हाँ 12 नमबर हरविंदर जी बहुत अच्छे B विकल आप चुनने हैं बहुत बढ़ी हाँ सुमच जी D विकल पा रहा है राहूल जी B विकल अरुना कुश्वाहा बहुत बढ़ी हाँ 12 नमबर जो लोग प्रश्ण के उत्तर के तोर पर 12 नमबर का C बताएंगे वो लोग एकनम सही होंगे सीवाजोल यह सलफा उसद है मल्लब सलफा उसद क्या होती है जब जीवाड़ूं से आपको कोई बीमारी होती है जब कोई बीमारी आपसे जीवाड़ों की वज़े से हो जाए, तो ऐसी बीमारीों की उपचार के लिए सलफा ओसिद का प्रियोग करते हैं, तो वहाँ पर सिवा जोल का प्रियोग होगा, ठीक है? चलिए, आगे बढ़ जाते हैं, तेरा नंबर प्रशन है, तेरा नंबर आप को प्रभावित करता है, कौन सा इसमें सही सुमेलिता है, जाहिर सी बाते कोई एक है, बाकी गलत हैं, बताएं, बीविकल पा रहा है, राहूल जी, बहुत अच्छे हैं, हरविंदर जी, बीविकल, तेरा नंबर का भाई, अनिलोग भी जबाब, क्या हो सकता है, चलिए सुम पंदित ये बीमारी है, ठीक, पीलिया को कह रहा है, येकिर्थ में, तो जित्ते लोग विकल्ब भी बताएं, एकदम सही है, पीलिया येकिर्थ को प्रभावित करता है, ये सीधा सीधा भी प्रश्न पूछा जाता है, कई बार, कि पीलिया किस अंगों को प्रभावित करता इधा वी प्रशनीय घुमा के पूचा गया है ठीक है और UPPCS में भी पूचा गया आपके तो पीलिया यकिर्द को प्रभावित करता है दूजरा विकलब सही है तीसरा टायफाइड को कहरा है कि टायफाइड फेफ़णों को प्रभावित करता है नहीं टायफाइड आपकी अलग भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि वन लाइनर question अगर बना, ठीक, तो सीधा-सीधा या matching के लिए कभी भी आप से, अभी इसमें मैंने सुमेलित पूछ लिया, अभी इसमें पूछ सकता था कौन सा जो है, चार आप्शन दे दिये जाए, फिर आपसे कहए दे, ABCD1234 करके कि इसका मिलान करिए, ठीक, तो ये प्रशन वहाँ hard हो जाएगा, आगे बढ़ लेते हैं अगले प्रशन पर 14 नंबर आपसे पूछ रहा, अब आपके सामने जो है इतिहास के प्रशन आने लगे हैं, आप जानते हैं, जितने लोग नए हैं, पचास क्वेशन को 10 सेक्षन में डिवाइट किया जाता है हर दिन जीये असके, वहाँ से सभी से समद्धित सवाल होते हैं, भारत में बिटिस सामराज के दोरान निमने लिखित वायस रायों पर विचार करें पहला कर रहा है लाड करजन, दूसरा कर रहा है लाड हार्डिंग, तीसरा कर रहा है लाड चेम स्पोर्ट, चोथा कर रहा है उप्युक्त की पदावधियों का सही कालन क्रम क्या है यानि ये कब-कब YS राय रहे तो इनको उसी जो है एक सीरियल बे में अरेंज करना है पहला पताईए 1,2,3,4 या 2,4,1,3 या फिर 1,4,2,3 या 2,3,1,4 अब जिनको ध्यान होगा YS रायों का क्रम वो लोग जबाब देना सुरू कर दें भाई 14 नंबर का जबाब क्या हो सकता है कोई दिक्कर नहीं समिच जी A-Vikal पा रहा है जया जी बहुत बढ़ी हाँ A-Vikal एंजल A-Vikal श्रवन जी A-Vikal पा रहा है मनोज जी आप C-Vikal चुनने हैं बहुत बढ़ी हाँ केदार जी CF e kalpa रहा है, इसका सही जब आप देख लेता है 14D गरिमा, इसका सही जब आप देखें चो, लाड करन की बात करूँ, तो लाड करजन का करिकाल लहा है आपका 1899 से लेकर के 1905 तक ये लाड कर्जन का कारिकाल लहा है उसके बाद आजाते हैं LARD HARDING LARD HARDING का जो कारिकाल रहा है ठीक यह 1910 से 1916 का रहा है 1910 से लेकरके 1916 तक LARD HARDING थे फिर LARD CHEMS PORT का अगर कारिकाल देखें तो यह 1916 में आ चुके थे 1916 से लेकरके 1921 तक यह LARD CHEMS PORT थे ठीक है 1919 वाला याद करिए जब आप पढ़ते हैं भारसासना धिनियम 1919 में जो आया है फिर लाड इर्विन का अगर कारिकाल देखें तो इनका कारिकाल पढ़ता है 1926 से ले करके ठीक 31 तक गांधी जी के साथ समझ होता याद है ना तो ये चार चीज़ें आपकी इसी क्रम में थी 99 से 1905, 1910 से 1916 लाड हार्डिंग फिर 1916 से 1921 लाड चेंप स्पोर्ड और लाड इर्विन फिर आपका 1926 से 1931 तो ए विकल चुनने वाले एकदम सही हैं आगे बढ़ जाते हैं 14 के बाद 15 नंबर 15 नंबर आपसे पूछ रहा है कि निमले खिद में कौन सा युगम सुमेलित नहीं है फिर से ध्यान दीजिए ठगी का दमन बिलियम बेंटिंग ने किया इलवर्ड बिल रिपन ने पास किया रिंग फेस की नीती अपनाने वाला वारिन हेस्टिंग था वर्णाकुलर प्रेस एक्ट लाने वाला कर्जन था इनमें कौन सा सुमेलित नहीं है सही विकल्प का चुनाओ कीजिए आप लोग हो सकता है सुमेज जी बिल्कुल इसमें नेटवर्ग ज़्यादा दिक्कत दे रहा है हर जिगे नेदी जी बहुत बड़ी आँ स्वागत है पहली बार आप देखें अभी बिज़र जी डी विकल्प है बहुत अच्छे अंजनी जी डी विकल्प जयाजी आपका भी जबाब डी है भाई देख लेते हैं अनुजी ये विकल्प चुनाए आप सही जबाब अगर पंदरा का देखें तो पंदरा नंबर में ठीक है आप थोड़ा से दान दीजिए आप लोग कि जो लोग इस जबाब को बर्णापुलर जो है बर्णापुलर आपका जो प्रेसाइक्ट आया इसमें करणल करजन को दिया है ये करजन के तहट जो है उस समय नहीं था ये आया था लाड़ लिटन उस समय जो है अपने यहां वाइस राय था तो लाड़ लिटन के कारिकाल के दोरान ये आया था वर्णापुलर प्रेसाइक्ट ठीक है और बात है कब की 1878 की 1878 में लाड लिटन के कारिकाल में वर्ना कुलर प्रसैक्ट आया था यहीं आपका सुमेलिद नहीं है बाकी जितने भी ठागी का तमन करने वाला बिलियम बेंटिंग था इलवर्ड विल रिपन के कारिकाल में रहा रिंग फेस की नीती अपनाया था वारेन हेस्टिंग ने इसके बारे में मैंने इससे पहले प्रशनाया था वहाँ चर्चा किया था कि रिंग फेस की नीती थी किया आखेर 15 के बाद 16 नंबर ध्यान दे आप लोग 16 नंबर आपसे पूछ रहा है कि तथाकतिक कुशासन के आधार पर किस गवर्णर जनल ने मैसूर राजी के प्रशासन को ले लिया था लाड वेलेजली ने लाड हेस्टिंग ने लाड विलियम बेंटिंग ने या फिर लाड हार्डिंग ने किसने मैसूर को जो है आरोप लगा कर कि यहाँ प्रशासन सही नहीं है अपने अंग्रेजी राजी में मिलाया जवाब दें भाई अब लोग सोला नंबर डी विकलब पह रहा है सुमे जी आप भी डी विकलब चुनने है तो वो बंद था आपका जो लोग विकलब सी को राइट बता रहे बिलियम बेंटिंग इसने यह काम किया था लाड बिलियम बेंटिंग ने मैसूर राजी को और वो समय बात थी 1831 की 1831 इसको राजसाही शासन एकदम भरष्ट है और फिर जबरदस्ती अपने अंग्रेजी रियासत में मिला लिया ठीक 1831 में वहीं चीज 1834 की बात करें तो 1834 में जो हुआ था कुर्ग यूम कछार को मिलाया था कुर्ग को यूम कछार को जो है अंग्रेजी उसमें हुकूमत में सामिल किया गया था ठीक चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगले प्रशन पर अगला प्रशन 17 नंबर आपकी स्क्रीन पर है 17 नंबर आपसे यह कह रहा है कि निमलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है बी आर अंबेड कर इंडिपेंडेंट यह पत्र है इधर कुछ ठीक है कौन किसको प्रकासित किया यह करना है बाल गंगा धर तिलक केसरी एनिवेशन निव इंडिया दादा भाई ने रोजी जो है यह रफ्त गोफतार है पूरा नाम इसका है रफ्त गोफतार पत्र इसमें किसने जो है नहीं प्रकासित किया तो वो सुमेलिद नहीं होगा बताएं आप लोग रित्कया जी सी विकल बहुत बढ़िया भई बिजय जी विकल पारा है विकास ही हो सकता है नेटवर्क इसू हो बहुत बढ़िया राम निवाज जी आभा पंडे जी डिविकल है आपका म जासी मेर भारती राष्टी कांग्रेस आई उससे पहले कौन सी समस्था थी बफरिंग हो सकता है समस्या हो अरपिज जी आज आप बहुल लेट हैं चलिए जबाब पलग जाएं नेटवर्क इसू ही समय थोड़ी चीजे रहती हैं अठारा नंबर का अगर जबाब की बात की जाएं सी डॉली जी उसके लिए मुझे खेद है थी है कि बफरिंग हो रही है कि ये समय नेटवर्क थोड़ा इसू रह रहा है रिशी मोहन जी ये विकल पार रहा है चलिए इसका सही जबाब देखते हैं ठीक है सबसे प्रमुक् भी बंगाल में मद्रास प्रेसिडेंसी में बताइए सबसे महतपूर्थ सहसिकारी जो बर्रा डखैती हुई कि कनि उसके बर्रा डखैती कहां पर हुई थी जिनन लोगों को देख रहा है वो लोग जबाब देढ़ दे विकल पा रहा है बहुत बढ़ी हां मनोज पांडे जी चले इसका सही जवाब देखते हैं सही जवाब इसका क्या है 19 नंबर का 19 नंबर का अगर सही जवाब की बात करें तो C विकल जो लोग चुन है वो एकदम सही है बर्रा डकेती का जो अस्थान है यह पूर्वी बंगाल में है 1908 की बात है 1908 की बात है जब यह डकेती होई थी इसमें जो है कौन कौन से लोग थे इसका नेत्युत करता अगर देखा जाए कि बर्रा डकेती का नेत्युत करता कौन सा था तो उनका नाम था पुलिस बुहारी बर्रा डकैती का नेत्युत करता था पुलिस बुहारी और इन्हों ने 1908 में इस घड़ना को अंजाम दिया था कहाँ पर पूर्वी बंगाल में आगे बढ़ते हैं 20 नंबर आपके सामने हैं 20 नंबर प्रशन आपसे बोल ला है कि चमपारण किसी जान समित का सदसी निमलिखित में से कौन नहीं था जो चमपारण में जान समित बनी थी उसका सदसी निमलिखित में कौन नहीं था इनमें से कौन सा जबाब है जो आपका इन जो है चमपारण क्रिसी एजान समिट से संबंधिर नहीं है डेविकल पा रहा है बीस नमबर का एंजल जी बहुत बढ़ी हां बेविकल फै अनिलोग वीवाई इसका जबाब चुने बहुत बढ़ी हां राम निवाज जी डेविकल बहुत अच्छे देखते हैं सही जबाब इसका क्या है तो बीस नमबर बीस नमबर में अगर सही जबाब की बात करें तो जो लोग अनुगरा नारायण को चुने वो इगनम सही हैं क्योंकि इस चमपानडिये जो क्रिसी जान समित थी इसमें कहीं भी अनुगरा नारायण इससे संबंधित आपके नहीं थे ठीक है मातमा गांदी इसमें थे ही थे आपके ये डीजे रीड इसके सदसी थे ही थे और इसके अलामा आगर मैं बात करूँ ठीक है इसके सदसी कौन थे ये जो समित थी इसके अध्यच कौन थे तो इस चीज को ध्यान में रख लो ये जो विकल्प आपका पहला दिया है FG सलाई ये इस समित के अध्यच बनाए गये थे ठीक बाकी DJ रेट इसके सदसी थे महत्मा गांधी इसके सदसी थे उसके अलामा कुछ और लोग एक बेक्ति हैं राजा हरी प्रसाद नारायन सिंग राजा हरी प्रसाद नारायन सिंग ये भी इसके क्या थे सदसी थे इस चीज को ध्यान रखना है दो बेक्ति और हैं एक आपके हैं जी रैनरिक नाम है इनका ये भी एम्पानर किसी जांच समित का आगे बढ़ते हैं 21 नमबर पर ध्यान दे आप लो 21 नमबर आपसे पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा युगम सही सुमेलित है पहला बोला है महान हिमाले राष्टिये या राष्टिये महान हिमाले मनाली B बोला है राजाजी राष्टिय उद्यान देहरादून C बोला है केवलादियू राष्टिय उद्यान भारतपूर और D बोला है वन बिहार राष्टिय उद्यान जबलपूर कौन सा राष्टिय उद्यान वहाँ पर नहीं है इस चीज को आपको जो है कौन सा है वहाँ पर उसको चुनना है सही सुमेलित यहां चुनना है तो चलिए भाई आप लोग जबाब देख किस नंबर इसके लिए जो है एंजल जी कल ये सारे इसू आपके दूर हो जाएंगे अभी जैसे कई लोगों को समस्या आ रही है बफरिंग की सी विकल्फ पा रहा है बहुत बढ़ी हाँ सक्षी जी विकल्फ बहुत ज़्यादा लेट है अवरार जी आप भी बहुत लेट दिखे मुझे नितेश जी बहुत बढ़ी हाँ समर जी गरिमा जी सी विकल्फ है दिखते हैं इसका सही जबाब 21 नंबर का जो लोग विकल्फ यह सी पर ध्यान दे आप लो के उलादेव राष्टिय उद्ध्यान को यह बोला है कि भारतपुर में है ठीक है यहीं विकल्प आपका सही है क्योंकि इसमें सुमेलित आपको चुनना था अन्नी देख लीजिए जैसे महान हिमाले राष्टिय उद्ध्यान की अगर बात करूं इस नहीं इसका जो है यह कुल्लू छेत्र में होगा उसके बाद जैसे दिया है राजाजी राष्टिय उद्ध्यान यहां देहरा दून दे रखा है इसको थोड़ा साब जो है और डीप देखें तो यह हरिद्ध्वार और पौड़ी जो इसका खास कर देखें पौड़ी बढ़ता है तो इसलिए यह तीनों आपके उचित नहीं थे यह आपका जो है एकदम सही मिल था आगे बढ़ते हैं अगला 21 के बाद 22 नमबर देखें 22 नमबर आपसे प्रश्ण यह कह रहा है कि भारत के निम्न जैव भंडारों में से कौन गारों पहाडियों पर फैला गिर्धारी लाल जी जो है कश्वान जी वही स्वागत है बहुत लेट है आठ बजे से क्लासेज होती हैं 22 नमबर का अगर उचित विकल चुनें बहुत बढ़िया नितेश जी यह विकल पा रहा है तो 22 नमबर में जो लोग ए विकल को चुननें एकदम सही है जो नोक रोक आपकी जिगे है ठीक यह आपका जयो भंडार वहाँ पर गारी पहाड जो है गारो पहाडियों पर इस्थित है तो यह विकल एकदम सही है वहीं अगस्ता मलाई की अगर बात करूं तो अगस्ता मलाई पर अगर बात करें तो यह पश्मी घाट पर अगस्ता मलाई आपका प पश्मी घाटों पर फैली वही ये पूरी की पूरी चीजे हैं पश्मी घाट पर अगर दिहांग दिवांग की बात करूं तो ये अणाचल प्रदेश में दिहांग दिवांग का संबंद कहां से है अणाचल प्रदेश से है इस चीज को भी धियान रखें अगला जैसे नंदा आरची छेतर दो राजियों में विस्त्रित है अगर इसकी बात करें ठीक पहला कहरा है कांटा दूसरा कहरा है मानस तीसरा कहरा है पेज चोथा कहरा है सरिस्का कौन सा बाग आरची छेतर दो राजियों में है तो इनमें से सही जबाब 23 नमबर का क्या हो सकता है सुभम जी ए भी विकलv 23 नंमर का सही जवाब क्या हो सकता है अब लोग चुनें फिर मैं जो है अगर इसके सही जवाब की बात करें ऑर गद देखें तो जो लोग vyकलv में इसका बिस्तार अगर मैं बात करूँ तो 90% तक ये मद्ध प्रदेश में है दूसरा जो राजी इसके अंतर गताता है वो आपका पढ़ता है महाराष्टरा जहां पर महाराष्टरा में लगभग जो है इसका 10% बिस्तार पाया जाता है तो पेंच इन चारों में से पेंच आपका एक ऐसा राष्टर उद्द्यान है जो दो आपके अलग-अलग राज्यों में है पहला मद्ध प्रदेश दूसरा आपका महाराष्ट मद्ध प्रदेश में 20% महाराष्टरा में 10% प्रिश्त है 24 नमबर देख ले, 24 नमबर पूछ रहा है निम्न में कौन एक दूतियक प्रदूसक आपका नहीं है पीएशन, स्मॉग, सल्फर डाइकसाइड, ओजोन एक दिन इस पर मैंने प्रात्मिक पर पूछा था, आज मैंने फिर से उस सवाल को दूसरे तरीके से पूछा है उस दिन बताया था, आज आप लोग जबाब दे बाई, 24 नमबर का सही जबाब क्या हो सकता है 24 नमबर में दूतियक प्रदूसक के तोर पर पूछा गया है, कौन सा नहीं है, यानि प्रात्मिक चुनना है तो इसके अगर मैं सही बिकल्ब की बात करूँ आपसे, कि इसका सही जबाब 24 का क्या होगा तो 24 नमबर में यहाँ पर ध्यान दें कि जो इसका बिकल्ब सी दिया है, सलफर डाई आकसाइड, ठीक है यह एकोलोजी से समधित प्रशन है, सलफर डाई आकसाइड आपके प्रात्मिक एक तरीके से प्रदूसक के तोर पर गिना जाता है यानि ऐसे प्रदूसक जो सीधे वायू में मिल जाते हैं ऐसे प्रदूसक जो सीधे एर में मिल जाते हैं जाकरके वो प्रदूसक आपके प्राथमिक प्रदूसक कहलाते हैं और इसमें जैसे CO हो गया, SO2 हो गया ठीक और CO2 हो गया ये सभी के सभी आपके सीधे वायू में मिल आगे बढ़ते हैं, पचीस नंबर प्रशना आप देखिए फिर से, पचीस नंबर कह रहा है कौन सही सुमेलिद नहीं है, आपका फिर से बाइची जा गई, A बोला है पारा से मिनी माता या मिनी माता बीमारी, B बोला है कैडमियम, इटाई-इटाई बीमारी, C बोला है नाइ पचीस नंबर का सही जबाब क्या हो सकता है, अगर मैं इसकी बात करूँ कि इन में से कौन सा सुमेलिद नहीं है, ठीक है, बहुत बढ़ यहां C जबाब है, रामनिवास जी D, तो इसमें ध्यान दीजिए, कि इधर तो उनसे सम्बंदित कुछ तत्त्त हैं, और उनसे होने वाली बिमारिया हैं, तो इसमें सुमेलिद बिमारी कौन सी नहीं है, तो यहां D, बिकल को जो लोग बता रहे हैं, वो इधर म सही है, फ्लोराइड आयन से कहरा है कि अपच होता है, ठीक है, यह चीज यहां पर नहीं है, फ्लोराइड आयन की जब अधिकता हो जाती है, तो यह समझ से फ्लोराइड आयन की वज़े से होती है, अगला प्रशना आपसे 26 नंबर एकोनमी से है, कि ब्याज की वाहदर, जिस पर भारतिय रिजर बैंक, वाणिजिक बैंकों को अलपावद ही, कोस उधार देता है, क्या कहलाती है, रिपोदर, रिवर्स रिपोदर, प्रम प्रमिक उधारी या उप्योगत में से कोई नहीं, जिस पर भारतिय रिजर बैंक, वाणिजिक बैंकों को अलपावर कोस पर उधार देता है, वो क्या कहलाता है, जी एंजल जी, मैं हर दिन आता हूँ, ठीक है, हर दिन लाइब आता हूँ, यह विकल्फ है इसका, बहुत ब लोग ए विकल्फ को राइट बता रहे हैं, एकदम सही है, ब्याज की वो अधर जिस पर भारतिय बैंक, वाणिजिक बैंकों को अलपावर कोस उधार देता है, वो आपकी रेपो रेट या रेपो दर कहलाती है, तो ए विकल्फ इसमें आपका एकदम सही है, आगे बढ़ ज इनमें से कौन सा आपका विकल्फ राइट है, 27 नंबर, तो इसका जवाब आप लोग दीजिए, हाँ सुभम जी एकदम सही है, चलिए इसका आगर मैं सही जवाब बात करूँ कि 27 नंबर, 27 नंबर का सही जवाब क्या होगा, तो 27 नंबर में अगर इसके सही जवाब की बात करें, तो C वाला जो विकल्फ इसमें दिया है, उब्भोकता मूल सुचकांग ये एकदम उचित विकल्फ है, ठीक, मुद्रा स्फीत की दर्गों मापने के लिए भारतिया रिजर्बैन का उब्भोकता मूल सुचकांग का उपियोग करता है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रशन है 28 नंबर, 28 नंबर GST से सवाल है आपके, कह रहा है वस्तुयम सेवा कर, एक टास्क फोर्स द्वारा प्रस्तावित किया गया था, उसके अध्यच कोन थे, GST जब लागू किया गया, उसके हेड कोन थे, बीजे केलकर, मौन्टेग सिंग, एलुवालिया, अ जबाब इसका देखते है 28 नंबर का, 28 नंबर अगर GST के बारे में बात करें, तो GST के जो समय जो है टास्क फोर्स बनी थी, इसके अध्यच बने थे बीजे केलकर, तो A विकल जो लोग चुन है वो एकदम सही है, इसके अध्यच बीजे केलकर थे, तो 28 का A जबाब एकदम सही है, 29 नंबर देखिए, 29 नंबर आपसे कह रहा है कि बिश्व आर्थिक परिश्व सोचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है, A विकल बोला IMF, B बोला है वर्डवेंग, C बोला है WTO, D आपका कह रहा है अंगटार, तो यह जो बिश्व आर्थिक परदिश से सोचकां है, अगर इसके जारी करता की बात करें, तो इसको जारी करता है, आपका जारी की जाती है, इसको आप ध्यान रखिए, रिपोर्टों से सवाल हमेसा पूछे जाते हैं, 30 नंबर आपके सामने है, 30 नंबर आपसे कह रहा है कि केंद्रे रेसम बोर्ड कहां पर इस्थित है, है इदराबाद में, कुलकाता में, बैंगलोर में, यासम में, चलिए बताए भाई, केंद्रे रेसम बोर्ड कहां पर है, रस्मी बाला जी, A. विकलप आरा है, बहुत बढ़ी हां कमल किशोर जी, A. B. विकलप अमित जी, बहुत बढ़ी हां शुभन, B. विकलप है, अगर इस जनानगर, ओडिशा का ये छेत्र है, क्या यहाँ पूर निर्माड होता, दूसरा कहरा कैमूर, मद्प्रदेश का छेत्र, सीमिन निर्माड के लिए फेमस, हल्दिया, पश्चिम बंगाल, पेट्रो रसाइन के लिए फेमस, या फूलपूर आपका उत्तर प्रदेश का उर्व कुछ बताऊंगा, जो कुछ आप लोग पूछ रहे हैं, सारी चीज़ें इफार्मेशन दूँगा, दीपक जी, आपके उधर नेटवर्क समस्य होगी, आज सारी चीज़ें दूर हो चुकी है, बहुत बढ़ियां सारे लोगों के जबाब आ चुके हैं, ठीक है, बहुत अगर जो ओडिशा का आपका एक छित्र है, इसको बताया है, पोत निर्माड से ये कहीं से भी आपका सुमेल नहीं है, ब्रजनार अगर की अगर बात करूँ, तो यहां कागज निर्माड का कारी चलता है, कागज निर्माड से जोड़ी फैक्टरियां यहां पर लगाई दूसरा प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, दूसरा प्रशन ये UPPCS में भी इस बार आया था, कहरा सोफियो विजदी जो है, यहां और उर्जा नहीं, सूरी उर्जा है, सूरी उर्जा पर चलने वाला भाला का पहला केंसासित प्रदेश कौन सा है, चंदीगर, दमनियों अंडमान निको बार पुद्दो चेरी, चलिए भाई, आप लोग फटा-फट बताएं, बी नंबर का जवाब क्या है, सैलेन जी अभी सारी चीज़े हो जाएंगी, ठीक है, मैं रुकता हूँ, 10 मिनिट आपको समय दूंगा, केदर जी इधर कोई समस्या नहीं है, ये नेट दिव जो है, ये 100% सूरी उर्जा पर चलने वाला आपका एक तरीके से भारत का पहला केंसासित प्रदेश बना है, UPPCS 2019 में भी प्रशन था, वो आपका एक तरीके से अगर बात की जाए, मार्च 2018 की बात है, जब दमन और दिव आपका 100% सूर उर्जा पर चलने वाला आपक एक प्रदेश बना, केंसासित प्रदेश बना, ठीक, इसके अगर छेतरफल की बात करूँ मैं, दमन दिव के, ये 42 वर किलोमीटर या 42 किलोमीटर इसक्वाइर इसका पूरा छेतरफल है, साथ ही साथ यहां से 13 मेगावार्ट विजली का उतपादन होता है, 13 मेगावार्ट सौर उर्जय से प्राप्त की जाती है, जो यहां के संपूर छेतपल में रहने वाले लोगों के लिए परियाप्त है, तीसरा नमबर प्रश्ण आपके सामने है, बो लाएक ग्रेनाइट पट्टियां तथा स्लेट बनाए जाते हैं किसमें, कहां पर ललितबुर, जहांसी, चुनार या चुर, कहां पर ग्रेनाइट पट्टियां और आपके स्लेट बनाए जाते हैं, तीन नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है, बहुत बढ़ियां, बी विकल पा रहा, मनोजी, बहुत बढ़ियां, स्वागत है भई, ए विकल, बहुत अच्छे प्रमोजी, जो है उत्तरप्रदेश के जिलों में ग्रेनाइट पाये जाता है, और ग्रेनाइट जो स्लेट का निर्माड होता है, यह सबसे ज़्यादा आपके ललितपूर में होता है, ग्रेनाइट स्लेट का निर्माड सबसे ज़्यादा ललितपूर में होता है, और ग्रेनाइट के भ चार नंबर प्रशन का जबाब बहुत बढ़ियां, C.B. कल पा रहा है, अनि लोग भी कमेंड करें भाई, चार नंबर प्रशन अगर मैं सही जबाब की बात करूँ, कि यह जो बात किया जा रहा है, बहुत अच्छे, मनो जी, देखते हैं, इसका सही जबाब क्या है, C.B. कल तो लुनेज जो यह आपका छेत्र है, यह छेत्र पढ़ता है आपका गुजरात में, ठीक है, लुनेज जो छेत्र है, यह गुजरात का आपका छेत्र है, वहाँ पर जब आप जाएंगे खंभाब की खाड़ी, नाम सुनते हैं तो खंभाब की खाड़ी में, जो है, उपरी इस चीज को आपको ध्यान रखना है, यह question जब पूछा गया था, उस समय यहाँ पर 62 कुएं खोदे जा चुके थे, 62 कुएं को यहाँ पर खोदा गया था, जिन में से 19 कुएं आपके ऐसे हैं, जिन में से हमें gas मिली है, और उसके बाद जो तीन आपके एक तरीके से हैं, ठीक तीन से उस समय तक तेल निकाला जा रहा था, 22 एक तरीके से कुएं हैं, ठीक, तो यह चीजे हैं, 1903-22 यह वहाँ पर विसेशता हैं कि gas और तेल दोनों चीजे मिलती हैं, गुजरात के लुनेच में, अगला प्रशन पांच नंबर आपकी स्क्रीन पर है, पांच नंबर जबाब क्या हो सकता है, आप लोग समस्दारी भरा कमेंड जो है, सुरू कर दें, बहुत बढ़ी हां प्रमोजी, ए विकलप आपका आ रहा है, गुन्जन जा, स्वागत है भाई, नए चेहरे दिख रहा हैं, बहुत अच्छा, नितीजी भाई, खुस रही है, मस रही है, च कोईले का सरभाधिक प्रियोग किया जाता है, क्योंकि भारत के लिए कोईला एक आप परिहारी संसादन है, अगर कोईला नहीं है, तो उर्जा उत्पादन में बहुत ज़्यादा हमें दिक्कत हो जाएगी, तीक है, इसलिए देश का उर्जा छेतर में कोईला सबसे जाता है, विद्दुत सइयतर है, वहाँ सबसे ज़्यादा प्रियोग भी हम कोईले का ही करते हैं, आगे बढ़ जाएं, छे नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, छे नंबर आप से कुछ यूँ पूछ रहा है, कि भारत में लोह आयस के निम्नांकित प्रकारों में सरभा आधिक भंडार किसका है, लोह आयस जानते हैं, कई प्रकार के होते हैं, तो किसका सबसे ज़्यादा है, हेमेटाइट, मैंगनेटाइट, सीडेराइट, या फिर लिमुनाइट, कौन सा है भाई, आप लोग जबाब दें इन में से, इसका सही जबाब क्या होगा, बहुत जो लोग जबाब के तोर पर विकल एक ओबता रहें, एकदम सही होते हैं, हेमेटाइट, लोह आयस का आपका जो एक तरीके से, यहां पर अगर बात करें, और की, ठीक, तो हेमेटाइट, एक ऐसा एसक है, लोह आयसको में, जो सरबादिक भंडार अपने यहां पाया जाता ह ठीक है, किन-किन राजियों में हैं, यह भी देखते हैं, कभी यह भी पूछा जाता है, सबसे पहले तो आपका आता है ओडिशा, ठीक, दूसरा आपका आता है यह जश्ट बगलवाला, ठीक है, जारखंड ले लीजे, और उसके बाद आप बढ़ जाईए यहां पर, क्या क आपको गोवा में भी इसके भंडार मिलते हैं, तो पांच आपके राजी ऐसे हैं, जो हेमेटाइट की उपलब्धता को सबरवाधिक यहां पर पाये जाता है, ओडिशा, जारखंड, च्छतीसगड, करनाटका और गोवा, पांच राज्यों को आपको याद रखना है, ठीक छे नंबर प्रश्ण के बाद साथ नंबर, साथ नंबर आपसे बोल ला है कि गाये की जो नश्ल सबसे अधिक दूद देती वह कौन सी है, गंगातीरी, हरियाणवी, या हरियाणा, साहीवाल, या थारपकर, ये चारों गायों की नश्ल हैं, इनमें सरवाधिक दूद देने देखते हैं, सही जबाब क्या है, सही जबाब की अगर बात करूँ, तो साथ नंबर में सबसे ज़्यादा गाये की नश्ल साहीवाल आपकी दूद देने वाली होती है, साहीवाल जो नश्ल है, ये सबसे ज़्यादा दूद देती है, ये प्रजाद की अगर मैं बात करूँ मुख्य रूप से ये प्रजाद कहां पाई जाती है साही वाल की तो ये प्रजाद ही आपकी पाई जाती है सिंध प्रांत में सिंध प्रांत कहां भारत वाला सिंध प्रांत नहीं जब पाकिस्तान वाला सिंध प्रांत की बात करते हैं ये मुख्य प्रजाद वहां की है, ठीक, ये मुख्य प्रजाद पाकिस्तान वाले सिंध प्रांद की है, तो ये शीज को ध्यान रखिएगा, ठीक, आगे बढ़ जाते हैं अंगले प्रश्न पर, आठ नंबर आपसे कुछ कह रहा है, प्रश्न ऐसा बोल ला है, CT scan करने में प् किसका प्रियोग CT scan में हम लोग करते हैं, प्रिया जी अभी तो GS चल नहीं, कल से डेली आट बज़े, ठीक है, आपको current मिलेगा, फिर UPPCS की अलग से classes मिलेंगी, हर एक चीजें अलग-अलग हैं, पूरा का पूरा, चार से पांच classes आपको मिलेंगी, हर एक classes है, चैनल पर सब कुछ पढ़ा है, आप देख सकती हैं, इसका सही जब आप देखें, आठ नंबर जो लोग विकल डी को राइट बता रहे हैं, एकदम सही हैं, CT scan में हम X किर्णों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक, क्योंकि CT scan या computed tomography, इसका जो full form है, ये full form होता है, computed tomography, CT scan ठीक है, इसमें विसेश प्रकार का ये X-ray आपका परिच्छन है, इसमें X-rays का हम प्रियोग करते हैं, आगे बढ़ जाते हैं, आठ के बाद 9 नंबर देखिए, 9 नंबर आपसे प्रशन ये कह रहा है, कि परम सुनित आपमान, याद करिए कच्छा दस, पढ़ पढ़ के ह हम लोग परिशान थे, परम सुनित आपमान पर अर्दचालकों में बिद्दूत प्रतिरोधक हो जाता है, कितना, संपूर्ण यानि अननति जिसको बोलते, अल्प रह जाता है, लो हो जाता, या हाई हो जाता, या फिर जीरो हो जाता, ठीक है, आपको बताना, इन्फाइना अपने आप में परियाप थे, 800 क्वेशन की में क्लास ले चुका हूँ हिंदी, बहुत बड़ी हाँ, देखते हैं भाई, इसका सही जबाब क्या है, तो नो नंबर प्रश्ण का, जो लोग जबाब के तोर पर यहाँ पर बता रहे हैं, कि जो आपका परम सुम दापमान होता है, ठीक, इसमें जो लोग विकल्ब एक और चुन्न है, एकदम सही है, यहाँ पर आपका जो बिद्दुत प्रतिरोध होता है, ठीक है, यह अनन्थ हो जाता है, इनफाइन हो जाता है, ठीक है, वहीं चीज, ठीक, बिद्दुत प्रतिरोध तो आपका अनन्थ हो जाएगा, लेकिन अगर चालकता बात करूँ कि अर्ध चालक जो होते हैं इनकी चालकता क्या हो जाती है तो इनकी चालकता सूनी हो जाती है दोनों में फरक है ठीक है इस चीच को ध्यान रखना है चालकता सूनी और विद्धुत प्रत्रोध उसका अनन्त हो जाता है ठीक है वो एक आदर उसकी अर्धचालक की भाद व्योहार करने लगते हैं, जब वो परमसोनिताप पर आते हैं, ठीक है, समझ गए, चलो भई, आगे बढ़ते हैं, नो के बाद 10 नमबर प्रश्णाप की स्क्रीन पर है, 10 नमबर पूछ रहा है, सिग्रेट के लाइटर, ठीक है, में निमलिखित मे से कौन सी गयस प्रयुक्त होती है, ब्यूटेन, मीथेन, प्रोपेन या रेडान, कौन सी गयस है, जो सिग्रेट के लाइटर में प्रयुक्त होती है, संदीब जी, सारी चीज़े अभी बताऊंगा, ठीक है, जो नमबर दिख रहते हैं, उन नमबर पर आपको वाट्सेप कर करना है, कौल करना है, वहाँ से पेमेंट लिंक बेल जाएगी, ठीक है, से विकल्ब बहुत बढ़ी हाँ सुमेच जी, ए विकल्ब, प्रिया जी, सी, देखते हैं, सही जबाब क्या है, दस नमबर प्रेशन, जो लोग यहाँ पर जबाब के तोर पर विकल्ब A चुन है, एक जोलनसील गय से, इसलिए इसका इस्तेमाल सिग्रेट के लाइटरों में किया जाता है, दस के बाब 11 नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, 11 नमबर आपसे पूछ रहा है, कि निमलिखित में से किस विस फोटक का नाम नोबल तेल है, ठीक है, यह प्रशन आ चुका है, TNG, T TNP, TNA, TNT, किसको जो है, नोबल तेल के रूप में जाना जाता है, चलिए भई, नितिज जी स्वागत है, चैनल पर आप मुझे नए दिखे, इस्ते दूर से जुड़े हैं, ठीक है, बहुत बढ़ी हैं, बहुत अच्छे, सारे लोगों के जबाब आ रहे हैं, बहुत अच करें, तो यहां विखल एक को चुनने वाले एकदम सही होंगे, TNG को जो लोग बता रहे, TNG का फुल फार्म होता है, ट्राइ नाइट्रो ग्लिसरीन, TNG इसको साट फार्म में बोलते हैं, इसका फुल फार्म जो है, बिसफोटक का नाम, नोबल तेल के तोर पर भी जाना जा जाता है, ट्राइ नाइट्रो ग्लिसरीन को नोबल तेल भी बोला जाता है, समझ गए ना, चलिए, यह कार्बन का एक नाइट्रेट योगिक है, अगर कार्बनिक रूब में देखें, तो यह कार्बन का एक नाइट्रेट योगिक है, TNG, इसका आनिनाम नोबल तेल है, बार का नमक sodium chloride और कपड़े धोने का soda ये potassium होता चलो भाई बताओ क्या होता कौन सी चीज होती आप जानते हैं वे ज्यानवर के छात्र हैं बहुत अच्छे विकास जी बहुत बढ़ी हां मौनिका जी डी विकल पा रहा है दोस्यन जी बहुत अच्छे इसके जबाब कि अगर मैं आ potassium को बोल्ला है ठीक वो कपड़े धोने का soda potassium को बोल्ला है जबकि जो कपड़े धोने का soda होता है इसका nama sodium carbonate होता है इसका nama क्या होता है sodium carbonate होता है तो इसलेए ये बिकलप आपका मेल नहीं है कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट इसको क्या बोलते हैं? हम कपड़े धोने का सोडा अनीविकल जित्थे भी दिये हैं वाई कलोरोफिल मैंगनिसियम आप जानते ही जानते हो, कभी कभी सीधा क्वेशन पोस्ता है कि कलोरोफिल की वजह से पतिया हरी होती है, इसमें कौन सी धात उपाई जाती है, तो magnesium वो वज़े है, hemoglobin की वज़े से रखतलाल होता है, कौन सी धात उपाई जाती है, iron धात उपाई जाती है, समझ गए, तो इन प्रशनों में 4 प्रशनाब के छुपे हैं, इस चीज को ध्यान रखिएगा, 12 के LT, हैलमिन्थन, जिसको बोलते हैं, हैलमिन्थ बोलते हैं, इसकी वज़े से, ये किरत रोग, हेपेटाइटिस B का कारक क्या है, कौन इसको लेकर आता है हम तक, बहुत अच्छे हैं, बहुत बढ़ियां, केदार जी, चले भई, C बिकल्ब, बहुत बढ़ियां, प्रिया जी रितगा जी, D, प्रविन जी, C, देखते हैं, क्या जबाब सही है, बहुत अच्छे मनो जी, इसका सही बात करें, तो 13 नंबर प्रशनल, जो लोग जबाब के तोर पर दे चुके, और जो लोग जबाब के बारे में सोच रहें, बिकल्ब, A को चुना है आपने, तो एकदम स हेपेटाइटिस की वज़े से लीबर प्रभावित होगा, और लीबर में क्या होती है, सूजनियों जलन पैदा हो जाती है, लीबर में सूजन हो जाती है, और जलन होने लगती है Hepatitis B की वज़े से, ठीक, आगे बढ़ जाते हैं, इसमें ये कहां कहां से होता है, जितने भी आपके स्राव वाले अंग हैं, जितने भी सरीर में स्राव के अंग पाए जाते हैं, ठीक, वहां से ये संक्रमण होता है, ठीक, इसलिए इसीच को ध्यान जाता है, और सबसे ज़्यादा इसमें जो ड्रक्स लेते हैं, ड्रक्स लेने वाले लोगों में ये बहुत ज़्यादा है, तो आप समझ सकते हैं कि भारत, जो है चीन, ये सब इन सबसे बहुत ज़्यादा ग्रसित होंगे, क्योंकि ड्रक्स की मात्रा यहां के युवाओं मे चाइना में तो बहुत ही ज़ादा है, भारत में भी पंजाब जैसे एरियाज की बात की जाए, हालिया रिपोर्ट आप लोग करेंट देखते हैं, तो उनमें ये सारी घड़नाएं आपको देखने को मिलती हैं, तेरा के बाद चोदा नंबर देख लीजिए, चोदा नंबर आ लोग बहुत अच्छे B विकल, बहुत बढ़िया है, 14 नंबर प्रशन, जबाब आ रहे हैं, बहुत बढ़िया संदीब जी, विकास जी, बेरी गुड, D विकल पा रहा है, मिस्ठागुर, चलिए, C विकल बहुत अच्छे देखते हैं, सही जबाब क्या है, 14 नंबर, ठीक ह अब, बिकल B तो आपका सुमेल है, ठीक है, दौर समिद्र होईसल की राजधानी दौर समुद्र ही थी, वहीं चीच काक्तिये का, यहाँ देवागरी दिया है, तो इस चीच को ध्यान रखना है, काक्तिये की राजधानी आपकी वारंगल थी, बिकल A जो लोग चुने हैं, एकदम सही हैं, ठीक, वह, बिकल B, क्योंकि यहाँ होईसल की राजधानी आपकी दौर समुद्र है, यहीं आपका सुमेल है, सुमेल आपसे पूछा है, तो बिकल B वाले राइट है, अन्य देख लेते हैं, जैसे काक्तिये की राजधानी देवागरी दे रखा है, यह गलत ह काक्तिये की राजधानी वारंगल थी, यादो की राजधानी को वारंगल बोल ला है, ठीक, तो इसमें यादो की राजधानी को आप ध्यान दें, तो यह देवागरी थी, यादो की राजधानी देवागरी थी, पांड की राजधानी को यह मदुरे बोल ला है, मदुरे सही लेकिन बाद में आई थी, सबसे पहले क्या थी? कोरकई थी, इस चीज को ध्यान रखना है, इसकी कोरकई थी, मदुरे जो है, बाद में हुई थी, तो पांड की राजधानी, कोरकई, यादो की राजधानी, देवगिरी, काक्तिये वंस की राजधानी, वारंगल, होईसल वंस यानि एक्स्चेंज रेट जिसको आप बोलते हैं, 16 रेशियो 1, 32 रेशियो 1, 48 रेशियो 1, 64 रेशियो 1, चलिए बाई, जबाब दें आप लोग, जी, जो है संगम कल हमेशा UPPCS का बहुत पैठ है, टॉप ट्रिक्स ऐसे नहीं होता है, बहुत बढ़ी हाँ दीपक जी, मोनिका जी, बहुत अच्छे, चलिए सही जबाब देखते हैं, इसका 15 नमबर का, अगर जबाब की बात करूँ, तो यहाँ तांबे के दाम, और चांदी के रुपया, इसका एक्स्चेंज रेट पूछा है, कब सेरसाह के अंतरगर, तो सेरसाह के अंतरगर, यह 64 रेशियो 1 का था, तो विकल्ब दी जो लोग बोले हैं, एकदम सही हैं, ठीक, ठीक है, रुपया, जो चांदी का रुपया था, और तांबे का दाम था, अगर यह तरीके से उल्टा करके प्रश्च पूछा जाए, तो एक 64 हो जाएगा, अगर मैं चांदी का रुपया पहले पूछ लो एक तरीके से पैसा होता था, रुपया होता था, उस समय ग्रेन चलता था, ना, सुद्ध चांदी का जो रुपया होता था, इसको ध्यान दीजिए, सुद्ध चांदी का जो रुपया होता था, इसके से सा के समय, यह 180 ग्रेन का होता था, वहीं अगर तांबे के दाम की बात सिर्य अक्बर ध्यान एना किताब का नाम कि लेखक कौन थे भाई अबुल फजल दारासि को मुल्ला शाह बक्ष शानी साह वजी उल्लाह कौन सा नाम इसमें सही है 16 चलिए ठीक है भाई मनो जी बीविकल पा रहा है इसका सही जब आप देखते हैं 16 नमबर सिर्य अक्बर के लेखक कौन थे तो सिर्य अक्बर के जो है लेखक की अगर मैं बात करूँ ठीक तो इसका लेखक था आपका दारासिको हो विकल भी आपका सही है, टिक, क्योंकि इसने क्या किया था, उपनिस्दों, सिरे अकबर किसका नाम दिया था, जो अपने यहाँ उपनिस्द थे, इन सारे उपनिस्द का इसने अनुवाद सिरे अकबर नाम से किया था, किसने, दारा सिको ने किया था, ठिक, किस भासा में, फा पार्सी भासा में किया, तो दारा सिकों ने किया, किस नाम से किया, सिरे अंगबर के नाम से किया, ठीक है, चार तरीके से ये इस प्रश्न को घुमाया जा सकता है, सोला के बाद सत्रा नमबर देखिए, सत्रा नमबर आपसे पूछ रहा है, जेम्स एंड्रिउज रैमजे, भारत के किस गवर्नर का वास्तविक नाम था, ठीक है, गवर्नर जनरल आप पढ़ते हैं, तो बताएं, लाड डल हो जी, लाड कैनिंग, लाड नार्थ, लाड करजन, इन में से वह कौन बेखती है, जिसका नम जेम्स एंड्रिउज रैमजे था, चले भाई, जबाब दीजे आप लोग, बहुत बढ़ी हैं, विकास जी, चले भाई, इसका जबाब दीजे, डी वीकल्प पा रहा, भाना जी, डी वीकल्प, बहुत बढ़ी हैं, रितका जी, भ लार्ड डल होजी का ही नाम था क्या आपका ठीक अल लार्ड डल होजी भी इसे बोला जाता है ये 1848 में भारत का गवर्नर जनरल बर्ग के आया था ठीक है तो वो समय क्या हुआ था इसका वास्तिपिक नाम जेम्स एंड्रियूज रेमजे था ठीक है तो दो चीजे आपकी क्ल किस गवर्नर जनरल के कारिकाल में पारित हुआ था लाड वेंटो लाड लिल नितिगो लाड करजन लाड कैनिंग किस गवर्नर जनरल के काल में प्राचीन इसमारक संद्चन एक्ट आपका पारित हुआ चलिए भाई जबाब दीजे आप लोग बहुत बड़ी हैं दिब्यारा जी बहुत बड़ी हैं मनो जी ए विकल्प इसका सही जबाब अगर हम देखें कि सही जबाब इसका क्या है तो इसका सही जबाब 18 नमबर प्रश्ण का 18 नमबर का जो लोग विकल्प C को राइड बता रहे एकडम सही है लाड कर जन का कारिकाल ठीक है उस समय जो है ये आपका पास किया गया था और बात है ये जब एक्ट आया था 1904 की बात है लाड कर जन के जो है कारिकाल के दोरान ये एक्ट आपका पारित किया गया था 18 के बाद 19 नमबर आप लोग ध्यान दें 37 सोधक समाज की अस्थापना किस ने की थी सत्थी सोधक समाज की अस्थापना किस ने की छतपस साहुजी महाराग बी या रंबेट कर जोतिवा राव फूले या टीयन नायाग 19 नमबर का सही जबाब क्या हो सकता है 19 नमबर के अगर मैं सही जबाब की बात करूँ तो 19 नमबर ध्यान दखना है 17 सोधक समाज इसकी अस्थापना जोतिवा राव फूले ने की थी तो विकल्ब सी बताने वाले एक दम सही है सती सुधक समाज क्योंकि देखिए धार्मिक समाजिक आंदोलन जो दो आपके हुए हैं UPPCS में हमेशा इससे प्रश्न पूछे जाते हैं धार्मिक समाजिक आंदोलन भागे पढ़ते हैं फिर भाग दो पढ़ते हैं दो हुए हैं अलग-अलग काल खंडो में ठीक इनका विभाजन है इतिहासकार अपने हिसाब से तो वहां से ये प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं उननीस के बाद 20 नंबर देख लें बारिंद्र घोस किस से संबध दित थे बाई अंसुलियन समित सादवा समाज अभिनो भारत या स्वदेश बांधो समित कौन सी वह समित है जिससे आपके बारिंद्र घोस जो है कही ना कही थे चले जबाब दीजिए बहुत बढ़िया र 20 नंबर प्रशन जो लोग विकल्ब के तोर पर यहां बता रहे हैं कि विकल्ब ए राइट है वो एकडम सही होते हैं अनुसीलियन समित से संबध था बारिंद्र कुमार घोस का ये सीज को आपको याद रखना है टिक 20 नंबर प्रशन का विकल्ब ए राइट है 21 आप लोग सभी कौन सा विकल्ब इसमें सही अगर संबल डबलमेंट की बात की जाए यूनाटिट नेशन जो बार बार तेरी देता है इसमें कौन सा विकल्ब सही है बहुत बढ़ी हाँ डीव विकल पा रहा है सभी बहुत बढ़ी हाँ 21 डीव हाँना जी बहुत बढ़ी हाँ पुस्पिन जी सही जबाब देखते हैं तो 21 नमबर 21 नमबर में sustainable development के लिए हमें हर एक चीज़े चाहिए जैवे विवित्ता है इकोलोजी है इसका समर्चन जरूरी प्रदूशन का निरोध नियंतरन जरूरी निर्धनता को घटाना जरूरी ठीक इसलिए चारो के चारो ये रीजन आपके सही होते हैं ठीक जो sustainable development से इस बार भी आपका सवाल उत्तरपरदेश 2019 में पूछा गया है 21 के बाद 22 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है 22 नंबर आपसे कहा रहा है कि UNEP United Nation Environment Program जिसको सौट पॉर्म में UNEP बोलते हैं मुख्याले कहां अवस्तित अब है जेनवा, काठबंडू, नेरेवी या नहीं दिले कहां पर है UNEP का मुख्याले headquarter कहां पर है बिकलप आप लोग जबाब दें बहुत बढ़ियां परेंजी, सुरेज जी बहुत बढ़ियां, मिश्ठा को D.B.C, दिखते हैं सही जबाब आखिर इसका क्या है 22 नंबर प्रशन की सही जबाब की बात करें बिकलप C को जो लोग राइड बता रहे होते हैं एकडम सही नेरोबी जो है, यह मुख्याला है UNEP का, ठीक है? तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है अस्थाबना कब होई? 1972 हमेशा ध्यान रखना है, क्योंकि प्रशन आपके, जो संबिधान में है जब आपसे इंडियन पॉलिटी पूछेगा, तो वहाँ जो संबिधान में अपने संबिधानिक ब्योस्थाएं है उनसे सवाल होता है दूसरा टॉपिक इसका बनता है जो आपके वर्ड के अर्गनाइजेशन है उनसे सवाल उपीपीसियस के पैट कोशन्स होते है तो इसलिए ये सारे प्रशनर टीम हर एक चीजों का सर्वेशन करके आपके सामने तयार करती है 23 नंबर आपकी स्क्रीन पर 23 नंबर आपसे कह रहा है कि पर्यावरण सुरजचादिनियम जिसको EVA बोला जाता है को अनी किस नाम से भाई जानते हैं हम लोग चाता विधान, छडी मुबारग, पर्यावरण विधान, एकोसन रचण विधान कौन सा वह जबाब है जो इसमें सही होगा ठीक है ये थेरी दूसरे रूप में आप लोग पढ़ते हैं जबाब दीजिए बहुत बढ़ी हाँ, रश्मी बाला जी तेईस नमबर बहुत बढ़ी हाँ, दोसें जी प्रिया जी डी बिकल्ब, बहुत अच्छे देखते हैं सही जबाब तेईस नमबर भाई, ये जो है ठीक है पर्यावरण सुरच्छादरियम बिकल्ब, एको अगर आप राइट बता रहे हैं, एकदम सही हैं ये अंबरेला, सुनते हैं ना एक अंबरेला इधर इस्क्रीम भी आई थी भारत के परिपेच में अंबरेला एकी स्क्रीम भी आई है भारत के परिपेच में इसको भी धियान रखना है इसको चाता बिधान बोलते हैं ठीक है कौन सनियम चाता बिधान क्योंकि परियावरण सुरच्छा अध्रियम एक तरीके से इसको जो दर्साया भी जाता है United Nation के द्वारा या भारत में ले करके तो इसको चाता बिधान के नाम से भी जानते हैं बात थी कब प्रशन आपसे यह बोला है कि नौदा टोली का उत्खनन किस ने किया था केड़ी बासपही ने बीएस वानकर ने या हडी संकलिया ने या मार्टिनर होईलें ने किस ने किया था नौदा टोली ये एक आपका जो है सिंदुगाटी सभिता से संबंदित प्रदेश है सभी का स्वागत है बाई बहुत बढ़ियां प्रमोज जी C विकल बहुत बढ़ियां परें जी चलिए सुरू हो जाईए C विकल पा रहा है इसका सही जबाब की अगर बात करें प्रश्रंख्या एक का सही जबाब आपका क्या होगा तो जो लोग यहां पर बिकल सी को बता रहे है होते हैं एक दम सही क्योंकि नौदा टोली जो यह आपका स्थान है इसका उत्खनन किया था HD सांकलिया ने किसने? HD सांकलिया ने यह चीज ध्यान दखना है नौदा टोली कहां पड़ता है यह अस्थान आपका है मदप्रदेश का MP का अस्थान है यानि मदप्रदेश का ठीक है और इसका जो है अगर इसकी बात करें यह तामर पासाणिक अस्थाल है कैसा? जैसे मैं हर एक अस्थलों में 9 पासाणिक और हर एक चीज़ें डिफाइन करता रहता हूँ यह तामर पासाणिक अस्थल है आपका यह चीज को ध्यान रखना है दोसरी चीजे इसकी जो काल बताई गई है यह 1600 इसा पूर्ष से ले करके 1300 इसा पूर्ष तक है कब से कब? 1600 इसा पूर्ष से ले करके 1300 इसा पूर्ष तक है यह चीज़े आपको ध्यान रखनी है ताम पासाडिक है, मद प्रदेश में पढ़ता है उत्खन किस ने किया? HD सांकल नहीं आने दोसरा प्रशन आपकी स्क्रीन पर भारत में हडपा का ब्रहत अस्थल बताएं ठीक हडपा सब भिता का सबसे बड़ा अस्थल क्या है? राखी गड़ी, धौला वीरा, काली वंगन, यलो थल सही जब आप आप लोग कमेंट करें फरीन जी कोई दिक्कर नहीं है वो जोईन कर लीजिए रिया जी स्वागत है ठीक है आप टेलिग्राम चैनल जोईन कलने उसमें सारी चीज़े डाली जाती है बहुत अच्छे कमेंट आ रहे हैं बहुत बढ़ी हाँ कलबनाज जी सही जब आप देखते हैं दूसरे नंबर का दूसरे नंबर भारत में अगर बात करें कि हडपा का ब्रिहद अस्थल तो ब्रिहद अस्थलों में हडपा में सुमार है भारत का राखी गड़ी ठीक ये राखी गड़ी जो आपका है विकल ये जो लोग बता रहे हैं एकदम सही है यहां ब्रिहद अस्थल पूछा है मैंने अस्थल नहीं इस चीज की आपको जोए ध्यान रहे क्योंकि यह चारों अस्थल आपके कहीं ना कहीं हडपा सब्वेता से ही संबंदित हैं ठीक यह राखी गड़ी आपका पढ़ता है हरियाणा जिला जब आप जाएंगे हरियाणा क हरियाणाई स्थेट का फेयमस जिला है जिसका नाम है हिसार हिसार में यह पढ़ता है कौंसा राखी गड़ी यहाँ पर भारत का यह सबसे बढ़ा अस्थल है वैसे सबसे बड़े अस्थलों की अगर मैं आपसे बात करूँ ना तो सबसे बड़े अस्थलों को देख लो कौन गोन से है पहला तो यह पढ़ता है मोहन जोदाडो ठीक है इसको बार-बार आप पढ़ते हैं पहला पढ़ता है मोहन जो दाडो, दूसरा या जो दोडो जो भी आप पढ़ते हैं, दूसरी चीज पढ़ती है इसकी हडपा, यह सिंदुगाटी शबता से संबंदित एक तरीके से हैं, और एक पढ़ता है वो, गनेरली क्या नाम है उसका, गनबेरी विला, यह जो है यह अस भीरा, ठीक, यह भारत के हो जाते हैं, तो इन में जो दिया है, यह राखी गड़ी आपका है, तीन नमबर देख लें, तीन नमबर आपसे यह कह रहा है, कि रिगवेद में उल्लेखित यो सब्द, ठीक है, किस क्रिसी उत्पाद हित प्रयुक्त किया गया था, जो, चना, च प्रीवन, देखते हैं, सही जबाब इसका कहा है, बहुत बढ़ियां रेश्मी बाला जी, एविकल्ब सभी का आ रहा है, अगर इसमें देखें, तीन नमबर, तीन नमबर में अगर देखा जाए, कि यो सब्द किस से संबध है, तो यो सब्द जो के लिए इस्तेमाल किया ज में, आगे बढ़ जाते हैं, चार नमबर देख लें, चार नमबर आप से कह रहा है कि वह स्थूप अस्थल, जिसका संबन भग्मान बुद्ध के जीवन की किसी घटनाओं से नहीं रहा है, वह कौन सा है, सालनात है, सांची है, बहुत गया है, कुसी नारा है, कौन सा है इस जी भी विकलब है, देख लेते हैं, इसका सही जबाब क्या है, अगर चार नमबर का सही जबाब की मैं बात करूँ, तो इसमें देखें, साची एक ऐसा आपका स्थूप अस्थल है, साची में स्थूप हैं, लेकिन यह स्थूप अस्थल, गौतम बुद्ध से कहीं भी संब संबंधित नहीं है, ठीक, इस चीज को आपको ध्यान रखना है, वहीं अगर मैं बात करूँ कि इसमें अनी अस्थल जो तीन दिये, बोध गया में आपको मालूम है, कि यहां पर बुद्ध को ग्यान प्राप्ती होई थी, बोध गया बुद्ध के ग्यान प्राप्ती से अगर कुसि नारा की बात करें, तो कुसि नारा जो है, भगमान बुद्ध के मृत उसे संबंदित है, लेकिन साची का इस तूब जो है, यह भगमान बुद्ध से संबंद नहीं है, पांच नंबर देख ले, आप से पूछ रहा है कि हीन यान अवस्था का विसालतम, यम्स स सबसे बड़ा उस सरबाधिक विक्सित जो सैल क्रित है यानि गुफाओं में काट कर चैति ग्रह यानि चित्र जो भितिया बनाई गई कहां पर है डीविकल्प पारा है बहुत बढ़ी हाँ डीविकल्प है बहुत बढ़ी हाँ सी है देखते हैं इसका सही जबाब सही जबाब में देखें तो पांच नंबर का जो आपका प्रशन है ये पांच नंबर का अगर देखें कि हीनान का सबसे बिसालतमियम सरबाधिक जो बिक्सित आपका एक तरीके से साहिलकृत चैतरग्रह है ये आपका पढ़ता है यहाँ पर कारले में तो बिकल्प सी जो लोग बता रहे है एक नमसही है ठीक हीनियान को आपको ध्यान रखना है कारले कहां पर पढ़ता है कारले ये जगे आपकी वहाँ क्या कहते हैं महाराष्ट्रा में जब महाराष्ट में आप जाएंगे महाराष्टा में एक पढ़ता है मलब वो क्या नाम है मावल तालुका मावल तालुका ये एक अस्थान है उसमें इस्थित है आपका ठीक कौन काले तो उसमें हीनिया नवस्था का सबसे जो है बड़ा सैल कृत आपको मिलेगा देखने को अगला बढ़ जाएं संपरदायों से संबंदे सवाल होते हैं ये पी PCS में बताएं या आप निये किसका एक संपरदाय था बहुत धों का, जैन का, सैव धर्म का या बैशनो धर्म का या आप निये, ध्यान से सुने जबाब ने छे नंबर का गोड इवनिंग भाई जहेन बगेल निव जोईन, स्वागत है चलिए भाई, सुरू हो जाएं बहुत बढ़ी हाँ, बी विकल्फ है अखंड जी, बी विकल्फ बहुत बढ़ी हाँ, राजकुमार जी देखते हैं, इसका सही जबाब मनो जी, बहुत अच्छे पहुँच गये हैं, भई छे नंबर का देखते हैं, तो सही जबाब में इसमें ध्यान रखें, या अपनी है, जो संप्रदाए रहा, उससे इसकी उत्पत्ती हुई थी, लेकिन ये दिगंबर से उत्पत्ती हुई, लेकिन मानिताएं किसकी मानते हैं, स्वेतामबर की मानिताएं ये मानते हैं, स्वेतामबर की इन दोनों चीजों को ध्यान रखना है, उत्पत्ती दिगंबर से मानिताय मानते ये सवेतामबर की आगे बढ़ लेते हैं, साथ नंबर देख लें नगरविन्यास, किस आकृत का है, बृताकार है, अर्धिचंद्राकार है, त्रिपुजाकार है, या इताकार है, जो स्रावस्ति इपना जीला है, इसका एक तरीके से आकरित कैसी है, किस तरफ रहती है, जी विकाजी बिल्कुल 8 बजे हर दिन रहती है, महें जी स्वागत है भाई, भी विकल्प, 8 बजे साम में, 8 बजे सुवे, ठीक है, हर दिन, बहुत बड़ी हाँ, भी विकल्प पा रहा है, देख लेते हैं, साथ नंबर पेमेस ब्यक्ति जुड़ा है कौन अलेकजंडर कनिंगम नाम है अलेकजंडर कनिंगम ने क्या किया था उत्खनन किया था और फिर उसने पता लगाया था कि प्राचीन जो यह आपकी स्रावस्ति रही 1861 की बात है 1861 में इन्होंने उत्तरप्रदेश के एक गुंडा के निकट पढ़ता है सहट महट ठीक है ध्यान है ना सहट महट इन सारी जगों से जो है क्या किया था इसका जो है पूरा उत्खनन कराया था और वहां से नगर बिन्यास की सारी चीजे निकाली थी अगला प्रशन आपके सामने है खोजबत्ती जिसको सर्चलाइट इंगलिस में बोलत रहे हैं इन में से कौन होता है नतुदर आपका आउतल दरपड़ होता है यह उतल होता है यह उतल होता है ठीक है सुद्ध हिंदी लिखी है यानि कानकेब और कानबेक्स यह आपका सिंपल मिरर है जो साधा मिरर होता है सही जबाब इन में से क्या है तो सही जबाब इसमें देखते हैं सई जबाब, आज नमबर प्रश्न का, यहां विकल एक उ जो लोग चुल लेते हैं, दम सही हैं, नतोधर दरपण का इस्तेमाल होता है, सर्च लाइट में, केस में, खोजबत्ती में या सर्च लाइट में हम इसका इस्तेमाल करते हैं, इसके लावा, ठीक है, हेड श्लाइड में खास करें, आगे बढ़ जाते हैं, नो नमबर देखिए, नो नमबर आप से यूँ पूछ रहा है, कि दुरदर्शन प्रशारण में चित्र संदेशों का संचारण होता है, किस माध्यम से, आयाम माडूलन द्वारा, आबृत माडूलन द्वारा, कला माडूलन या कौन माडूलन द्वारा, ठीक, कौन सी इसमें फ्रिक्वेंसी यूज की जाती है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, विकास जी आपको एप डाउनलोड करना है, एप में सब मिल जाएगा, महन कुलदीब जी, ठीक है, अच्छी बात है, चलिए इसका सही जवाब देखत प्रशन का, जो लोग यहाँ जवाब के तोर पर विकल एक और आइड बता रहे, ठीक है, वो एकदम सही है, आया माडूलेशन द्वारा दूरदर्शन प्रशारण में इसका प्रियोग किया जाता है, ठीक, इसमें क्या होता है, आप जानते हैं, आप जानते हैं, आडियो भ पास्पेट है, या मैगनेसियम सिलकेट है, इसका सही जवाब क्या हो सकता है, ओप्शन जहाँ पर ज़ोरूरत होती है, सोनिया जी बिल्कुल कोसिस करता हूँ, बहुत बढ़ी हाँ, B जवाब है, D, बहुत बढ़ी हाँ सुमेद, देखते हैं, इसका सही जवाब क्या है, दस नमबर में बिकलप आपका जो लोग यहाँ डी बता रहे है मैं नीसियम सिलकेट ठीक है यह लोग एकदम सही होंगे क्योंकि यह जो आपका यह होता है टॉल्ग ठीक है यह जिसको सो पुष्टों यानि इसका इस्तेमाल पाउडर में किया जाता है इसका इस्तेमाल जो पा लोग यहां 11 के बिकलप C को बता रहे है कि यह नहीं है अपर रूप कहीं से भी यह एकदम सही आक्सो कार्बन, कार्बन का अपर रूप नहीं है, हाला कि ये ध्यान रखना है, कि ये जो है आपका अकार्बनिक योगिक है, ये कार्बनिक योगिक नहीं, अकार्बनिक है, नाम जुड़ा है, तो इसमें कन्फीजन आ सकती है, ये अकार्बनिक योगिक है, तो इसके लिए इस चीज को ध्यान में बनाए रखिए और ठीक है कार्बन और अक्सीजन से युप्त होता है आगे बढ़ जाते हैं अगले प्रश्ण में बारा नंबर ठीक है विज्ञान जगत आप लोग परिशित हैं कैसे प्रश्ण आते हैं वैसे है बिटामिन है इनकी कमी से होने वाला रोग है सुमेल नहीं है उसको चूज करो बाई कैलसी फेराल से अक्सी जो है रुगरता हो जाती है नियासीन से पेलाग्रा हो जाती है या चर्म ग्राज इसको बोलते हैं फिर आपका कोलालिन है जिससे संधानिक रखत अलपता होती है और डी आपका है राइबोफलाविन जिससे बेरी बेरी रोग होता है इनमें से कौन सा वो है ठीक है बोल सही जबाब दीजी इसमें किसे भी आपका उचित नहीं है ठीक क्योंकि ये बिटामिन बीवन की कमी से होता है ठीक तो राइबोफलेविन बिटामिन बीवन की कमी से होता है राइबोफलेविन से दिया ह तो यह आपका कहीं से भी सुमेल नहीं है, अनि जितने दिये हैं, वो सब के सब आपके सही है, राइबोफलेबिन का नाम क्या होता है, बिटामिन B2, ठीक है, ध्यान रखना है, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, इसकी कमी से रोग हो जाता है, किलोसिस, समझ गए ना, तो इत हो, तो अच्छा का प्रदाह, जिसको डर्मेटीज बोलते हैं, हैजा या उपिप्त में से कोई नहीं, कौन सा ऐसा रोग है, जो कवक के कारण होता है, चले वही, सही जवाब इसका क्या होगा, तेरा नमबर, धर्मेन जी, बहुत अच्छे, सी विकल्प्रमो जी, बहुत ब विकल्पी को जो लोग उचित बता रहे हैं, एकदम सही हैं, तो चागा प्रदाह, जिसको डर्मेटीज बोलते हैं, यह रोग आपके कवक की बज़े से होता है, आगे बढ़ जाते हैं, इसमें जो है, हैजा जीवान से होता है, पोलियो विशान से होता है, समझ गे ना, पो यह मिलान में भी दे सकता है, तेरे का बाद चोदा नंबर देख लिए, जोगर्फी से संबंधित प्रशन है, कुल्लू घाटी, जिन परबस्रेणियों के बीच अवस्थित है, वह कौन से परबस्रेणी, दोलादार, यह पीर पंजाल, यह पारी लिखा है, पीर समझेए, रंड जयती, यह नाक टिबबा, लद्दाख, यह पीर पंजाल, मधी हिमाले, यह पारी, यह पारी, बहुत बढ़ी है, देखते हैं, सही जबाब क्या हो सकता है, इनमें, ठीक है, तो इसमें सही जबाब की बात करें, चौदा नंबर, ठीक, चौदा नंबर, जोदा नंबर लोग विकल एक उवतार हैं, उचित होते हैं, एकदम सही, भाई धौलाधर और पीर पंजाल की जब आप स्रेणिया देखेंगे, ठीक, तो उनके बीच में आपका आवस्थित है, आपकी कुल्लू की घाटी, एक बेस्तारी छेत्रा आपका मैदान मिलता है, जिसमें कुल्ल दर्रापसे पूछा है उत्राखंड में अवस्थित है, उत्राखंड में कौन सा है? जेलेवला, लिपूलेख, नाथूला, सिपकीला, इन चारों में से कौन सा दर्रापके उत्राखंड में पढ़ता है? बताускना बाई, गुंजज़ी, 14 पराये, दिव्यांसी जी, स्वाग दिल खुस कर देते हैं आप लोग चलिए देखते हैं सही जबाब क्या है निदी जी 15-3 पंदरा नंबर का सही जबाब के तोर पर पिकल जो लोग चुनेंगे यहां उत्राखंड में दर्रे की बात करूं तो उत्राखंड में आप दर्रा देखें लिपुलेग जो है न यह उत कर जाना होगा किस से लिपुलेग से होकर जाना पड़ेगा पिथावदीव से अंडमान को में अमार से भारत को स्री लंका से लक्षदीव को मालदीव से सही जबाब दे दीजिए आप सारे लोग पढ़ते हैं बहुत बढ़ियां सुमिद जी ए विकल पाचुका है कल्पना जी सी 14 सी अब थोड़ा पीछे हो गई हैं हम लोग 16 नंबर पर हैं बहुत बढ़ी हम जो है मुकेश जी अंगित बेरी गुट देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या है तो 16 नंबर में जो लोग विकल्प यहां ए कुछ उन नहीं ना अंडमान को निकोबार से अलग करता है यह 10 डिग्री आपका चैनल है ठीक है यह चीजे ध्यान रख रहे हैं 8 डिग्री किसको अलग करता 10 डिग्री किसको 30 डिग्री किसको ठीक है 40 डिग्री किसको यह सारी चीज़ पूसता है अलग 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 देशों के बीच में है ठीक जब क्या होता है 10 डिग्री यह जो चै तो कभी ऐसा भी प्रशन दे सकता है, कभी ऐसा भी प्रशन दे सकता है, दोनों तरीके से प्रशन आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं, 17 नमबर देखें, मडिपुर का धरातल आपसे पूछा है भई, मडिपुर का अधिकांग धरातल कैसा है, मैदान है पठारी है दल्दली है यह पर्वती है कौन सा इसमें जवाब आपका सही हो सकता है इसका सही जवाब क्या होगा सत्रा नंबर आप ध्यान दें सत्रा नंबर थोड़ा मड़ी पूरी समय जो है यह सब इसमें चर्शा में भी है तो हमेशा UPPSC आप ध्यान दिये होंगे 2019 के कुछ ऐसे प्रश्ण मिलेंगे जो आपके करेंड में बुद्दे थे तो उनसे GS के सामानी प्रश्ण उठा लिए गये हैं आप ऐसा नहीं बोल सकते कि वो जो है आपके करेंड में नहीं है वो करेंड के हैं लेकिन GS के प्रश्ण है सत्रा नंबर जब आप देखें यहां देखो मडीपुर जो आपका पूरा धरातल है न ठीक यह पूरा का पूरा धरातल अगर मैं बात करूं तो यहां पर जब आप जाओगे नदी बेसिन पूरा का पूरा उनके बीच में अस्थापित है और कुल भूमी का 8% एक तरीके से यहां पर एक तरीके से देखा जाए 8% भूमी मिलेगी और बाकी 92% आपको परवतिये छेतर मिलेगा तो विकल्प D जो लोग बता रहे हैं एकदम मूचित है ठीक D विकल्प यहां एकदम राइट है 17 के बाद 18 नमबर देख लें 18 नमबर आपसे सबसे जो है छेतरफल की द्रिश्टी से सबसे छोटा पूछा है उत्तरप्रदेश मद्रप्रदेश राजस्थान उत्तराखंड इन चारों में उन छेतरफल के हिसाब से को उन सबसे छोटा राजी है जबाब क्या हो सकता है यहां जो लोग विकल्बडी को राइड बता रहे हैं एकदम सही है ठीक है विकल्बडी यहां उत्तराखंड दिया है उत्तराखंड सही है एकदम जब आप जाओगे ना यह ग्रह मंत्राले की अपनी वेबसाइट खोलोगे तो वहां पूर आपको पूरा मिल जाएगा आठ हजार ठीक है 252 किलो मीटर स्क्वाइर जो है यह मत्रदेश की मिलेगी राजस्थान अगर आप देखोगे तो 3,42,000 कितना 3,42,000 249 वर किलो मीटर यह किसका मिलेगा राजस्थान का मिलेगा ठीक उत्तराखंड की अगर आप एरिया देखेंगे तो 53,483 वर किलो मीटर उत्तराखंड की एरिया मिलेगी तो इसलिए इन सभी में कौन सा छोटा है उत्तराखंड अब इसको क्या दे सकता है कि आरोही क्रम में या औरोही क्रम में जो है बेवस्थित करिये राज्जियों को छेतरफल के अनुसार तो दो आपका यहां से क्वेस्टन इस टाइप से बन सकता है अगला देख लें 18 के बाद 19 नंबर 19 नंबर आपसे पूछ रहा है दंड कारेंड जो है यह छेतर है कहां परवस्थित है भाई जारखंड यह ओडिशा में और फिर आपसे आन प्रदेश यह जारखंड में तो कौन सा इसमें से सही जवाब आपका हो सकता है धिक दंड कारेंड जो आपका छेतर है यह कहां परवस्थित है 19 का सही जबाब क्या हो सकता है चलिए बहुत बड़ी हैं सभी के जबाब B आ रहे हैं दोसें जी ये जबाब है सही जबाब देखते हैं इसका क्या है तो 19 नंबर 19 नंबर में जो लोग विकल B को चुनने अच्छा यहां लिखा भी था उत्तर मैंने ध्यान भी नहीं दिया B विकल पे एकदम राइट है 36 गडियों जो है ओडिशा में पढ़ता है जब आप ओडिशा में जाओगे ओडिशा के दो जिले आपके एक तो आपका पहला पढ़ता है कोरापूर पहला जिला कौन सा है कोरापूर और दूसरा इसका जिला पढ़ता है वो काला हंडी दूसरा जिला पढ़ जाता है काला हंडी ठीक ये ओडिशा के होगे उनमें बिस्तार इसका है और 36 गड़ में जब आप जाओगे यहां बस्तर में ठीक है नकसल जो आपका प्रभावी छेतर है वहाँ पर तो वहाँ पर भी ये मिलेगा तीसरी चीज ये भी ध्यान रखना है ठीक है तो इसमें बीवी कलब एकदम आपका सही है कोरापूर, कोलाहंडी और बस्तर आगे बढ़ जाते हैं अगला प्रशनी दिया है 19 के बाद 20 नमबर महादेव पहाडियां किसका भाग है सत्पुड़ा का, बिंध का, पश्मी, घाट या इन में से कोई नहीं सही जबाब इन में से क्या हो सकता 20 नमबर जी भाउना जी बिल्कुल सही है आनप्रदेश में भी कुछ हिस्सा है लेकिन मैंने जो है मलब जहाज पर जादा इसका जो है एक तरीके से परिमाप है उन्ही एरियाज को चुना बहुत बड़ी हाँ महाजन जी थोड़ा लेट हैं, लेकिन सही उस पर है, निहाल जी बहुत अच्छे 20 नमबर, 20 नमबर का सही जबाब की बात करें तो यहाँ बिकल यह जो लोग चुनना है एकदम सही है, सत्पुडा महादियो पाडियों का एक तरीके से भाग है, ठीक, महादियो पाडियां यह सत्पुडा की एक तरीके से क्या है बिस्तार है, दिल्ली में जैसे जो आपका राइसीना हिल्स है प्रधान मंत्री का जो है निवास है ना राय सिला हिंस को पूछता है कि ये किसका विस्तार है ठीक तो ये इसको भी ध्यान रखेगा जिलोगों मालूम है वो बताएंगे कमेंड के माद्यम से 20 के बाद 21 नंबर देख लें 21 नंबर जो है सरकार ने आरंब किया है ये करेंड में अभी रहा है प्रश्न तो इसलिए आपको पर कौन सा चिन्ह मिलता है ठीक है सारे लोग प्रोड़क्ट खरिते हैं बहुत बढ़ियां अरावली आपने बताया सुमिछ जी देखते हैं इसका सही जबाब क्या हो सकता है तो सही जबाब में देखते हैं तो 21 नमबर में इसका सही जबाब आपका होगा जो लोग इसमें बिगल B को बता रहे है इको मार्क एकड़म सही है ठीक बिगल B एकड़म राइट है परियावरन अंकूलन के लिए इको मार्क जो है किया जाता है ये उन्ही को दिया जाता है जो परियावरण के लिए मैत्री पूर्ण हूँ अगला बढ़ जाईए 22 नमबर देख लिए 22 नमबर कुछ ही उस सवाल है नगरी करण यों अध्योगी की करण हानिकारक है ठीक है किसके लिए बई संतुलित विकास के लिए हनिकारक परियावरण यों पारिस्तित्गी के लिए हनिकारक है जय विवित्ता के लिए या उपिप्स सभी के लिए कौन सा जवाब इसमें सटीक बैठ रहा है वो जवाब कमेंट कर दीजे आप लोग 22 नमबर में सभी के लिए आपका उद्दोगी की करण और नगरी करण सभी के लिए खतरनाक है संतुलित विकास यहां नहीं होगा नगरों में आप देखते हैं ठीक किसी एरिया में बहुत ज़्यादा बहुत तेजी से बहां मकान बरस गए ठीक है वो एरिया बहुत हाइटर हो गई कोई पिछडी से पिछडी चली गई तो संतुलित विकास के लिए भी हानिकार परियावरण के लिए भी नुकसान दे परिष्टगी के लिए नगरी करण होगा तो परियाव़रन के लिए तु नुक्सान दे है, अगर नगरी करण बढ़ेगा तो वो एरिया जहां पर 1 वगरा है, सब कड जाते हैं, नए नगर बसने लगते हैं, जय विवित्ता समाप्त हो जाएगी, ठीक है, तो ये सारी चीजे केरला इसका बहुत बड़ा गवाह रहा है ठीक है अभी वहां तरास दी आई तो आपको देखने को मिल जाएगा 22 के बाद 23 नमबर देख लें 23 नमबर बहुत बड़ी हाँ दिब्यानसी जी 23 ये एस से और देखते हैं भाई सुमिध जी 23 का जब आप एस से और 100% से और भाई समुद्रों में पारिष्टकी तंतर ये सबसे बिसालतम है एकोलोजी नहीं छोड़ना है तीक है कम से कम 120 अगर प्रश्ण बीयों में आने हैं तो 120 में आप समझ सकते हैं कि 6-8 एकोलोजी के प्रश्ण सामिल होंगे आगे बढ़ जाएं 23 नमबर के बाद 24 देख लें 24 फिर से अच्छा प्रश्ण है ध्यान से सुने मिलान करें सही सुमिल कौन सा है परबत सरबादिक अस्थाई पारिष्गी तंतर अजैविक अव्वेम यानि जो आपके जीविद नहीं होते हैं कौन सा इसमें सही सुमिल लईए आप अपना दिमाग सही से लगाएं और फिर इसमें विकल्प चूच करें यल्टी के बारे में अनिल जी अभी राजसरकार तो एकडम ठप पड़ी है ठीक है और केंसरकार में भी आज थोड़ी हलचल अभी देखने को मिली है सभी विवागों को पत्र लिखा है मोदी गवर्मेंट ने जित्ते विभाग हैं अभी अभी डीडी न्यूज पर आ रही थी न्यूज तो थोड़ा सा समझ सकते हैं कि हो सकता है कुछ बहुत अच्छे है चलिए 24 नंबर में 24 में देखे जब आपके तोर पर जो लोग विकल्प यहां सी को बता रहे हैं हरे पोधे पारिस्ट की तंतर के लिए सबसे इसमें बेस्ट है सबसे सही सुमेल आपका यही है तो विकल्प सी बाला एक दम आपका राइट होगा ठीक है इसमें देखो ऐसा नहीं है कि यहां पर UPPCS के हिसाब से अगर आंसर हम देख रहे हैं तो यह सही है अलाकि इसमें जितने दिये हैं सब के सब पारिस्ट की से सम्बंदित ही सवाल हैं लेकिन कहीं ना कहीं हरे पोधे पारिस्ट की तंतर के लिए सबसे ज़्यादा आपके जर परवद महासागर वन सबसे ज़्यादा अस्थाई पारिस्ट की तनतर क्योंकि दो प्रश्ण इसमें हो गए थे तो यह भी कंफ्यूजन हो सकता है ना चेंज करके आ सकता तो इसमें पताई यह कौन सा है बहुत बढ़ी हैं बहुत बढ़ी हैं चलिए देख लेते हैं इसका सही जवाब 25 नंबर का 25 नंबर में अगर जवाब के तोर पर यहां सी जो लोग चुनने हैं एकदम सही हैं महासागर ठीक सबसे सरवाधिक अस्थाई जो आपका होता है इकोलोजिक सिस्टम सबसे ज़्यादा इस्टेबल वह तंतर आपका महासागरों का होता है इस चीज़ को हमेशा आपको दिमाज में रखना है यह कभी-कभी आपको औरोही क्रम्य अवस्थित करते हुए भी पूछ लिया जाता है तो दोनों चीज़े आपको ध्यान में समिन्ती था से या फिर आपका है कारेद महिलाओं के कल्यांड से कौन साइस में से सही हो सकता है विकल्ब 26 नंबर का जबाब आपका कौन सा सही हो सकता है बहुत बढ़ी हां बहुत अच्छे ए शिवरमन जी बहुल लेट हो गए आज तो बी देखते हैं सही जबाब क्या है इसका सही जबाब में मेरा सेट जो यह समित बनी थी मेरा सेट बनी थी हतकरगा के विकास के लिए तो विकल्ब ए आपका एकदम राइट है ठीक है इस चीज़ को ध्यान रखना है बनी कब थ शही मीरा समित जो है 1997 की बात है ठीक हतकरगा के विकास से सम्बंदित जो है इसको जो बनी थी इसने क्या हिया था जनवरी यूदी सो सतानवे में अपनी रिपोर्ट के इन सरकार को सौब दी थी मीरा सेट समीत, अगला देखने सत्यम समीत है एक, ठीक, सत्यम समीत किसे संबंधी थे वस्तर नीत से, विदेश नीत से, संरचना नीती से या भारतिय संविधान के पुन्री इच्छन से, सत्यम नीती, कि किस से संबंदी थे जबाब दीजी आप लोग विकास विस्नुई जी बहुत अच्छे रिया जी सी वी कलब है क्या हो सकते हैं 27 नमबर का सही जबाब बहुत बढ़ी हैं 274 बहुत बढ़ी हैं मनो जी देख लेते हैं 27 नमबर में देखें यह सत्यम समित जो बनी थी ना इसका गठन हुआ था जो है इसके लिए वस्त रुद्रोग में सुधार से संबंदी तो वस्त नीच से संबंदी सत्यम समित का गठन हुआ था इसीज को दिहान लगे थोड़ा सब प्रशना ऐसे आपको मिलेंगे जो बार-बार आप हर जगे पढ़ते हैं यह सब यंसी आइटी व पंचवर्ती यह उजना में आखिल भारतिय खादी और ग्रामेड बोर्ड की अस्थापना हुई खादी तो बहुत बड़ा हतियार था कि सी विकल्ब है बहुत अच्छे कि अठाइस नंबर एविकल्ब देविकल्ब बहुत बड़ियां देख लेते हैं 28 नंबर ध्यान दीजिए 28 नंबर उस समय बात थी सुरवात में ही 1947 में ही क्या हो गया था जानते हैं 1947 में ही एक लग उद्दम बोर्ड बना दिया गया था लग उद्दम बोर्ड बनाया गया था ठीक किसके प्रथम पंचवर्सिय योजना आई पहले तो बना 1947 में लग हो दम बोड जब प्रथम पंचवर्सिय योजना आई तो इसका जो है एक नए तरीके से इसको अस्थापित किया गया और इसको नाम दिया गया आखिल भारतिय खादी जो है ग्रामेड बोड इसका नाम तब क्या ये गठित राष्टिय आयों के अध्यच कौन है ठीक है इन में से जबाब बताएं अरजुन सेन गुपता के चींस चंसेखर राओ पी यार दासमुंसी के नर्टवर्सिंग अभी हालिया ये चर्शा में रहा है ठीक है तो बताएं इसमें से कौन सा जबाब हो सकता है अधिया जी बहुत अच्छे अधिया बहुत अधिया जी बहुत अच्छी देख लेते हैं 29 नंबर में 29 में जो लोग विकल एक और आइट बता रहा है एकदम सही हैं अरजुन सेन गुपता जो आसंगठित सेक्टर है ठीक यानि जहां पर आपके इम्प्लॉइमेंट से सम् अधित कोई चीजे नहीं होती डेली अनिंप्लॉइमेंट वाले या बेरोजगार वाली हम कंडिसन समझ सकते हैं तो इनके लिए जो है योजना आयोग के पूर सदसी थे कौन अरजुन सेन गुपता इनके जो है अध्यचता में केन सरकार ने एक बनाया था क्या आपका इसके बाद तीस नमबर देख लें आज की सीरीज का अंतिम प्रश्न है ठीक है निमलेखित युगमों में से कौन सा सही सुमेलिद नहीं है गोस्वामी समित और दोगिक रुगड़ता की समस्या मलब जो छेड़ता होती है लागातार नश्ट होते हैं उनकी समस्या के लिए बनी थी जानकी रमर समित सेर घोटाले की जाच परताल के लिए बनी मलोत्रा समित क्या वीमा छेतर में सुधार के लिए बनी या तारापूर समित बैंकों में ग्राहक सेवा के लिए बनी कौन सा इसमें सुमेलिद नहीं है जाईर से बाद तीन होंगे एक नहीं होगा सही ज से डी चलिए बहुत बढ़िया इसका जवाब देख लेते हैं इसमें जो लोग विकल डी को बता रहे ना यह एकदम राइट है यहां तारापूर समीत को बता रहा है कि बैंकों में ग्राहक सेवा है जबकि ऐसा नहीं है उस समय तारा समीत जो गठित हुई थी ना यह पूंज चीजों को ले करके बनी थी तारापूर समीत ठीक तो इसका संबंद बैंकों में ग्राहक सेवा से नहीं पूंजगत खातों में रुपए के बिनमे से संबंदित हुई थी ठीक परिवर्तन से संबंदित हुई थी सेस आपके तीनों के तीनों विकल उचित में लें पहला प् फ़र्षक होते हैं मुर्दें उन पर बहत करने है या विपश्री सदस्ती की मंत्रियों से सूचना पराप्ट हो ने है या किसी अनुदान की मांग में एक निशित महत्रह में कटोती करने है या फिर कुछ सदस्यों के हिंसा का थ्वा अंचुद व्योवार पर रोग लगाने के कारिवाई अस्तागित करने हैं तूँ कौन सा इसमें जबाब सही है अगर पहले का जबाब देखें बहुत बढ़ी हां सभी के जबाब आ रहे हैं आप लोग तेजी से भाई कमेंट करिए इसमें अगर बात की जाए कि अस्तागन प्रस्ताव जो लाया जाता है यानि एड्जार्नमेंट मोशन जिसको बोलते हैं संसद में इसके लाने के पीछे सिर्फ एक उद्देश ही होता है कि संसद में मान लीजे कोई ऐसा मुद्दा है सार्जनिक महत्तु का ठीक पबलिक इंटरेस्ट का कोई ऐसा मुद्दा है जिस पर बहुत ज़्यादा जरूरी है क्या करना बहस करना उसके लिए अस्तागन प्रस्ताव सदन में लाया जाता है तो विकल ए इसका एकडम राइट है जो लोग विकल ए बता रहे वो एकडम सही है दूसरा प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है दूस को था बोल ला है पॉलीस्टाइरीन इन में से कौन सा पॉलीमर नहीं है तो इसकी अगर बात की जाए वही बहुत-बहुत स्वागत है गोडेवनिंग बहुत बढ़ी हां सारी लोग जबाब आ रहे सेकेंड का जबाब देखा जाए तो सिकेंड का जबाब इसमें देखिए सी बिकल को अगर ध्यान दें तो सी बिकल में बोल है कैप प्रोलेक्टम अगर इसकी बात कर तो यह कार्बनिक कंपाउंड तो ही है ठीक यह कार्बनिक आपका कंपाउंड है लेकिन उसके साथ ही साथ अगर कार्बनिक कंपाउंड के साथ देखें ठीक यह आपका कहीं से भी polyмер में सुमार नहीं है, बाकी तीन जो दिये हैं, चाहिं नैलान है, टेफलान है या पॉलिस्टाइरीन है, यह तीनों के तीनों आपके polymer होते हैं, लेकिन कैप्रोलैक्टम जो होता है, यह कॉर्बनिक योगिक होता है, यह आपका कहीं से भी polymer नहीं होता है. दो नमबर के बाद तीन नमबर देख लें तीन नमबर प्रसवाब आपसे कह रहा है कि फोटो ग्रॉफि में कौन सा अम्ल प्रियोग किया जाता है फार्मिक अम्ल आगजैलिक अम्ल साइट्रिक अम्ल या एसेटीक प्रसवाब्ते उ्ट्या अंबर का जबाब जो होगा अभी जो लोग बिकल भी को उचित बता रहें चुनने हैं ठीक है यह अंसर एकडम करेक्ट है और जैलिक अमल किसमें होता है फोटोग्रॉपी जो है में इस्तेमाल कई आ जाता है वहीं कुछ अमल इसमें और लिखें इनको भी देख लीजिए यह जो फॉर्मिक अमल है यह पाया जाता है चीटियों में ठीक है चीटियों में पाया जाता है यह प्रश्ण आया है फॉर्मिक अमल किसमें चीटियों में साइटिक अमल की अगर मैं बात करूँ आपसे तो यह आपका नीबू में पाया जाता है नीबू में वहीं एसिटिक अ प्रते चरूप से निर्वाचित होती है, B. बोल ला है संसद, संभिधान का संसोधन कर सकती है, C. बोल ला है स्रेया जी बहुत बड़ी हाँ, देखते हैं इसका सही जवाब चाल नंबर का, चाल नंबर में जो लोग यहाँ पर देखिए, संसद्ये प्रडाली सरकार की विसेस्ता यह होती है, कि जो मंत्री परिशद होती है हमारी, यह लोग सभा के प्रती जवाब दे होती है, responsible होती है, इसलिए संसद्ये प्रडाली की सरकार होती है, यह best होती है, भारत में अपने है, क्योंकि जो मंत्री परिशद है, cabinet जो minister होते हैं, यह लोग सभा के प्रती responsible होते हैं, answerable होते हैं, सबसे best vehicle पिसमें यहीं है, अब इसको क्या दे सकता है, कि निमलिकेत में से एक संसद्ये प्र जे से होता, इसका कारा क्या है, जिवाण हो है, विशाण हो है, कवक है, या प्रियन प्रोटीन है, कौन सा इसमें से, कोई प्रोटीन है, या जिवाण हो है, या विशाण हो है, या कवक, इसका जिम्बेदार कौन सा है, बहुत अच्छे, डिविकल निहाल जी, बहुत बढ पाई जाती है दिमांग में पाई जाती है मैंड में आपके पाई जाती है जब इसका डिसार्डर कहीं से भी होता है तो वहाँ पर प्रियंद प्रोटीन के डिसार्डर के यमिस बेहवियर की वज़े से मैंड काउ रोग हो जाता है ठीक समझ गए ना मैंड काउ रोग कब होता होता है तो उन्हें मैट का उरूख होता है छे नमबर आप से कह रहा है कि अस्थानिय वनस्पति का संग्रे क्या कहलाता है जो आपकी लोकल जो हर वी एक तरीके से वनस्पतियां हैं इनका अगर हम कलेक्शन करें तो क्या होगा हर्वेरियम सभागर या सैनिटोरियम या प्ले जी केदार जी बहुत अच्छे 6 नमबर का हम देखते हैं इसमें 6 नमबर देखिए ए बोलते हैं हर वेरियम अभी 19 वाले पेपर में एक उसने पूछा था आयोगने कि पुस्तकों का एक तरीके से पुस्तकों से संबंदिल लाइब्रेरी से संबंदित एक उसने सवाल उद्देशिका और मूल अदिकार में उद्देशिका और राजी की नीती नीदे सकता तो में या फिर उपिक्त में से किसी में जो है आपके एक तरीके से एकोनामिक जस्टिस का उलेख नहीं है कौन सा इसका सहीं जबाब हो सकता है बहुत अच्छे एविकल पा रहा है प्रियंबल में और राज के नीदनी नीज़े सकत्तो में थीक है मूल अधिकार में कहीं से भी आर्थिक की बात नहीं की गई है क्योंकि सबसे पहले पन्डालों में डर्राई में क्या था आपका ज़ो एक तरीके से संपत्तिका अधिकार है यह आपके फण्डामेंटल अब इसको legal right बनाया गया है ठीक अनुछेद 31 में पहले ये प्राउधानी था इन दोनों चीजों को हटा कर अब इसको article 301 के तहर legal right बनाया जा चुका है ठीक है बीविकल को ध्यान दे बीविकल विसमें उचित है साथ के बाद 8 नंबर देख लें आठ नंबर आपसे प्रश्ण बोल लाए कि गंगा नदी में BOD सरवाधिक मात्रा में पाया जाता है कहां से कहां के दोरान हरिद्वारियों कानपूर के मदी कानपूर यों इलाहबाद के मदी इलाहबाद यों पटना के मदी पटना यों उलवेरिया के मदी कहां पर BOD की मात् गंगा में सरवाधिक होती है यह ऐसे compound होते हैं जो बहुत ज़्यादा नुक्षान करते हैं बहुत बढ़ियाँ प्रमोजी जी जी बीविकल्फ बहुत बढ़ियाँ जी तेन जी बीविकल्फ है दिखते हैं इसका सही जबाब बहुत अच्छे मनों जी आठ नंबर का सही जब बैंगलोर में है बी बोल ला है भारती वनिवानि प्राणि संस्थान देहरादून में है, C बोल लाए कि भारतिय वन प्रबंधन संस्थान कुलकता में है, B बोल लाए हिमालेई, पर्यावरणियों विकास का गोविंद बल्लब पंत संस्थान, यह अलमोडा में पड़ता है, कौन सा जबाब इसमें से जो है आपका सही हो गया यानि कौन सा सुमे बेलिद नहीं है, तो इसके अगर प्रशन का उत्तर देखा जाए, बहुत बड़ी है, C बिकलब पा रहा है, भोपाल, निधी जी, C, बहुत अच्छे, मनो जी, सही जब आप देखते हैं, जो लोग बिकलब C को बता रहे हैं, एकदम सही है, भारतिय वन प्रबंधन संस्थ ठीक है, बहुत अच्छे, अगला देखते हैं, 10 नंबर, 10 नंबर आप से पूछ रहा है, कि केंद्रिये सुस्क छेतर अंसंधान, संस्थान है यह, जिसका नाम है काजरी, केंद्रिये सुस्क छेतर अंसंधान, संस्थान काजरी, अवस्थित कहां पर है भाई, एमदाबाद में है, बैंगलोर में है, हैदराबाद में है या जोदपूर, बताएं इसका सही जवाब क्या हो सकता है, काजरी संस्थान कहां परिस्थित है, बहुत बढ़ियां बहुत अच्छे, डेविकल्प जोदपूर, बहुत बढ़ियां महाजंजी दिख गया भाई D विकलप पा रहा है दस नमबर प्रश्ण का अगर सही जब आप देखें तो इसमें विकलप आपका D एकदम उचित होगा जोधपुर में जो लोग बता रहे हैं एकदम सही हैं काजरी जो संसान है यह आपका जोधपुर में इस थी थेराजस्थान समझ गए न अगला पढ़ता है 11 नमबर 11 नमबर आपसे पूछ रहा है ग्रीन हाउस गैस हम लोग बहुत बार पढ़ते हैं तो इसमें पूछ रहा है कि ग्रीन हाउस गैस की संकलपना की थी किसने भाई सीसी पार्क ने जे एन एन जे फर्स ने या जोशेफ पूरियर ने या एल जॉबलर ने क्रीस ने ग्रीन हाउस जो है गैस की संकलपना की थी बहुत बढ़ियां भाई कलपना जी डी जोशेफ बहुत बढ़ियां सूसिल जी बहुत अच्छे जो आज इसी विकलप है देख लेते हैं 11 नमबर प्रशन के सही जबाब की बात करें तो जो लोग विकलप सी को राइड बता रहे एकदम सही हैं जोसेफ पूरियर जो है इन्होंने 1824 की बात है कब 1824 की बात है जब ग्रीन हाउस गैस की इन्होंने शंकलपना की थी एक अपना बिचार दिया कॉंसेब्ट दिया था ठीक है 11 के बाद 12 नमबर देख लिए आज सुवास्चन बोस की जो है जैनती है तो उस पर एक सवाल है कि सुवास्चन बोस के राजनीतिक गुरु कौन थे भाई जी के गोकले C.R.DAS B.C.PAL या फिर B.J. तिलक इनमें से सही जबाब कौन सा हो सकता है बहुत बढ़िया रितिका B.B.KAL पुरिया जी बहुत बढ़िया C.R.DAS बहुत अच्छे प्रमोज जी B.B.KAL देखते हैं इसका सही जबाब क्या है 12 नमबर के सही जबाब की बात करें सुभाष चंद बोज के राजनीतिक गुरू तो 12 का जबाब सही होता है बिकल B. जो लोग चितरंजिन दास C.R.DAS बिकल को सही बता रहे एकडम सही हैं इनको क्या बोल देते देश बंदू इनकी एक तरीके से क्या थी उपादी इनको जो है देश बंदू के नाम से जाना जाता था ठीक है ये भी ध्यान रखेगा देश बंदू के नाम से जाना जाता था और सुभाष चंद बोज की आज जैनती भी है 12 के बाद 13 नंबर देखें 13 नंबर आपसे पूछ रहा है प्रशन अच्छा है वा कौन सा कांग्रेस अध्यश था जिसने क्रिप्श मिशन वा लाड़ वेबल दोनों से बारताएं की भाई क्रिप्श मिशन और लाड़ वेबल जब आए यहां वाइसराय बनके तो दोनों से बारताएं करने वाला कांग्रेस का अध्यश कौन था अबुल कलाम आजार जमाहलाल नहरू, जेविकृपलानी या सी राजगोपालाचारी तेजी से अगर जवाब बहुत बढ़ी है दी बात करूं तो इसमें ध्यान दीचिएगा इसमें जो लोग चुन रहे है राइट ये होते हैं क्जोंकि जो कंग्रेस के अध्यत बने थे 1940-45 के दोरान 1940-45 के दोरान अबुलकलाम आजाद जो है ये कांग्रेस के अध्यचे थे और आपको पता है कि 1942 में आया था क्या क्रिप्समिशन और वही चीज़ 1945 में लाड़ बेबल जो बेबल योजना आई थी ना तो लाड़ बेबल की जो योजना आई और 19 जो आपका 42 में क्रिप्समिशन आया इन दोनों से वारताएं करने वाला अबुलकलाम आजाद जो है ये कांग्रेस का एक ऐसा आध्यचे था आगे बढ़ते हैं तेरा का बाद चोदा नंबर चोदा नंबर आपसे पूछ रहा है कि जब भारत को स्वतनता प्राप्त हुई थी तो इनाइटेड केंडम यानि बेटेन में निम्र में से किसे पार्टी की सर्थता थी ये प्रस्ण बहुत आ चुका है जब आप सही आने चाहिए इसका सही जबाब क्या हो सकता है बहुत अच्छे आनेल जी इसके सही जबाब की बात करें तो चोदा नंबर का यहां ध्यान दीजिए कि चोदा नंबर आपका जो लोग यहां विकल B को राइट बता रहे टिक एकदम सही है उस समय लेबर पार्टी की सरकार बनी थी 1945 की बात है 1945 में बेटेन में हुआ था चुनाओ और लेबर पार्टी की जीत हुई तो लेबर पार्टी से उस समय बने थे क्लिमेंट एटली लेबर पार्टी से जो प्रधानमंत्री बना एक तरीके से वो बना था क्लिमेंट एटली, क्लिमेंट आर एटली इसका पूरा नाम है, ये इसकी सरकार बनी, इसका रवया भारत के लिए थोड़ा सा क्या रहा, उदारवादी रहा, और उदारवादी की ही वज़े से आपको ध्यान होगा, कि 1946 की बात है, एक आपका मिशन फिर से भारत आया था, जिसका नाम क्या है, कैबिनेट विशन फिर से भारत आया था, तीन सद दस ये एक तरीके से ये मंत्री मंडल था, फिर से भारत आया भारत के सारे नेताओं से बातचीत के लिए, आगे बर जाते हैं, पंदरा नंबर, पंदरा नंबर आपसे बोल ला है, ठीक, कि निमलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने भारत में सरप्रथम परोच निर्वाचन प्रणाली जिसको इंडारेक्ट एलेक्शन सिस्टम कहते हैं कि सुरुवात की थी ठीक है बताएं 1909 का अधिनियम रहा 1861 का रहा 1863 का रहा या 1892 का रहा कौन सा अधिनि नंबर का यहां पर ध्यान दीजिए कि परोच निर्वाचन प्रणाली 1892 से सुरुवात की गई है 1892 का जो अधिनियम आया था ठीक वहां से ये परोच अधिनियम यानि इंडारेक्ट एलेक्शन सिस्टम इंडारेक्ट के मलब कि राज जी में मालीजे जो समय प्रेस्टिली अगली बात है 16 नंबर की 16 नंबर पूछ रहा भारतिय राष्टिय कांग्रेस ने अपने किस अधिवेशन में भारत सरकार अधिनियम 1935 को आस्वविकार किया किसका पूछा है भारतिय राष्टिय कांग्रेस का बताएं भाई रामगड अधिवेशन 1940 का रहा या लखनो गरिमा भीविकल पा रहा शी बहुत बढ़ियां देख लेते हैं इसका सई जबाब 16 नंबर भाई ध्यान दीजिएगा यह प्रश्ण जो है 1935 का अंग्रेस के द्वारा आशबकार किया गया ठीक है भारत सरकार अधिनियम को आशबकार किया अब बताए आप से पूछा जा सकत अगला है 17 नंबर 17 नंबर सवाल आप से कह रहा है कि निमलिखित में से कौन कांग्रेस के अधिकारिक इतिहास के रचाईता थे कांग्रेस के अधिकारिक ऑफीसियल जो कांग्रेस की हिस्ट्री ये इसके रचाईता कौन थे सी राजगोपालाचारी जीवे किपलानी पटावी सीता रमया या फिर सरदार जो है 1936 में जो वहाला नहरू थे ये विकल्ब सी बहुत बड़ी हानी हाल देखते हैं सही जबाब 17 नंबर का सही जबाब जो होगा इसको ध्यान भी रखेगा 17 नंबर का जो लोग विकल्ब सी को राइट बता रहे एकदम सही है पटावी सीता रमया ये कांग्रेस के अधिकारिक इतिहासकार थे समझ गए ना कांग्रेस के इतिहार जो है अधिकारिक या बोल सकते हो सरकारी इतिहासकार ऐसा भी प्रश्ट पूछ सकता है कि कांग्रेस का जो है सरकारिक इतिहासकार कौन था तो वो कौन थे पटावी सीत मैया समझ गए चलिए आगे बढ़ जाते हैं 18 नमबर पर 18 नमबर आप से पूछ रहा है भारत का पहला नगर निगम कौन था भाई भारत का पहला नगर निगम कौन सा है बांबे का इलाहबाद कोलकाता या मद्रास सही जवाब इनमें से क्या हो सकता है बहुत बढ़ियां पहला नगर निगम भारत में मद्रास बना कब 1687 की बात है तो पहला नगर निगम में चन्नेग के रूप में जाना जाता है टिक उस समझ कया था 1649 की बात है, जब East India Company के क्रमचारी थे, क्या नाम था? Francis Day. इन्होंने यही किसकी निव रखी थी? Francis Day, East India Company के क्रमचारी थे, इन्होंने निव रखी थी? किसकी? बीजे नगर के राजा से कुछ भूम मिली और मदरास की निव रखी थी. ठीक, तो दो प्रशन यहां से क्लियर होते हैं, अगला प्रशन देख लें, 19 नमबर. तांबे की सबसे कमी लोहे की, मैगनीज की या जस्ते की. सबसे ज़्यादा कमी अपने यहां किसकी होती है? बहुत बढ़ियां, बहुत अच्छे, D. विकल्ब, बहुत बढ़ियां भाई D, सोनिया जी C, रिया जी D. देखते हैं, सही जबाब, भारती मिर्दाओं में अगर देखा जाए, इस विकल्ब के अनुरूप, सरवाधिक कमी भारती मिर्दाओं में जस्ते की पाई जाती है, 19 के बाद 20 नमबर, 20 नमबर आपसे पूछ रहा है कि, अलमाटी या अलमाटी बांग बोलते हैं, किस नदी पर है बाई, गुदावरी, कावेरी, कृष्णा या महानदी, कौन से जबाब इसमें से सही हो सकता है, 20 नमबर, बहुत अच्छे, 20 नमबर का अगर सही जबाब देखें, 20 नमबर में अलमाटी बांग, ये कृष्णा नदी पर आपके अवस्थित है, ठीक, कृष्णा नद पर अवस्थित है, अलमटी बांग, ये बांदों से संबंधित, मेल को भी प्रशना आता है, 20 नमबर देखें, 20 नमबर पूछ रहा है, भारत में कृष्णा जाता है, क्या वाई, जीवको पार्जों का साधन, एक बेवसाय है, एक बेपार है, या एक उद्दोग है, कृष बहुत अच्छे, 20C, बहुत बढ़ियां भई, एर आए, तेजी से कमेंट करिए, बहुत बढ़ियां प्रमोज जी, 21 नमबर बहुत अच्छे, देखते हैं सही जबाब, 21 नमबर ध्यान दें, कि अभी तक भारत में, क्रिसी को जीवको पार्जों का साधन समझा जाता है, त ठीक है, किसको हम जो है, वाइट गोल्डेन एक तरीके से बोलते हैं, यहूं को, मक्का को, कपास को, गन्ना को, महराष्ट में किसको स्वेत स्रन्ड नाम दिया जता है, बहुत अच्छे, बहुत बढ़ियां भई, कपास, बहुत बढ़ियां, सोनिया जी, C, दिब्यान सी, 22 2, C, देखते हैं, सही जबाब क्या है, 22 नमबर का, यहाँ पर जो लोग विकल्ब C को राइट बता रहें, एकदम सही है, महराष्टा में, कपास को, स्वेत स्रन के नाम से जाना जाता, क्योंकि जाहिर सी बात है, यहाँ पर पैदावार अच्छी है, ठीक है, 23 नमबर देख वो फसल दी है, कौन सी सुमेलिन नहीं है, बताइए भई, फसल, भारती है फसल, बहुत बार पढ़ते हैं, बहुत बढ़ियां नरायन जी, बहुत अच्छे, बहुत बढ़ियां अलोग, कुंडी 3 का जबाब आ रहा है, बहुत अच्छे, देखते हैं, 23 नमबर का, 23 नमबर की प्रजाद ये, इसलिए पहला मेल नहीं है, बाकी मुंफली की प्रजाद चंद्रा है, मसूर की प्रजाद जो है, ये पंत L406 है, और सरसो की वरुडा, ये उस दिन भी मैंने एक गुमा के प्रशनाप से पूछा था, दूसरे टाइप से, आगे बढ़ जाते हैं, 24 नमब सही होगा, अधरक का तना, बहुत बढ़ियां भाई, बहुत अच्छे, कोई दिक्कर नहीं, बी विकल बहुत बढ़ियां, जया जी, डी आप चुन नहीं है, देखते हैं, 24 नमबर का, 24 नमबर ऐसा कोई भी तना, जो मिट्टी में उगेगा, खाद का संग्रहन करेगा, उस प्रकंद प्रकार की जड़े की आवोती, कभी-कभी आप से पूछ लेगा, जैसे, ये तो अधरक का है, मूली से पूछ लेगा, फिर जो है, सलजम से पूछ लेगा, या गाजर से पूछ लेता है, हल्दी से पूछ लेता है, तो इन सब चीजों को ध्यान रखें, 25 नमबर आप से पूछ रहा है कि 9 gram तेल छेत्र टिक कहां इस्तित है बताएं असम में हैं गुजरात में हैं महाराष्टा में तमिलाड में 9 gram ये एक तेल छेत्र का नाम है कहां परिस्तित है बहुत बढ़ियां दीपक जी बहुत अच्छे भाई ये विकल भी आ रहा है देखते हैं इसका सही जवाब क्या हो सकता है बहुत बढ़ियां रितका तो 25 नमबर प्रश्ण का सही जवाब जो होगा इसमें जो लोग विकल भी अभी तक कमेंट कर चुके हैं दमसही हैं बाई 9 gram जो ये छेत्र है ये अपने कहां गुजरात में इस्थित हैं इस चीज का ध्यान रखें 25 के बाद 26 नमबर आपके सामने है 26 आपसे बोला कि भारत तथा चीन के मद्दे वर्श 2018 में भारत का व्यापार घाटा कितना रहा है भारत का व्यापार घाटा कितना रहा 45 बिलियन डालर का 50 बिलियन डालर का यह 60 बिलियन डालर का व्यापारी घाटा वो होता है कि आयात से जो है जब निरियाद हो सकता है गरिमा जी एक आच चीजे हो जाएं बहुत बढ़ियां बिल्कुल देख लेता है इसका सई जबाप क्या है तो 26 नंबर में ध्यान दीजिए कि जब आपका जो है जो चीजे हम मंगार है और भेजने हमारे देश के द्वारा भेजने वाली चीजे बहुत कम हो तो समझे यह बैपार घाटा उतना ही बढ़ता चला जाता है तो चाइ भारत का व्यापारिक घाटा रहा ठीक अब व्यापारिक अधिसेस भी आपसे पूछता है वह दूसरी चीज हो जाती है 27 नंबर देख लें 27 आपसे बोला भारत द्वारा सरबाधिक आयात की जाने वाली वस्त कौन सी है बाई पैट्रोलियम उत्पाद मोती स्वन्ड यह व पैट्रोलियम उत्पाद का क्या करता है आयात करता है अगर मैं पूछू भारत सबसे ज़्यादा निरयात क्या करता है तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि भारत सबसे ज़्यादा निरयात क्या करता है आयात की जाने वाली वस्त भारत में सबसे ज़्यादा पैट्रो पंदिये वनों में रहते हैं अमेजन इंडोनेसिया मलेशिया या क्रांगो ये चार आपके जो है राजी दिये एक तरीके से देशों के नाम है कहां पर ये पाए जाते हैं फड़ा फड़ा आप लोग जो है कमेंट करते रहिए बहुत बढ़ियां गोट इबनिंग केदार जी लग जाईए 10 सेकेंड का मैं समय दूंगा तेजी से आप लोग कमेंट करें फिर मैं आंसर पर बढ़ रहा हूँ इसके आंसर की अगर बात करें तो इसका जवाब सही है सेमांग लोग जो होते हैं ठीक ये मलेशिया के मले प्राइदीब में निवास करने वाली प्रजाती है कहां की ज़ाती है मलेशिया के मले प्राइदीब में निवास करने वाली ये ज़ाती है तो आपको ध्यान रखना है कि मले प्राइद में निवास करने वाली ज़ात कौन सी है सेमांग इसको बोलते हैं प्रशंख्या दो आपकी स्क्रीन पर दो नंबर आपसे कह रहा है कि USA के निमलिकित राज्यों में ऐसे किसमे काफी का उत्पादन होता है भाई फ्लोरिडा, कैलिफोर्णिया, हावाई या एरिजोना ये चार प्रांट आपके अमेरिका के दिये हैं USA के इन में से किस प्रांट में आपका जो है काफी का उत्पादन होता है इसका सही जबाब क्या हो सकता है, निर्मल जी बहुत दिनों बाद नहीं, बहुत बढ़ियां अगर इसके सही जबाब की बात करें, 2-A-R-I जबाब, अनि लोगों के भी बहुत बढ़ियां इसका सही जबाब जो आपका होगा, दूसरे नमबर प्रश्ण का, यह जबाब यहाँ ध्यान दें, कि यह जो हवाई छेतर है अमेरिका का, यह से का जो हवाई छेतर है, ठीक, इसमें जो हवाई राजी में काफी का उत्पादन किया जाता है, इस चीज को ध्यान रखें और यहाँ पर जो हवाई में काफी उत्पादित होती है, इस काफी का एक DCS नाम है, इसका नाम है कोना काफी, आगे से ध्यान रखेगा, हवाई में उत्पादित जो काफी है, इसका नाम है कोना काफी, ठीक, तो दो चीजे यहाँ से पता चल गई, अगले क्वेशन पर बोला है विट वाटर सेंडर जो है रेंड यह सोने के लिए है तीसरा बोला है कटांगा यह तामबे के लिए प्रशिद्ध है चौथा बोला है सार लोह आयस के लिए इनमें से कौन सा विकल्प आपका सही सुमेल नहीं है जब आप दीजे तीन अगर इस प्रश्ण के मैं विकल्प की बात कुरूँ चार नमबर के बहुत अच्छे C विकल्प पा रहा है D आ रहा है 3D बहुत बढ़ी है अगर तीन नमबर प्रश्ण का सही जबाब देखा जाए कि तीन नमबर प्रश्ण का सही जबाब क्या हो सकता है तो इसमें चोथे प्रश्ण को देखें ये जो सारप्रांद के बारे में लिखा है सारप्रांद को कह रहा है लो एस से जबकि सारप्रांद जो है ये लो एस से संबंदित कहीं भी नहीं है ये आपका जो है कोईला के लिए बहुत फेमस शेतर है कोईला के लिए famous शित्र है और यह सारप्रांत आपका उसका क्या कहते हैं जर्मनी का एक भाग है सारप्रांत जर्मनी का एक भाग है और यह कोईले के लिए famous है बाकी जो तीन दिये हैं आपके यह तीनों सुमेल हैं केवल यहीं आपका सुमेल नहीं था सारप्रांच जर्मेनी का हिस्सा है ये कोईला चेतर के लिए प्रसिद्ध है अगला प्रशन चार नंबर देखिए ग्रेंड बैंग इसका नाम जो है 15 में चर्शा में आया था ग्रेंड बैंग इस्तित है कहाँ पर उत्री अमेरिका के पश्मी तड़ पर पश्मी एरोपिय तड़ पर या उत्री अमेरिका के पूर्वी तड़ पर या अफ्रीका के पूर्वी तड़ पर इनमें से सही जबाब आपका कौन सा होगा कि ग्रेंड बैंग आपका कहा पर इस्तित है गो डिबनिंग सुनिया जी कमेंड करना स्टार्ट कर दें कि चार नमबर प्रश्ण है डे विकल बहुत बड़ी है अगर इसके सही जब आपकी बात करें चार नमबर तो ध्यान दीजिए ये जो ग्रेंड बैंक है न अगर इसकी बात की जाए तो जब आप उत्तरी अमेरिका ठीक है पढ़ते हैं न इसके बारे में और इसके पूर्वी तट को देखेंगे वहाँ पर आपको ग्रेंड बैंक इस्थित मिलेगा ये चर्शा में भी रहा था इसलिए क्योंकि ये उत्तरा जो आपका एक तरीके से अट्लांटिक महासागर पढ़ता है अट्लांटिक महासागर ठीक अट्लांटिक महासागर की अगर बात की जाए उसके उत्तर पश्चिम पर पढ़ता है उसके जो है उत्तर पश्चिम पर पढ़ता है अट्लांटिक महासागर के ग्रेंड बैंक और यह मतज सिपालन के लिए बहुत ज़्यादा महतपूर है, यहाँ पर मचलियां बहुत ज़्यादा पकड़ी जाती हैं, इसलिए यह चेतर चर्शा में रहा था Grand Buying, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर, चार गे बाद पांच नमबर देख लें, पांच नमबर जिसने Migration Theory या Migration Principle दिया था, सही जवाब कुन सा हो सकता है, बहुत बढ़ियां ही देन, अगर इसके सही जवाब की बात करें, C B कल पा रहा है, बहुत बढ़ियां, पांच नमबर का सही जवाब, अवशेक जी आप थोड़ा पीछे हो गये हैं, पांच नमबर पर हम लोग तो इसमें जो आपका Migration Theory है, Migration Theory का सिधान दिया था, ली ने, तो बिकलब C आपका एकदम सही होगा, ठीक, ली ने प्रवास के निवास को अस्थाई अथ्वा, आस्थाई परिवर्तन के रूप में प्रवाब, जो है किया था, Stable और Unstable के रूप में इन्होंने इस थेरी क को रखा था, इस principle को सामने रखा था, Migration Theory को, ठीक है, छे नमबर प्रशन देख लिजिए, छे नमबर आपसे पूछ रहा है, ये विश्व भूगोल इस बार अच्छा खार सा पूछा था, इसलिए वहाँ से संबंदी जादा प्रशन होते हैं, जैसे निमलेके देशों में स कौन भूमद रेखे जलवाई के अंतरगत नहीं पाया जाता है, भाई, भूमद रेखे जलवाई के अंतरगत नहीं पाया जाता है, कांगो है, एथियोपिया है, या गोवन है, या जाइरे है, चारों में से कौन सा विकलब आपका उचित होगा, ठीक, जलवाई छेतरों के बारे में जब आपने पढ़ा होगा विश्व में निधी जी सुभे मार्निंग वाली क्लास करिए आप लोग बहुल लेट हो गए है आज वैसे रिया जी गो डिवनिंग लग जाईए 6B आंसर आ रहा है 6A बहुत बढ़ी हां मार्निंग आट विजे मैं लाइब आता हूं वो क इंक रगवन्सी जी इसके सही जब आपकी बात करें 6 नंबर तो 6 नंबर जो आपका जबाब सही होगा इसमें ध्यान दें भूमत रेखे जलवाई के अंतरगत अगर यह सवाल आपसे कर रहा है ठीक तो यहां पर ध्यान दें इनमें जो बिकल्पों में आपके दिये हैं चा अगर आपसे पूछ लें कि निमलिकित में से कौन से देश भूमत रेखा परिस्तित हैं तो कांगो भी है गोवन भी है और जायरे भी है और इथोपिया कहीं से भूमत रेखे जलवाई के अंतरगत नहीं आता है समझ गए ना तो दो प्रश्न यहां से बनाए जा सकते हैं कि कुछ बांध कहां पर भाई इस्तित है शूडान में मेश्र में जाइरे में या नाइजीरिया में साथवे नंबर का सही जवाब क्या हो सकता है कमेंट करिए अभी इलाहाबाद हाई कोट इधार आना नहीं हर्विंदर जी जब आएगी तो आपको मिलेगी जरूर गोडेवनिंग कलरबना जी थोड़ा लेट हो गये हैं चलिए लग जाए बहुत बढ़ी हां रिया 70 अंजनी जी बहुत अच्छे सुरकान जी भी आ रहा है बहुत अब आप जो है इसमें बिजिट करेंगे ना अफरीका महादियूग तो वहाँ पर आपको मिलेगा ठीक अफरीका महादियूग के खासकर कहां पर नील नदी पर ये बांध बनाया जा रहा है अब मैंने डाइरेक्ट ये क्वेशन नहीं पूछा कि नील नदी पर कौन सा बा अब आप आप आपका भगवती चरण बहरा ने किसका ये प्रशित कथन है कि आलोचना और स्वतन चिंतन एक क्रांधिकारी की दो विशेशताएं होती हैं साही जबाब क्या हो सकते हैं आलोग जी कोई दिक्कर नहीं है वो क्लासेश पड़ी है आप जाकर के यूटूब पर देख सकते हैं बहुत बढ़ी हैं पुछपेंड ए जबाब आ रहा है देखते हैं आठ नंबर प्रशन पर ध्यान दीजिए ठीक है आठ नंबर प्रशन में अगर सही जबाब की इसमें बात करें तो आठ नंबर का जो भगसिंग का ये कथन रहा है बहुत ही फेमस कि आलोचना और स्वतन्त्र चिंतन एक करांधकारी की दो बिसेस्ताएं होती हैं समझ गए न ये भगसिंग का जो है बहुत फेमस कथन रहा है आठ के बाद नो नंबर आप देखें नो नंबर आ आप हो सकता है फड़ा फड़ा आप लोग कमेंट करें कमेंट थोड़ा सा तेजी से करिये कमेंट थोड़ा सा तेजी से आप लोग करें बहुत बढ़ियां एविकल पा रहा है बहुत अच्छे CBA सही जवाब देखते हैं इसका सही जवाब क्या है तो नो नंबर प्रशन का सही जबाब होता है यहां ध्यान दें इंडियन होम रूल सोसाइटी की बात की है यह सोसाइटी की अस्थापना 1905 फरवरी की बात है फरवरी 1905 में इसकी अस्थापना होई थी इसलिए कहां पर होई थी लंदन में होई थी फरवरी 1905 में कहां पर होई लंदन में हुई, अगला question जो बन सकता है, किस ने किया, तो स्याम जी लाल, जो है, इनका पूरा नाम था, स्याम जी कृष्ण बर्मा, किस ने किया, स्याम जी कृष्ण बर्मा, तो यहां से आपसे तीन question यह पूर सकता है, एक तो यह Indian Home Rule Society की अस्थापना किस ने की, ठिक, तो स्याम जी कृष्ण बर्मा ने, दूसरा है यह, इसकी अस्थापना कहां पर की गई, लंदन में, तीसरा है, इसकी अस्थापना कव होई, तो फरवरी 1905 में, तीन प्रकार के प्रश्णों से बनाए जाते हैं, तीन के बाद, जो है, नो के बाद, दसमा नंबर देख लें, द कौन सा वाविक्ती रहा है, जिसने बंग-भंग अंधोलन का नेतुत किया था, बहुत बढ़ियां, चलिए डी विकल पा रहा है, बहुत अच्छे, गुड इबनिंग गुंजा जी, बहुत ज़्यादा लेट है, रचना जी, स्वागत है, ए विकल पा रहा है, बहुत अंधोलन का जो नेता था, ठीक, कैसा अंधोलन? प्रारंभिक अंधोलन, जो प्रारंभिक अंधोलन आपका चला, इसके नेता थे आपके सुरेणनाथ बनरजी जी, विकलप A एकदम आपका सही होता है, तो 10 नंबर प्रश्न का विकलप A सही है, दस के बाद 11 नंबर आप ल नारस अधिवेशन का अध्यच होन दा, सुरेणाथ बनर जी, फिरोस सामेहता, गोपाल किशन गोखले या दिन सावाचा, इन चारों में से कौन सा सही जवाब है, क्योंकि का अंग्रेज के अधिवेशन से संबंदी सवाल हमेंशा होते हैं, देखते हैं, इसका सही जवाब क्या हो सकता है, कमेंट थोड़ा सा तेजी से करने की आप लोग कोसिस करें, केदार जी बहुत बढ़ियां, अगर इसके 11 नंबर प्रशन की सही हम देखें कि इसका जवाब कौन सा सही है, तो इसमें ध्यान दीजिए, 1905 का भारतिय राष्ट कांग्रेस का बनारस में एडिवेशन हुआ, इसकी अध्यचता की थी उस समय, गोपाल कृष्ण गोकले ने, किसने? गोपाल कृष्ण गोकले ने, तो C जबाब एकदम सही होता है, बनारस एडिवेशन कई बार पूछा जा चुका है, आगे बढ़ते हैं, इसके बाद अग आंदोलन से नहीं था, चलिए वही, बहुत बढ़ियां वही, बहुत अच्छे, सभी के कमेंटार है, गोकले, ट्वैल भी, बहुत बढ़ियां, इसके सही जबाब की, अगर मैं बात करूँ 12 नंबर, बहुत बढ़ियां जो है अवशेक जी थोड़ा पीछे हो गये हैं, इस एर, एनिबेसें, बीजी, तिलक, ये सब कही ना कहीं, किसी ना किसी रूब में, बाद में या पहले, यहां पर पहुंचे हैं, तेरा नंबर प्रशन आपसे पूछ रहा है, गांदी जी से संबंदित प्रशन है, गांदी जी के अंसार हिंसा का क्रूरतन रूब क्या है बहुत बढ़ी हाँ, C विकल्प रश्मिबाला जी, हिमा ठाकुर जी, D विकल्प है, SG के पॉइंट, भाई स्वागत है, चली, जो लोग भाई नए हैं, उनसे एक रिक्वेस्ट ये भी है, कि बीच में चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा, जब भी मोका मिलें, आप ए चुनने वाले एकदम सही होते हैं, गांधी जी ने गरीबी को लेकर रखे, बहुत सारी चीजे की थी, ठीक है, अगला है 14 नंबर प्रशन आपके सामने, 14 नंबर आपसे पूछ रहा है, कि निमलिकित में से कौन कहा करते थे, कथने किसी का, गलत साधन हमें कभी भी सही उ इतजार, बहुत बढ़ी हां, मौनिका जी, मिश्ठाकूर सी, बहुत बढ़ी हां, मौमदारिव, केदर जी, 14 बी, देखते हैं, सही जबाप क्या है, 14 नंबर प्रशन के, अगर मैं सही जबाप की बात करूँ, तो यहां पर ध्यान जीजे, मौनलल, ठीक है, मौनदास करंच गांधी बिकल B को दिया है, एकदम सही है, गांधी जी का बहुत फेमस कतन है, कि गलत का जो है, शाधन कभी भी हमें सही देशी तक नहीं पहुँचाएंगे, 15 नंबर देख लें, 15 नंबर आप से बोल लाप प्रशनी यूँ, कि भारत दोरा सरवाधिक निर्वाद किस गया था, अमेरिका को, होंग कॉंग, UAE या चाइना, कौन सा जवाब इन में से सही हो सकता है, बताएं आप लोग, बहुत बढ़ियां, 15 नंबर प्रशनी के बाद, उसके जवाब की बात करूं, तो इसमें, बहुत बढ़ियां, रश्मिबाला जी, शिवरामन जी, बहुत देखते हैं, इसका सही जवाब क्या होता है, बहुत बढ़ियां, वई USA कई लोग, ए विकल्ब को बता रहें, क्या USA होता है, सही, तो जिनोंने अभी तक, ए विकल्ब को बार-बार, मल्लब इसमें चूज किया है, तो USA को, वो लोग होतें, एक दम सही, 2018-19 में हमने सबसे ज प्रदेश, असम, मद्प्रदेश या बिहार, इन चारों में से सही जवाब आपका कौन सा हो सकता है, चलिए वई, कमेंट करिए, बहुत बढ़ियां हेतें जी, तो रचना जी, बहुत बढ़ियां, शोला नंबर, डेविकल्ब पारा है, देख लेते हैं, इसका सही जवाब डेश, बुलेटिन के अनुसार, अगला प्रश्न है आपका, 17 नंबर आपसे पूछ रहा है, ब्यापार और आर्थिक संबंद समित, जिसको T.E.R.C. बोलते हैं, इसकी अध्यचता कोन करता है? ब्रदान मंत्री करता है, बित मंत्री करता है, वा नियजन मंत्री करता है या ब्यापार और आर्थिक संबंद एक समित है अपने यहां तमाम तरीके की समितियां हैं तो इसका कौन करेगा चलिए बाई 17 नंबर प्रश्ण का सही जवाब दें बहुत बढ़ियां विकास डी विकल पार आए बहुत बढ़ियां रचना जी डी है शुरकान जी इसके सही जव बढ़ते हैं अगला प्रश्ण 18 नंबर आपके सामने है 18 बोल ला है भारत का दूसरा सबसे बड़ा रेड़ दाता बैंक कौन सा है बाई बताएं करेंट से संबंदित भी यह प्रश्ण है बियो बी पी एन भी एस वी आई या एस डी एफसी इनमें से सही जवाब आप तो सही जवाब में बात करें दूसरा सबसे बड़ा रेड़ दाता बैंक अभी आपका बन चुका है कौन सा बी यो बी ठीक है तो विकल ए जो लोग चुनने है एकदम सही है आपको एक अपरेल 2019 की घड़ना याद होगी ना एक अपरेल 2019 जब बी यो बी का जो है मर्ज किया भी हो भी आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्ण 2019 नंबर आपसे पूछा है कि वर्तमान संसोधन से ग्रेचवटी को किदना कर दिया गया गया ग्रेचवटी यानि जब रेटार्मेंट होता है तो आपको कुछ रकम सरकार देती है कितना है भाई 10 लाक 12 लाक 15 लाक या 20 लाक स इतने हैं ग्रेचवटी रिया जी भी विकल्ब अगर सही बात करूं 19 नंबर ग्रेचवटी इस समय ग्रेचवटी मनलब जब आप रेटार होते हैं तो सरकार के द्वारा कुछ पैसे आपको दिये जाते हैं एक मुस्त 20 लाक दिये जाते हैं ठीक है विकल्ब डी आपका चुराबाद में एहमदाबाद में या देहरा दूर्ण में बीच नंबर प्रशन का सही जबाब क्या हो सकता है क्योंकि संस्थान से संबंदित हमेशा प्रशन होते हैं बहुत बढ़िया मौनिका जी सी विकल्ब पारा विकास ये विकल्ब बेंगड़ जी ये है बहुत राइट हैं टेक डेविकल पाप का एकदम यहां पर सही है 21 नंबर देख लें 21 नंबर आप से पूछा है विज्ञान की साखा के बारे में समय मापक विज्ञान कौन सा है वाई क्या नाम उसको देते होरोलोजी कॉस्मोलोजी टॉमोलोजी या हैड्रोलोजी बताएं बैए 21 नंबर प्रशन का सही जवाब क्या हो सकता है फरीन जी बहुत बढ़ियां दोसें जी बहुत बढ़ियां वाई इसका सही जवाब 21 नंबर बताएं नितेश जी बहुत अच्छे से विकल पा रहा है देखते हैं वाई सही जवाब क्या हो सकता है आप लोग सदा ध्यान रखे कि जो समय मापक बिग्यान होता है यह horology कहलाता है विकलप ए आपका एकडम सही है horology के अंतरगत समय का मापन किया जाता है time measurement का मापन किसके अंतरगत होता है horology के अंतरगत होता है एक case के बाद 22 number देखें 22 number आपसे सवाल यूँ कर रहा कि अगर खारा पानी है इसको सुध पानी में परिवर्तित करना है तो इसकी प्रक्रिया क्या कहलाएगी वो process क्या कहलाता है प्रास्वेदन ठीक है sweatling जिसको आप बोलते है sweating फिर बोल रहा है उत्फुलन यानि B on C C बोल ला है विद्धुत प्रिथक करन यानि electrical isolation D बोल ला है उत्परम प्रासरांड ये सको बोलते है reverse osmosis साही जवाब इन में से क्या हो सकता है बाई बहुत बढ़िया सोरिया जी 22 number प्रशन आपसे पूछ रहा हूँ 21B दिभ्यानसी जी बहुत पीछे है बर्तित करते हैं तो ये प्रक्रिया आपकी कहलाती है यहाँ पर ध्यान दें जो विकल्प आपका D दिया है एक तरीके से ठीक ये उत्परम प्रासरांड जो है आपका reverse osmosis ये प्रक्रिया आपकी कहलाती है जब हम खारे पानी को किसमें बदलते हैं जो है iodine है यह att ये ख्लोरीन है जवाब थोड़ा से आपलों कमेंट करें प्रसन सुनें तो तुरंट जोड़ जाएं किसका साही जबाब क्या हो सकता है तो तेश्व नबर प्रसन का आपका साही जबाब होगा यहाँ पर blog एक आपका ऐसा हे लोजन है जिसका इस्तेमाल हम जो है पीडाहारी के तोर पर करते हैं किसका जो है ब्रोमीन का पीडा नासक या पीडाहारी दोनों एक ही चीजे हैं 23 के बाद 24 नंबर देख लें 24 नंबर आपसे पूछा है क्या निमले में से बेमेल को ग्यांद करें कौन सा मैच नहीं कर रहा ह है तीन जोड़े एक जैसे हैं एक नहीं होगा फीजियोलोजी साइकोलोजी पैथालोजी या बैक्टिरियोलोजी इन में से कौन सा भिन है चलिए वाई आप लोग बताएं फड़ा-फड कमेंट करिए बहुत अच्छे रचना जी 25 नंबर प्रश्न के बाद 24 नंबर प्रश 24 नंबर का अगर मैं जबाब की बात करूं मैं भूल गया था कि 25 नंबर पर हूँ तो 24 नंबर प्रश्न में यहां ध्यान दीजिए जैसे यह फीजियोलोजी है ना पैथालोजी है और बैक्टिरियोलोजी है यह तीनों के तीनों आपके बायो से संबंदित है जीव दीजिए 24 के बात 25 नंबर देख लें 25 नंबर आपसे पूछ रहा है कि निमलिकित मेंसे कौन प्रोटीन को वेकृत नहीं करता है प्रोटीन को चेंज नहीं करता उसमा औरक्त किरणे या एक्स किरणे या भारी धातुल मड़ किस पर जो है प्रोटीन का कोई असर नहीं पड बात कर रहे हैं बहुत बढ़िया फरीन आप गायब थी बीच में 25 नंबर प्रश्ण के अगर मैं सही जवाब की बात करो तो यहां ध्यान दीजे प्रोटीन को विकर्थ इसमें से नहीं करेंगी आपकी कौन से जो यहाँ पर बात हुई है बी विकल्पी औरक्त केरणों के बारे में जो कहा गया है ये केरणे आपकी कहीं से भी प्रोटीन को विकर्थ नहीं करती है या कि प्रोटीन को प्रभाविद नहीं करती है लेकिन उस उस्मा, एक्सकेडे, भारीधा, तुलवड ये सभी प्रोटीन को कहीं ना कहीं बिकिर्थ करते हैं, चेंज खरते हैं, 26 नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है, 26 नंबर आप से कुछ ही यह पूछ रहा है कि परियावरण अपकर्स जिसको इन्वार्मेंटल डिग्रेडेशन ब होला है कि उपेव सभी, इन चारों में से जो है तीनों जो आपके जबाब बोले गए हैं, वो सभी के सभी कहीं न कहीं परियावरण आपकर्स से जुड़े हैं, सही जबाब क्या हो सकता है, बहुत बढ़ियाँ डिविकल पा रहा है, 26 नंबर प्रशन के अगर सही जबाब क क्या रहे हैं, तो देखते हैं इसका सही जब आप क्या हो सकता है, 26 नंबर में, जो लोग बार बार डिविकल को बता आते हैं, ठीक है, मैं भी मान जाता हूँ, चली आप लोग सही है, बहुत बढ़ियाँ, डिविकल यहां पर सही है, ठीक है, यह सभी के सभी क्या करेंगे कहीं न कहीं, परियावरण को ही जो है नुकसान पहुचाते हैं, अगला 27 नंबर देख लें हैं अब लोग, 27 पूछ रहा आप से यूँ, कि निमलेखित में से किस कारिशब पारिस्तकी संतोलन बिगड़ता है, लकनिक गाड़ना, सामाजिक बानकी से, वन महोसो से, वन आता है, बताएं 27 नंबर प्रशन कोन सा उपिप्त बिगल्प है, 27 नंबर अगर मैं बात करूँ, इसमें सही जबाब क्या है, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर, जो लोग बिगल्प को इसमें 27 नंबर में चुनने हैं कोन सा, कि पारिस्तकी संतोलन आपका किस्से नहीं बिग ठीक, आगे बढ़ते हैं, वन आर उपर इसमें कहीं न कहीं क्या करेगा, फाइदा ही करता है, वन महोट सो फाइदा करेगा, सामाजिक बान की फाइदा करेगी, लेकिन लकडी काटने से आपका ये चीज़े पारिस्तकी संतोलन आपका बिगड़ने लगेगा, क्योंकि इसमें से कौन सा छेतर जय विवित्ता तब तस्तल, यानि आपका जो वो होते हैं, होट स्पोट, ठीक है, कौन सा इसमें है, गंगा के मैदान, सुंदरबन, पश्मी घाट या पूर्वी घाट, इन चारों में से बताएं कि भाई, जो है, आपके जो हो, होट स्पोट कौन स जब आपको मैं मान ले रहा हूँ वाई, एकदम सही है, ठीक है, यहाँ सी विकल्प है, सुंदरबन होता है, तो हम लोग कनफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन कभी कनफ्यूज मत होईएगा, तब तस्तल होट स्पोट जो दिये जाते हैं, इनमें क्या कंडिशन होती है, कि जो ब्रेच वहाँ पाए जाएंगे, वो कहीं और नहीं पाए जाएंगे, तब उनको हाट इसपार की स्रेणी में लाया जाता है, समझ गए ना, इसलिए सुंदरबन इनमें नहीं आता, आला कि सुंदरी बन भी अपने लिए बहुत फेमस हैं, सबसे लंबा जीवित ब्रेच ब की बिकल को चुनने हैं, ठीक है, मैं भी मान लेता हूँ, सही है आप लोग भाई, पढ़े हैं, तु जाहिर सी बात है, सही जबाप आएगा, सिकोया आपका जो है, ये कैसा ब्रिच है, ठीक है, ये सबसे लंबा लाग बद तेरा सो साल तक भी ये रह जाते हैं, तेरा सो साल तक जीवित रहे जाते हैं, अब सो सकते हैं आप लोग, अगला प्रशन है आपका, 29 के बाद 30 नंबर, 30 नंबर आप से पूछ रहा है कि बेतला पार कहा पर इस्तित बाई, उत्तर प्रदेस में, जहार खंड में, मद प्रदेस में, और उडिशा में, बताएं 30 नंबर का सही सी है, ओडिशा, देख लेता हैं इसका सही जबा, 30 नंबर देखें, 30 नंबर जो यह आपका बेतला पार्क पढ़ता है ना, ठीक, यह बेतला पार्क अपना वहां पढ़ता है, जहार खंड में, तो बिकल भी आप लोग एकदम करेक्ट बताईएगा, बिकल भी एकदम सही है क्यों यह बेतला पार्क क्यों थोड़ा सा नेसेसरी है, अगर इस क्वेस्चन को बला जाए, तो प्रोजेक्ट टाइगर से यह समध्धित रहा है, किसे, प्रोजेक्ट टाइगर से इस बार सवाल आया था, क्रम में लगाने को दिया नहीं था, प्रोजेक्ट टाइगर भी सबसे पहला प्रशन आपके सामने है, बिज्ञान जगत से, बोल ला है आपसे कि विज्ञान का छेत्र जिसके अंतरगत मानो योम यंत्र के मद्धि, श्वाचलन, योम संचार का अध्यन किया जाता है, क्या कहलाता है भाई, हाईड्रोनिक्स, या क्रायोजेनिक्स, या डा इक्राइटेटिक्स, या फिर साइवरनेटिक्स, इन में से सही जबाब आपका क्या है, फटा फटा आप लोग कमेंट करें, गोड इवनिंग भाई, बहुत बढ़ियां रीतका जी, पहले नंबर का जबाब आप लोग सुरू कर दे, बहुत बढ़ियां रश्मी बाला जी, पहले नंबर प्रश्ण में बहुत बढ़िया प्रमोजी अभी आप दिखाई दिये कमेंट जब आपने किया इसमें देखें बिग्यान कवाचेत्र यानि साइन्स की वो फिल्ड जिसके अंतरगत मानो यह अंतर के अभी यह प्रश्ण के बीच में यह अंतर के बीच में एक रोबोटिक्स जो इस समय सारी चीज़ चल लगी है या आज कल आप देख रहे हो कि जो है हर एक सौफ़वेर को इतना ज्यादा अब मलब यूज थुरू बनाए जा रहा है कि आप बहुत आसानी से सब कुछ कर सको तो यह ऐसा छेतर आपका कहलाता है साइबर नेटेक्स से यानि डी विकल्प जो लोग चुनने हैं वो एक दम सही है इसकी परिकल्पना यानि सबसे पहले इसके कॉंसेप्ट को देने वाला बेक्ति था नाखर्ड वीनर करके नाम था इसका नाम था नाखर्ड वीनर ये भी ध्यान रखिएगा सबसे पहले इसकी कॉंसेप्ट को किसने दिया ठेorie किसने दिया फ्रिस्पल किसने दिया तो वो बेक्ति था नाखर्ड वीनर दूसरा प्रशन देख लें आपके सामने है दूसरा प्रश्ण आपसे पूश रहा है, कि निमलिकें युग मेंसे कौन सा ? साधारण टार्स सेल के टर्मिनल ओको बनाता है ठीक है? जो सेल के आपके टर्मिनल होते हैं एक पॉस्टिव होता एक نेगेटिब तो किस से बनते हैं? जिंक कार्बन से, कापर जिंक से, जिंक कैड्मियम से, या कॉपर आपका कार्बन से, कार्बन और कॉपर से, सही जबाब क्या हो सकता है, दूसरे नंबर प्रशन के अगर सही जबाब की बाप करें, बहुत बढ़ियां अर्शना जी, D विकल पा रहा है, दूसरे नंबर, C वि स्थेमाल करते हैं positive or negative में रख में जो होता है आपका dry cell होता है शुसकint cell होता है और शुसक के cell में जो एनोड होता है ठीक यह एनोड आपका zinc का बनता है जेटन यानी और जो आपका cathode होता है यह cathode carbon का बनाए जाता है तो आप इस शीच को ध्यान रखना है कभी गलत नहीं करना है अभी नार्मल पूछ लेता है ना तो उसमें वही एक को पूछता है लेकिन अब PCS में आप बैठेंगे तो जाइर सी बात है थोड़ा सा चेंज करेगा तीन नंबर प्रशन आप लोग देखें तीन नंबर आप से बिस्पोटक के बारे में पूछा है कि कौन सा विस्पोटक नहीं है पहला तो बोला ट्राइन ड्रो ट्यलिं यानि TNT जिसको बोलते हैं ट्राइन ड्रो ग्लिसरीन सी बोला है साइक्लो ट्राइमें जिसका पूरा नाम है शौड़ पार में जिसे हम लोग जानते हैं ना यह RDX के तोर पर चोथा बोला नाइट्रो इन में से कौन सा विस्पोटक के तौर पर नहीं है बहुत बढ़ियां वाई गूड इवनिंग आवाज अभी भी कम है चलिए वही आवाज थोड़ा सा भूस्ट कर रहा हूं मैं रिया जी इधर कोई भी ऐसी समस्या नहीं है नेटवर्क से संबंधित बहुत बढ़िया नेरू जी अगर इसका तीसरे नंबर प्रश्ण का सही जबाब आपका होगा विकल बड़ी जो लोग चुन नहीं है एनि नाइट्रो क्लोरो पाम आपका कहीं से भी बेसपोटक के तोर पर नहीं यूज किया जाता इसका इस्तेमाल किसमें होता है इसका जब भाई मान लीजे किसी को ऑपरेशन करना है किसी भी बेक्तिका तो ऑपरेशन से पहले उसको बेहोस किया जाता है तो बेहोसी में किसका इस्तेमाल करते हैं नाइट्रो क्लोरो पाम का इस्तेमाल किया ज पोटैसियम साइनाइड और D विकल बोल ला है इथाइल आईसो साइनाइड कौन सा विकल पे इसमें सही है फटा फटा आप लोग कमेंट करें चार नंबर जो प्रशन है चार नंबर जो है चुहे को मारने के लिए जो हम दवा इस्तेमान करते बिस वो कौन सा है बहुत बढ़ है पोटैसियम किस से साइनाइड से तो विकल जो लोग चुन है वो एकदम सही है पोटैसियम साइनाइड से बनाया जाता है क्या आपका या जिसको बोलते है जिंक फासफाइड पोटैसियम साइनाइड या जिंक फासफाइड से बनाया जाता है चुहे को मारने वाली क्या बिस तो इन दोनों चीजों को आपको दिमाग में रखना है यहां पोटेसियम साइनाइड नहीं दिया जिंक फासफाइड लिख दिया तो विकल्प यह चुन लेंगे हम लोग आगे बढ़ते हैं चार नंबर के बाद पांच नंबर प्रशन आपके सामने हैं पांच नंबर ब बनता है, फूल में बनता है, पर्ण में बनता है, बीज में बनता है या कली में बनता है इन चारों में से पांच नंबर का सही जबाब क्या हो सकता है पड़ा पड़ा आप लोग कमेंड करें सी विकल्प बहुत बढ़ियां निदी जी 53 देखते हैं रश्मिवाला जी विकल इसका सहीज़ाब पांच नम्बर में अगर सहीज़ाब की बात करें तो पोध Ш 여기 न एक दम आपका सही होगा मैं जब आपका अंकुरण होता है सबसे पहले तो अंकुरण की प्रक्रिया होने के बाद कोई भी दाना होगा उस दाने से अंकुर फूटते हैं, ठीक, उसके बाद क्या होता है? भून जो है, इसके बाद बीज से बाहर आ जाता है, तो आपको ध्यान रखना है भून किसमे होता है? बीज में होता है, आगे बढ़ते हैं छे नंबर पर, छे नंबर आपसे पूछ रहा है कि अगर मानलो भोजन जहरीला हो गया, बिसाक्त हो गया, जिसको वाटलिज्म बोलते हैं, किस species के संदूसर से उत्पन होता है, ठीक इसका कारक कौन सी species है भाई, एनेटो वेक्टर, लेक्टो बैलिशस, या फिर प्लैस्ट्रेडियम है, या राई वो, जिसको राई जो वीम बोलते हैं, इन चारो में से कौन सा वह आपका species है, जिसकी वज़े से भोजन आपका खराब होता है, food poisoning की condition बनती है, हर्विंदर जी बिलकुल सारी चीज़े होंगी, बहुत बढ़िया है बई, चलिए इसका सही जबाब देखते हैं, बहु इसकी वज़े से food poisoning और सारी चीज़े होती हैं, तो से भीकल को हमेशा आपको दिमाग में रखना है, ठीक, ये जो होता है, ये जिवान होता है, ठीक, और इस जिवान की वज़े से food poisoning के case आपके बंगते हैं, आगे से इधान रखे गया कौन सा है वो, class radium, आगे बढ़ते है अगले प्रश्ण पर, 6 के बाद 7 नम्मर देख लें, सुल्तानपूर world sanctuary, ठीक है, कहाँ पर इस्थित है, बही बताएं, चंदीगर, भारतपूर, गोडगाओं या गंधी नगर में, कहाँ पर सुल्तानपूर, जो है पक्षी विहार आपका इस्थित है, सही जवाब 7 नम्म से आते हैं, ठीक है, 7 बी, बहुत बढ़ियां देखते हैं, सही जवाब क्या है, साद नम्मर, साद नम्मर सही जवाब आपका होगा, बिकल्ब C, गोडगाओं में, सुल्तानपूर जो world आपकी sanctuary है, ये आपका पूर्ब नाम इसका जो था, इससे पहले का एक तरीके से नाम देखें, तो पहले इसका नाम सुल्तानपूर पक्षी अभ्यारण था, अब इसका नाम सुल्तानपूर बर्ड sanctuary कर दिया गया है, ये हरियाना के गुरगाओं जिले में है, कहां पर है, अगर हरियाना यहां विकल्ब देता, तो हरियाना सही हो जाता, अब यहां गुरगाओ दिया है, तो गुरगाओं सही मानेंगे, हरियाना के गुरगाओं में इस्तित है आपका कौन सा, सुल्तानपूर बर्ड sanctuary, आगे बढ़ जाते हैं, साथ नंबर के बाद आठ नंबर देखें, आठ नंबर आपसे पूछ रहा है, इनिसको का एक प्रोग्राम है, जिसको बोलत सकता है, महाजन जी, चली बाई बढ़ियां है, इसका आठ नंबर का सही जवाब क्या हो सकता है, आठ नंबर के लिए पड़ा पड़ा आप लोग कोमेंट करें, अगर इसका देखा जाए, कि सही उत्तराष्ट के द्वारा ये कब चालू किया गया, तो इसका सही विकलप आ होई थी, 1971 में होई थी, इनेसको के द्वारा, अगले प्रशन पर बढ़ते हैं, आठ के बाद नौ नंबर है, असकोर्ट वन जीव संक्चुरी, जिस जन्पद में है, वो जन्पद कौन सा है, बाई, अल्मोडा, चमोल, लर्ष, या फिर उत्तरकासी, या पितोरागर, चलि ये, 8 के बाद 9 पर आईए, असकोर्ट वन जीव संक्चुरी आपसे पूछा है, कि ये किसमे हैं, बहुत बढ़ियां सरजी, सी विकल्प आ रहे हैं, सी आ रहे हैं, एवी आरा, 9D, देखते हैं, 9 नंबर प्रशन का सही जबाप क्या है, तो 9 नंबर प्रशन में, जो लोग यहां पर चुनना है, D, होते हैं एक दम सही, ठीक है, ये, पितोरागड में है आपका, असकोर्ट वन जीव संक्चुरी, पितोरागड में है इस्तित, ठीक है, पितोरागड कहां पर पढ़ता है, ये उत्तराखंड का आपका एक जिला है, समझ गए ना, उत्तराखंड का ए राष्टी भाई, बाई, भारत में प्रथम दितली उद्याण बाई बानः ग्टा जो कुछ मिल जाए या बनार घटा भी मिलता है वहां पर है बेंग लोर मैं है नोलिक यह 17 नंबर आपसे पूछ रहा है कि निमलिकित में से कौह सा जीव कौह सी तरी हम awake , यानी ऑन विदन प्लास्टिक पॉलिफीन मारा आ मरकरी जिस्को बोलते हैं इनमें से कौं सा है जो जैव निमनी कर जो कर दिया है याणी आसानी से जो रिफ्यूज हो सके जिसको आसानी से खतम किया जा सके वो कौन सा है चली भरी आसान सा सवाल है लेकिन ये आया है तब भी बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां भाई देखते हैं इसका सही जवाब क्या हो सकता है सही जवाब कि अगर इसमें बात करें ये प्रशनी से पहले आया है तो आसान लेकिन फिर भी आया है रबर ही एक चीज इसमें देख रही जिसको हम कई ना कई कुछ दिनों के बाद ठीक है इनमें जो है सरन की बज़े से या छरन की बज़े से इन सब की बज़े से धीरे-धीरे समाब तो हो जाएगा ठीक है इनमें से एक पहचानिक वो लगभग पूछ लेता है आपके कोई भी सुर्गा ने या सिग्राइ ने या जतरा भगत ने कौन सा वह वकति थे था जिसने कोल विद्रोव का नेतyssर किया था साही जवाब बताएं, 12 नमबर प्रशनका साही जवाब क्या हो सकता है, बहुत बढ़ियां प्रमोज जी ये बिकलब, आनंध जी, ए कित्की जी, अनेल जी बहुत लेट होगे भाई, आठ बज़े आपकी क्लास होती है, चलिए साही जवाब देखते हैं, 12 नमबर में, 12 नमब बेक्तियों ने मिलकर किया था गंगा नारायड और बुद्धो भगर या फिर बुद्धो भगर ने तो दो बेक्तियों के नाम याद रखिएगा कोल विद्रो टीगे चलिए यह कहां पर हुआ था इसके छेत्र से भी संबंदित सवाल पूछता है तो छेत्र इसका है छोटा नागपुर छेत्र कौन सा है छोटा नागपुर में हुआ था पोल विद्रो अठारा सो एक्टे से बत्तिस के दोरान आगे बढ़ते हैं तेरा नंबर पर तेरा नंबर आपसे पूछ रहा है कि संभल के अनेक ब्रिटेस विरोधी विद्रोहियों का नेता निमलेखित में से कौन था संभल पूर में है ठीक है जो ब्रिटेस के खिलाप अंदोलं कर रहे थे उतिरत सिंग सुरेन साई या कट बोमनन या फिर आपका सैयद अहमद बरेल भी सही जबाब तेरा नंबर प्रश्ण का क्या हो सकता है बहुत बढ़िया बई जरिया गंगा नारायन बहुत अच्छे सारे लोग जो है अब इस पर कमेंट करें कि अगला प्रश्ण तेरा नंबर का आपका जबाब क्या हो सकता है तो तेरा नंबर डी बिकल्प के तोर पर आ रहे हैं देखते हैं इसके सही जबाब के बारे में कि तेरा नंबर थोड़ा सा कमेंट आप लोग तेजी से करें तेरा नंबर प्रश्ण की बात की जाए तो बिकल्प यहां भी सही है सुरेंद्र साई ने किया था संभलपूर में जो आपका विद्रो हुआ था अंगरेजों के खिलाब ठिक संभलपूर में उसका संभलपूर के गद्धी का दावेदार था संभलपुर की जो रियासत थी एक तरीके से इस गद्धी का दावेदार जिसका नम था सुरे इंसाई तो इसने विद्रों क्या नेत्रत किया था ठीक है कब लेकिन इसने क्या किया कुछ दिन तो ये चलता रहा ठीक बाग में 1862 की बात है इस वेक् गत तिर्फित लोगप्रिये पत्रिकाउं में से कौन सी अन्यक कालं से कंग्रेस की अलोचना करती थी तो 14 नमबर प्रशन का क्या जवाब हो सकता है बहुत बढ़ियां प्रमोजी से विकल पा रहा है बहुत अच्छे चौदा नंबर प्रश्ण अनी लोग भी कमेंट करें से डी है चले भई इसका देखते हैं सही जब आप क्या हो सकता है तो चौदा नंबर प्रश्ण के तोर पर ध्यान दीजी आप लोग बहुत बढ़ियां चौदा नंबर में यहां डीबिकल जो लोग भी चुनने वो एकदम सही हैं यह तीनों की तीनों पत्रिकाओं से समधित इपीशियस का हमेशा सवाल होता है ठीक है बंगवासी की बात करें काल की बात करें केसरी की बात करें यह सभी की समभी क्रांदकारी आंदोलन की समर्थक थी और कांग्रेस उस समय क्रांदकारी आंदोलन की समर्थक कभी भी नहीं थी कांग्रेस जो है क्या गांधी जी के नेत्रत में सबने औग्या अंदोलन करती थी ठीक है कि हम जो है सिबिल डिस ओविडेंस मूव्मेंट जिसको आप बोलते हैं अनुने बिने से हम अपना राज वापस लेंगे और ये क्रांदकारी काल जो चला खास कर इसमें सारे बड़े-बड़े क्रांदकारी आपके उभर के आये थे ये तीनों की तीनों पत्रिकाएं कांग्रेस के उस रूप की आलोचना हमेशा करती थी ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले प बटन वो कौन सा बैखती है जिसने असानती का जनक बोला है बाई बाल गंगा धर तीलक को डॉली जी सुबह 8 बजे सामको 8 बजे दोनों टाइम 8 बजे मैं रहता हूं उकलब्ध बहुत बढ़ियां 15C आ रहा है C विकल्ब 15C देखते हैं सही जबाब क्या है तो 15 नंबर प् सोल ने बाल गंगा धर तीलक को क्या बोला था असानती का जनक ठीक है आगे बढ़ते हैं 15 के बाद 16 नंबर आपके सामने हैं 16 बोला कौन सी घड़ना सबसे पहले हुई अब इसको काल क्रम में मैंने नहीं पूछा मैंने पूछ लिया कि कौन सी घड़ना सबसे पहले हुई चलिए बाई इसका जबाब दीजिए 16 नंबर प्रशन का सही जबाब 3 बहुत बढ़िया निदी जी प्रमोजी डी विकल पा रहा है फड़ा फड़ कमेंट करें 16 डी बहुत बढ़िया रितका जी 1917 डी दिब्यानसी जी अभी आप बहुत पीछे हैं 16 नंबर प्रशन की अग पारट सत्यग्रा हूआ उसके बाद आगर मैं बात करूँ आ साइयोगं अंदोलन की आ सईयोगं अपको 1920 की बात है उसके बाद अगर मैं बात करूँ सब ने उलग हैं अंदोलन की तो ये घड़ना बात करूँ खेड़ा अंदोलन की तो यह घड़ना है उन्हीं 188 की अब इसको यह दे सकता था कि इसको जो है जैसे जैसे जिस टाइम इंटरवल में यह हुए हैं उसके अनुसार जो है इसको एसेंडिंग या डिसेंडिंग आडर में सेट करिए तो वहां से भी यह आपकी आस आसकता था प्रेश्ण और मैंने डाइरेक्ट आप से पूछ लिया 17 नंबर बताईए 17 आप से पूछ रहा है कि निमलेखित में से कौन दांडी मार्च में महत्मा गांधी के साथ था भाई एच एन बेल्सपोर्ड या बेब मिलर या जी इसकोल कोम बोलते हैं या जैम्स पेटर्सन सही जबाब क्या है 17 नंबर प्रश्ण में गांधी जी के साथ दांडी मार्च में कौन सा बिक्ति रहा है बहुत बढ़ियां सारे लोगों के 17 नंबर के बीच जबाब आ रहे हैं बहुत बढ़ियां हमिजी अनि लोग भी बाई कमेंट करें ऐसे सवाल गांधी से संबंदित हमेशा होते हैं बहुत बढ़ियां डॉली दिखते हैं इसका सही जबाब क्या है तो 17 नंबर में जो बात को आप सभी को ध्यान रखना है 18 नंबर पर आजाईए 18 नंबर आपसे पूछ आए कुछ ही हूं कि निमलेकित में से किन पार्टियों ने भारत छोड़ो आंदोलन जब चला था आपका इसका समर्थन नहीं किया था हिंदू महासभा ने कमनिश्ट पार्टी आप इंड करता है बहुत बढ़ियां पोस्पेंजी आप जो है थोड़ा लेट से आते हैं कोसिस करिए 8 बजे आने की चलिए सही जबाब देखते हैं 18 नंबर प्रश्ट की 18 नंबर में जो लोग यहां विकल्प डी को चुन्ने एकदम सही होते हैं यह तीनों की तीनों ऐसी पार्टिय है जिसने भारत छोड़ो अंदोलंग का समर्थन ही नहीं किया था आगे बढ़ जाते हैं 19 नंबर पर देख लें भील जंजाती के बारे में आपसे बूचा है कि भील जंजाती कहां पाई जाती है असम में जारखंड में पस्चिम बंगाल में महाराश्या में भील जंजाती जंजाती उसे संबंदित सवाल हमेशा होते हैं तो चलिए इसका सही जवाब क्या हो सकता है बहुत बढ़ियां 19 नंबर का सही जवाब बताएं सोनिया जी आनन जी बहुत बढ़ियां भाई सी विकल पा रहा है निहाल जी बहुत अच्छे में शाकुर बेविकल चलिए बेविकल दिया है वैसे अगर मैं भील जंजाती आपकी पाई जाती है गुजरात में भी दूसरी चीज अगर मैं बात करू तो यह आपकी मध्द प्रदेश में भी पाई जाती है अगला आपका मध्द प्रदेश के बाद 36 गड़ आप विजिट करेंगे वहाँ पर भी यह जंजाती आपको मिलेगी 36 गड़ के अलामा महाराष्ट्रा में यह जंजाती पाई जाती है जो आपके ऑप्शन में था उसके बाद महाराष्ट के बाद आप आन प्रदेश जाएंगे वहाँ पर भी यह जंजाती आपको मिलेगी फिर करनाटका में भी यह जंजाती पाई जाती है और उसके बाद फिर त्रिपुरा में भी यह जंजाद पाई जाती है तो लगबंग 6-7 राजी आपके ऐसे हैं जहां पर यह जंजाद भील जंजाते आपकी निवास करती है अगले प्रश्ण पर बढ़ते हैं 20 नमबर देखें 20 नमबर आप से प्रश्ण कहे रहा है पेगिंग एक लाबकारी प्रक्रिया पेगिंग एक आपका जो है प्रॉट प्रॉटेवल सिस्टम है कौन सा गन्ना के लिए सकरगंद के लिए मुंपली के लिए या टैप्योका के लिए किसके लिए एक लाबकारी प्रक्रिया है पेगिंग पेगिंग एक बिधी है ठीक है एक तरीका है तो किस में इस्तेमाल किया जाता है बताएए खेती का कही न कही एक तरीका है मुंबत पैद भाई सवागत हैं बहुत बड़ियां देखते हैं इसका सही जबाब क्या हो सकता है अगर इसके सही जब आपकी मैं आपसे बात करूँ कि पेगिंग प्रकुरिया किस में यूज की जाती है तो 20 नम्बर का यहां ध्यान दे मुंगफली मुंगफली में पेगिंग एक लावकारी प्रकुरिया है क्या होता है ठीक इसमें जब मुंगफली मालीजे बो दी गई ठीक है मुंगफली की बुगाई देखा होगा जहां पर जिंचेतरों में होती है तो इसमें जब परागण होता है पोदा हो गया और परागण हुआ ठीक है तो परागण के बाद होता क्या है प्रक्रिया कि जो फ आगे बढ़ जाते हैं, 20 के बाद 21 नमबर, 21 नमबर आपसे पूछ रहा है कि निमलिखिद में से कौन C4 टाइप का पौधा है, C4 पौधा कौन सा है भई बताएं, धान, सोया बील, मक्रा या गय हूँ, 21 नमबर का सही जबाब क्या हो सकता है, इसका जो है, 20 नमबर के बाद 21 नमबर, बहुत बढ़ियां प्रमोजी, बहुत अच्छे, देखते हैं, सही जबाब इसका क्या हो सकता है, 21 C, बहुत बढ़ियां दिब्यान सी जी, अगर इसके सही जबाब की बाद कर रहे हैं, तो इसमें जो लोग C बिकल को बता रहे हैं, सह अनाज के दानों का प्रोड़क्ट कौन सा है बई, ओड मील, शंगो, सोया फ्लोर या अरा रोड, इन चारों में से सही जबाब क्या है आपका, अनाज के दानों का प्रोड़क्ट इसमें से कौन सा है, मक्का आ रहा है जबाब, चलिए भई, C, निहाल जी एकदम देख गया इसे बना आपका एक ऐसा प्रोड़क्ट है, इसे लोग भी इस्तेमाल करते हैं, हम लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पसुओं को भी चारी के रूब में खिला सकते हैं, तो ओड मील को धियान रखिएगा, 22 के बाद 23 नंबर देखिए, 23 नंबर आपसे बोल लाए, निमलि जब आप 23 नंबर का क्या हो सकता है, बहुत बढ़ियां भाई, प्रमोजी, डॉली जी ये विकल पा रहा है, अमजी टेस ये आप चुनने हैं, बहुत बढ़ियां ही तेन, देखते हैं सही जब आप 23 नंबर में, तो 23 में आप लोग ध्यान दें, जो लोग विकल एक को बता है, चांग लांग अवडाचल प्रदेश का चांग लांग जिला है, वहाँ पर आपका एक कोईला छेतर है, जिसका नाम है नामचिक नामपोग, अगला है 24 नंबर, 24 नंबर आप से पूछ रहा है कि Government of India Act 1935 को कि इसने दास्ता का एक नए अधिकार पत्र कहा था, ठीक है, ब दास्ता का एक नए अधिकार पत्र बोला है, बहुत बढ़ियां, इसका सही जबाब क्या हो सकता है, अगर 24 नंबर को देखें, 24C, बहुत बढ़ियां, दिवियांसी जी, विजय जी, ए विकल्ब, शोरिभान जी, बहुत बढ़ियां, चलिए सही जबाब देखते हैं, 24 नं गया है, तो इसको संबोधित किया था, जवाहनलाल नहरू ने, अगला प्रशन है, सुमेलित नहीं है, चलिए बताइए ध्यान से, कौन सा एक सुमेलित नहीं है, इधर उष्ण सोत दिये हैं, यानि जो आपके गर्म सोत हैं, आपके ऐसे गर्म सोत हैं, और इधर भारत के र आजस्थान में, और लोली, महराश्चा में, मडीकर्ड, हिमाचल प्रदेश में, या सोहना, हरियाणा में, कौन सा गर्म सोत हैं, ठीक, यहां से जाहिर सी बात है, अगर उष्ण सोत हैं, यानि गर्म पानी यहां से निकलता है, ऐसी चीज़े हैं, तो यह भारत के किन-किन आज्यों में, चलिए सही जबाब दीजिए अब लोग, बहुत बढ़िया निर्मल जी, अनुप जी, बहुत अच्छे, चलिए भाई देखते हैं, पचीश नंबर अगर मैं सही जबाब की बात कुरूं इन में से, बहुत सारे कमेंट भी आपके आचुके हैं, तो इन में से पहला विकल्ब देखिए, जैसे आपका बोल लाएं, ठीक, कि लशुंदरा जो आपका गर्म श्रयुत है, जलका, इसको राजस्थान में दिया है, यह राजस्थान में नहीं, यह आपका गुजरात में आवस्तित हैं, कहां पर है, गुजरात में आवस्तित हैं, तो विकल् गलत था आगे बढ़ते हैं 25 के बाद 26 नंबर पर 26 आपसे बोल ला है कि संभिधान के किस अनुछेद के द्वारा उद्दोग के प्रबंधन में कर्मकारों की भागीदारी का प्राउधान दिया गया भाई अनुछेद 43 अनुछेद 45 या अनुछेद 47 किस में अगर मालीजे को भाई उद्दोग चलना कोई फैक्टरी चल रही तो उसके मैनेज्मेंट में कर्मकारों की भागीदारी होगी वरकर्स वहाँ पर जरूर होंगे बहुत बढ़िया बी विकल्ब चलिए वही 26 नंबर का सही जवाब देखते हैं बी विकल्ब के तोर पर जादा लोग इस चीज को कमेंट कर रहे हैं तो 26 नंबर में जो लोग विकल्ब बी को बता रहे हैं सही होते एक दम सही 43 से 8 गिल 43 ए में ठीक अब ये 43 से किसके अंतरगत आएगा ये जवाब आपको देना है कमेंट के मादने उसे बताएं अनुछे 43 से किसका भाग है 26 के बाद 27 नंबर 27 अब से पूछ रखा है कि किस पंच बरसी योजना में क्रिसी ने रिडात्मग भिकास प्रदर्शित किया किस में जो है क्रिसी के द्वारा एग्रिकल्चर के द्वारा जो है निगेटिव डेवलमेंट आया था एक तरीके से निगेटिव ग्रोथ हाई थ थी तीसरी पाँचवी सातवी या नोवी कौन सी वो पंच बरसी ये योजना रही जिसमें हमें एग्रिकल्चर से बहुत लास एक तरीके से दिखाई दिया बहुत बढ़िया चले वाई डी बिकल्ब बहुत बढ़िया साही जबाब देखते हैं 27 नंबर प्रश्न में 27 साही होते हैं वही तीसरी पंच वर्सी ये उजना आपकी ऐसी थी जब एग्रिकल्चर ने बहुत खराप्रदर्शन किया था बात थी आपकी कब जो है 1965 के उनीस सो साठ से पैसट के दोरान पाँच वी पंच वर्सी है उजना का रिकाल लाः इस दौरान अगर क्रिसी की ब 28 नमबर देख लें 28 नमबर आपसे सवाल पूछा है कि बित बिधे कुड मनी विल जो होते हैं इनके बारे में विशेस उबंद किस अनुछेत के अंतरगत किया गया है अनुछेद 117 अनुछेद 111 अनुछेद 121 अनुछेद 120 साही जबाब इनमें से क्या है आप लोग फड़ सब्सक्राइब 27 नमबर जो लोग यहां बित बिधेग से संबंदित ध्यान रखिए कि बित बिधेग से संबंदित विशेष उपबंद जो है अनुछेद 117 में किये गए हैं ठीक है 108 में तो धन बिधेग की बात की ही की गई है लेकिन बित बिधेग में विशेष इन तीनों में बित बिधेग को के बारे में विशेष उपबंद है तो इस चीज को हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा अगला 29 नमबर आप से पूछा है कि राष्टिय हर्टी कल्चर मिसन जो रहा किस पंचवर्षिय योजना में आरम किया गया राष्टिय हर्टी करें बहुत बढ़ियां अर्शना जी सॉरी बढ़ी 29 नमबर बहुत बढ़ियां सही जब आप देख लेते हैं 29 नमबर का ध्यान दें इसका सही जो विकल्फ होगा जिन लोगों ने विकल्फ बी को चुला वो लोग होते हैं सही यह दसमी पंचवर्षिय योजना की बात है जब आपकी राष्टिय हार्टी कल्फ बिशन को प्रारम किया गया किस में दसमी पंचवर्षिय उजना में अगला है तीस नमबर आज की सीरीज का अंतिम प्रश्ण है सही जबाब देने की कोशिस करिएगा भारत में प्रथम उद्दोग जिसका विकास हुआ वह कौन सा है कुटीर उद्दोग, सीमेंट उद्दोग, आईरन और स्टील उद्दोग या अभियांतर की उद्दोग कौन सा जबाब इनमें सही होगा सबसे आसान है थोड़ा सा लॉजिक लगाना है सही जबाब सारी लोग दें 32, A, सुरिभान जी, A, बिनिज जी, बहुत बढ़ियां, सुसील जी, B, विकल्ब, C, B, आरा, 30, A देख लेते हैं सही जबाब, अगर मैं इसके सही जबाब की बात करूँ, तो विकल्ब, A, जो लोग चुनने एकदम सही हैं, बाई, प्रथम उद्दोग सबसे पहले कुटीर उद्दोग ही पन्याब इक्सित हुआ था, उसके बाद जितने उद्दोग आपको दिख रहे है ये सारे के सारे उद्दोग आए, कुटीर उद्दोग ही अंग्रेजों ने सबसे पहले बरबाद किया था, ठीक है, तो चलिए बाई, जितने लोग नए हैं, सबी लोग उसे समय, सुरुवात करें पहले क्वेशन से, पहला क्वेशन जो इस बार आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिला था, ठीक है, बिसुभूगल बहुत अच्छा खासा आया था ना इस बार, चलिए सुरुवात करते हैं, सबसे पहला प्रशन आप से पूछ रहा है, कि निमलेकित देशों के नामों में से, किसके नाम का मतलब लगभग होता है, 40 कभीलों का देश, कौन सब ऐसा है, जबाब आप बहुत तेजी से कमेंट करिए गया, सारे लोग, बहुत बढ़ियां प्रमोजी बाई, गोड़ इबनिंग राम निवास जी, फड़ा फट कमेंट करना सुरू कर दें, इसका जबाब क्या होगा, बहुत अच्छे, जबाब आने सुरू हो चुके हैं, बहुत बढ़ियां सुरुकान जी, मादवें जी, बहुत दिन बाद दिखाई दिये, गोड़ इबनिंग भाई, यादो आरप नाम भी कमेंट कर दें, पहला प्रशन आपके सामने रहा, कि 40 कभीलों का देश किसे बोलते हैं, अगर इस प्रशन की मैं सही उत्तर की बात करू ठीक, कि वह देश जिसका अपने आप में नाम है 40 कभीलों का देश, तो इसमें सही जबाब आपका जो होगा, ठीक, वो बिकल भी जितने लोग बताएंगे, वो लोग एकदम सही हैं, जो किर्जिस्तान है, इस देश का आर्थ है, 40 कभीलों का देश, क्योंकि ये जो किरिज आपका सब्द है ना, ये सब्द जो आपका है किरिज, ये सब्द आपका तुर्की सब्द है, और तुर्की में इस सब्द का मलब होता है 40, तुर्की में इस सब्द का क्या मलब होता है 40, तो 40 कभीलों का देश आपका है किर्जिस्तान, समझ गए ना, पहले प्रश्ण का ज तांबे के लिए, लौह के लिए, चांदी के लिए, या मैगनीज के लिए, सही जबाब क्या हो सकता है, बहुत तेजी से आप लोग कमेंट करें, गोडेबिनिंग भाई, दिपक जी, राम असी जी, चली भाई, स्वागत है, बहुत बढ़ियां भाई, किशन जी, बहुत अच लिए, तो विकल्प एक और जो लोग चुनने हैं, वो एकदम सही होते हैं, यह विकल्प आपका एकदम राइट है, तांबा, ठीक हैं, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्ण पर तीसरा नंबर देखे, तीसरा नंबर आप से पूछ रहा है, निमलिखित देशों म बहुत बढ़ियां, दिपक जी, दिब्यांसी जी, स्वागत है, रादे रादे रेशी जी, थोड़ा लेट हो गये, बहुत बढ़ियां, चलिए विकास जी, बहुत अच्छे, रजनीश, बहुत बढ़ियां बढ़ियां, देखते हैं, तीन नंबर प्रश्ण में, तीन बियतनाम वह राष्ण है, जो बिस सुमें दूतिये ब्रहत्तम कहवा निर्वात्तिक देश के तोर पर है, सीर्स देश कौन सा है, ब्राजील, सीर्स देश आपका इसमें है, ब्राजील, दूतिये है आपका बियतनाम, अगले प्रश्ण पर चौथा नंबर आपके सामने है, चोथा आपसे बोल ला है कि निमलिकित में से कौन सा एक चाय में नहीं पाया जाता जो चाय हम आप पीते हैं थीन नहीं पाया जाता कैफीन नहीं पाया जाता टेनिन नहीं पाया जाता या मारफीन नहीं पाया जाता चाय में कौन सा पदार्थ जो है नहीं होता इन में से बहुत बढ़ियां वाई बिसाल जीव बहुत अच्छे विकाश चलिए भाउना जी 4B बहुत बढ़ियां रिटका बिनिज जी बहुत अच्छे देखते हैं सही जबाब क्या है चाय जो हम सुबह जो है गुड मॉनिंग जिसके साथ करते हैं इसमें मार्फिन नहीं पाया जाता है मार्फिन छोड़के और कई चीजें इसमें मलब ऐसी चीजें होती हैं जो आपके लिए काफी अच्छी साबित होती है मलब शरीर के लिए भी वो अच्छी का मलब आप समझाए ये कौन अच्छी देखो चाय में पाया क्या जाता है एक तो थिनाइन कैफीन पाया जाता है चाय में थिनाइन कैफीन नाम है जो चाय में आपके पेपदार्थ में पाया जाता दूसरी चीज इसमें टेनिन पाया जाता है थी ओ फाइलिन भी पाया जाता है ये सब चाय में पाया जाते है मार्फीन नहीं पाया जाता है मार्फीन जो है इसके लिए अलग से इस्तेमाल करना पड़ता है चोथा के बाद पांचवा नंबर है पांचवा नंबर प्रशन देखेए निमलेखित देशों में से किस में प्रती गाये दुखध का आउसत उत्पादन सरबाधित है average आप से पूछा है milk production किसका गाये का चलिए बताएं बाई नीदर लेंड में, ग्रेट बेटेन में, डेनमार्क में या भारत में चलिए बताएं बाई, सबसे ज़्यादा पांच नमबर प्रश्ण, बहुत बढ़िया, डेनमार्क आ रहा है जबाब, बहुत अच्छे बाई, शुरकान जी, C विकल्ब, D विकल्ब भी है, चलिए देखते हैं, सही जबाब क्या है, पांच नमबर प्रश्ण में, जो लोग य बात करें, 2017 में की रिपोर्ट की अनुसार, मैं यह डाटा बता रहा हूँ, वहीं चीज अभी तक है सामने, ठीक, और यह रिपोर्ट दिया था, ICAR ने, उसके अनुसार सबसे ज़्यादा डेनमार्क की गाएं, औस जो है उत्पादन में, सबसे नमबर बन पर आती हैं, छे से पहला बंदरगा बोला राटरडम, बोला निदरलेंड में है, दूसरा बोला इगार को, बोला चाइना में है, C बोला मांटे वीडियो, उर्गवे में है, D बोला जकारता, इंडोनेसिया में है, कौन सा इनमें से सुमेलिर नहीं, कोई एक ही होगा, चलिए कमेंट करिए बहुत बढ़ियां अर्चना जी, 4D आप बहुत पीछे हैं, जल्दी आएए, 6 नंबर पर हम लोग हैं, बहुत बढ़ियां प्रफाकर जी, चलिए इगार को आ रहा है जबाब, बहुत बढ़ियां यह तेंद्र, चलिए वाई, सई जबाब देख लेते हैं, 6 नंबर में ध् में पड़ता है, तो इस विकल्प को ध्यान रखना है, कि गार को बंदरगाह आपका रूस में है, ठीक है, तो अनी चीजे जो है, बी विकल्प आपका जो लोग भी सोच रहें, बता रहें एकदम सही है, अनी के अनी आपके सही सुमेल हैं, अगला देख ले, 7 नंबर, 7 नं करें, 7 नंबर प्रेश्ट, बहुत बढ़ी आनेल जी, गोड एवनिंग, पहुच गया है भाई, बहुत बढ़ी आनेल जी, स्वागत है, चले भाई, इसका मादविन जी, डे विकल्प, बहुत अच्छे, प्रमोज जी, शंकर चंद बिश्वास जी, आप बीच में गायब ह हो गये थे, चले देखते हैं, इसका सही जबाब क्या है, राम राम भाई, अश्वनी जी, चले, 7 नंबर प्रश्ट में अगर देखा जाए, इसका सही जबाब क्या बनता है, तो 7 नंबर में जित्ते भी लोग यहाँ, इन्वीट, जंजात के बारे में बात कर रहे हैं, और जो है, ट्राइब्स हैं, पूरी की पूरी, इन्वीट जिनको नाम दिया गया है, और यह आपको मिलेगा कहां कहां पर, यह आपको मिल जाएगा, कैनेडा में भी निवास करते हैं, डेनमार्क में भी, यानि ग्रिन लेंड हो गया, अलाश्का, यानि अमेरिका के यह सहर है, यह आपकी आदिवासी जन जाती है, यानि मूल जन जाती है, इन तीनों जगों पर पाई जाएगी, स्वेडन में यह जन जाती नहीं पाई जाती है, ठीक है, जन जातियों से बिस्व के आदि, जो आपके ट्राइब्स हैं, एक तरीके से कम्मुनिटी, इन से सवाल हमेशा UP VPCS के pet question होते हैं, साथ के बाद art number देखिए, art number आप से पूछ रहा है, कौन सा युग में सुमेलित नहीं है, ठीक है, फिर से वैसा प्रशन, पहला बोला है, यह गरद नहीं, गदर पार्टी है, समझेगा, गदर पार्टी, लाला लाजपत रहा है, दूसरा बोला है, frontier गां क्या हो सकता है, बहुत बढ़िया अंजनी जी, प्रमोद जी ये विकल्प, बहुत बढ़िया प्रदीप, देखते हैं, सही जबाब इन में से क्या हो सकता है, बहुत बढ़िया वाई हर्विदिन्दर जी, अगर art number प्रशन के मैं सही जबाब की बात करूँ आपसे, तो सही जब आप के पिकल्प के तोर पर जिन्हों ने पिकल्प A को जैसे चुल लिया कि गदर पार्टी लाला लाजपतरायय यहां पर दिया है, जबकि आप जानते हैं कि गदर पार्टी की अस्धापना कहां हुई थी? सैन फ्रैंसिक्स को में, तेग का एक अमेरिका का एक सहर है, व लाला हर्दयाल ठीक है दूसरा नाम आता है लाला हर्दयाल का तो पहला विकल्प उचित नहीं है समझ गए ना पहला विकल्प उचित नहीं इसमें दो संस्थापक सोहन सिंग लाला हर्दयाल सैंट फ्रेंसिस्को में स्थापना 1913 बाकी आपके सब के सब सही है अगले और Freedom and Midnight, इधर राइटर हैं, इधर किताबे हैं, ठीक है, कौन सा सुमेली नहीं बताओ, दुरगादास, इंडिया फ्राम कर्जन टु नेहरू एंड आउटर, C बोला, केके अजीज, दमैन हो डिवाइड़ इंडिया, D बोला है, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, इंडिया विंस फ्रीडम, चलो बताओ, कौन सा इसमें सुमेली नहीं है, बहुत बढ़ी हैं, नेट प्रॉब्लम, अर्चना जी, इधर कोई ऐसी समस्या नहीं है, ठीक है, इस समय, मौबाइल इंटरनेट थोड़ा सा हर जगे स्लो हैं, बहुत बढ़ी हाँ, शिवरामन जी, देख लेते हैं, सही जबाब, नो नमबर में, जित्ते लोगों ने अभी तक इस में से, बिकल्ब के तोर पर चुना है, सी को, जैसे यहां केके अजीज को दे रखा है, इसके लेखक, अगर इसकी बात की जाए, तो इसके लेखक है वो, डक्टर रफीक, जाकारिया, इनका पूरा नाम है, ये लेखक हैं, आपके किसके, दा मैन हो डिबाइड इंडिया बाकी अन तीनों जो आपके दिये हैं वो आपके एकदम सही हैं फ्रीडम एड मिडनाइट के लेखक हैं लारी लेपियर कॉलिंस एंड डोमिनिक केके अजीज तो ये इसके लेखक ही नहीं दुरगादास ने लिखा इंडिया फ्राम करजन टू नहरू एंड आफ्टर और मौलाना अबुल जो है अबदुल कलाम आजार ने इंडिया विंस प्रीडम लिखी है आगे बढ़ लेते हैं दस नमबर दस नमबर देखें लोकनिरत क्या है मेघाले जो राजी यह इसका लोकनिरत बताईए नाटी है लोहो है बंबू निरत है या खांटुम है चलिए भाई इसको तो पढ़ते हैं सारी लोग बहुत बढ़ी हाँ बाल गोविंजी मेरी आवाज कट रही है ऐसा तो समस्या नहीं है वो नेटवर्ग इसू की वज़े से हो जाता है जब मोबाइल में आपके नेट थोड़ा सा सुलो होगा दस नंबर देख लेते हैं दस नंबर में यहाँ पर देखिए मेघाले राज जी आपका पूछा है देखो हमेशा जो आपकी Eastern country से भी सवाल बनते हैं और Eastern अपने जो इस्टेट हैं उनसे भी सवाल बनते हैं ठीक है क्योंकि भारत की नीती क्या है पूर्ग की ओर देखो तो हम इस पीडिया का सबसे बड़ा फाइदा होगा जब आप इनको प्रिंड कराके और जितनी जानकरिया मैं बोल ला हूँ इसको भी अब आप जितना जान सकते जितना जानते हैं पढ़ते हैं उन सभी को डेली उस पर लिखिये जैसे आपने लेक्शर देखा पीडिया डाउनलोड किया उसको प्रिंट कराईए और प्रिंट कराने के बाद हर एक उस पर अपनी जब आप मेहनत देंगे तो आपके लिए एकदम रामबान सिध्ध हो जाए ठीक है उतनी चीजें आपके लिए पचास को डेली जैसे इस समय तीस कोईशन है तीस कोईशन पर आपने हर दिन मेहनत कर लिया तो आप समझ जाईए कि आप अपने आप में गागर में सागर का काम कर रहे हैं दस के बाद 11 नंबर देखें 11 नंबर आपके लिए ये है बहुत बढ़ियां पूरण सिंग जबाब आ रहा है बहुत अच्छे देवेश रिद्गा शी दिग लेते हैं बाई जबाब क्या है इसका 11 नंबर में ध्यान दें 11 नंबर में अगर बात किया जाए तो 11 में जितने भी लोग यहां विकल्प ए को राइड बता रहें इगनम सही होते हैं बैप पंजाबी भासा का जो टैगोर माना गया वो पूरण सिंग को माना गया है सरदार पूरण सिंग या पूर्ण सिंग बोलते हैं ठीक इन्हें पंजाबी भासा का टैगोर कहा जाता है कारिकाल इनका एक तरीके से देखा जाए 1882 से 1932 तकी यह पूरी तरीक के निमलिखित इग्बूं में से कौन सा एक सही सुमेलिद नहीं है कोरकूं महराष्ट्रा जूमर्ब हरियारा थाली हिमाचल प्रदेश मुकना मरीपूर चलिए अब आपके पास 5 सेकंड है जल्दी से जबाब कमेंट करिए 12 नंबर प्रश्ण में बहुत बढ़ियां भाई ब बहुत बढ़ियां ने दी सुनील पांडे जी बहुत लेट से हैं चलिए इसके सही जबाब कि अगर मैं बात करता हूं 12 नंबर तो 12 नंबर में ध्यान दें अगर आप ऐसा सोच रहें 12 बेकल्ब में यहां पर सुमेलिद नहीं पूछा है यहां देखिए C को थाली को बोला ह हिमाचल प्रदेश से थाली नित को यहां पर एक तरीके से जोड़ रहा है हिमाचल प्रदेश से लेकिन यह आपका कहां का है उत्तराखंड का है थाली जो है यह उत्तराखंड का है तो हिमाचल प्रदेश से जोड़ना इसका गलत है बाकी आपका कोरकु दिया है वो तो सही है ठीक है जूमल लोकनेती है हर्याणा का हई है मुकना जो है ये मड़ी के पूरका तो हई है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन पर बारा के बाद तेरा नंबर देख लें तेरा पूछ रहा है निम्न में से कौन सा जोड़ा सही है सी राज गोपालाचारी इंडिया बिंस फ्रीडम मडी संकर अइयर दा पाकिस्तान पेपर्स सविता पांडे दा पाथ टू पावर डी विकल बोला मार्गेट थ्रेचर दा फ्यूचर आफ एन पीटी कौन सा जबाब इन में से सही हो सकता है वो आपका चाहिए चलिए बहुत बढ़िया डी विकल पा रहा है बी विकल पा रहा है देख लेते हैं 13 नमबर में ध्यान दीजिए इसमें अगर मैं सही जोड़े की आप से बात करूँ तो सही जोड़े के तोर पर इसमें सबसे राइट आप्शन है 13 नमबर का जो लोग विकल बी को बता रहा है राइट वो एकदम सही है ठीक है मड़ी शंकरा येर के बारे में बात कर रहा है कि इन्हों ने कौन सी पुस्तक लिखी दा पाकिस्तान पेपर्स वहीं जैसे यहां पर अनिविकल्पों को देख लीजिए ठीक है ये आपका सही है सभिता पांडो को बता रहा है दा पाथ टू पावर ये गलत है सभिता पांडे की जो आपकी पुस्तक है ठीक है वो आपका ये दा पाथ टू पावर ये लिखी गई है मार्गेट थ्रेचर के द्वारा और सभिता परंडे के द्वारा लिखी गई है दा फ्यूचर आफ एन पीटी ठीक है आगे बढ़े लेते हैं अगला प्रशन 14 नंबर देखें निम्ड में से कौन एक कैबिनेट मिशन का सदस ही नहीं था भाई बहुत आसान प्रशन है पैठिक लारेंस, जान साइमन, इस्ठेफोर्ड क्रिप्स, एवी अलेकजंडर चलिए इसमें से सही जबाब कौन सा होगा इसका सही जबाब बोलिए कोई दिककर नहीं है महाजन जी ठीक है, दिककत हो जाती है ऐसी जल्दवाजी में कुछ चीजें हो जाती है चलिए 14 नंबर प्रश्मत पर आईए बहुत बढ़ियां प्रमोजी बहुत बढ़ियां श्युरमन जी देखते हैं, सही जबाब क्या है 14 नंबर में देखिए जो लोग यहां पर विगल Cabinet Mission का सदस तो Cabinet Mission में कहीं भी जान साइमन नहीं सुना था जो साइमन कमिशन 1928 में आया था जान साइमन उसमें था उसका एक तरीके से यह हद्दिश था जबकि पैठिक लारेंस, इस्टेफोड क्रेप्स, एबी अलेकजिंडर यह तीनों के तीनों Cabinet Mission से सब बद्द थे अगली चीज इसमें Cabinet Mission भारत कब पहुचा यह जबाब आपको देना है कमेंड के मादम से बताईएगा अगले प्रशनित पर बढ़ते हैं पंद्रा नंबर प्रशन आपसे पूछा है कि क्लोन वरण जो होता है इसका प्रियोग किसमे किया जाता है यानि क्लोनिंग का प्रियोग किसमे करते हैं मुंगफली में, सरसो में, गेहूं में, आलू में किसमे हम क्लोनिंग सिस्टम में यूज करते हैं बहुत बढ़िया बेखल पारा बहुत बढ़िया बाल गोपिन जी चलिए भई देख लेते हैं इसके सही जबाब अगर मैं 15 नंबर की बात करूं कि क्लोनिंग हम किसमें इस्तेमाल करते हैं तो ध्यान दीजिए 15 में जो लोग बेखल के तोर पर यहां पर चुनने हैं कौन सा जबाब क्लोनिंग किसमें हम लोग यूज करते हैं क्लोनिंग यूज होता है आपके आलू में तो डीब इकल जो लोग भी चुनने हैं वो लोग एकदम सही है ठीक आनी तो सीधे सीधे बुवाई वाली फसले हैं लेकिन आलू में जो है हम क्लोनिंग करते हैं जानते नहीं ह हो जाता है 14 15 के बाद 16 नंबर आपसे दिख रहा 16 नंबर आपसे बोला कि निम्न इगमों में से कौन सा सही सुमेलित है यह चिकित्सा की साखाएं इधर मानों अंग दिए कार्डियो लॉजी को बोला स्वसंतंतर से संबंदित गैस्ट्रियो एंट्रियो लॉजी को बोला कि पाचन तंत्र से संबंदित है यूरोलोजी को बोला तंतर का तंद से संबंदित है एक ही कोई सुमेलित है उसको बता दें आप लोग 16 नंबर जो बताएगा उसको हम डाक्टर मानेंगे बहुत बढ़िया भाई निरोलोजी वाला विकल पा रहा है रूबी जी बहुत आ रहे हैं डेवीकल पर एकदम सही ठीक है हमने आपको डाक्टर की उपाधी दे दी है सभी को ठीक है डाक्टर ऐसा नहीं Mbbs पढ़ा जाए PhD वाले भी होते हैं परिशान नहीं होना है सोला के बाद सत्रा नंबर देख लें सत्रा नंबर आपका है औक्साइनोमेटर का प्रियोग करते हैं किसमे भाई प्रकास अंसलेशन की दर्णापने में या फिर ब्रिधी दर्णापने में या रशाकर्शन की दर्णापने में या उर्जाहरास की दर्णापने में चलिए बत नमबर में जित्ते लोग भी यहां पर कमेंट कर रहे हैं ठीक बिकलप के तोर पर इसमें B को चुनने हैं कुछ लोग बरिधि के बारे में बोले एकदम सही हैं बरिधिदर्म आपने पर प्रियोक करते हैं आक्षनोमीटर का ठीक किसकी बरिधिदर्म जो भी आपके प्लांड् करते हैं तो बिकल बी सही है अगला देख लें अगला प्रश्ण आपके सामने 18 नंबर 18 आप से यह बोला है कि भारत में विक्सित प्रथम बौनी धान की किस्म कौन सी है अगर इसके सही जबाब की बात करें ठीक है कि कौन सी है जया भी आ रही है जबाब के तोर पर तो इसमें सही जबाब आपका है 18 नंबर प्रश्ण में जो लोग बिकल बी को बता रहे सही होते हैं एकदम सही जया इन प्रजातियों में इसे ऐसी है जो भारत की आपकी प्रथम बौनी धान की किस्म थी ठीक है कुछ लंबी धान की किस्म में होती है कुछ बौनी होती है तो जया, यह भारत की पहली जो है धान की बाउनी प्रजाती रही, 18 के बाद 19 नमबर देख लें, 19 आप से बोल ला है कि निमलिखित में से कौन सा पदार्थ साक नासी है, ठीक है, पहला बोल ला है क्लोरा पाईरी फ्रांश, B बोल ला है आपका कारवें डांजिम, C आपका बोल बोल ला है क्यूगल फॉंस और D बोल ला है ब्यूटा क्लोर, चलो भई हर्वी साइड, साग नासी मलब हर्वी साइड, चलो 19 नमबर क्या जवाब हो सकता है, बहुत बढ़ियां, बहुत बढ़ियां सीवी कल पा रहा है, चले D भी आ रहा है, बहुत बढ़ियां रूबी ज देख लेते हैं, 19 नमबर में, 19 नमबर में ध्यान दे, हर भी साइड के तोर पर जो लोग हम इस्तेमाल करते हैं, वो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कि इसका ब्यूटा क्लोर का, ठीक है, ब्यूटा क्लोर आप जानते हैं कि जैसे धान की रोपाई हुई, जब धान की र 20 नंबर आपसे पूछ रहा है कि मानो मोत्र का पीला रंग एक वर्णख के कारण होता है, जिसे कहते हैं कौन सा वो वर्णख है, जिसको साइटो क्रोम बोलते, यूरो क्रोम बोलते, या होमो क्रोम बोलते, या फिनाली क्रोम बोलते, किसकी वज़े से मोत्र का रंग ये पीला होता है बहुत बढ़ियां रंजन जी बहुत अच्छे भाई अगर सही जब आपकी बात करते हैं इसमें कि क्या वो है आपका विकल्ब सही तो इसमें से 20 नंबर में जित्ते लोग भी विकल्ब को बता रहें सही एकदम सही है यूरो क्रोम की वज़े से जो है ये एक ऐसा से संबंदित था साइट्स बताएं परियावरण संरचन इन्फरमेशन टेकनालजी जर्नल जो है जर्नल यानि पत्रकारिता या इनमें से कोई नहीं कौन सा जबाब इनमें से सही है 21 नंबर में बहुत बढ़ियां बहुत अच्छे भाई चलिए इसके सही जबाब की बात कर अगले प्रशन पर बढ़ जाएं 21 के बाद 22 नंबर बोलो लहा एक पुरसकार के बारे में मैंने आपसे पूछाए बताएं क्लार्क वीवेविन पुरसकार किस से संबंदित है वनी जीव सुरच्छा परियावरण संरचन जल संरचन या फिर खेल क्लार्क वीवेविन पुर 22 नंबर में 22 नंबर में जित्ते भी लोगों ने अभी वी विकल्ब चुना है ना जित्ते भी लोगों ने वी विकल्ब चुना है ये एक दम से गलत हैं ठीक है क्लार्क वी वेविन जो पुरसकार दिया जाता है ये वनी जीव सुरच्छा में दिया जाता है अब आगे से द पर्यावरण का मंत्री इपना होता या फिर उपराष्ठपद को बनाते हैं कौन सा जबाब इसमें सही है कि सुसिल जी बहुत ज्यादा पीछे हैं 23 नंबर में निहाल जी इदम देख गया बहुत बढ़ी आवाई 23 बैस्ट एजू के जो है एजूकेशन गुरूप चलिए वह स्वागत हैं जित्ते भी लोग हैं और जित्ते लोग नए हैं सभी को चैनल जुरू सब्सक्राइब करके जाना है सुबह 8 बजे साम 8 बजे मिलिए चलिए देखते हैं कलुना जी दिख गए बहुत लेट थे आप 23 नंबर प्रश्ण में जो सई जबाब है ये विकल्प आप आपका एक के तोर पर है प्रधान मंत्री होता है राष्टि ये वनीजी बोर्ड का आपका चेर मैं नध्यच आगे बढ़े लें 24 नंबर देख लें 24 आपसे यह पूछ रहा कि जो है परंबी कुलम वनीजीव भ्यारण है कहीं पर ना किस प्रदेश में बताओ केरल में तमि जी बहुत अच्छे 24 नंबर में जिन्होंने बिकल्ब के तोर पर अभी एक को चुना है बार बार ठीक है इनको मैं सही बोल ला हूं बहुत अच्छे केरल ठीक है सारे लोग साहिए यह आपका केरला में औस्थित है आगे बढ़े लेते हैं अगले प्रशन पर 25 नंबर हैं ठीक है मान जाएंगे सही कौन सा है मनाने की बी बिकल पारा है चली बाई बी है बी है डी बिकल भी है नगोया भी है सही है 25 नंबर जो लोग यहां पर बिकल बी को चुन नहीं है कि मॉन्ट्रियल प्रोडोकाल गलत हुँगे नगोया प्रोडोकाल ओजोन डेब मनाने की घोसरा यहां हुई थी ठीक है प्रस्ताव आना और घोसरा दोनों चीजों में अंतर है प्रश्ण के हिसाब से वहां उत्तर आपसे मंगता है 29 नंबर देख लें 29 यूँ पूछ रा कि 2019 19 WEF ठीक है World Economic Forum बैस्विक प्रतियस परदा सूचकांग में भारत की रेंग क्या है 54, 66, 68 या 74 कौन सा जबाब 26 नंबर का आपका एकदम सही है उस जबाब को आप लोग कमेंट करें 26 नंबर में जित्ते भी लोग यहां पर कमेंट के तोर पर बोल लें बीशे और देखते है इसमें 26 नंबर का जो सही जबाब है यह पिकल पाप का जो रेंग है भारत की बैस्विक परदा सूचकांग में यह पहुंच चुकी है और 60 मी ठीक है तो यहां पर सी पिकल पाप का राइट है 26 नंबर का 26 के बाद 27 नंबर बढ़ते हैं यूपी सरकार ने उत्तर प्रदेश अपनी जो गौर्वर्मेंट है न इसने कुछ लच्छ रखा है एक ट्रिलियन डालार अर्थ ब сложно बनने का बताओ कितने सालों में तीन सालों में पांच साथ सालों में आगामी कितने सालों में हम एक ट्रिलियन की अर्थ बेएस्था बना देंगे अपने आपको चले वह 26 के बात 27 नमबर प्रश्ण का सही जवाब क्या हो सकता है ठीक है बहुत बढ़ियां भई 27 नमबर प्रश्ण में अगर हम सही जवाब की बात करें तो 27 नमबर प्रश्ण में उत्तर प्रदेश सरकार ने जो लच रखा है आगामित तीन सालों में एक ट्रिलियन अर्थ ब्युस्था बनाने का लच्छ रखा है और भारत तो जानते हैं कि भारत को भी जो है इस समय मौझूदा सरकार पांच ट्रिलियन अर्थ ब्युस्था की योल ले जा रही है अगला है आपका 28 नंबर सुमन पहल एक पहल है ठीक है एक योजना है किस उद्देश के लिए सुरू की गई भाई आइनो इस फेर का अन्वेशन के लिए मचवारों की आपदाओं से सुरच्छा के लिए महिला सिक्षा के लिए या गोडवत्ता पूर्ड स्वास्त देखभाल के लिए 28 नंबर प्रश सुमन पहल को विकल्ब डी से संबद्दित बता रहे ठीक है ये लोग एकदम सही है बाई गोडवत्ता पूर्ड स्वास्त देखभाल के लिए ये सुमन पहल आपकी चालू की गई थी ठीक है आगे बढ़ लेते हैं 29 नंबर देख ले 29 आप से यूं बोला कि हुनारहाट प् एकदम क्लियर देख गया है बहुत बढ़ियां शंकर जी बहुत बढ़ियां समझ जी देख लेते हैं बाई इसका जबाब क्या है तो इसके जबाब में 29 नंबर जित्ते लोग यहां पर विकल्ब चुनेंगे सी ये होंगे एकदम राइट प्रियाग राज में इसका आयोज प्राइदार देश था ठीक है जापान, फ्रांस, जर्मनी या या यूके साही जबाब तीस नंबर प्रश्न का क्या हो सकता है आप लोग कमेंट करिए बहुत बढ़ियां गोरो जी बहुत लेट हो गया आज आप तीस नंबर का सही जबाब क्या हो सकता है बहुत बढ़ी है बहुत अच्छे भाई चले सही जब आप देख लेते हैं तीस नंबर में जित्ते भी लोगों ने ए बिकल्प चुन लिया है इनको मैं सही बोलूँगा जापान आपका वो देश है जो IWW 2019 के लिए भागिदारी देश के तोर पर आता है तीस आपकी प्रशनों की स्रिंखला समाप्त होई सुरुवात कर रहा हूं आज के प्रशनों पर देरना करते भी हैं सबसे पहला प्रशन आपके सामने है ठीक है पूरी तरीके से कंसंट्रेट हो जाएं राजी के खर्च पर हज की बेवस्था करने पहला भारतिय सासक कौन था सही जबाब क्या हो सकता है जबाब तेजी से कमेंट करें बहुत बढ़िया गरिमा जी आज सब कुछ बंद किया था सारी चीजे बंद थी इसलिए मौर्निंग में कोई करेंट आपकी नहीं हुई बहुत बढ़िया चले भई देखते हैं सही का एकदम सही होता है आगे बढ़ते हैं यह पहला भारतिय सासक था इस चीज को ध्यान रखिएगा पहला भारतिय सासक फिरोज सा तुगलक था जिसने राजी के खर्च पर हज की भ्यवस्ता की जैसे इस समय केंसरकार भी करती है कि हज पर गये सारे विक्तियों को बाद में किया कुछ न कुछ चीजें प्रोवाइट कराई जाती है बहुत सारी चीजें है जो वहाँ पर उन्हें छूड मिलती है कवीर और धरमदास के मद्ध कुछ बादचीत है समवाद है इसका संकलन का सीर सक्या है किस नाम से वो किताब है भाई सबद में है अमर मूल में है साख रश्मिवाला जी अरचना जी स्रियंका जी बहुत बढ़ियां देख लेते हैं दो नंबर प्रशन आपका जवाब क्या हो सकता है दो नंबर में ध्यान दें कि यहां कवीर दास और धरमदास के बीच में सवाल जवाब के बारे में पूछा है प्रशन तो यहे पूरा का बाकी साखी की बात किया जाए, सबद की बात किया जाए, रमयनी, ये तीनों के तीनों आपके कबीरदास के क्या है, रचनाये हैं, ठीक है, लेकिन बादचीत जो है किसमे है, अमरमूल में है, अगला प्रशन देख लें, तीन नंबर, तीन नंबर आपसे पूछ राए कि निम अरिगो डेवनिंग बहुत बढ़ी हैं, तीन नंबर प्रशन, दीपक जी बहुत अच्छे, भी विकल्फ है, बहुत बढ़ी हैं फरीन, देख लेते हैं, तीन नंबर में अगर, आप लोग कमेंट थोड़ा सा जो है तेजी से करें, बरकरी संपरदाय की अगर मैं आपसे बात गया था, एक था आपका धरकरी और एक था आपका बरकरी, इन दोनों के बारे में इस से पहले धरकरी से प्रशन एक पूछा था, उसमें पूरा डिटील में बताया है, थीक, तो ये बरकरी से था, इसके आपके प्रमुक थे, नाम दिए, अगला प्रशन है, ये भक्ति सु आँ सारीदु नूद्धीन को या फिर ख्वाजा कुत दिन बक्तियार काकी उसिख चाल नंबर प्रश्ण सही जबाब क्या हो सकता है अफ नेट्वर्क तो समस्य यहां तो कोई भी नहीं है भई बहुत बढ़ी हैं चले देखते हैं चार नंबर का सही जबाब क्या होता है है इसमें बिकल के तोर पर यहाँ पर डी बला ये लोग एकदम सही हैं सेख सलीम चिस्ती को सेख उल हिंद की चिस्ती संपरदाई treaty था चिस्ती साखा के सबसे अंतिम क्या थे ये संथ माने जाते हैं सूफी माने जाते हैं और इसके बाद में ये बहुत दिनों तक अरब में रहे थे सौधी अरब में तो अरब में ही उपाज कौन सी मिली थी सेख उल हिंद की समझ गए अरब में इनको सेख उल हिंद की उपाज मिली थी चार नमबर के बाद पांच नमबर देखें पांच अपसे बोला कि निम्ण में से कौन स आयुग में सही सुमेलित नहीं है ठीक है ध्यान दीजेगा कौन सा इसमें मैच नहीं है पानीपत का प्रथम युद 1526 खानवा का युद 1527 घागरा का युद 1539 चंदेरी का युद 1530 मुझे नहीं लगता इसमें कोई भी गलत करेगा चली पांच नंबर जो है जबाब आप लोग कमेंड करिए गोड इबनिंग भाई सभी का स्वागत केदार जी स्वागत है आज हाँ मॉर्निंग की क्लास नहीं थी राम राम चली भाई बहुत अच्छे सारे लोग जबाब आ रहे हैं पांच नंबर देख लेते हैं पांच नंबर यहां देखिए यह तो दिया पानिपत का प्रथम 26 सही है 27 सही है 29 सही है यहां चंदेरी के युद्ध को 30 लिख दिया है 1530 यह 1528 की बात है ठीक है 1528 की बात है इसलिए यह विकल्ब सुमेलित नहीं था और सब के सब सुमेलित हैं यह आपके क्या यह जो युद्ध हुआ था चंदेरी वाला 1528 वाला यह हुआ था बाबर के बीच और मेदिनी राय के बीच किसके किसके बाबर और मेदिनी राय के बीच में हुआ था तो कभी कभी डैरेक भी पूछ लेता है तो इसको भी ध्यान रखिए, ये सभी के सभी युद्ध बाबर के द्वारा लड़े गए हैं, ठीक चैपानीपत है, खानवा है, घागरा है, चंदेरी है, इसका क्रम जरूर याद रखेगा, पांच के बाद छे नमबर है, छे नमबर एक फेमस चीज है आपसे, अकबर ने मजहर नामा की घोषडा किस वर्स की थी, मजहर नामा, पंद्रा सो आपका नमाशी में, पंद्रा सो असी में, सत्रा सो बैयासी में, पंद्रा सो चेतर में, मजहर नामा की घोषडा आगबर ने कव की, चलिए भई, इसका जबाब क्या हो सकता है, बहुत बढ़ियां भई, सबी हमें टो इसमें जिन लोगों ने अभितक नम्बर प्रस्ण में provides 1579 की बात है जो हैंट अंड़ारी 599 की बात है जब अक्बडव ने सारी सारी जितने धार्मिक माम थे ऩहिंग जितने धर्म से मामले थे इन सारे मामलों को अपने हाथ में लिया था इस धार्मिक मामलों को अकबर ने पंदरा सो उन्याशी में अपने हाथ में लिया और तब किया हुआ इसी को मजहर नामा नाम दिया था और अकबर ने इस चीज की घोश्रा भी की थी ठीक है चलिए ये जो मजहर नामा है न ये जो था बैक्ति इसके पीछे धिमाग किसका था जानते हैं ये अबुल फजल के पिता थे अबुल फजल के पिता थे जिनका नाम था आपका सेख मुबारक इन्हों ने इस मजहर नामा को तैयार किया था सेख मुबारक नाम था तो सेख मुबारक ने किसको तैयार किया था मजहर नामा को और उसकी घ प्रशनाव का साथ नंबर देखें साथ नंबर आप से पूछ रहा है कि समराथ अकबर द्वारा निम्न में से किसको जरी कलम की उपाद दी गई थी बताएं भाई मुहम्मद हुसाइन जो है मुकम्मल खान या अब्दुलसमद या मीर सयद एली कौन से जबाब साथ नंबर का सही हो सकता है साथ नंबर में ये रीती रिवास से संबंदित सारी चीजें होती है ठीक है अलग-अलग धर्मों में आप भी जानते हैं कि सारी काम अलग-अलग व्यक्तिव को सौपे जाते हैं उन्हीं से संबंदित पूरा एक लेख था बहुत बढ़ियां वही देख लेते अकबर के दर्बार का प्रशिद्य जो है एक तरीके से बोला जाये तो ग्रंथ करता था जितने भी ग्रंथ लिखे गए अकबर के दर्बार में उनमें एक महत्पूर्ण ग्रंथ करता था मोहमद हुसेन इसी को जरी कलम का जो है उपाद दिया गया था ठीक है ये कस्मीर का कहां का था कस्मीर का था और इसको जेरी कलम की उपाद दी थी अकबर ने आगे बढ़ लेते हैं साथ के बाद आठ नंबर में आठ नंबर ध्यान दे आप लो जंजातियों से संबंदित प्रश्ण है कौन से राज में हलाम नोटिया जंजाति मुखी रोप से पाए जाते हैं इये में महा की एक तरीके से ट्राइबस हैं महराश्च्टा की केरला की तरिपुरा की या चतिस गरगी आठ नंबर सही जबाब क्या हो सकता है आठ नंबर का सही जबाब आपका क्या होगा बहुत बढ़ी हारा केजी चले इसका सही जबाब देख लेते हैं आठ नमबर में ध्यान दें जिन लोगों ने यहाँ पर आठ नमबर में बेगल के तोर पर यहाँ त्रिपुरा को जबाब दिया है यह लोग सही हैं भई त्रिपुरा की मोख्य जबाब पढ़ेंगे तो हलाम मिलेगा और नोटिया मिलेगा ठीक है त्रिपुरा राजी में यह मोख्य रूप से पाए जाते हैं तो जनजातियों से संबंधित प्रश्ण हमेशा UPPCS के pet questions में होता है नो नमबर देख लें नो नमबर आपसे साधारन सा पूछा है मेघाले का पठार भाई किसका भाग है हिमालेस रेंडी का प्राइदी पिये खंड का या पूरबी घाट परबतों का या सत्थपुडा की जो आपकी range पढ़ती है उसका मेघाले का पठार किसका भाग है प्रमो जी बहुत अच्छे सिवरमन जी चलिए देख लेते हैं इसका सही जवाब नो नमबर प्रश्ण का क्या हो सकता है तो नो नमबर प्रश्ण में जिन्होंने विकल्पी यहां B को चुना है एक दम सही है प्राइडीपी ए खंड का यह एक भाग है कौन सा मेघाले का जो आपका पठार पड़ता है तो यह प्राइडीपी ए खंड का पूरा का पूरा भाग है ठीक अब इससे सम्मधित अगर आपसे प्रश्ण UPPCS दूसरी तरीके से पूछेगा तो आपसे पूछेगा चुकि आप जानते हैं ना यह जो मेघाले पठार है ना यह प्राइडीपी ए खंड से क्या हुआ अलग हुआ प्राइडीपी ए खंड से एक तरीके से अलग हो गया और किसके द्वारा प्रिथक हुआ यहां पर भ्रहंसन हुआ था तो यह तूटा का पूरा का पूरा मेघाले वाला जो पठार हुआ यह प्राइडीपी ए पठार से तूट गया आपका तो Pride EPA पठार से जब यह तूटा तो यह किस गैप के द्वारा अलग होता है तो मेघाले पठार और Pride EPA पठार के बीच में मालदा गैप पाई जाती है कौन सी गैप मालदा गैप इस चीज को ध्यान रखेगा आप से डायरेक्ट भी पूछ सकता है कि मालदा गैप किन दो जो है पठारों के बीच है तो Pride EPA और मेघाले आगे बढ़ लेते हैं दस नंबर ध्यान दें दस नंबर आप से पूछा है इनके नाम सुना होगा किंगरी विंगरी नीती माडा यह हैं क्या भाई अखिर दर्रे हैं नदिया हैं परबत हैं या धार्मिक अस्थल हैं दस नंबर प्र बहुत अच्छे देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या है के दर जी आप डी विकल्ट दे रहें अगर दस नंबर प्रश्ण में सही जबाब से इसमें बात करूँ आपसे तो जिन्होंने भी यहां पर ए विकल्ट को बताया है ये लोग एकदम सही हैं किंगरी आपका दर्र है विंगरी भी है नीती भी है माडा है माडा को हम लोग पढ़ते हैं किताबों में यह माना लिखा मिलता है लेगिन माना को ही माडा दर्रा बोलते हैं ठीक नीती दर्रा माडा दर्रा विंगरी और किंगरी यह सब दर्रों के नाम है ठीक दर्रे यानि पहाड़ों के बीच म दूसरा देख लिजे जैसे इसमें दिया है आपका ये तिबबत से किसको जोड़ता है तिबबत से हिमाले को तिबबत और हिमाले के बीच में प्रमुख दर्रा आपका नीती है इसको भी ध्यान रखें क्योंकि ये प्रशन भी पूछा जाता है तिबबत और हिमाले के बीच म भारत और तिबबत के बीच में है, वहाँ पर जोड़ने का कारी करता है आपका माना दर्रा, अगली चीज अगर देखें, इसमें अनी जो दिये हैं, माना दर्रा थोड़ा सा फेमस इसलिए है, अगर यहाँ से प्रश्णी UPPCS आपसे बनाना चाहें नया, तो नया प्रश्णी यह बना देगा, कि माना दर्रा में ही आप जाओगे, तो आपको यह मिलेगा चिर्वितिया, अस्थान, चिर्वितिया एक जगे मिलती है, माना दर्रा में, चिर्वितिया या इसको डूंगरूला, इसके बारे में पढ़ा होगा आपने, ठीक, डूंगरी ला, डूंगरी ल देुताल जील, ठीक है, इसी दर्रे के रास्ते में आपको देवताल जील मिलेगी, एदो ताल जील ही वो है जहां पर अलगनंदा की सहायग नदि, जिसका नाम सरस्वती है, सरस्वती का उद्दरह होता है, ठीक, तो यहाँ से अगर प्रश्ण बनाना चाहे, तो आप से घुम है 1565 मीटर है 1365 मीटर है या 1260 मीटर है चलिए इसका जबाब क्या हो सकता है अनियल जी स्वागत है भई 11 नंबर प्रश्ण क्या हो सकता है सही जबाब बहुत बड़ी हाँ विविकल पारा है बहुत अच्छे देख लेते हैं कि इसका सही जबाब क्या है तो 11 में जिन्होंने इसकी उचाई के तोर पर कमेंट किया है विकल सी को एकदम सही है वई 1365 मीटर उचाई है किसकी पारसनात पहाड़ी की अब ये पहाड़ी आपका कहा है पारसनात पहाड़ी सीधा सीधा भी सवाल पूछा है ये जारखंड में पढ़ती है कहां पर जारखंड में पढ़ती है और जारखंड राज के जब आप जाएंगे जिला एक है गिरीडी ही जारखन डाजी का एक जिला है जिसका नाम है गिरीडी ही, गिरीडी ही जिले में यह आपका इस्थित है पारसनात पहाडी, ठीक, आगे सबसे जरूरी चीज़ जो यहां से दूसरा प्रश्ण यूपीपीसियस पूछता है पारसनात पहाडी से, वो यह पूछता है, वो न दो तरीके से पूछा जाता है, ठीक, एक तो कहां पर सीधा-सीधा किस जिले में अस्थापित है, तो गिरिडी, अगर पूछ लिया, सिखर जी जैन मंदिर कहां है, तो पारसनाथ पहाडी पर, पारसनाथ पहाडी कहां है, जार खड़ में, ठीक, उचाई क्या है, तेरा सो वा तापती का सही अंक्रम, ठीक है, सही आर्डर इसका कौन सा है, पहले गोदावरी, फिर नर्मदा, फिर महानदी, फिर तापती, अगर ध्यान होगा आप लोगों को, कि इनकी लंबाईयां क्या है और ओही क्रम में, तो आप फटा-फट कमेंट करें, गोदावरी, जबाब क्या हो सकता है, सही जबाब के तोर पर बारा नंबर में, जिल लोगों ने भी यहाँ विकल बी को ध्यान दीजे थोड़ा सा, विकल बी में दिया है गोदावरी, नर्मदा, महानदी और तापती, यहीं इसका सही क्रम है, एसेंडिंग आर्डर में, क्योंकि आप ज तो नर्मदा की लंबाई पढ़ जाती है, तेरा सो बारा किलोमीटर, नर्मदा जो आपकी नदी है, इसकी लंबाई तेरा सो बारा किलोमीटर, उसके बाद महानदी पढ़ेगी आपकी, महानदी जो है, महानदी की लंबाई जो पढ़ती है, यह आपकी पढ़ती है, आट सो नदी फिरतापती, ठीक है, आगे बर लेते हैं, तेरा नमबर देख लें, तेरा आप से पूछ रहा है कि गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी, ठीक है, जो एक तरीके से इकठा हुई है, बहुत दिनों की एक तरीके से इकठा मिट्टी है, कछार उसी को बोलते, क्य चलिए भई, सी विकल पा रहा है, देख लेते हैं सही जबब, तेरा नमबर में यहाँ पर ध्यान दें, कि गंगा का जो पुराना आपका मैदान है, और यहाँ पर जितनी आपकी गंगा के मैदान में जो पुरानी कछारी मिट्टी जमा है, यस मिट्टी को हम लोग बोलते ह जो है बांगर, तो विकल बी जिन लोगों ने चुना है, वो एकदम सही है, ठीक है, बांगर जो मिट्टी होती है न, इसमें जहां तक जैसे जो नदियों का पानी पहुंचता है, आपके आसपास के इलाखों में, तो जहां पर पानी पहुंच रहा, उससे जो उपर वाले उससे जो उचे अस्थान होते हैं, जहां पर नदियों का पानी सामान रूप से नहीं पहुंचता है, खास कर किसका बाढ़ का पानी, तो वहां पर क्या होता है, वहां पर ये मिट्टी जमा हो जाती है, और इस मिट्टी का जो कलर होता है, ये पीला होगा हलका सा, और हलका स का खून के कलर का और पीली मिट्टी होती है ठीक तो ये चीज़ें दोनों इसमें पाई जाती है बाड़ से जो आपकी परिय जमीन होती है वहां पर ये मिट्टी एकठा होती है चौदा नंबर चौदा आप से पूछ रहा है विज्ञान जगत से है नहीं इसी से है आपके वन तो अताहा ठीक, बेसिकली अगर देखें, कौन सी एक हिमाले बनस्पत की जाती नहीं है, हिमाले बनस्पत के बारे में आपने पढ़ा होगा, बताएं, जूनिफर, महोगनी, सिल्वर फर या इस्पूस, इन चारों में से वो कौन सी आपकी बनस्पती है, जो हिमाले की जाती नहीं है, चोदा नंबर का, शिखा जी नमस्ते, चलिए लग जाईए, ए विकल्ब बहुत बढ़िया, चलिए वई, देखते हैं इसका सही जबाब क्या हो सकता है, तो सही जबाब में चोदा नंबर में जिन लोगों ने यहां विकल्ब के तोर पर, हिमाले बनस्पतियों के बनस्पतियां, तो वहाँ पर यह ब्रिच पाए जाते हैं, ठीक, इसलिए प्रशन थोड़ा सा मलब दीप आपका बेसिस का है, और यह दिया हिमाले से है, लेकिन ओरिजिन प्लेस अगर देखा जाए, तो यह वट जोगर्फी का पार्ट है, ठीक, और खासकर जब आप बात करेंगे उस्ट कट बंदी हैं जलवाईव का यह हिस्सा है, जहां पर उस्ट कट बंदी हैं जलवाईव पाई जाएगी, तो वहाँ पर उत्तरी और दचनी अमेरिका खास कर जब आप इसमें देखेंगे वहाँ की वनस्पतियां, तो महोगरी उद्न में पाये जाता है, यह इसलिए तत्तता लिखा है, और एक सब्द आप लिख देता है, तो समझ जाते हैं कि उसका जो है उत्तर अपने आम में बदल जाता है, चोदा के बाद 15 नमबर देख लें, 15 नमबर विकरण से है, रेडियेशन से सवाल है, निम्नमे से किस विकरण में उर्जा जो होती है, प्रति क्वांटम सरवाधिक होती है, बताएं, मलब सरवाधिक होगी, आपको प्रशन दिया है, चूच करिए, 320-400 नमेटर अगर है, या 200-280 नमेटर है, 280-320 नमेटर है, या 400-600 नमेटर है, किस विकरण में सबसे ज़्यादा प्रति क्वांटम उर्जा आपकी ज़्याद कि आप पूरा का पूरा मैपिंग से पढ़िए, बहुत बढ़ी हाँ के इदार जी, देख लेते हैं, सबसे ज़्यादा होगी, प्रति क्वांटम के दोर पर, क्योंकि आप जानते हैं कि तरंग दैर्धी, तरंग दैर्धी का जो सिधान्त आपने पढ़ा होगा, तरंग दै जिसकी आपकी नियुंतम होती है, ठीक, उसमें जो नियुंतम विकरण वाली रेंज होती ही, उसमें उर्जा सरवादिक होती, इसलिए बिकल्प आपका बी जो दिया है, यह सत्ति है, पंदरा के बाद 16 देख ले, 16 आपसे पूछ रहा है कि प्रकास का रंग निर्धारित कि किसके द्वारा होता है, प्रकास का रंग निर्धारित होता है किसके द्वारा, आयाम के द्वारा, तरंग दैर, तीब्रता या बेग, प्रकास कोई किस कलर से दिखाई देता है, इसका सही जबाब जो है, मेरी आवाज कट रही है, नेटवर्क इसू हो सकता है आपके उधर भी आवाज इधर उधर होने पर जो है चले भाई इसका सही जब आप देख लेते हैं इसका सही जब आप क्या है 16 नंबर में तो 16 में जिन्होंने भी विकल बी को चुना है एकदम सही है भाई प्रकास का रेंग उसका तरंगदैर निर्धारित करता है क्योंकि आप जानते हैं जितनी भी आपके साथ कलर के प्रकास हैं इनकी तरंगदैर सभी की अलग-अलग है ठीक है साथों कलर के जो आपके प्रकास हैं इनकी तरंगदैर सबसे अलग-अलग होती है और खासकर जब आप ये रेड़ बाला पढ़ते हैं इसका सबसे ज़्यादा और जो आपका बैग तो के और ओही क्रमा अनुसार ascending order में अगर लगाएंगे आप तो कौन सा सही बताओ इस पात पारा सोना इस पात सोना या पारा या सोना इस पात और पारा इन में से सही जवाब क्या हो सकता अगर हम density के अनुसार इन दिये गए materials को arrange करें तो सही order इनका कौन सा होगा जो है ascending order में चलिए भाई बहुत बढ़िया बहुत दिन बात दिखे आप practice परिवार स्वागत है चलिए भाई देख लेते हैं 17 नंबर में 17 में यहाँ पर ध्यान दे density की अनुरूप अगर लगाया जाए तो इसमें जो बी बिकल पर थोड़ा सध्यान दीजिए जैसे सोना पारा और इसपात को दिया है ठीक तो जब आप सोने की घनत तो पड़ते हैं डेंसिटी को और डेंसिटी को मीजर करते हैं आपके ग्राम पर सेंटिमीटर क्यूब में तो जब मैं गोल्ड की आपसे बात करूँ तो गोल्ड की डेंसिटी जो होती है यह 19.3 आपकी ग्राम पर सेंटिमीटर क्यूब होती है वहीं दूसरा जो आपका मरकरी है ठीक है पारा यानि मरकरी की अगर आप मैं बात करूँ तो यह 13.6 होती है आपकी density और जो आपका सबसे तीसरा इसपात दिया है यानि iron आइरन की अगर मैं बात करूँ आपसे तो यह 7.8 होती है ग्राम पर cm की तो इसलिए B विकल्प आपका सही है B के बाद 17 के बाद 18 देख लें 18 नमबर आपसे पूछ रहा है कि जब इनो लवण को जल में डाला जाता है ठीक है तो बुलबुले बनते हैं इसका कारण क्या है O2 गैस, CO2 गैस या कोई अधर गैस इसमें फिल होती है या हाइडरोजन गैस सही जवाब इसमें क्या हो सकता है से लिए बहुत बढ़िया है 18 नमबर में जब आप देख लेते हैं 18 में देखे जिल लोगों ने भी विकल्ब B को चुना है एकदम सही है कॉर्बन जो डाइ आकसाइड होती है CO2 आपकी यह जहां भी आपकी निकलेगी तो बुलबुले के फॉर्म में निकलती है निकलते रहते हैं ध्यान दिया होगा 19 नमबर देख लें 19 आप से पूछ रहा है कि लीथो ट्रिपसी क्या है लीथो ट्रिपसी किसे बोलते है पत्थरों पर लिखने की कला है गुर्दे की पत्थरी या पत्थरी किरनों दोरा तोड़ना है या कार्बन बीच से पत्थरों की आयूग याद करना या ग्रेह प्रियोग के लिए पत्थर तरासना लीथो ट्रिपसी किसको बोलते है आकरे कौन सी वो प्रक्रिया है जिसको नाम दिया गया बहुत बढ़िया वही बहुत बढ़िया जो है सुमित जी अगर इसके बारे में बात किया जाए कि लीथो ट्रिपसी है क्या तो लीथो ट्रिपसी ये प्रशन आया है 19 का B नंबर आपका सही है B जो विकल दिया है गुर्दे की पत्री जो होती है इसको लेजर के द्वारा तोड़ा जाता है यहीं प्रक्रिया आपकी लीथो ट्रिपसी कहलाती है 20 नंबर देख ले 20 आपसे पूछ रहा है कि निमलिकित में से कौन सही सुमेलिद नहीं है एंटि फ्री जोगिक जो एथलीन ग्लाइकॉन है C बोला है बबी बोला है 20 नंबर का क्या हो सकता है क्योंकि दवाओं से संबंदे सवाल हमेशा पूछा जाता है यह UPPCS का pet question होता है चलिए भाई बहुत बड़ी है सपना जी 20 नंबर में जबाब देख लेते हैं 20 में लोगों ने भी बिकल्ब के तोर पर यहाँ भी comment किया यहाँ जो लोग सोच रहे बिकल्ब D में ध्यान दें एंटि बैयोटिक्स के तोर पर इसने quinine को लिख रखा है जबकि आपको ध्यान होगा जो quinine है आपका यह प्राकिर्तिक एक तरीके से crystal के रूप फॉर्म में होता है जो quinine है यह crystal के फॉर्म में होता है ठीक और उसके साथ ही साथ यह लोयट प्रदार्थ होता है एलकी लोयट जिसको बोलते है खास कर इसमें जवर रोधी, मलेरिया रोधी दर्द नासक और सूजन रोधी गुड होता है ठीक यहीं सुमेलित नहीं है कोई नीन, बागी तीनों के तीनों आपके सही सुमेलित है 20 के बाद 21 21 आपसे पूचा है एक संगठन है आपका National Green Corps ठीक है, जैसे आपका INCC है National Credit Corps वैसे आपका National Green Corps है इसका उद्देश ही क्या है इवाओं को परियावरण और पारिश्दिगी के बारे में बताना, परियावरण ये कानून बनाना, या परियावरण सनराचन या सभी, जो तीन उपरोक्त दिये गए ये तीनों सही है, बहुत बढ़ियाँ भई, देख लेते हैं, बहुत बढ़ियाँ फरीन, डीविकल्ब भ ये जो नेशनल ग्रीन कॉप्स है, ये प्रोग्राम इवाओं को परियावरण और पारिश्दिगी के बारे में बताना है, ठीक है, तो ये भिकल्ब यहाँ पर सही होगा, जिन लोगों ने ये चुना है, वो एकदम सही है, 22 नमबर देख लें, 22 नमबर में आप से पूछ र प्रशन है, इसका सही जबाब क्या हो सकता है, बहुत बढ़ियाँ उपें जी, चलिए भई इसका देख लेते हैं, बहुत बढ़ियाँ शिखा, 22 नमबर प्रशन में सही जबाब जो आपका बनेगा, तो यहाँ जानते हैं, रेफ्रीजरेटर CFC का मुख ही सुरूत होता है, क्लोरो फ्लोरो जो कार्बन होती है, जिसका में नियुकदान ओजोन के छरण में होता है, तो उसमें आपकी रेफ्रीजरेटर ही काम है, और बिना रेफ्रीजरेटर के चलता भी नहीं, ठीक, ग्रेह है आपका कोई प्रोग्राम है भाई, एक मानक है, हिंदी में इसको ग्रे लिखा जाता है यह एक स्टेंडर्ड है मानक है हमारा किस से सम्मंदित मानक है जल से परियावरण से और कि टेक्चर से या इन में से कोई नहीं कोई और है वो बताइए ग्रे बनाया गया है जो वो किसलिए है अधरी के बनाया गया है इसका फुल फॉर्म जो है देख लीजएगा ज़रूर टेस के बाद चोबिस नमबर है चोबिस आप से संदिया प्रोडोकॉल पूछ रहा है इनमें से कौन सी संधी या प्रोटोकाल अंटार कटका में खनन से रोग लगाती वहां खनन नहीं कर सकते हैं अंटार कटका एन्वार्मेंट प्रोटोकाल जैनवा प्रोटोकाल टोक्यो प्रोटोकाल या इनमें से कोई नहीं सही जब आब इनमें से क्या बन सकता है 24 नमबर में बहुत बढ़ी है असोग जी तो 24 में ध्यान दें कि यहाँ पर थोड़ा सा जो प्रशन आप से पूछा है यह प्रशन और उत्तर स्वैम में ही दे रखा है एक प्रोटोकाल आया था अंटार कटिका को ले करके ठीक है जिसको इनवायर्मेंट प्रोटोकाल नाम दिया गया था तो वहां का इनवायर्मेंट आपका दूसिद ना हो इसलिए खानन संबंदित रोग ए विकल्प में जो दिया है उसके द्वारा लगाई गई थी एक एक्ट लाया गया था पूरा का पूरा पचीस नमबर देख लें पचीस पूछरा भारत का पहला समुद्री राष्टिय उद्यान को उनसा है बताईए रानी जांसी समुद्री राष्टिय उद्यान समुद्री राष्टिय उद्यान कच्छ की खाड़ी या महत्मा गांधी राष्टिये उद्यान, या मनार की खाड़ी समुद्री राष्टिये उद्यान, सही जबाब इन में से क्या हो सकता है, समुद्री राष्टिये उद्यान भारत का क्या है, बहुत बढ़िया वाई रंजन जी, सुमझ जी ये विकल्प, चलिए जया जी आप आपका पहला राष्टिय उद्यान है ठीक है तो ये चीज को ध्यान रखिएगा आगे बढ़ लेते हैं 26 नंबर आपके सामने है 26 आपसे पूछ रहा है कि अभी राष्टिय जो इस्टार्टप सलाकार परिशद है इसकी अध्यचता कोन करेगा ठीक है इस्टार्टप को लेकर देख लेते हैं केदार जी आप भी विकल्प चुनने साही जबाब अगर 36 नंबर को देखें तो 36 में 26 नंबर ये विकल्प पर ध्यान दे उद्दोग और वाडि जो आपका मंत्री है वो ये इस परिसकी अध्यचता करेगा ठीक है तो 26 का ये जबाब आपका साही है 27 देख फाउंडेशन यूनिट ये संयुक्तराष्ट देता है ये वर्ड आर्थिक मंच देता है बिसो जो है आर्थिक फोरम कौन देता है इसमें 27 में अगर जबाब देखा जाए CVR आ रहा है तो 27 का वो लोग जो इन्होंने अब ये अभी सुचकांग जल्दी आया था इसके बारे में थोड़ा सा जो है आपको जानना भी जरूरी होता है क्योंकि डिरेक्ट इंडेक्स से सवाल होते हैं अब यहां तो मैंने पत्रका से पूछ लिया EU यानि Economist Intelligence Unit के द्वारा लोगतंत्र सुचकांग आपका प्रकासित होता है भारत की रैंग क्या रही कमेंट के माधम से बताएं चलिए 28 नंबर 28 देख लें भारत में बित्तायोग का मुख हिकारी क्या है वही जो बित्तायोग अपना यहां पर बनता है Finance Commission या इन में से कोई नहीं कोई और बिसेस काम करता है आपका बित्तायोग यह विकल बहुत बड़ी हैं चले भाई देख लेते हैं साई जबाब क्या हो सकता 28 नंबर में 28 में ध्यान दें कि यह जो अपने यहां बित्तायोग यानि Finance Commission बनता है यह केंद्रो राज्यों के बीच इसका एक ही काम है कि राज्या सुखाब बितरान करिये जो है ठीक है क्योंकि बहुत सारी टैक्स आप लोग पढ़े हैं तो उन टैक्स में कई जो है राजी को जाते हैं इस समय तो GST है ठीक इनमें भी बहुत सारी चीज़ा अधर-धर टैक्स होते हैं जो सेंटल और जो है स आपका सही नहीं है, 29 का जबाब क्या हो सकता है, चलिए भाई, ए विकल्फ है आपका, ए विकल्फ ही आ रहा है सभी का, देख लेते हैं क्या बात है, 29 में जिन्नों ने, यहां अभी ए विकल्फ के तोर पर जिल्लो, जो लोग कमेंट कर रहे हैं, कि कटनी कागज उदोग के ल है पूरा, 29 के बाद 30 नंबर, सिरीज का अंतिम आपका प्रश्न, ध्यान दे, निमन में कौन सही सुमेलिद नहीं है, सर्व सिच्छा अभियान 2001 में आया, साक्षर भारत मिसन 2009 में आया, ऑपरेशन ब्लेक बोर्ड, 1987 में शुरू हुआ, राष्टिय साचरता मिसन 1999 में शुर राम निवाजी भी विकल्प आ गया, ठीक है, इसका सही जब आप देखें, 30 नंबर में, 30 में ध्यान दे, या विकल्प D देखिए, राष्टिय साचरता मिसन को 1999 में इसने दिया है, ये विकल्प सही नहीं है, राष्टिय साचरता मिसन 1988 में शुरूआत किया गया था, केन स रचनों के अस्तर उस तरीके से हैं कि आपको 2019 UPPCS एकदम पूरा याद आ जाएगा, सबसे पहला बोला कौन सा सुमेलित है, ठीक, जो इसमें मैचिंग है, उसको फाइंड आउट करना है, दककन ट्रेप आपका जो पढ़ता है, इसको उत्तर नूतन बोलते हैं, नूतन का मल पश्चमी जो आपका घाट है, इसको प्रीकेंब्रियन काल से सबध्धमाना जाता है, अरावली की जो आपकी परवस्रेणी है, इसको क्रिष्टेसियस, यानि आरी नूतन के युग में रखा जाता है, नर्मदा तापती जो जलोड नीचेव है, अलूवीयल एक तरीके से स कौन सा इसमें से सही है, ठीक है, चलिए, जोगरफी के पहले चैप्टर से सवाल है, बिल्कुल अलिका जी, ये EPO4 वाला जो सारी चीजें हैं ना, सब कुछ, उसको लेकर अभी मैं कल या परसों में उसका पेपर प्रिवियस येर साल्व कराऊंगा, ठीक है, फिर उसको ले देख लेते हैं, पहले प्रशन का, बहुत बढ़िया प्रमोज जी, मुझे लगा आप नहीं आये अभी तक, देख लेते हैं, पहले प्रशन का सही जबाब आपका क्या है, तो पहले प्रशन का सही जबाब अगर देखा जाए, कि पहला प्रशन इसमें जो जो चीजे सुमे इसको Cristiesis काल में रखा जाता है किसमे Cristiesis काल में वाना जाता है तो पहला वाला विकल्प आपका सुमेल नहीं हुआ दूसरा कहि रहा है पश्चमी घाट जो है ये Pre-Cambrian है Pre-Cambrian तो बहुत बढ़ी चीज हो गई ठीक पश्मी घट की अगर स्रिंखला की बात की जाए तो यह आपका पढ़ता है आकर के उत्तर नूतन में ठीक है जो अभी सबसे पहले मलब जो अभी हाल ही में बना तो उसका सुरुवाती भाग एक तरीके से अरावली की स्रेणिया पूछा जा रहा है अरावली की स्रेणिया को इसने डाला है क्रिस्टेसियस आरीनूतन में ठीक तो यह चीज जो अरावली की स्रेणिया है यह प्री कैम्बियन काल की है पूरी की पूरी अरावली की स्रेणिया यह प्री कैम्बियन काल की पढ़ती है त ठीक है और साथ के रूम में जो मिट्टिया जमी है ये बहुत ही जल्द का फार्मेशन है तो डीब इकल्पाप का सही है दो नमबर प्रशन देखिए दो नमबर आपसे फिर से वही सवाल थोड़ा सा घुमा के पूछा है मैंने कि नर्मदा और तापती के मद्ध इस्थित है क चलिया आनन जी बहुत अच्छे दो नमबर प्रशन में अब उसी प्रशन को थोड़ा सा और रिलेट कर दिया ठीक है बहाँ से उठा दिया आपका परवर स्रेणियों से जोड़ दिया बहुत बढ़ी है अनूब जी बहुत बढ़ी है जया जी शिवी कल्प है देखते हैं इसका सही जबब तो दूसरे नमबर पर ध्यान दें दूसरे नमबर प्रशन में अगर सही जबब की इसमें बात किया जाए तो नर्मदा और तापती के बीच में आपका सत्पुडा रेंज पूरा का पूरा पढ़ता है ठीक है तो यहाँ पर भी विकल्ब जो आपका है एक रिंखला है इसके उत्तर की यूर यानि उपरी भाग की यूर आपको कौन सी नदी मिलेगी ये नर्मदा मिलेगी और जब दच्छनी भाग यानि निचले छोर पर आएंगे इसका जो एक तरीके से पाद बिंदो जो होगा आधार उस तरफ आपको तापती नदी मिलेगी तो इन दोनों के बीच में सत्पुड़ा रेंज आपकी है, ठीक है, दूसरा प्रश्ण किलियर हो गया, तीसरा देख लीजिए, तीसरा आपसे पूछ रहा है, कि निमलेकित में से कौन सी पहाडियां, राजस्थान में बिंध्यन परबत स्रेणियों का विस्तार है, जो बिंध्य आपकी एक तरीके से परबत माला है, बिंध्यन चल वाली, इन स्रेडियों का विस्तार राजस्थान में किस नाम से है, मुकंद्रा परबत, डोरा परबत, अलवर परबत या गिरवा परबत, ठीक है, प्रेश्ण एकदम UPPCS वाले होंगे, रादे रादे भाई, भाई, जबाब को अगर देखा जाए, कि राजस्थान में जो ये बिंध्य आपकी स्रेडि पढ़ती है, पूरा का पूरा, ठीक है, अरावली रेंज पढ़ते हैं, फिर बिंध्यन रेंज पढ़ते हैं, तो इन में जब आप देखेंगे, और राजस्थान में ही बिस्तार देखा जाए अभी तक सवाल क्या पूछता है कि मलब एक तरीके से अरावली रेंज हो गई या ये सब हो गई तो इनका बिस्तार आगे की और कहां से अभी ये प्रशन थोड़ा सा उसी से घुमा के पूछा गया तो इसमें ध्यान रखे हमेशा कि ये जो राजस्थान में इसकी स्रे के नाम से जाना जाता है ठीक है चलिए चार नंबर प्रशन देख लीजिए चार नंबर आपसे बोल ला है कि निम्न में सही क्रम बताईए भाई सही क्रम क्या है अगर एक ओर्डर में इनको लगाए पहले गौडविन आश्टिन पड़ेगा फिर कंचन जंगा फिर माउंट एवरेस्ट या नंदा देवी फिर गौडविन आश्टिन या कंचन जंगा या माउंट एवरेस्ट गौडविन आश्टिन कंचन जंगा या ही जबाप कौन सा हो सकता है ठीक है कौन सा वी कलप इसमें एकदम सही होगा उस चीज को आपको बताना है C वी कलप पा रहा है चले भाई बहुत अच sytu É C वी कलो बहुत बढ़िया देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या होता है ठीक है बहुत बड़ियां आप लोगों ने एकदम जैसे कुछ प्रश्ण UPPCS में भी ऐसे ही बनाए जाते हैं जिसमें ज़्यादा आपको सोचना नहीं होता है आप जानते हैं कि Mount Tuorist सबसे उचा है तो विकल्ब C ही एक आपका ऐसा है जिसमें आपको Mount Tuorist सबसे पहले मिल ला तो इसी को क्लिक कर देना हमें उचा ही पता है या नहीं लेकिन क्वेस्चन के option को देखते वे भी प्रश्ण करना जरूरी होता है खासकर UPPCS जैसे एकजाम में तो तीसरा विकल्ब करने वाले एकदम सही है तीन नंबर के बाद चार नंबर देख ले पांच नंबर आपसे पूछा है कि जुकु घाटी कहां परिस्तित है भाई जम्बू कास्मीर में है नागा लैंड में है या औरांचल प्रदेश या आपका हिमाचल प्रदेश कहां पर जुकु घाटी का जो है अंजनी जी भाई स्वागत है थोड़ा सा लेट है चलिए बढ़ जाईए पांच नंबर प्रशन पर बहुत बढ़ी आखंड सी विकल्ब पार आ है पांच नंबर प्रशन में अगर देखा जाए कि इसका सही जबाब क्या हो सकता है तो यहाँ पर जित्ते लोगों ने अभी जबाब के तौर पर पांच नंबर में कमेंड किया है विकल्ब पी को देखें जुकु पहाडियों को जो जफू स्रेडी, नागा लेंड में एक परवश्रेडी पाई जाती है जिसका नाम है जफू तो जफू स्रेडी के पीछे यह घाटी अवस्थित है जिसका नाम है जुकु घाटी या जुकु घाटी भी बोलते हैं समझ गए ना? पांच के बाद 6 नंबर सकता है बहुत बढ़ी यहां फरीन बीविकल जोजीला अमिच जी बहुत अच्छे चले वही देख लेते हैं इसका सही जब आप 6 नंबर प्रश्ण का क्या हो सकता है तो 6 नंबर प्रश्ण में देखें कि इसमें जैसे जोजीला को दिया है तो जोजीला दर्रे की अगर मैं आ आपका जोजीला वही रोहतांग दर्रे की अगर उचाई की बात की जाए तो रोहतांग आपका 13,044 फीट पर अवस्तित है 13,044 फीट पर आपका रोहतांग दर्रा है नाथूला की अगर बात की जाए तो नाथूला जो आपका दर्रा है यह 14,450 मीटर उचाई पर अवस्ति थे वहीं चीज आपका खैवर दर्रे की बात की जाए तो खैवर दर्रा ये आपका पढ़ता है 3510 सबसे निचला ठीक है खैवर दर्रा आपके इतिहास में भी बहुत important role लगता है जब आप खासकर बाहरी आकरनताओं को पढ़ना शुरू करते हैं तो इसमें बिकल्ब सी जिन लोगों ने चुना एकदम सही है भई 14450 मीटर की उचाई के साथ नाथूला दर्रा आपका नंबर वन पर आता है ठीक है आगे बढ़ लेते हैं छे के बाद साथ नंबर साथ नंबर में देखिए प्रशन आपसे पूछ रहा है कि जो आपका तटिया परदन होता है ठीक है त तट के किनारे जो है लगातार जो ये तट होते हैं इसको कौन सबसे ज़्यादा नुक्सान पहुंचाता है सही जबाब दीजिए चलिए बहुत बढ़ी हाँ शुरिकान जी बहुत बढ़ी हाँ प्रमो जी देख लेते हैं कि इसका सही विकल्प क्या हो सकते हैं थोड़ा सा कमेंट टेजी से करिए आप लोग प्रशन पढ़ने के बाद ये एक दम अपने आप में कंप्टिशन जगा लीजिए कि हाँ सबस चीज है ठीक जिसमें आप थोड़ा सा अपना सेंस भी जोड़ेंगे तब भी आप सही से जबाब इसका दे पाएंगे लहरे लगातार आती रहती हैं अब ये हिलोरे लगातार किनारों पर टकराती रहती हैं जिससे सरवाधिक अपरदन होता है मिट्टिया कटती रहती है ज चारों विकल्पों में थोड़ा सावा अपने नेचर से स्योचे तब ही इसका जबाब दे सकते हैं आइसे प्रश्ण इपीसियस में हमेशा होते हैं आठ नंबर देख लें अब इतिहास के प्रश्ण पर हम लोग आ रहे हैं कि अकबर ने दीने इलाही जो धर्म चलाया ये किस वर्स में प्रारम किया था वई 1570 में 1578 में या 1581 में या विकल्प 1582 है कौन सा जबाब इन में से सही हो सकता है बहुत बढ़ी हाँ श्रीकान ओ श्री अंका जी चलिए वई समर जी स्वागत है बहुत दिन बात दिखाई दिये हैं आप बहुत बढ़ी हाँ विरेंज जी च उस समय बात थी कब 1582 की जब अकबर ने दिने इलाई धर्म की अस्थापना की थी ठीक तो इसी वर्स से ये प्रारम माना जाता है विकल्प डी आपका एकदम राइट है अगला बढ़ लेते हैं नो नंबर नो नंबर आपसे पूछा है कि अकबर की इच्छनुसर किसने रा अनुबाद किया था चलिए वही गोट इबनिंग राम निवाज जी थोड़ा लेट हो गए बहुत बढ़ियां वही चलिए इसका सही जबाब देखते हैं गरिमा जी ये विकल्प है तो इसमें अगर नो नंबर प्रस्ट में सही जबाब देखें तो नो नंबर में ध्यान इन में से नो नंबर में जितने लोगों ने यहां पर बी विकल्प को बताया है सही एकदम सही होंगे अब्दुलकादिर बदाविनी ने रामायर का फार्सी में अनुबाद किया था ठीक है किसकी इच्छा से अकबर की इच्छा से नो के बाद दस नंबर देख लीजी दस पूछ रहा कि औरंग जेब ने बीजापूर की बिजय कब की थी यानि बीजापूर को कब जीता था 1685 में 1686 में 1687 में या 1684 में कौन सा वो साल था जब बीजापूर की बिजय इसने प्रारम की थी बहुत बढ़िया असोग जी अवलाय जी वीवी कल्प है चलिए वई नंबर में ध्यान दें औरंग जेब की जो बीजापूर की बिजय रही ठीक है यह हुई थी 1686 की बात है ठीक 1686 की बात है तो विकल्प बी आपका एकदम यहां से राइट होगा ठीक जजिया भी यहां पर एक चीज और ही याद रखनी है कि जब बीजापूर जीता तो यहा नहां से प्रश्न आपका निकल के आता है 11 नंबर देख ले 11 नंबर में आपका दिया है और सौरी मैंने पहले ही वो इस प्रश्न का बता दिया उत्तर आपको ठीक है औरन जेब ने जजिया पुना कब लगाया था यह विकल्प आपसे पूछा है ठीक तो औरन जेब ने जो है अगर पुना जजिया की बात किया जाए सही जबाब क्या हो सकता है बताइए एक तो मैंने बता दिया पुना जजिया कब लगाया था इसकी बात आपसे कर रहा है औरन जेब इसका जबाब क्या हो सकता है 11 नंबर बहुत बढ़िया अलका जी डिविकल्प है बिरें जी बहुत अच्छे चलिए देख लेते हैं 11 नं 69 की बात है वो 1679 की बात है ठीक है तब फिर से जजिया को पुना आरूपित किया था ठीक और अरंग जेब ने ये चीज को ध्यान रखिएगा तब इसने फिर से जजिया को आरंब किया था तो सी विकल्प जो लोग चुनने ये एकदम सही है ठीक अगबर ने बंद किया था जजिया कर्व की समाप्ति की थी और अरंग जेब ने आ करके पुना इसको सुरू किया 16 आपका 79 में आगे बढ़ लेते हैं 11 के बाद 12 नंबर है 12 आपसे बोला कि निमलिखे दिग्वों में से कौन सा सही सुमेलिद नहीं है बाबर को बोला खानवा के युद्ध से सब्दित है हिमायू को बोला चोसा के युद्ध से सब्दित है अकबर को बोला हल्दी घाटी के युद्ध स से संबन देते कौन सा इसमेली नएकोई नए कुई तो है ज़रूर चले इसका जवाब बहुत बढ़ियां हए वही का सई जवाब क्या है तो बारा में देखिए कि बारा प्रस्ट जो आपका है इसमें डिव इकल पर भ्यान दीजिए आप लोग जैसे जहाँगीर जोड़ा है इसने बल्क के युद혹 से जबकि बल्क का युदध किसके काल में हुआ था जहाँगीर नहीं वो समरे साजहां का सासन था बल्क के युदध में सा जहाँ था- तो यह विगलपापका सुमेले नहीं बाकी सुमेले थ और बल्क का युद्ध आपका हुआ था कब 1646 की बात है जब बल्क का युद्ध हुआ था और साजहां के सासंकाल में हुआ था तो डीप इकलप आपका सुमेल नहीं था बारा के बाद 13 नमबर देख लीजिए 13 नमबर आपसे पूछ रहा है कि निम्ण में से किस स्थान पर एक प्रसिद सिख गुर्धवारा अवस्थित है बताइए रोग कुंड में हेप कुंड में तारा कुंड में ब्रह्म कुंड में कौन सा वो जगे है जहां पर एक गुर्ध लेट होगे थोड़ा सा, चलिए लग जाईए, बहुत बढ़िया फरीन, चलिए देखते हैं, सही जबाब इसका क्या हो सकता है, तो सही जबाब में 13 नंबर में अगर मैं आपसे बात करूँ, तो यहाँ पर, यह चुकि फेमस भी इससे पहले राय है, आप लोग इसके बारे म बहुत बार पढ़े होंगे, हेमकुंड में, जानते ही हैं, ठीक, बहुत फेमस आपका सिक गुर्दवारा है, ठीक, हेमकुंड कहाँ पर है? उत्तराखंड, उत्तराखंड में किस जगे पर? उत्तराखंड में जब आप जाएंगे, चमोली जिला विजिट करेंगे, ठीक, वहाँ पर आपका हेमकुंड मिलेगा आपको, ठीक, तो यहाँ पर प्रसेंट गुर्द्वारा आपका आवस्थी था, बीबी कल्प आपका सही है, चौदा नमबर देख ले, चौदा आपसे पूछ रहा है कि सिवा जी के अश्ठ प्रदान का जो सदस्य है, बीदेसी मामलों की देखरेक करता था, वहाँ कौन था, पेशवा कहला था, सचिव कहला था, पंडित राओ या सुमन, यह प्रस्ण बहुत बार आ चुका है, तो बिरेन जी, डी बिकल्ब चुन्न है, बहुत अच्छे, चौदा नमबर प्रश्ण में क्या जबाब हो सकता, बहुत बढ़ियां जया जी, चले वई, अवलाज जी, देखते हैं सही जबाब इसका क्या हो सकता है, ठीक है, चौदा नमबर में अगर सही जबाब की आपसे बा करता था, वो सुमंद कहलाता था, ठीक है, मराठा आपको पढ़ना आवश्चिक है, चौदा के बाद 15 नमबर देख लें, 15 आपसे बोला, मलेरिया से संबंधित एक प्रश्ण है, कि भारत में मलेरिया के 65% जो है रोगियों के लिए निमलिखित में से कौन परजीवी उत्त के लिए जिम्मेदार है आपका, बताइए भई, बहुत बढ़िया दीपक जी, बहुत बढ़िया फरीन, देख लेते हैं, 15 नमबर में इसका सही जवाब क्या हो सकता है, ठीक, तो 15 नमबर में जो लोग यहां पर बिकल्प के तोर पर, बी बिकल्प को चुनने एकदम सही है पी वाई वैक्स आपका जो पैरासाइट है, यह भारत में जितने मलेरिया के आपके केस मिलते हैं, उनमें 65% मामलो के लिए उत्तरदाई है, ठीक, पी वाई वैक्स नमका आपका पैरासाइट, पर जीवी, जो भारत में 100% मलेरिया मान लीजे जितने भी इसमें मरीज हुए उनमें 65% मरीज इसी के केस के पाए जाते हैं, ठीक, आगे बढ़े लेते हैं, अगला प्रशन 15 के बाद 16 आपसे पूछ रहा है, कि मानों में मान लीजे अगर गोड़ सूतर संख्या 21 हो गई, ठीक, तो इसकी त्रिगण सूतरता किसके लिए responsible होगी, यह जो दिक्कत इसमें 16 नमबर में सही हो सकता है, चलिए बहुत बढ़ी हैं प्रमो जी, C विकलब पा रहा है, बहुत बढ़ी हैं रामनिवाजी, जया जी C विकलब है, बहुत बढ़ी हैं गरमा जी, देख लेते हैं इसका सही जवाब, तो ध्यान दीजे, इस प्रशन में जिन लोगों ने 16 हो जाता है, ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं अगले प्रशन पर, 16 के बाद 17 नमबर आपसे पूछा है, एंथोफोबिया हो जाता है विक्तियों को, एंथोफोबिया होता है न, निम्न का डर है, किसका डर है, अधिकारी का, अगनी का, पुस्पों का, कुत्तों का, किसके डर को एंथोफोबिया बोलते हैं, बहुत बढ़ी हामिजी, अवलाजी, सीविकल, सीविकल, चलिए देखते हैं, एंथोफोबिया आखिर है क्या, ठीक, तो एंथोफोबिया ध्यान रखें, कि एंथोफोबिया होता है, बैक्तिको जब पुस्पों से संब्दित डर लगने जो है, फोबोस, दूसरा जो सब्द है, इसको फोबोस बोला जाता है, इन दोनों सब्दों से मिलकर बना है आपका, और एंथोफोबिया रोग से पीडित बेक्ति मानते हैं, 17 गे बाद 18 नंबर, आविंदुकता एक बीमारी हो जाती है, किस में, कानों में, आखों में, नाक में या गले में, किस की बीमारी है आविंदुकता, बताएं भई, बहुत बढ़ियां C जबाब आ रहा है 18 नंबर में, तो 18 नंबर में बहुत बढ़ियां मुकेश जी, इसमें प्रभावित हो जाएगा, उसको उपर नीचे और दाएं बाएं, देखने में समस्य आ जाती है, ठीक, और इसके उपचार के लिए क्या किया जाता है, सिलेंडिकल जो है लेंस का प्रियोग किया जाता है, जिसको आप बेलनाकार लेंस के तौर पर जानते हैं, बेलनाक होता, गन्ना में बुकनी रोग होता, कौन सा इसमें सही सुमेलिद नहीं है, फसलें हैं, फसलों के जो है, रोग दिये हुए हैं, तो इसमें अगर बात किया जाए कि 19 नंबर में सही जबाब आपका क्या हो सकता है, बहुत बढ़ी यहां अवलाजी, तो 19 में जितने भी लो आपका जो है, गेहुं में भी यह होता है, बुकनी रोग, गेहुं के बाद आपका प्याज में होता है, ठीक, सेब में हो जाता है बुकनी रोग, नासपती में हो जाता है बुकनी रोग, तो बुकनी रोग इन सब में पाया जाता है, गन्ने में यह सब नहीं है, ठीक है, आ आक्सीजन की कमी, पोटैसेम की कमी, आलो में काला काला धबा अंदर पड़ जाता है, किसकी वज़े से, बता ये, स्रियंक्या जी बहुत जल्दी क्लास से शुरू होंगी, उसके लिए अलग से पूरी की पूरी, ये जीएस आपको फाइदा उसमें भी देगी, ठीक है, इसका कमी आपको होगी इसमें, ठीक, तो आप समझ जाइए, कि वहाँ पर आलो में ब्लेक हार्ट हो जाता है, आक्सीजन की कमी कमी कब आती है, जब आलो को कोल्ड इस्टोरेज में, या कहीं पर भी, जो है, भंडारंड जब इसका कर दिया जाएगा, इस्टोरों में रख दिया पढ़ जाते हैं, कब होता है, भंडारंड के समय, आगे बढ़ते हैं, 21 नमबर में, 21 आप से पूछ रहा है, और वेवस्ता में आ चुके हैं, कि किसी देश की आर्थिक संबरिधी अगर करनी है, तो उसका सबसे उपिप्त मापडंड क्या होगा हमें जानने के लिए, उसका सारकल घरेलो उत्पाद, निवल घरेलो उत्पाद, या निवल राष्टिय उत्पाद, या प्रति व्यक्ति वास्तविक आए, किससे हम जानेंगे कि उस देश की आर्थिक संबरिधी कितनी है, बहुत बढ़ियां जया जी, चलिए D आपका जबाब आ रहा है, कुझ भी हार देखते हैं सही जबाब बहुत बढ़ियां सोमेच जी, अगर 21 नमबर में सही जबाब आपसे देखें, तो 21 में ध्यान दें, कि यहाँ पर प्रति व्यक्ति जो वास्तविक आय होती है, यहीं किसी व्यक्ति की आर्थिक संबरिधी को सबसे बेस्ट आपका एक तरीके से होत है, जांचना, ठीक, अगर प्रति व्यक्ति वास्ति व्यक्ति आय ले ली जाए, तो किसी भी देश की आर्थिक संबरे धिमापने का सबसे बेस्ट तरीका यहीं होता है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रेश्ण पर 21 के बाद 22 नमबर में, हैंड बुक आप एक्रिक स्थान इसके लिए जिम्मेदार है, चलिए बताइए, 22 नमबर प्रश्ण में क्या जबाब हो सकता है, रामनिवाज जी, सी विकल्प है, बहुत बढ़ियां प्रमोज जी, अगर इसके बात किया जाए, 22 भी, बहुत बढ़ियां भावना जी, 22 नमबर में, जो लोग यहां पर जबाब के तोर पर बीपिकल को चुन नहीं है, एकनम सही है, भारतिक क्रिशी अनुसंधान परिशद, ठीक है, जिसको आप बोलते हैं, I-C-A-R, ठीक है, इंडियन काउंसिल आफ एगरिकल्चर रिशर्ज, यह जो होए, यह पबलिक करता है, आपका हैंड़ बूक अफ अफ एगरिकल्चर, ठीक है, तो दिमाज में इसको बनाए रखिएगा, आगे बढ़ लेते हैं, तेईस नंबर, तेईस आप से पूछ रहा है, ग्रामीड अर्थब्योस्था से संबंधित सवाल है, कि निमलिकित में से कौन ग्रामीड अर्थब्योस्था में अंसदान नही है, तो तेईस नंबर में जबाब देखा जाए, बहुत बढ़ियां वही, तो तेईस नंबर प्रश्ण में यहां ध्यान दें, कि जिन लोगों ने अभी जबाब के तोर पर इसमें, अब मैंने बताया ना कि अर्थब्योस्था में बहुत सारे ऐसे प्रश्ण होते हैं, जि देखे, निजी धन उधार दोने का प्रश्ण गाओं में बहुत ज़्यादा होता है, जानते हैं आप, और निजी धन अगर आपने दिया है किसी को, तो वहाँ ग्रामीड अर्थ व्योस्था में उसका कोई भी योगदान नहीं होगा, विकल्प C एक डम यहां पर राइड ह भाई तब भी ग्रामीड अर्थ व्योस्था में होगा, कोटी रुद्धोग होगा तब भी होगा और अच्छे उप करने तब तो होगा ही होगा, C पिकल्प आपका यहां पर सही है, तेज के बाद 24 नमबर ध्यान दे, 24 नमबर आपसे पूछा है कि खाद्यानों के समर्थन मोल जो MSP जारी किये जाते है, इसकी संस्तुत ही कौं देता है, योजना आयोग देता है, CACP देता है, या क्रिशी मंतराले देता है, या सीचाई मंतराले देता है, कौन इसके लिए संस्तुत देता है, फिर बाद में वो Approval होता है, चलिए भाई, B.V.C.B.C.B.C.B.C है, Commission for Agricultural Cost and Prices, ये संस्तुत देता है बाद में जो है सारी चीज़े एप्रूबल होती, उसके बाद दोर्मेंट जो है MSP जारी करती है, ठीक, MSP से सम्मधित प्रशन आपके 19 के प्रिलिम्स के लिए भी बहुत important है, आगे बढ़ते हैं, 24 के बाद 25 नंबर, 25 नंबर आपका दे रहा है कि राष्टी ये BCS क्रिसी उपज योजना एक आई थी, ठीक है, ये मोखी रूप से किस से सम्मधित रही, नगत फसलों से, यानि जिनको नगदी फसल कहते हैं, खाध्यानों से सम्मधित है, या सबजीयों से सम्मधित है, या निरियात योग क्रिसी उदपाद, कोई ऐस प्रोड़क्ट हम पैदा करें, जिसका हम निरियात करें, तो सही जवाब 25 में क्या हो सकता है, बहुत बड़ी हैं आभाजी, फरीन जी, डे विकल्ब, चले दिखते हैं, इसका सही जवाब अगर 25 का बात किया जाए, तो 25 नमबर में धहन दे, यहाँ पर विकल्ब के तोर मे गया था कि निरियात योग क्रिसी उत्पाद हम को ही लाएं अपने देश में, ठीक है, तो इसके लिए इस चीज को जोड़ा गया था, कि ऐसे उत्पादों की ब्रिधी करना, जिसका हम निरियात कर सकें, जादा से जादा, आगे बढ़ते हैं, 25 के बात 26 नमबर है, 26 आप से पूछ रहा है कि कौन सा भारतिय बाग्यानिक जो इनिप द्वारा, डॉलर आफ एकोनोमिक एकोलोजी अभिव्यक्ति है, ठीक, ऐसा कौन सा भारतिय बाग्यानिक राजी इसने इनिप के द्वारा, डॉलर आफ एकोनोमिक एकोलोजी को अभिव्यक्ति किया है, बताइए, पीपी पाल है, येस पाल है वो, या MS स्वामी नाथन ने या आर मिस्रा थे, कौन सा ऐसा बैज्यानिक था, जिसने डालर आप एकोनोमिक एकोलोजी को अभिव्यक्ति किया, ठीक, इसके बारे में बताया, वो कौन सा भिव्यक्ति था, चलिए वह येस पाल, 26 नंबर में देख बोला जाता है, इनकी जो अभिव्यक्ति दी जाती है, ठीक, इस भारतिय वाग्यानिक को जो अभिव्यक्ति दी जाती है, UNEP के द्वारा, ये डालर आप एकोनोमिक एकोलोजी की दी जाती है, ठीक, या यहाँ पर जो है, डालर की जगे सबसे उचित आपका होगा, फादर ठीक, फादर आप एकोनोमिक एकोलोजी के द्वारा इनको जो है, एक उपाध के तोर पर आप माने, जो किस ने प्रोवाइड किया था, UNEP ने किया था, आगे बढ़ लेते हैं, 27 नंबर प्रशन आपके सामने है, 27 आप से बोला है, 27 प्रशन बोला कि मौशम अनुस्रमार य जिसको बेदर मॉनिटरिंग डिवाइस बोलते हैं, सोडार, यह कहां परस्थापित है, जैपूर में आपके कटग में है, चंदीगण में है, या कैगा तथा कलपक्कम में है, 27 नंबर में सही जवाब क्या हो सकता है, 27 नंबर में सही जवाब आपको पूछा है कि बेदर की लगाई गई है, साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि कैगा में है है, कलपक्कम में है है, एक आपका तारापूर में भी अस्थापित है और इसके बाद अगर देखें तारापूर की अलामा, तो एक आपका ट्रामबे में भी अस्थापित है, चार्ज गों पर ये स्थापित है तो इन दोनों को भी इसके साथ ध्यान रखना है ठेक कहेगा कल पक्तम तारापुर्ट रामबे 27 के बाद 28 नंबर देख लें 28 पूछा है अगर माली जी हमें धूल प्रदूसर्ण रोकना है तो इसके लिए सबसे उपीप्त ब्रिच हम कौन सा लगाएंगे सीता पेंड लगादें महुआ लगादें पपलर का पेंड लगादें या नीम का पेंड लगादें सबसे बड़ी हाँ धूल प्रदूसर्ण को रोकने के लिए उपीप्त ब्रिच है कमलेशर जी बहुत बड़ी हाँ डी विकल पा रहा नीम आ रहा देख लेते हैं 28 में सही ज माना जाता है सबसे उत्तम धूल नियंतरक के तोर पर सीता जो है पेंड या असोक के पेंड को माना जाता है ठीक है 28 के बाद 29 नंबर आपके सामने है 29 आप से पूछ रहा है कि बेशुका कौन सा वा देश है जो प्रतेग मास के अंतिम सनिवार को राष्टिय स्वचता दीवस मनाता है बाई बताएं फ्रांस है वो इटली है सियरा लियोन है यह सिंगापूर है कौन सा देश है जो प्रतेग मास के अंतिम सनिवार को हम आप तो तबी जगते हैं ठीक है कब जब होता है दो अक्टूबर चलिए भाई रितुजा जी स्वागत है बहुत बढ़ी है आदिजी देखते हैं इसका सही जबाब क्या हो सकता है बी आर है श्री आर है तो उन्तिस में ध्यान दीजे कि वह देश आपका जो प्रतेग मास के अंतिम सनिवार को स्वच्छता दी दिवस मनालेंगे तीस नम्बर देखलें तीस नम्बर आप से पूछ रखा है कि बिश्यो परिवेस दिवस किस दिन मनाया जाता है बई 21 आरो थी जबाब क्या हो सकता है ठीब ये टिक भी आरा है शुसिल जी आवांजी आपका जबाब भी वी बई है चले देखते हैं पांच अक्टूबर को मनाया जाता है डीबिकल पेकदम सही है ठीक है और पांच अक्टूबर खासकर कब अक्टूबर का जो प्रथम सोमवार होगा अक्टूबर का जो प्रथम सोमवार होगा इसी सोमवार को बेसुप परिवेश दिवस मनाया जाता है आज की स्रिंखला 30 प् किस दिवस के रूप में मनाये जाता? 200 हरित दिवस? 200 निर्धनता दिवस? 200 सोचाले दिवस? या 200 सच चल दिवस? सही जवाब क्या हो सकता है? तेजी से आप लोग कमेंट करिए थोड़ा. कमेंट थोड़ा सा तेजी से आप लोग करें चले वाई बहुत बढ़ियां सभी के जवाब आ रहे हैं देख लेते हैं सही जवाब क्या है सही जवाब की अगर मैं बात करूँ तो 19 नौमबर जो है ठीक इसमें जितने लोगों ने अभी विकल्ब के तोर पर यहाँ पर सी वाले को चुनाए एकदम सही ये 214 दीवस के तोर पर 19 नौमबर को मनाया जाता है ठीक तो इस चीज को ध्यान रखना है कि ये दीवस से प्रशन UPPCS है या कोई भी ये हमेसा पूछता है दो नंबर प्रशन आपके सामने है आप से पूछ रहा है कि वेश्चो वानिकी दीवस प्रतिवर्स मनाया जाता है किस दिन एक केस मार्ज या 22 मार्ज या फिर एक केस मई या 22 मई सही जबाब क्या हो सकता है इनमें से कमेंट करिए चलिए बाई बहुत बढ़ी हैं सुरिभान जी बहुत बढ़ी है तो ये देखते हैं दो नमबर प्रशन का सही जबाब आपका विकल्ब एक को जो लोग बता रहे हैं एक केस मार्ज को वेश्चो वानिकी दीवस आपका मनाया जाता है ठीक है इसको ध्यान लखना है आप सभी को आगे बढ़ते हैं प्रशन क्या तीन पर तीन नमबर प्रशन आप से पूछा है ये थोड़ा सा और ज़्यादा जरूरी है बिज्ञान के निमलेखे छेत्रों में से किस एक में बोर्लाग पुरसकार दिया जाता है ठीक है बोर्लाग औशदी के छेत्र में या अंत्रिश अंसंधान के छेत्र में या क्रेशी के छेत्र में या फिर परमाण भाउतकी के छेत्र में किस में जो है बोर्लाग पुरसकार दिया जाता है बहुत बढ़िया नहीं देजी कमलेशर जी बहुत बढ़िया चलिए देख लेते हैं सही जबाब तीन नमबर प्रश्ण में ये प्रश्ण कई बार चाहे जो आपका जिस अस्तर का पेपर दे रहे हैं सभी में बार बार घुमा कर पूछा जाता है ठीक तो ये विगल पापमा जितने लोग सी चुन है अगरिकल्चर यानि क्रेशी को एकदम सही है जो ये नार्मल बोलाग नहां पर है पुडे में है आपके जैपूर में है देहरादून में है या हैडराबाद सही जबाप क्या हो सकता है इसका पाब बाच बड़ी या विंकड़ जी देख लेते हैं उसका सही जबाप क्या है 4 का 3 भी आ रहा है 4 नमबर प्रश्ण में जिनों ने यहां विकल्ब के तोर पर B को चुना एकदम सही है आयरुबैत का राष्टिय जो संस्थान है आपका ठीक ये अवस्थित है आपका जैपूर में इस शीज को ध्यान रखना है आयरुबैत का राष्टिय संस्थान जैपूर में आवस्थित है आगे बढ़ते हैं 5 नमबर पर 5 नमबर आपसे पूछा है ठीक है एक स्कीम से रिलेटेड है एजेंडा 21 किस छेत्र से संबंदित है आकर सतत्द विकास से या परमाण पांच नमबर में एजेंडा 21 जिन्होंने एव चुना है एकदम बेलकुल सही है जो सस्टेंबल डेबलेब्मेंट थेरी दी गई है ठीक है एक तरीके से वो चीज़ें यहीं से आती है कहीं ना कहीं एजेंडा 21 से ही आती है तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा आगे बढ़ते हैं 6 नमबर पर आपके सार्वजनिक बितरन प्रणाली जो आपकी चलती है ना ठीक है जैसे रासन कार्ड वगएरा गाउं में रासन जो चलता है इसका लच्छ क्या है अखिर की सेम के लिए है गरीबों को खादी सुरच्छा उपलब्द कराना जमा खोरी यों काला बाजारी रोकना ब्यापारियों द्वारा अधिक मुले लिये जाने से रोकना या उपित सभी तीनों के तीनों इसके लच्छी हैं कौन सा सही जबाब हो सकता है इनमें से डिबिकल भी आ रहा है छे नमबर में सही जबाब क्या हो सकता है चलिए देख लेते हैं इसका सही जबाब ध्यान रखिए सारजनिक बितरनड जो प्रणाली है इसका मेन लक्षे आपका है गरीबों को खादी सुरच्छा उपलब्द कराना ठीक है गरीबों को खादी सुरच्छा उपलब्द कराने के लिए सारजनिक बितरनड प्रणाली जो है ये लाई गई है तो इसका मेन एम ये है बाकी चीजें तो इनसे जूड़ी है बात सही है लेकिन जमाखोरी कलाबाजारी के लिए ये चीज नहीं है सारजनिक बितरनड प्रणाली उसके लिए दूसरी चीजें हैं आपके पास आगे बढ़ते हैं अगला प्रशने साथ नमबर देखें भारत में किस वर्स परिवार नीओजन कारिक्रम प्रारंब किया गया परिवार नीओजन जो कारिकरम आया भारत में आया 1950 में, 51 में, 52 में या 55 में चले अगर पंच बरसी है उजना सही से पढ़ा है तो आप तुरंट जबाब देंगे साथ नंबर में क्या जबाब हो सकता है चले इसका सही जबाब देखते हैं 1952 भी आ रहा है बहुत बड़ी हां देख लेते हैं तो इसका सही जबाब आपका बेकल के तौर पर जो लोग सी को बता रहे है 1952 को एकदम सही है आप जानते हैं जब देश 47 में आजादी हमें मिली तो उस समय सबसे बड़ी चिनौती थी भारत के लिए कि भारत के लिए सभी विक्तियों को जो है खाद सुरच्छा मुहिया कराना खाद सुरच्छा मुहिया कराने के लिए भारत के पास बहुत बड़ा चैलेंज था उस समय हमारे पास हरित करांती जैसी कोई चीजे भी नहीं थी इसलिए हम depend होते थे अमेरिका और इन सब सारे देशों पर कि जो हमें 20 देते थे गेहुं से सम्मधित या हमें चावल के 20 देते थे इन सब से सारी चीजे बाद में करते हुए हरित करांदी यही फिर खादी सुरच्छा सबसे बड़ा हमारा रा उसके बाद खादी सुरच्छा कैसे कंट्रोल हो सकती इसमें एक भी चीज थी जनसंक्या हमारी तो जनसंक्या नियंतरण के लिए फिर परिवार नियोजन कारिक्रम भारत में लाए गए ठीक जो सामदाईग विकास आपका एक तरीके से चला पूरा का पूरा यह इनहीं के अंतरगत रहा सामदाईग विकास के बारे में आपने पढ़ा होगा तो यह सारी चीजे इसी की अंतरगत की गई थे आठ नंबर प्रशन देखें आप आठ नमबर आपसे पूछा है कि ये सिया का पूरे प्रथम निर्याद संस्करण छेतर उन्निय सो पैसट में अस्थापित हुआ था कहा पर अलहिलाली में, कांडला में, या नोएडा में, या फिर सिंगापूर में सही जबाब क्या है? सबसे पहला निर्याद संस्करण एसिया की बात मैं आपसे कार रहा हूँ तो ये कहां पर हुआ था आठ नमबर का सही जबाब? चलिए बहुत बढ़ी हैं, बी जबाब के तोर पर आ रहा है देखते हैं सही जबाब इसका क्या है? तो आठ नमबर में जो लोग भी यहां पर बीविकल को चुनने एकदम सही है कांडला पोर्ट आपका जो है ठीक है इस पर सबसे पहले पूरे एसिया का प्रथम जो है निर्याद संस्क्रेंड लांच हुआ था कहां भारत के कांडला तर्ट पर इस चीज को आपको ध्यान रखना है 1965 में अस्थापित हुआ था ठीक आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर आपके नौ नमबर देख लें नौ आपसे कह रहा है कि निमलिकत में से कौन एक SEZ ठीक है में उद्देशी नहीं है बताएं बहुत बढ़ियां भाई महाजन जी कांडला पोर्ड का नाम बदल के दिन दयाल कर दिया गया है बहुत बढ़ियां चलिए देखते हैं सही जवाब इसका क्या है तो नौ नमबर प्रश्ण में जिन लोगों ने भी यहाँ पर जैसे यसीजेड आपका जो है इसका उद्देशी यह नहीं है कि इसलिये बनाये जाते हैं कि हमारे आयात और निर्यात दौनों के दोनो अच्छे हो और आपका निर्यात तब अच्छा हो गा और आयात तब अच्छा होगा जब आपके जो है दूसरे देशों से राजनीतिक और सबसे बड़ा तो मुद्दा है आपका राजनीतिक हमारे संबंद अच्छे हों, दूसरी चीज हमारे ब्यापारिक संबंद अच्छे हों, ब्यापारिक संबंद तो चलिए कुछ देशों में जिनमें राजनीतिक संबंद अच्छे नहीं फिर भी ब्यापारी खोते रहते हैं ठीक क्योंकि WTO है इन सब के लिए बैठा आगे बढ़ते हैं अगला प्रशने 10 नंबर देख लिए entry port ब्यापार से तातपरी क्या है नाम पढ़ा होगा इसका तो entry port ब्यापार आखिर किसे बोलते हैं निर्याप ब्यापार को आयाद ब्यापार को तटीए ब्यापार को या निर्याप के लिए आयाद की गई वस्तु हैं कौन सा जवाब इसमें सही हो सकता है अनिल जी थोड़ा लेट हो गये विद्यानजी वह स्वागत है गूड इवनिंग ठीक है आठ बजे कोसिस करे सारे लो दस नमबर देख लेते हैं पिकल पियाँ डी देखें निरीयाद के लिए आयात की गई जो वस्तुएं होती हैं ठीक ये सभी की सभी एंट्री पोर्ट व्यापार कहलाती है मान लिजे जो है ठीक है हमें कोई वस्तु निर्यात करना है ठीक तो निर्यात के लिए हमने दूसरे देश से आयात कर लिए किसी वस्तु को आयात किया और अपने देश में मैंने जो है उस चीज को मंगाया गया फिर उसे निर्यात किया गया तो ऐसी कोई भी वस्तु होती है ये एंट्रिपोर्ट ब्यापार कहलाती है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं 11 नंबर पर, 11 आपसे बोल ला है कि भारतिय सरवेच्छन विभाग, जानते ही हैं इसका, निम्न में से किस से संबंदित है, रच्छा मंत्राले के अधीन है, परियावरण और वन मंत्राले के अधीन है, ग्रेह मंत्राले के अधीन है, या बिज्ञान और प्रदोगी की मंत्राले के अधीन आता है, जो सरवेच्छन विभाग होता है, किसके अंतरगत है, 11 नंबर बताएं आप लोग, बहुत बढ़ी हैं रामनिवाजी, बहुत बढ़ी हैं रिया, देखते हैं सही जबाब क्या ह सही जबाब में देखें, ध्यान दें इसमें, 11 नंबर प्रशन का, यहां सही जबाब जिन लोगों ने भी विकल्ब D को चुना है, ग्दम सही है बई, बिज्ञान और प्रदोगी की मंत्राले जो आपका है, इसके अंतरगत आता है आपका कौन, भारती सरवेच्छन विभा अब गलतीयां क्या होंगी, यहां यह जो आपका आप्शन दिया है, तो यह इस आप्शन पर दिमाग तुरेंट दोड़ जाता है, कि परियावरण और वन मंत्राले के तहट भी हो सकता है, ऐसा नहीं है, यह सब कुछ सब आपका जो है, बिज्ञान और प्रदोग की मंत्रा सब्धा से या एट्स से या उपित में से कोई नहीं, कोई और सो विधा आपकी नाको प्रोवाइड कराती है, तो सही जबाब बारा का क्या होगा, बारा नंबर में बताएं, बिरी जी आप भी लिक्स रहे हैं, चलिए समझ गया मैं, चलिए ग्यारा डी आ रहा, सी भी आ र इसका फुलपाम जो है आपका ठीक है, इसका फुलपाम है आपका नेशनल एट्स और कंट्रोल, उसके बाद आता है ओसे ऑगनाइजेशन, नेशनल एट्स कंट्रोल और इसको बोलते हैं, तो नाको ध्यान रखेएगा, ये एट्स से सम्बंदित आपकी चीजे हैं, अस्थ अपना इसकी 1992 की गई, तेरा नंबर देखें, तेरा नंबर आपसे पूछा है कि भ्रूणिये जो ब्रिध्धी होती है, इसको मापने वाली हाली में बेक्सित तकनीक कौन सी है, माइक्रूबेव से हम लोग मापते हैं, या अल्ट्रा सोनिक से मापते, या अल्ट्रा वाइल देख लेते हैं सही जबाब इसका क्या है, तो सही जबाब में 13 में अगर इसका देखा जाए, ध्यान दीजिए जो आपका भ्रूणिये ब्रिध्धी होती है तरीके से, इसका पता लगाने के लिए आजकल जो है अल्ट्रा सोनिक सका इस्तेमाल करते हैं, तो विकल भी आपक तकनीक बोलते हैं, किस नाम से हम जानते हैं, अल्ट्रा साउंड तकनीक, तो इस चीज को एकदम क्लियर रखिएगा, अल्ट्रा साउंड तकनीक जानते हैं, उसी से भ्रूणिये ब्रिधि को मापा जाता है, आगे बढ़ते हैं, चौदा नंबर पर, दीमक को यहा भी कहते ह है क्या वही बताएं चीटी कहते हैं दीमक को लाल चीटी कहते हैं स्वेज चीटी कहते हैं स्याम चीटी कहते हैं कौन सी चीटी दीमक को बोलते हैं हम लोग चलिए बता दें इसका सही जबाब क्या हो सकता है चोदा नमबर में C आ रहा है C चलिए देख लेते हैं भाई क्या लोग सही है तेरा नमबर में यहाँ पर ध्यान दें जो लोग विकल्ब के तोर पर अभी C को बता रहे एकदम सही है भाई स्वैच चीटी बोला जाता है दीमक को दीमक को स्वैच चीटी भी कहा जाता है इस चीज का ध्यान रखें 14 के बाद 15 नमबर देख लें 15 आपसे पूछ रहा है कि निमलिखित में से किस स्थान पर भारतिय सबजी यम संधान संस्थान इस्थित है आग्रा में है कानपूर में है लखनोव में है या बनारस में है बाराणसी में कौन सा जवाब इसका सही हो सकता है दिपेंजी कोई दिक्कर नहीं है ठीक है जो आ रहे हैं आपके उनके जवाब सुरू करें जहां से हैं बाद में ये लक्षर आप जाकर के दुबारा देख लीजिएगा चली बनारस आ रहा है देख लेते हैं सही जवाब क्या है तो पंदरा नमबर में जिल लोगों ने बिकल्ब के तोर पर यहां डी को चुना है एकदम सही है वाई बाराणसी में है भारतिय सबजी आपका अंसंदान जो संस्थान है ठीक है या सहकारी आंदोलन से सम्दित हैं डाक्टर अबदुल कलाम विकास अर्थसास से सम्दित हैं डाक्टर प्रमोद करहर से ठी जैपुरी कृतिम पैर से सम्दित हैं कौन इसमें सही विकल्ब है आपका चलिए बताइए वैग्यानकों के नाम दिये हैं D-Vicalp आ रहा है, D ही आ रहा है, 16 नंबर में देख लेते हैं सही जबाब क्या हो सकता है, ठीक है? तो 16 नंबर प्रश्ण का सही जबाब आपका होगा, यहां विकल्ब D को जिन लोग वो ने चुना है, एकदम सही है, ठीक है D विकल्प आपका सही है जो डाक्टर आपके प्रमोत करंड सेठी है ये जैपूर में कृतिम पैर जो बनाए जाते हैं उससे रिलेटेड है ठीक तो विकल्प D ही आपका सही है बाकी आपके कहीं से भी सुमेली नहीं है अगला है 17 नंबर देखें 17 नंबर बादलों से स अस्तरी ये पक्षाव अस्तरी कौन सा बादल है इसमें से प्रमो जी बिलकुल भाई ठोड़ा सा कोसिस करिए जल्दी जो है देने की आंसर 17 नंबर बता है इतने कमेंट हो जाते हैं कि उसमें आगे बढ़ जाता तो मैं देख नहीं पाता हूं उसके लिए बुरा नहीं मनन है किसी को भी देख लेते हैं सही जबाब क्या है तो 17 नंबर प्रश्ण में अगर सही जबाब इसका देखा जाए तो बेकल्ब सी पर ध्यान दें जो वर्सा अस्तरी बादल होते हैं ये अतधिक टीप्र वर्सा के लिए उत्तरदाई होते हैं ठीक है ये धरती के अपने धर पूलार हमाएं किस से संबंदित है किस देश से अमेरिका से चाइना से भारत से या जापान से कहां पर यह हमाएं चलती है बताएं हमाओं से संबंदित तो पूछा ही पूछा था भाई 18 नमबर प्रशन आपका क्या हो सकता है सही जबाब आपका चलिए ए इवेस से आ रहा देख लेते हैं सही जबाब क्या है इसका बहुत बढ़ियों भाई जिन लोगों ने यहां 18 नमबर में एक को चुना है एक दम सही है अमेरिका में जो हवाएं चलती है इनको नाम दिया गया है बलेक आपका रोलर तो इसको ध्यान रखेगा सीथ आपकी लहर सीथ हवाएं जहां चलती और जो गर्म हवा होती है गर्मी के महीने में 19 में PCS में अच्छा बना के पूछा था इसलिए इन सब को पढ़ लीजिएगा और विस उसे संबंदित पूछा था अगला पूछरा है 19 नमबर कहां वुष्ण कड़ बंदिये वर्सावन पाए जाते हैं कांगो घाटी में गंगा घाटी में हुआंगो घाटी में या फिर मरे डालिं चुके हैं चले बहुत बढ़ी यहां रिश्मिवाला जी यह विकल्फ है देख लेते हैं इसका सही जबाब 19 में ध्यान दें 19 में जिन लोगों ने भी यहां पर देगे उसन कड़ बंदिये वर्सावन जो है यह आपके हमेशा अगर बात की जाए कि मुखी रूप से यह कहा पाए जाते हैं ठीक तो इसमें विकल्फ ए पर ध्यान दीजे कांगो घाटी 19 नंबर प्रशन का आपका सही जबाब है कांगो घाटी में उस विकट बंदिये वर्सावन पाए जाते हैं इस शीज को ध्यान रखिएगा आगे बढ़ते हैं संकुधारी बंद पूछ लिया है आपसे वनों से सम्दिय सवाल हमेशा होते हैं तो संकुधारी वन जहां मुखेता पाए जाते हैं वो इकौन से छेत्र हैं ओस्ण छेत्र होते हैं सीतोस्ण छेत्र होते सागरी जो है तट होते यह इन में से कोई नहीं है सारे अप्षन आपके गलत हैं 20 नंबर में जबाब के वीस का सही जवाब क्या हो सकता है बहुत बढ़ियाँ सरज जी आपका जवाब भी है देख लेते हैं बहुत बढ़िया थैप तो यह 25 नभर प्रेश्ण में सही जवाब अगर देखें तो 20 में ध्यान दीजिए सितोस लग च liaison जितने होते हैं ठिक है यानि मुख्यकारक जो किसी छेतर की जलवायू को ने धारित करता है ये कौन सा है उसकी उचाई से होता च्छान से होता वनस्पत के प्रकार से होता या समुद्र से समिपता होती कौन सा वो सबसे आपका जो है important factor है जो जलवाय पर effect करता है बताएं भाई रिया जी बहुत बड़ी ह देख लेते हैं इसका सही जवाब क्या है आखिर तो 21 नंबर प्रश्ण में जी लोगों ने विकल्प के तोर पर यहां पर ठीक है बी विकल्प को चुना है ये एकदम सही है अच्छानस उसका जो है अच्छानसी विस्तार क्या है इसका सबसे ज़्यादा फरक आपके जलव पर पढ़े मं बेरे का इस पढ़ने वाले कैसी होगी करग रेखा पर पढ़ने कैसी होतीthis तो यह सब अच्छानस रेखाओं का सबसे बड़ा योगदान होता है कीपूछ वाइस। कौन सा प्रत्वी के अधिक्तम प्रत्सद छित्रों में फैला है सबसे ज़्यादा एरिया कबर करने वाला कौन सा है सुस्क प्रदेश अर्ध सुस्क प्रदेश या उपाद्र प्रदेश या आद्र प्रदेश चलिए कौन सा जबाब इनमें सही हो सकता है 22 नमबर में बताएं बहुत बढ़ी यहां प्रमोजी ठीक वी विकल चुरन नहीं विंकर जी वी विकल विरें जी आपका भी देख लेते हैं सही जवाब क्या है 22 में ध्यान दें 22 नंबर प्रश्ण का सही जवाब प्रत्वी के अधिक्तम प्रत्वी के अगर बात की जाए ठीक तो इसमें सबसे ज में पाये जाता है प्रत्वी के तो आप समझ सकते हैं ठीक पूरा का पूरा पानी है एक तीहाई तो जमीन अपने पास उसमें भी एक तीहाई निकल गया सुक्स प्रदेशों में ठीक तो यसलिए सबसे ज़्यादा बिस्तार इनहीं प्रदेशों का है इनको ध्यान रखें 22 के बाद 23 नमबर जिपसी जानते हैं ना इनके बारे में तो यह जिपसी जो है इनका मूल स्थान क्या है मिसर है, painful है, रूस है, भारत है, या फिर फ्रांस है इनका मूल स्थान क्या रहा, 23 नमबर बताएं जन जातियों से सम्मधित एक तरीके से प्रश्य है ए विकल पा रहा है चले वाई 23 नमबर में जबाब क्या हो सकता है सारे लोग तेजी से कमेंट करिए देख लिए 23 इसका सही जबाब तो यहाँ ध्यान दीजी यह जिपसी जो आपका समधाय है इन लोगों का अगर रियल देखा जाए तो यह आपके भारस से समधित है जिपसी समधाय जो है यह भारस से समधित है ठीक और खास ही खास इसकी उत्पती जो है डोम जाती से मानी जाती है इसकी उत्पती जो है डोम जाती से मानी जाती है इसलिए इसको ध्यान रखे अब नाम सुनने में लगता है कि ये बाहरी जन जाती है लेकिन मूल अस्थान अगर देखा जाए तो भारत था इनका आगे बढ़ लेते हैं 24 नमबर पर 24 आपसे पूछा है ठीक है साइमन कमिशन बहुत पढ़ते हैं ना हम लोग बताईए साइमन कमिशन का कौन सा एक सदसी उदारवादी दलका था ठीक जहां से ये लोग आये थे वहाँ आपकी पार्टियां अलग-अलग थी तो बताएं सरजान साइमन था या मेजर एडली था या श्टीफन वाल्स था या फिर विशकाउंट बर्णहार्स था कौन सा जबाब इसमें सही हो सकता है बहुत बढ़ी हां अरुन जी विजेजी सी जबाब आ रहा देखते हैं इसका सही जबाब ठीक जिलोगों ने भी 25 नंबर के जबाब के तोर पर यहां पर ठीक वो 24 नंबर स्वारी एक को बताया है एकदम सही है भाई ठीक ये जो साइम इसके बाद 25 नंबर देख लें 25 आप से पूछ रखा है कि किसके सुझाओं पर भारतियों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था वो कौन बेखती था लाड रीडिंग लाड शेम्सपूर्ड सरजान साइमन या लाड इर्विन किसने ऐसा सजेशन दिया था कि इसमें भार जुए जबाफ वो क्या कहते हैं 25 नंबर में कौन सा वüneक्ती एसा था जिसने ऐसा बोला था चले देखते हैं सही जबाफ इसका क्या हो सकता है तो सही जबाफ पर धियान दे कि वा है व्यतिति जिसने भारतियों को साइमन कमीशन से बाहर रखने की सला दी थी वो था आपका 26 अब से बोला निमलिखित में से किसने गांधी जी के नमक अंदोलन में भाग लिया सरोजनी नैडू, राजकुमारी अमरितकोर, कमला देभी चटोपध्याए और फिर उपिक्त में से सभी नमक अंदोलन पढ़ा है ना, चलो जबा बताईए सका सही जबाब 26 क्या हो सकता है बहुत बढ़ी हाँ आभा जी, चलिए रिया जी सी है, बहुत बढ़ी हाँ देख लेते हैं भाई सरजी सही जबाब अगर 26 की हम बात करें आपसे तो 26 में ध्यान दीजिए इसमें जितने लोगों के नाम दिये हैं सब के सब आपके नमक कानून से जोड़े थे राजकुमारी, अमरिताकोर हैं या सरोजिनी नाइडू हैं, कमला देदी भी चटोपध्धाय हैं ये सबी के सबहें आपके गांधी जी के साथ नमक अंदोलन में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था 27 नंबर प्रशन आपके सामने हैं, आचारी विनोवा भावे किस अंदोलन में भाग लेने के लिए प्रथम बार गिरफतार हुए थे किसमें ये कुद पड़े और गिरफतार हुए बारदोली में, चमपारण में, शबिने आउग्या अंदोलन में या सहयोग अंदोलन में कौन सा वो अंदोलन था जिसमें ये गिरफतार हुए चलिए देखते हैं, C जबाब B, A, बहुना जी बहुत बड़ी हां, 27 C आ रहा है 27 नंबर का सही जबाब देखते हैं, 27 में, ध्यान दिजिए यहां, C वेकल जो लोग भी चुनने हैं, एकदम सही हैं भाई सबिनय योग अंदोलन की बात है, जब आचारी विनुवा भाईवे पहली बार गिरफतार हुए थे तो इस चीज को ध्यान रखना है आपको आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर आपका 27 के बाद 28 नंबर है 28 नंबर आपसे कह रहा है कि गांधी इर्विन समझोते के हस्ताक्षरित होने में किसने महत्पूर भूमिका निभाई है मोतिलाल नहरू ने, मदन मोहन मालविये ने, तेज बहादूर सप्रू ने या चिंता मणी ने कौन सा ब्यक्तित्ता जिसने गांधी इर्विन समझोते में बहुत ज़्यादा सही योग दिया था 28 नंबर सही जबाब चलिए देखते हैं इसका सही जबाब क्या हो सकता है चलिए अच्छा ए भी आ रहा सी आ रहा, देख लिएते हैं इसका सही जबाब तो 28 नमबर में ठीक इसके सही जवाब की बात करें तो विकल्फ सी पर ध्यान दें तेज बहादूर सब प्रूव इनके योगदान से जो है गांधी एरविन के बेच समझोता हुआ था तो इनको ध्यान रखना है थोड़ा सा 28 के बाद 29 नमबर है अपने सामने पूना पैक्ट किस से संबंधित था भई दलित वर्ग से हिंदू मुसलिम एकता से संबैधानिक प्रगत से या सचिक सुधार से पूना पैक्ट आखिर किस से संबंधित रहा 29 के बाद 30 नमबर देख लें 30 आप से पूछ रहा है कि अखिल भारती हरिजन संग की अस्थापना किस ने की थी मात्मा गांदी, डाक्टर भीम राव अम्बेटकर, नारायन गुरु, स्वामी विएक नन कौन सा वाभ्यक्ति था जिसने अखिल भारती हरिजन संग की अस्थापना की थी बहुत बढ़ी हां प्रमो जी बहुत बड़ी हाँ भी नीजी बहुत अच्छे चले देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या हो सकता है 30 नंबर में जिनों ने भी अभी तक विकल्ब के तौर पर एको चुन लिया एकदम सही हैं अखिल भारती हरिजन संगे की अस्थापना मात्मा गांधी ने इसकी अस्थापना कब की थी 1932 की बात है तो आज की आपकी सीरीज समाप्त हुई पहला प्रशन आपके सामने है कमेंड बहुत तेजी से करने की आदर डालिए पहला प्रशन आपसे बोल ला है 1932 में अस्थापित अखिल भारतिय अच्छूत बिरोधी लोग लीग है अच्छूत बिरोधी जो लीग बनी के प्रथम अध्यच कौन थे बियार अम्बेटकर, अमरिलाल ठककर, जीडी विरला या एमके गांधी सही जबाब आप सभी से पेच्चित है कमेंट जरूर करिए वाई सभी का बहुत-बहुत स्वागत है जित्ते लोगों को अभी मैं देख लिया हूँ चलिए वाई जबाब आ रहा है बहुत बढ़िया सही जबाब की ओर बढ़ते हैं इसका सही जबाब क्या हो सकता है तो सही जबाब अगर इसका देखा जाए बहुत बड़ियां भाई सारे लोग इसमें जित्ते भी लोगों ने 1922 में ये जो अस्थापित हुआ था जीडी बिल्ला को आंसर दे रहे एकदम सही है भाई जीडी बिल्ला इस अच्छूद विरोधी लीक के प्रथम अध्यच बना आप लोग बताएं किस पार्टी से जुड़े थे कंग्रेस पार्टी के सदस्थ थे कंग्रेस सोशलिस्ट पार्टी या किसान सभा के सदस्थ थे दो नंबर प्रश्ण का सही जबाब क्या हो सकता है गोड इबनिंग गरिमा जी चलिए लग जाए जबाबों पर बहुत बढ जैप्रकास नारायन की पार्टी के तोर पर सीबिकल चुन्न एकदम सही है ये कंग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे कौन आपके जैप्रकास नारायन ठीक है चलिए इनको तो आप ने बता दिया तीसरा नंबर बता दे नरसिंग नारायन क्या थे नरसिंग नारा जी आनन जी स्वागत है भाई लग जाईए रिया जी स्वागत है अब आठ पांच का बेड़ना करें मैंने आठ दो दे दिया है कल से करेक्ट आठ विजे सुरू होगा बहुत बढ़ियां भाई सारे लोग जल्दी आने की कोशिस करें चलिए देखते हैं इसका सही जवाब त देखिए जो सही जवाब इसका होगा ठीक बेकल पर एक को देखिए यह समाजवादी थे कहां के बिहार से जुड़े आपके व्यक्ति हैं नर्सिंग नारायन जी ठीक और बिहार सोसिलिस्ट पार्टी कौन सी पार्टी है बिहार सोसिलिस्ट पार्टी है उससे यह आपके ज प्रधान मंत्री कौन था जब सेकेंड वर्ड बार हुआ क्लिमेट एटली एंथोनी एडन बेश्टन चर्शिल या हेराल्ड बिलसन सही जब आप दीजिए बेश्व इतिहास से प्रश्ण है कमलेशर जी स्वागत है बाई गोड इबनिंग लग जाईए बाई बहुत बढ़ि तक 1949 से 45 तक उस समय बेटेन के जो प्रधान मंत्री थे ठीक क्या नाम था बेश्टन चर्शिल सी विकल जित्ते लोग चुन नहें एकदम सही हैं बेश्टन चर्शिल इनका नाम है सी विकल क्योंकि इनका कारिकाल 1940 से 45 तक रहा है इनका कारिकाल 1940 से 45 रहा बेश्टन चर्शि आपके यह और भारत की आजादी कि आप भी पूछा जाए एक तरीके से ठीक पैतालिस वाली अगर सारी चीज़े देखी जाए पैतालिस में आम चुना हुए तो लेवर पार्टी जीत गई तो लेवर पार्टी से फिर प्रधान मंत्री बदल गया था आगे बढ़ते हैं पांच नंबर पर वा कौन सी थी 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 जब मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दीवस मनाया था विकल बे बोला 25 अप्रेल 1922 बी बोला 5 परोरी 1922 बी बोला 23 जुलाई 1922 बी बोला 23 मार्च आपका 1943 साही जबाब दीजिए एकदम आपको लगेगा कि आप PCS के एकजाम में बैठे हैं ठीक है वहीं फेलिंग सेम रहेगी हर दिन के ऐसे ही प्रश्ण होते हैं सही जबाब दे हैं बहुत बड़ी हैं चले देख लेते हैं इसका सही जबाब आपका क्या है तो पांच नमबर प्रश्ण में जिन लोगों ने भी अभी विकल के तौर पर डी चुना एकदम सही है 23 मार्श 1943 की वो बात है जब मुस्लिम लीग ने किस दीवस के रूप में बनाया पाकिस्तान दीवस के रूप में मनाया था ठीक है 23 मार्श 1943 आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर छे नमबर आपके सामने हैं ठीक है निमलेखित में से वह बैखती कौन था जिसने जो है महत्मा गांधी के अंदोलुनों को राजनीतिक फिरोती कहा था लाड़ चेम्सपोर ने लाड़ बैवल ने लाड लिनलित्गो ने या फिल लाड मांटेग्यू ने कौन सा बैखती था जिसने ऐसा बोला था सोनिय जी इधर कोई नेटवर्क की समस्या नहीं है नेटवर्क की समस्या उधर हो सकती है ठीक अस्सिम औगेरा बढ़ी हैं युश के रिए भाई सारे लोग बैठना है एक्जाम में देखते हैं सही जबाब इसका क्या है तो छे नंबर प्रश्ण में इसके सही जबाब की अगर बात की जाए तो आप जानते हैं विकल सी को लाड लिनलित को वैसराय था भारत का इसने गांधी जी के आंदोलनों को कह था कि ये राजनीतिक फिरोती है ठीक है तो जानते हो आलोचक और प्रसंसक दोनों हो जोने शाहिए हर वेक्ति में आज गांधी जी की क्या है पोड़िती थी ये भारत छोड़ो अंदोलन का प्रस्ताव बंबई के किस मैदान में पारित किया गया था भाई बताएं मेरिन ड्राइब काला घोडा मैदान चैंबूर मैदान या ग्वालिया टेंग कौन सा वा मैदान है जहां पर जो है इसके बारे में अंजनी जी भाई स्वागत है गोड़िवनिंग चलिए जबाब दीजिए बहुत बढ़ी हैं सी सोनिया जी देखते हैं सही जबाब सात में सात में अगर सही जबाब की बात की जाए तो जिनोंने विकलब डी चुना एकदम सही है भाई ठीक विकलब डी आपका सह पर आट नंबर आप से मोला ह Cape 9 18 के बारे में जानते हैं ना निमृंलिखित में से कौन साव नाम सांवनिता साडी के लिए प्रयूक्त होता नहीं होता है ठीक है चंदेरी मुरादाबादी बनारसी या कांजी वरम साडी कें लिए कौन सने जो है यूज होता है बताइए वह आठ नंबर प्रश्ण में डिवेकल रिया जी देखते हैं अनी लोगों के बहुत बढ़ियां भाई विवेक नंद राय जी आप थोड़ा पीछे हो गया हैं ठीक है चलिए देख लेते हैं क्या जबाब है अगर इसकी बात की जाए आठ नंबर प्रश्ण की तो आप जानते हैं कि आठ नंबर में कहीं से भी मुरादाबादी के बारे में आपने नहीं सुना होगा ठीक है मुरादाबादी साड़ी के लिए नहीं है वाई ये तो सिटी आप ब्रास है पीतल की नगरी है किसकी नगरी है पीतल की नगरी है इसलिए इस चीज को दिमाग में रखें मुरादाबाद आपका पीतल की नगरी के तोर पर जाना जाता और चंदेरी साड़ी होती बनारसी कांजी वरम भी होती है ध्यान रखे इन चीजों का अब इसका नाम नहीं सुने तो जबाब वही हम देंगे ठीक है यह आदसी होती है डायमंड हारवर नाम तो सुना होगा तथा साल्ट लेक सेटी कहां अवस्थित है कैलिफोर्निया ठीक है फ्लोरिडा हॉंग कॉंग कोंग कोलकाता बताईए हाँ मुरादावादी बिर्यानी सही एठ चली भाई इसका सही जवाब दीजिए डायमंड हारवर वेजिट करना है चली भाई देख लेते हैं सही जवाब इसका क्या है तो नो नमबर प्रश्ण में जिन लोगों ने भी विकल्ब के तोर पर यहाँ डी वाले को चुना है ड कुलकाता के ही हैं डायमंड हारवर और साट लेग ठीक है यह दोनों के दोनों आपके कुलकाता के ही हैं डी विकल्ब आपका राइट है आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर नौ के बाद दस नमबर दस नमबर आपसे पूछ रहा है कि महाविस फोर्ट सिधान जो है ब दस नमबर प्रश्ण संजे जी बहुत बढ़ियां वाई विवेकानन जी नाइन बी पर है अर्शना जी विवेकानन जी आप लोग पीशे हो गया है फिर से एक बाद लाइब सेशन में आया तो सीधा वह हो जाएगा दस नमबर देख लेते हैं सही जबाब आपका दस नमब की उत्पत्त में बिग बैंक थेरी किसने दिया था महाविस्फोर्ट सिधान ग्यारा नमबर देखते हैं ग्यारा नमबर जो प्रश्ण है इसने सरप्रथम यह अस्थापित किया कि सभी ग्रह सूरी की प्रक्रिमा करते हैं निकोलस कॉर्पा जो है कापर निकस जेग केपलर सी गैलेलियो या इमेनुवल कांट कौन सा वो बेक्ति है जिसने यह अस्थापित किया था बहुत बढ़ियां वहाई प्रमोजी बहुत बढ़ियां महाजन जी सही है जबाब चलिए 11 नमबर बता दें वहाई 11 नमबर सही जबाब क्या हो सकता है बहुत अच्छे देख लेत सी गैलेलियो बहुत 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 का तन सही नहीं, या पंडि नेहरू के उद्देश प्रस्ताव पराधारित है, P बोला इसकी प्रकिर्ट नियाय योगि नहीं है, C बोला इसका संथोधन के वाले एक बार किया गया है, कौन सा बिकल्ब इसमें से सही नहीं है, प्रस्तावना को ले करके, चलिए इसका जबाब क्या होगा? 12 नमबर प्रश्ण में क्या जबाब हो सकता है? बहुत बढ़ियां, चलिए देखते हैं इसका सही जबाब, बहुत अच्छे, सारे लोग सही जबाब दे रहे हैं, सही जबाब की अगर बात करें, 12 नमबर प्रश्ण में, तो जिन्हों ने भी यहाँ पर, संबिधान का अंग नहीं है, प्रस्तावना भाई संबिधान का अंग है, ठीक है, पहले यह अंग के तोर पर नहीं था, सुप्रेम कोर्ड ने अपने निर्ड़े में कहा था, लेकिन बाद में, क्या हुआ, जब बेरुबाडी संग का आपका मामला था, 1960 वाला याद करिए, 1960 बेरुबाडी के मामले में, प्रस्तावना जो है, संबिधान का भाग नहीं है, ऐसा संबिधान का अंग है, इसलिए सी भी कलप आपका सहीन नहीं है, 12 के बाद 13 नमबर देख लें, शुद्र ग्रे के बारे में जानते हैं न, एश्ट्राइब्स, तो सौर मंडल में जो शुद्र ग्रे होते हैं, ठीक ये छोटे ख़गोलिय पिंड़े, ये निम्न ग्रोहों के मद ही पाये जाते हैं, किसके बीच में, वो दोर सुक्र, मंगल मंगल ग्रे और ब्रहस्पत, ब्रहस्पत और सनी, वरुन यानि नेप्चियून और सनी, किसके बीच में आपके श्ट्राइट पाये जाते हैं, चलिए भई इसका सही जबाब दीजिए, सी विकल पारा है रामनिवास जी, बहुत बढ़ियां भई, सरस सैनी जी, आनंद कुम चलिए भई, देख लेते हैं इसका, रवी जी भई स्वागत है, दिखे आप, दिखे दिखे, देख लेते हैं, तेरा नमबर प्रस्ट में, कि लोगों ने इसका सही जबाब दिया है, तो तेरा में, यहाँ ध्यान दीजिए, एस्ट्राइट जो होते हैं, मंगल और ब्रहस् पत की कच्छा है, इन दोनों की कच्छाओं के मद्धि में पाए जाते हैं, इस्ट्राइट से हैं, नि छुद प्रिंड, जो है, पिंड, तो इस चीज को हमेशा ध्यान रखेगा, यह क्वेशन बहुत बार पूच्छा जा चुका है, तेरा के बाद 14 नमबर देख लें, 14 आ आफ्रीकी देश, जो भूमदी सागर से नहीं मिलता है, सही जबाब क्या है, बताएं बहुत बढ़ियां उपेहन जी, चलिए प्रमुद जी, सरस जी, सरस आपका नाम आनन्द है, चलिए बाई, देख लेते हैं, इसका सही जबाब 14 नमबर का, 14 में सही जबाब देखिए, क जो अस्थल बद्द है, चाड कैसा देश है, अस्थल बद्द है, यानि चारु तरब से जो है, यह किस से घेरा हुआ है, जमीन से, कोई ना कोई देश इसको घेर रखें, इसलिए भूमदी सागर का आपका, इसके साथ सीमा का कोई वो नहीं है, 15 नमबर देखें, 15 नमबर आप से पूछ रका है, कि बैसिलस, इरिंज ये निशान है, यह कोई आपकी दवा है या कुछ है, यह तो नहीं बताओंगा, नहीं तो वहीं मैंने पूछा है, जै भी खाद है, जै भी किड़ना सक है, रासाइनी खाद है, या रासाइनी किड़ना सक है, सही जवाब दीजि बैसलेस इरिंज ये निशान खेती वाले बता देंगे भाई चलिए सही जबाब क्या हो सकता है पंदरा नमबर सोनिय जी बहुत पीछे हो गई है आप फिर से बाहर जाएं और फिर से अंदर आएं चलिए मनो जी सी जबाब आ रहा पंदरा नमबर देख लेते हैं इसका सही जबाब के तोर पर तो पंदरा में ध्यान दें बिकल B यहां ये एक जैविक कीडनासक है आपका ठीक है जो बैसलेस इरिंज ये निशान है ये आपका एक जैविक कीडनासक है ठीक, इसलिए इसको ध्यान रखिए, फसलों से संबंदित प्रश्णा हमेशा UPPCS, पूछता ही पूछता है, अगला बता दे, विज्ञान जगस से प्रश्णा है आपके, सुमेलित कौन सा नहीं है, मैच कौन सा नहीं, कोजिकार्ग का नियंत्रण, केंद्रक करता, प्राकेर् प्रीन को कहते, क्रायोलाइट, अलूमिनियम का एस्क है, रोगाणु रोधक, फिनाल, जो है, फेतलीन है, चलिए बताएं, इसमें कौन सा नहीं है मैच, बहुत बढ़ी हां सक्षी, जन्रल नालेजाद, बहुत दिन बात दिखें हैं आप, नाम भी मैं आपका भूल गया व बिकल्ब के तोर पर यहां D वाला देखो, इसको रोगाणु रोधक बोल ला है, ठीक, फिनाल जो आपका फ्लेथीन है, जबकि ऐसा नहीं है, इसका इस्तेमाल जो हम करते हैं, यह अमल और शार, जो आपका एसीड और बेस होता है, अमल शार यानी होता है, इसके अनुमाप पर है, सत्रा नंबर पूछ रहा है कि निमनमे से वहां कौन सा जीव है, जिसमें रक्त नहीं होता, ठीक है, लेकिन सांस लेता है, हाइडरा है, तिलचटा है, केचुआ है, मचली है, कौन सा जीव है बताएं, फड़ा फट कमेंट करें देखते हैं, इसका सही जबाब क्या ह होगा, ठीक, बिकल पेपर ध्यान दीजे, हाइडरा, हाइडरा एक ऐसा जीव है, इसमें रक्त नहीं होता, लेकिन सांस लेता है, ठीक है, क्योंकि इसमें स्वसन अंग जो है, और साथी साथ, देखें, रक्त प्राणाली, एक चीज ध्यान दीजेगा, जो आपका हाइडरा इसमें स्वसन अंग नहीं पाया जाता, जो respiration system होता है, यह नहीं होता, और इसमें साथी साथ रक्त परिसंचरण नहीं पाया जाता, जो रक्त करिसंचरण होता है, ठीक, ये चीज भी दोनों तंत्रे गाईब होते हैं, अब बात आ गई, तो मैंने फिर इसको कैसे बोल दि कि इसमें रक्त जो है नहीं होता लेकिन सांस लेता है तो जब सोसन अंग नहीं है तो सांस कैसे लेगा यह सांस किस रूप में लेता है यह बिश्रन के माध्यम से सांस लेता है इस बात को ध्यान रखेगा diffusion के माध्यम से ये सास लेता है समझ गए ना आगे बढ़ लेते हैं अगले प्रश्ण पर 18 नंबर आपके सामने है कौन सा दिन diabetes दीवस के तोर पर मनाये जाता है diabetes दीवस 14 फरवरी, 14 माई, 14 सितंबर, 14 नौंबर सही जबाब दीजिए भई राजीव जी अभी पूरे के पूरे आपके मैं नंबर आपको सो करूंगा ठीक है, अभी कमेंट के माध्यम से आपको नंबर दे दिये जाएगा वहाँ पर आप देख सकते हैं उस नंबर पर कॉल करके आप बुग मगा सकते हैं चलि भई, देखते हैं इसका सही जबाब क्या है बहुत बढ़ियां आदर जी 18 नंबर परशन का सही जबाब जो आपका होगा विकल्पों में तो जिन्होंने भी यहाँ पर डी वाला चुना है एकदम सही हैं, भई 14 नंबर की बात है RNA, DNA, RNA, DNA या RNA, DNA, प्रोटीन सही जबाब इसका क्या हो सकता है चलिए इसका बताइए वही 18 नंबर परशन में चलिए भारत में सबसे ज़्यादा C, R, A, सही जबाब देखते हैं मलब 19 नंबर परशन में तो 19 में ध्यान दीजिए विकल्ब D आपका राइट होगा RNA, DNA और प्रोटीन सभी पाए जाते हैं किसमें? बायोचिप में अगला आपसे प्रशन पूछा है ध्यान से एकदम देखिए और मस्त होकर जबाब दीजिए ठीक है, नाम सुना है वोगा इसका निमलिकित में से कौन सा पारजीनी या परजीनी पादप है परजी भी नहीं, पारजीनी बक वीट, मैकरोनी वीट, गोल्डेन राइस या ट्रिटी केल कौन सा परजीनी पादप है इंगलिस में आप पढ़ते हैं ट्रांजिस्ट, प्लांट बताइए, बहुत बढ़ियां साक्षी है इसका सही जबाब दीजिए भाई सही जबाब के तोर पर अगर देखें बीस नंबर में, तो बीस नंबर में इसका सही जबाब क्या हो सकता है चलिए भाई, बी आ रहा है, मनुजी आप भी विकल्फ चुनने है डी विकल्फ भी आ रहा है देख लेते हैं, गरिमा जी ये विकल्फ है तो इसमें 20 में, ठीक है अगर सही जबाब की मैं आपसे बात करूँ तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए गोल्डेन राइस जो होता है ना, नाम सुने होंगे ना इसका गोल्डेन राइस का ये जो होता है, ये परजीनी पादप है ट्रांजिस एक तरीके से प्लांट है यानि ऐसे प्लांट जिसमें हम बीमारिया वगयरा दूर कर लेते हैं इसमें क्या करते हैं बीटा कैरेटीन और ये सब जो है इस पेसल डाल करके कुछ बिटामिज डाल करके ठीक इसको इस पेसल तोर पर उगाया जाता है गोल्डेन राइस को जिसे बीमारिया हो गए रहा इसके जीन में बहुत सारी चीह परिवर्तित कर लेते हैं तो ऐसे पादप कोई भी है ठीक ऐसा पोधा कोई भी है वो परजीनी पोधे के अंतरगत आता है इसके अंतरगत बहुत सारी स्रेणिया भी आती है उस चीज को ध्यान रखिएगा 21 नंबर देख लें 21 आपसे सदाबाहर के बारे हम पूछा है कि निमलिकित में से कौन सदाबाहर फल ब्रिक्ष है बताइए सेब बादाम आडू लोकाट अब यह यह मत कहना कि हम बारा महीने खातें तो यह सदाबाहर हो गया इसका सही जवाब दीजे सही जवाब दीजे अब यह नहीं है इसमें कि हम फल खा रहे हमेशा तो हो गया बहुत बढ़ियां आदर्श दिवेकानन्ट 21D देख लेते हैं बाई बहुत सारी जवाब आ गया है 21 नंबर में हम जवाब आपको बताने जा रहे है एक फल होता है लोकाट ठीक है इसके बारे में जानते हैं नहीं यह लोकाट यह सदा बहार आपका फल ब्रिक्ष है यह न नहीं लोकाट आपका ब्रिक्ष है यह अपने यहां नहीं पाया जाता है यह पाया जाता है जापान में यह सदा बहार फल ब्रिक्ष के तोर पर है सदा बहार फल ब्रिक्ष है यह जापान में पाया जाता है समझ गए और इसका उत्पादन भी सबसे जादा अगर देखा ज सिध्धान्त का अंग है, सही जवाब दें इसका, कोई बात नहीं, लोकाट अब मुझे मिले गया, तो मैं किसी दिन दिखाऊंगा सभी को, तेईस नंबर बताईए, वो 22 नंबर, चलिए भाई, बहुत अच्छे देख लेते हैं, 22 नंबर में सही जवाब इसका क्या है, तो 22 म है आपका जवाब D, एकदम सही है, जिनोंने भी आर्टिकल 39, A पढ़ रखा है, एकदम सही है, एक से लेकर 51 तक, राम बाण, मूल मंत्र, जो कुछ मुझे बानते हो, गुरू, बड़ा भाई, इमार दर्सक, ठीक है, पॉलिटी में, एक से 50 तक यह अनुच्छे दरट लो, प्रस्तावना सहीर, ठीक, UPPCS में अगर जो है, आपको basics अपना clear करना है, 22 के बाद 23 नंबर में जाए, 23 नंबर आपसे पूछ रखा है, ठीक है, कि निम्न में से किस एक की अध्यचता ऐसे ब्यक्ति द्वारा होती है, जो कि उसका सदस ही नहीं होता, विधान सभा, लोक सभ राजी सभा मंत्री परिशद, सही जबाब दें 23 नंबर, 23 नंबर का फड़ापट जबाब दीजिए, चलिए वाई सर्वन जी बहुत अच्छे, निधी जी बहुत बढ़िया, सी विकल पारा है, देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या है, तो 23 नंबर में सही जबाब की, अ रफा में होता है, आगे बढ़ लेते हैं, 24 नंबर आपसे दिया है, 24 नंबर पूछ रहा है कि एगमार्ग एक्ट भारत में कब लागू किया गया, 1937, 1952, 1957, 1965, सही जबाब इसका कमेंट करें, 24 नंबर का, रिया जी हो सकता, उदर नेटवर्क प्रॉलम हो, ठीक है, चलिए इसका सही जबाब क्या है, महाजन जी, 1937, 24 नंबर प्रश्ण में सही जबाब किया, अगर मैं आपसे बात करूँ, तो जिनों ने भी यहां विकल्ब के तोर पर, जो है, 24 वाले में, ठीक, विकल्ब के तोर पर चुन लिया है, 1937, एकदम सही, 1937 की बात है, जब भारत में ए राष्टिय उद्यान कहां परिस्तित है, नागा लैंड में है, करनाटका में है, महराष्टा में है, मडिपुर में है, गूगामल राष्टिय उद्यान बताइए वाई, साक्षी जी बहुत पीछे हो चुगी है, टीक है, 25 नंबर एक बार बाहर जाए वीडियो से, फिर आप उसी जगे पहुँच जाएंगी, बहुत बढ़ियां भाई, देखते हैं इसका सही जबाब क्या है, 25 नंबर में ध्यान दें, 25 नंबर में अगर इसका सही जबाब देखा जाए, विकल्पसी एकदम सही है, महराष्ट्रा में आपका है गूगामल राष्टिय उद्यान समझ गए, अब इसको मत भूलना, 25 के बाद 26 नंबर है, 26 आप सब पूछ रहा है कि निमलिकित, और दोगिक कस्वों में छोटा नागपूर पठार पर इस्थित कौन सा है, भिलाई इस्थित है, राची इस्थित है, आसान सोल इस्थित है, या दुरगापूर इस्थित है, कौन सा वो कस्वा है, जो छोटा नागपूर पठार पर पर पाया जाता है, बताईए भाई, 25 नंबर प्रशन का सही जवाब दीजिए, सुर्भान जी सी बिकल्प आपका आचुका है, वो 26 नंबर है, 26 का सही जवाब दीजिए, बहुत बढ़ियां भाई, सुसिल जी, दीजिए, देख लेते हैं सही जवाब, तो 26 में, जिल लोगों ने भी यहाँ विकल्प के तोर पर किसको, बीवाले को चुना एकदम सही है, राची आपका जो है, छोटा नागपूर पहाड पर इस्थित है, पूरा का पूरा, ठीक, यह राजधानी किसकी है, राची किसकी राजधानी, कमेंट में बताओ, मैं नहीं बताने वाला, 26 नंबर बताईए, राची किसकी राजधानी, 27 नंबर आपसे मैं पूछ रहाँ कि नाबाड अस्तित तुम्हें कब आया, नाबाड की अस्थापना कब हुई, 1979, 1980, 1981, 1982, सही जबाब क्या आए, नाबाड का, 27 नंब यहां, देख लेते हैं, इसका सही जबाब, सुगंदा जी, D विकल पा रहा है, ठीक है, इसमें अगर सही जबाब की बात की जाए, तो जिनोंने भी विकल्प के तोर पर 27 वाले में, D चुना एकदम सही है, 1982 की बात है, ठीक है, जुलाई में, कब? जुलाई 1982 में, नाबाड की अस्थापना हो गई थी, 28 नंबर आप लोग देख ले, 28 आप से पूछा है ये, की, निवलिकित में से भारत के सेर बाजार को कोन नियंतरित करने वाला है, ठीक है, कंट्रोलर कोन है सेर बाजार का, फेमा, सेवी, सेट भी, या इन में से कोई नहीं, ठीक है, कोई और बै अबू, चलिए बाई, स्वागत है, सुगंदा जी, बहुत बढ़ियां, देख लेते हैं, इसका सही जवाब क्या हो सकता है, तो सही जवाब के तोर पर 28 में अगर मैं बात करूँ, ठीक है, तो विकल भी पर ध्यान दें आप लोग, सेवी कूल, लिख रखा तो जाईर सी ब मुंबई, चेन्ने, या चंदीगाड, सही जवाब क्या होगा, सही जवाब बताएं बाई, बीबी, बहुत बढ़ियां, रस साक्षी जी, बहुत बढ़ियां, 28 पर आप हैं, सरज जी, बहुत बढ़ियां बाई, अंजू कनौ जी अर जी, 29 ए, संजे जी ए, देख लेते हैं साही जबाब 29 नंबर में ध्यान दें कि यहां जो अंतराष्टी लोक्तंत और चुनाव प्रवंधन संस्थान है यह अपने नई दिल्ली में अस्थापित है ठीक है इसकी अस्थापना बात है जून की और जून 2011 की ठीक तो बहुत दिन तो नहीं हुआ ना आड़ नो साल हुए है तभी हुई थी अंतिम प्रस्ण भैया आज के 3030 का क्रिसी मूली आयोग की अस्थापना वर्स बता दीजे आराम से गलत मत करिएगा ठीक है 1955-1965-1970-1973 बताइए 30 नंबर है 30 नंबर का सही जबाब आप लोग दे दें ठीक है आज 27 क्लासेज हो चुकी है 30 का भी बहुत बढ़िया भाई अंजू जी आदर जी डी है चलिए बी बी आ रहा है बहुत लोगों का जबाब देख लेते हैं अब मैं जबाब बता दे रहा हूँ 30 नंबर में सही जबाब जीन्हों ने विकल बी को बताया एकदम सही है 1965 की बात है आपकी जब क्रिसी मूली आयोग की अस्थापना की गई थी पहला प्रश्णाप से यह वो लहा की गोई पोरिया समेदी नाम सुना होगा इसका संबंध किस्से है काले धन से है बैंक सेवा सुधार से है कर सुधार से है या उपिक्त में से कोई नहीं सही जबाब तेजी से कमेंट करें बहुत बहुत स्वागत है आपकी पहल के लिए टीम की योर से आपको बहुत बहुत धनिवाद रस्मी बाला जी स्वागत है सभी का बहुत बढ़िया जबाब आ रहे है जया जी बहुत बढ़िया देखते हैं इसका सही जबाब बहुत बढ़िया रिया पहले नमबर प्रश्ण का सही जवाब आपका इसमें जो बनता है बिकल B एकडम सही है बैंक सुधार सेवा से ये संबंदित है आपका ठीक बैंकिंग जो सर्विस होती है इस सर्विस को ले करके कि ग्राहकों को बैंक क्या-क्या उपलब्ध कराते हैं इनके लिए बनी थी गोईपुरिया समित इसलिए इस चीश को ध्यान रखें एकॉनमी के प्रश्णों में समितियों से संबंदित सवाल हमेशा होते हैं दूसरा प्रश्ण आपसे पूछा है निर्धनता का दुष्शक्र जो है इसकी अउधारना किस से संबंदित है ये एक कॉंसेप्ट है प्रिंस्पल है किसने इसको दिया कॉलमाक्स ने या नर्गसे ने या एडम इस्पिन ने या उपिद में से कोई नहीं कोई और अर्थसास्त्री था जिसने निर्धनता का दुष्शक्र समझाया कौन सा वा विक्ति है बहुत बढ़ियां वाई चलिए अनिल जी सी या रहा है बहुत बढ़ियां बीरा है प्ये विकल चलिए सही जब आब इसका देखते हैं तो दो नमबर ध्यान देए दो नमबर प्रश्ण में निर्धनता का दुष्शक्र इस कौनसेप्ट को देने वाला आपका विक्ति था नर्व से यानि विकल भी सही है ये आस्तरी जो था इसने परिभासा दी थी पावर्टी की कि इसमें विक्ति कैसे कैसे फसा रहता है कहां कहां से चीजे आती है अगले बढ़ते हैं तीसरे नमबर पर आपके तीसरा बोला भोजन, काम और उत्पादन ध्यान है न भोजन, काम और उत्पादन का नारा दिया गया कब? सात्वी, पंचवर से योजना आठवी में, छट्वी में या फिर उपिप्त में से कोई नहीं इनके अलामा कोई और है बताएं इसका सही जवाब तीन नमबर का कोई दिक्कन नहीं महाजन जी बाद में तो मैं बताता ही हूँ PDF मिलती है, सही से पढ़ें बहुत बढ़ियां राधा जी, बहुत दिनों बाद आज आप दिखी है चलिए अनुजी, सोनुजी बहुत बढ़ियां गोतम जी बहुत अच्छे देख लेते हैं इसका सही जवाब सही जवाब आपका है क्या बहुत बढ़ियां गर्मा, गोडिवनिंग मुके जी लग जाइए भई तीन नंबर प्रशन में ध्यान दे ये है आपका जो है कि भोजन, काम और उत्पादन ये सातवी पंचवर्सिय योजना का आपका नारा रहा तो सातवी पंचवर्सिय योजना कमो एक तरीके से बिसाई या थीम ये इसकी अगर मैं बात करूँ आपसे टाइम पीरियड की तो 1985 से 90 की बात है जब आपका इसका काल लहा सातवी पंचवर्सिय योजना का और उसमें हमने नारा दिया भोजन, काम और उत्पादन का चार नंबर प्रशना आपके सामने है बोला प्राकेर्तिक, जो भारतिय प्राकेर्तिक रेजियन्स होते है योँ गम संस्थान, गम यानी गोंद ये कहां परिस्थित है, कानपूर में अपने है जैपूर में है, या नाम कुछ यानी राची में प्रदेस है या फिर बेंगलोर में है कर्नाट का कौन सा सही जबाब है C जबाब आ रहा है वही 4 नंबर टेजी से कमेंट करें बहुत बड़ियां C ba। बैंगलोर आ रहा है नीतुजी C है देख लेते हैं सही जबाब 4 नंबर प्रस्न में ध्यान दें ये आपका नाम कुछ राची में पढ़ता है, C विकल्प एकदम सही है, या नाम कुछ लिखा था तो जाहिर सी बाते राजी इसलिए किया गया था, तो कुछ परशनों में आप ऐसे भी पहचान सकते हैं, चाल नाम का विकल्प आपका C एकदम सही है, आगे बढ़ते हैं अग WEF या बिश्व बैंग या IMF या अंकटाड कौन जारी करता है इसको, पांच नंबर का बता हैं, बहुत बढ़ियां प्रमोज जी, डे विकल्प है भाई, बहुत बढ़ियां, अनिल जी C है, यतीन जी, बहुत बढ़ियां भाई, डे विकल्प है, DRS अभी के देखते हैं, पांच नंबर में सही जबाब आपका क्या बनता है, तो पांच में ध्यान दे, जिन लोगों ने विव ए को थोड़ा सा कंसीडर करिए, ए में WEF लिखा है, यानि वर्ड एकोनामिक फोरम, बेश्व आर्थिक मंज, यहीं जारी करता है, क्योंकि यह कही न कही मुद्दा चाहिर सी बात है, धन का प्रवाह होगा, जहां धन का प्रवाह होगा, वहाँ WEF आएगा, बेश्व बैंग तो हाई हाई, आई एमें भी उसी से है, लेकिन इन दोनों का कारी छेत्रा लग अलग है, आगे बढ़ लेते हैं, छे नंबर में, छे नंबर आपसे बूला हिन ते मनो जी भाई दिख गए, बहुत बड़ी हाँ, स्वागत है, दिख लेते हैं, इसका सही जवाब छे नंबर का, छे नंबर के अगर सही जवाब की बात की जाए, हिम्त इंद्वा, तो ये 2009 की बात है, ये परियोजना आपकी 2009 में आई थी, हिम्त इंद्वा जो है, 2009 में शु बिल्युत हो रहे हैं, तो बिल्युत प्राय की भी स्रेडी में ये रखे गए हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला जो है आपका साथ नंबर, साथ नंबर आपसे पूछ रहा है, कि भारती ये वन जी उट्रेस्ट, जो नोईडा में है, कि ये स्थापना किस वर्स गरिमा जी ये विकल्प, देखते हैं सही जवाब क्या है साथ नंबर में, साथ में ध्यान दीजिए, एक तो दो प्रश्णिया से किलियर हुआ कि भारती ये वन जी उट्रेस्ट कहा है नोईडा में, दूसरी चीज इसका स्थापना वर्स पूछा गया है, तो ये बात है 1998 क 1998 की जब इसकी अस्थापना की गई थी, तो विकल्प, ए आपका एकदम राइट है भाई, ठीक है, इसके बाद अगले प्रश्ण की ओर बढ़ लेते हैं, अगला प्रश्ण आपके सामने है, आठ नंबर आप से पूछ रहा कि रंगन थिट्टू, पढ़ा होगा ना, या र पता नहीं, बहुत बड़ी हैं भाउना जी, रश्मी बाला जी भी है, मारजन चलिया मिद्टी, देख लेते हैं, सही जबाब भई, रंगन थट्टू आखिर क्यों परिशान का राय सभी को, आठ नंबर प्रश्ण में वी विकल्पर ध्यान दे है, करनाटका में आपका और करनाटका में है एक जगे जिसका नाम है बिहार मंडिया, वो सिर्फ उसको मंडिया बोलते हैं, करनाटका में एक जगे है जिसको बोलते हैं मंडिया, वहाँ पर ये अवस्थी था आपका रंगन थट्टू परक्षी बिहार, ठीक के जगे पर करनाटक के मंडिया में, अ प्रेंट में वो बहुत important होते हैं अगला है नो नंबर प्रश्ण आपका बलिया पाल अंदोलन का संबंध किस राज से बाई कहां पर यह हुआ उडिशा में गुजरात में आपका महाराश्रा में या फिर किरला में सही जबाप कमेंट करिए नो नंबर प्रश्ण आपके सामन रहे हैं गुंजा जी स्वागत है बेरी गोडिवनिंग भाई थोड़ा सा लेट कर दिया आप कोसिस करिए सारे लोग एकदम पहुंच जाएं टाइम टू टाइम सुजीद जी बहुत बढ़िया भाई देख लेते हैं इसका सही जबाब नो नंबर प्रश्ण का अगर सही ज जब आप जाओगे एक गाउं पढ़ता है बलिया पाल नाम से ही ओडिशा में एक गाउं पढ़ता है जिसका नाम है बलिया पाल तो वहाँ पर ही इसी वज़े से इसका नाम जो है बलिया पाल अंदोलन किया गया ठीक है आगे बढ़ लेते हैं अगला जो प्रश्ण है और किस लिये चलाया गया था आगर मैं बात करूँ कि बलिया पाला अंदोलन किस लिया कि चलाया गया तो यह चलाया गया था आपका कि मेसायल पर भूमी जो है जो के बाद 10 नंबर देख लें, ग्रेट हिमालेयन राष्टी उद्यान के बारे में आपसे पूछा है, बता दें ये कहां परिस्थित है, जम्मू कास्मीर है, हिमालेया है, और अचल प्रदेशी या उत्राखंड है, सही जबाब 10 नंबर प्रश्ण में, बहुत बढ़ियां भई सक्षी जी, 10 पर आएं थोड़ा सा, हिमाचल बहुत बढ़ियां भाई, देख लेते हैं, रस्मी बाला जी भी है, सही जबाब अगर 10 नंबर देखें, इसका सही जबाब क्या हो सकता है, तो 10 नंबर प्रश्ण में जिल लोगों ने भी विबिकल्ब चुना है, एकदम सही है पूछिए रहा आप से, कि DPT इसका टीका जो होता है, निम्न में से किसके काम नहीं आता, डिप्थेरिया के, पोलियों के, काली खांसी के, या टिडनेस के, किसके लिए ये टीका आपका जो है उपियोगी नहीं साबित होगा, बताएं भाई, 11 नंबर प्रश्ण में, बहु आता, आपका DPT का जो टीका होता है, ठीक, इसे ये जो DPT का टीका है, मुखरूप से ये डिप्थेरिया, और दूसरा चीज इसमें टिटनेस, ठीक, और काली खांसी, इन तीनों के लिए ये लगाया जाता है, तो हमेशा प्रश्ण पूछा जाता है, कि निम्न में से किसके निवारन के लिए या उपचार के लिए DPT का टीका लगाया जाता है, मैंने थोड़ा सा सूचा कि इसको एक साथ इंकल्यूट किया जाए, ठीक है, तो इसको ध्यान रखीगा, पोलियो आपका वाइरस से अटेक होता है, आगे बढ़ते हैं, बारा नंबर, बारा में आपसे कमी से ऐसा हो जाता है, बारा में जिन लोगों ने भी यहाँ पर विकल्ब के तोर पर अभी ए विकल्ब चुना एकदम सही हैं, जिंक की कमी अगर पौधों में हो गई है, तो समझ जाएं उन्हें वाइट बढ़ रोग लग जाता है, ठीक, ये जिंक की कमी से होता है, कौन सा तो मलब किस कमी को दरसाता है, इसको फसलों के रोग में जरूर पढ़िएगा, अगला आपसे फिर से वही प्रश्ण है, कि करनाल बंट एक रोग है, एक दिन मैंने बताया था, बताएं कि इसमें लगता है, जो में, गेहु में, बाजरा में या जुआर में, ठीक है तेरा नंबर बीविकल्फ है, सभी का, चलिए इसके सही जब आप देखते हैं, तेरा नंबर ये करनाल बंट जो बीमारी होती है, ये आपकी गेहुं की फसल में लगती है, ठीक है, तो इसको ध्यान रखना है, फसलों से सम्मंदित रोग जरूर पढ़िएगा, क्योंकि एक इंडियन एगरिकल्चर आज कल मान सकते हैं, कि इंडियन एगरिकल्चर एकदम अलग टॉपिक को आपको BCS तोर पर तयार करना है, अगर आप UPPCS 2020 में बैठने जा रहे हैं, तो इंडियन एकोनॉमिक अच्छे से पढ़िए, और अभी आज आर्थकी 2019 की एक तरीके से इसमें भाई सरकार का क्या कैसे रहा, क्योंकि इससे प्रश्ण होंगे 100%, 13 के बाद 14 नंबर प्रश्ण है आपसे, 14 पूछ रहा है कि भिंडी में जो पीत वर्ण सिरा की बीमारी हो जाती है, ठीक है, सिरा यानि उसकी जो सबसे उपर होती है, तो इसमें माहू की कमी से होता ह माहू की वज़े से, या सफेद मक्खी की वज़े से, या पुदका से, या कवक से, किस की वज़े से हो जाता है, सही जबाब दें भिंडी में, सही जबाब इसका क्या है, 14 भी है, बहुत बढ़ियां भई, अनि लोग भी इसका जबाब दें, बीबी कलपारा, सफेद मक्ख से दूसरी चीज ठीक है यह विशाणु जन्नी रोग है कैसा रोग है यह विशाणु जन्नी आपका रोग है इसको भी आप ध्यान रखेगा विशाणु की वज़े से होता है ठीक है चलिए और सफेद मक्खी जो है इस विशाणु का वाहक है जो सफेद मक्खी है वो इस बिमारी हो जाती है 14 के बाद 15 नंबर देख लें 15 आप से पूछा है CUT यानि कापर टी का शर्व मानित दुस्प्रभाव क्या है रग्तस्त्राव या पिर आपका दर्द या बेधन या श्रोणी प्रदाहक रोग इन में से कौन सा आपका सही हो सकता है 15 नंबर में कमेंट अनिल जी बहुत सारे लोग है कलबनाज जी स्वागत है बहुत लेट कर दिये थोड़ा सा आप 15 का डीविकल्फ है डीविकल्फ है एंजनी जी 15 ये चलिए देखते हैं इसका सही जबाब क्या हो सकता है ठीक है इसका सही जबाब अगर हम बात करें आप से तो इसमें जो आगे बढ़ते है पंद्रह के बाद 16 नंबर 16 आप से पूछ रहा है कि इंटर्फेरां का प्रयोग किसके नियंतरन के लिए जाता है कैंसर के लिए भाई मधुमे के लिए या टीवी के लिए या टाइफाइड के लिए इंटरफेरान इसका प्रयोग हम किसके नियंतरण में करते हैं बताएं सही जवाब सोला नमबर नितु जी स्वागत है भाई साक्षी जी 15B साक्षी जी आप पीछे जाए और फिर से ओपन करें लेक्षर तब आप पहुँचेंगी सही उस पर टाइम पर चलिए सही जवाब देख लेते हैं सोला में सारी लोगों के लगभग कमेंट आ चुके हैं तो सोला का सही जवाब आपका इंटरफेरान जो है यह कैंसर की उप्चार के लिए प्रयुक्त होता है नियंतरन के लिए तो सोला का विकल्प आपका यह सही है सत्रा नमबर प्रश्ण आपके सामने है सत्रा आपसे बोला है कि निमलिखित मैंसे कौन सा युगमत सही नहीं है बताएं आप लोग बीहू जो है आसम में बोला ओडम जो है आनपरदेश में बोला पोंगल तमिलनाडू में बोला बैसाखी पंजाब में बोला कौन सा युग में सुमेली नहीं है जबाब दीजी इसमें जी बिलकुल इसका जवाब 17 नमबर सोच के दीजी कि कौन सा इसमें मेल नहीं है 17 भी बहुत बढ़ी आंजू ए भी आ रहा है देख लेते हैं इसका सही जवाब क्या है तो 17 नमबर में जिनोंने भी अभी इसमें जैसे बीहू असम सही है भई ओडम को इसने आन प्रदेश से जोड़ दिया है इसी को आपको ध्यान रखना है ओडम जो है अपना ये केरला का तेवहार है ठीक है तो ये आपका मैच नहीं था बाटी आपके तीनों सही है आगे बढ़ लेते हैं 17 के बाद 18 नमबर आपके सामने है कौन सा युग में सुमेली नहीं है फिरसे वहीं प्रश्न रखा गया है बताएं इसमें असम में मेरी या मेरी जनजाती रहती नागा लैंड में कोनेक रहती अरणाचिल प्रदेश में अफ्तानी पाई जाती देख लेते हैं सही जवाब इसका क्या हो सकता है बहुत बढ़िया प्रमोजी इसके सही जवाब की बात करें 18 नमबर तो जिनोंने भी यहाँ देखे पहला तो इसमें बोला है आपका ठीक डी विकल पर अगर हम ध्यान दे मद प्रदेश में लबांडा जनजाती को यह बोल जाती या मेरी नागल लैंड में कोने खाई है अरुणाचल प्रदेश में अब तानी है अठारा के बाद 19 नमबर बोला यह भासा के बारे में सुने है ना वो बोलते हैं तो जरूर बताईए कौन बोलता कुड़क बोली कौन बोलते हैं कमार कोल मुराव गोंड कुड़क ब चलिए 19 डी आ रहा है बहुत बढ़ियां भाई गोंड आरा कमार आरा देख लेते हैं सही जवाब क्या है 19 नमबर में अगर सही जवाब की मैं बात करूं कि यह कुड़क बोली आखिर कौन बोलता है तो एक दम ध्यान रखिएगा यह उराओं जो जन्जाती है उसकी बोली ह इसलिए इसको ध्यान रखिएगा और साथ ही साथ दूसरा एक आपको जो ज़्यादा ध्यान रखना है उराओं जन्जात की होई गई कुड़िक बोली यह आपकी द्रबिण परिवार की भासा है तो इसको भी ध्यान रखिएगा आगे बढ़े लेते हैं अगले प्रश्ण पर 19 के बाद 20 नमबर जूमिंग खेती जानते है न चलिए बताई इसको अस्थानांतरित खेती कहते हैं कौन करता है उटिया खासी संथाल या टोडा बताएं इसको सही जबाब बताईए वीम जो है आपकी जूमिंग खेती 36 गड़ में बहुत बढ़िया बई देखते हैं सही जबाब इसका क्या है सही वीकल की बात करें तो जूमिंग खेती अस्थानांतरित खेती के तोर पर जानी जाती है ये सबसे ज़्यादा फेमस है आपके खासी जन जाती में ठीक है खासी में सबसे ज़्यादा फेमस है और ये वहाँ पर ब्यापा कस्तर पर अगर आप देखना चाहते हैं ठीक है तो जूमिंग खेती यहीं मिलेगी कि कुछ दिन एक जगे रहे जंगलों को काटा पेड़ पौदों को काटा खेती किया भूम अनुप जाओ हो गई छोड़के दूसरी जगे पहुंच गए जंगलों को साब क्या फिर खेती की यह जूमिंग खेती करते हैं आपके खासी जंजाद के लूग आगे बढ़ते हैं पूरवी धाली गंगा नाम तो सुना होगा ना इस यह किसकी सहाइग नदी है लगननदा काली नदी गोमती या सारदा चलिए बताइए सही जबाब इसका क्या होगा 21 नमबर सही जबाब क्या हो सकता है तीजी से कमेंट करें बहुत बढ़ियां भाई असोग जी शिखा जी ये विकल्फ है अबन्यास जी सी अंजू जी ये देख लेते हैं सही जबाब 21 में 21 में ध्यान दें सही विकल्फ के तोर पर जिल लोगों ने भी विकल्फ को चुना एकदम सही है काली नदी की ये सहाइग नदी है आपकी पूर्वी धौले जो गंगा है ये काली नदी की सहाइग नदी है इस चीज को हमेशा ध्यान दखिएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं 22 नमबर प्रश्ण आपके सामने हैं 22 आपसे बोल ला है कि निमलेकित में से किस इस नमबर प्रश्ण का सही जबाप क्या हो सकता है कि चलिए बैनीजी बहुत बढ़िया प्रमों जी ये विकल्व इतने टफ कोई क्वेशन टफ नहीं इतने आसान-ासान है शिखा जी दी विकल्व है बहुत बढ़िया बाई चलिए देखते हैं अनिल जी ए विकल्व तो इसका जलग्रहन च्षेत्र है आपका 70,055 km, 70,055 km जो है इसका जलग्रहन का च्षेत्र है, वही महाननदा की बात करूँ तो ये बहुत कम आता है, लगबग 207 दसमल में करके कुछ है, km2, राम गंगा कही अगर बात की जाए, तो राम गंगा ये थोड़ा जादा है, ये 30 तो ये आपका पढ़ता है 45,731 km2, इसकी जो एरिया है मलब जलग्रहन च्षमता है, तो सबसे ज़्यादा देख रहे हैं कि इसकी सोन नदी की है, 70,055 km2 इसकी जलग्रहन च्षमता है, छेत रहे एक तरीके से, मानल नदी आपसे पूछा है, बताएं भई, मानल नदी किस न प्रश्ण में मानस नदी को पूछा है, बहुत बढ़ियां भई, हाकिम सिंग जी, मीरा जी सी विकल्फ है, बहुत बढ़ियां सुरिकान जी, देख लेते हैं, इसका सही जवाब आपका क्या है, बहुत बढ़ियां जया, इसका सही विकल्फ की बात करें, ठीक है, तो इसमे मानस नदी नदी यहाँ पर मैंने पूछ लिया उप नदी उप नदी का मलब होता है सहाइग नदी ठीक है ऐसी टर्प में confuse मत हुईएगा ठीक है तो यह आपका विकल्प D बाला ध्यान दे यह मानस जो है ब्रह्मपुत्रा की सहाइग नदी है ठीक है आगे बढ़े लेते हैं 24 नमबर पर सैडलर आयोग बहुत बार पढ़ा है बता दें किस से संबंदित था नियाई पालिकाशे राजयोसु प्रशासन से सिक्षा से या फिर पुलिश प्रशासन से सैडलर आयोग किसके लिए आया था बहुत बढ़ियां मीरा जी आनन जी डी है 24 नमबर का अंजू जी सी बहुत बढ़ियां वई अनूब जी सी विकल्प है बहुत बढ़ियां देख लेते हैं सही जब आप इसका क्या है 24 नमबर में ध्यान दें इसका जो सही विकल्प आपका 24 का होगा ये सी एकदम सही है भाई सिख्छा को ले करके आया था सैडलर आयो ठीक है पचीश रंबर देख लें आपके सामने है पचीश आप से बोला कि आनन्दमठ उपन्याज जो लिखा गया है ना इसकी कथावस्त किस पर आधारी थे आखिर चुवार विद्रो पर या सन्यासी किस पर है बताएं बाउना जी 24 सी थोड़ा 25 का जवाब दीजिए तेजी से आगे बढ़िए निदी जी सी राइट देखते हैं फिर सन्यासी देख लेते हैं 25 नंबर सही जवाब 25 में ध्यान दें ये जो आनन्दमठ आपकी उपन्यास लिखी गई है ये पूरी की पूरी आ अभी जल्द ही ताना जी में नहीं वो नहीं थी उससे पहले आई थी वो दश्ण भारत वाली जो मनी थी पागल पंथ नाम सुन लिजे इन सब का कि अस्थापना किस ने की थी पागल पंथ था एक ठीक है जैसे बहुत सारे पंथ थे तो पागल पंथ बुल्ले सा करम सा पंजी भी 26 का बताईए बहुत बड़ी हां रादा जी चलिए देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या है ठीक है सही जबाब की अगर 26 नंबर की बात करें कि पागल पंथ की अस्थापना किस ने की थी तो बिकल भी जितने लोगों ने बताए एक नम सही है भाई करम सा नहीं इसकी अस्थापना की थी ठीक है पागल पंथ की अस्थापना किस ने की 27 नंबर बात करते हैं निमलिखित में से कौन सा अस्थल राजस्थान में 1857 की करांति का केंदर नहीं था राजस्थान से संबंदित प्रश्णा बताएं अजवेर आपका जैपूर नीमच या आउव कौन सा जवाब सही है बताईए 27 का जवाब दीजिए आप लोग तीजी से कमेंट करें 27C बहुत बढ़ियां धीरज बहुत बढ़ियां भाई D है NGC है देख लेते हैं जैपुर नहीं था बाकी जो हैं से सस्तल ये सब के सब अजमेर है नीमच है अववा है ये सब के सब 1857 में बढ़ चड़ के प्रतिभाग किये थे 27 के बाद 28 नंबर 28 आप से पूछ रहा है बहुत बढ़ी हाँ प्रशन है 1862 की बसीन की संद्धिविती इस पर हस्ता चर किसके मत दिवेते बताइए अंग्रेज और बाजिराव प्रतं अंग्रेज गेवा दोतिए फ्रांस जी की पाझीर प्रतं डच तथा बाजीीर ये नूतिए सही जब आप दीजिए 1802 की बहुत बढ़ियां जो बहुत बढ़ियां जया जई चलिए सही जब आप इसका देख लेते हैं 28 नंबर में अगर सही जब आप देखें ठीक है तो इसका बिकल भी एकदम सही होगा अंग्रेज तथा बाजी राव सिकेंड के बीच में बसीन की संदी हुई थी 1802 वाली समझ गए और 1802 खासकर दिसंबर में हुआ था बाजी राव सिकेंड और अंग्रेजों के बीच हुई थी बसीन की संदी 29 नंबर पर बढ़ लेते हैं कि इस गवर्नर्स जनरल पर महावियोग का मुकदमा चला बताएं इंपीजमेंड लाया गया था गवर्नर्स जनरल पर भी बताईए वारन हैस्टिंग था लाड कलाइब था लाड करण वालिज था या लाड वेलेजली था सही जबाब इसका क्या होगा चले 29 नमबर सही ध्यान देते हैं कि 29 का सही विकल्ब क्या है तो 29 में सही जो विकल्ब आपका आएगा ठीक है इसका जबाब आपका ये एकदम राइट होगा वारेन हैस्टिंग जिन लोगों ने भी विकल्ब ए चुना है एकदम सही है गवर्नर जनरल जिस पर महावियोग चला ये वारेन हेस्टिंग था आज भी आपके राश्पत पर महावियोग चलता है अन्तिम प्रश्ण है 30 नमबर बताएं अभी कौन सा वा देश राज जिसके राश्पत पर महावियोग जैसी करिवाई हुई है करिण का मुद्ध रा सा जहा नामा के लेखक कौन है वाई गुलवदन बेगम सा जहा अब्दुलहमीद लाहोरी इनायत खान सा जहा नामा के लेखक कौन है तीस नमबर का प्रेश्ण का सही जवाब दे अमेरिका कहां पर हैं बहुत ज़्यादा वाई पीछे हैं आप लोग देख लेते हैं सही जवाब इसका क्या है तीस नमबर प्रेश्ण का आपका सही जवाब जो होगा सा जहा नामा जो है इस किताब का आपका रैटर इनायत खां है ठीक अब आप लोग किस नाम में जानते हैं एक तो और नाम जान लीजिए इसका असली नाम है मुहम्मत ताहिर इनायत खां का असली नाम है मुहम्मत ताहिर और इसको बोला जाता था इनायत खां इसने रचना थी कि थी सा जहां ना रखता हूँ पहला प्रश्ण कहरा सारदामाडी कौन थी सारदामाडी मुखव पध्याय नाम याद होगा ना राजाराम मोहन राय की पत्नी रामकृष्ट परमहंस की पत्नी स्वामी वेका नंद की मा या केसो चंसेन की पुत्री साही जबाब क्या हो सकता है चले भई आप ल मैं बढ़ रहा हूँ पहले प्रश्ण के अगर सही जबाब की बात की जाए तो इनमें से वो बहुत सारे चेहरे जिन्होंने जबाब के तोर पर बीविकल चुना एकदम सही है रामकृष्ट परमहंस की पत्नी थी कौन सारदामडी मुखव पध्याय आपको ये ध्यान रख थी 1869 1859 इस भी की बात थी तब इनका पांच वर्स की अवस्था में रामकिश्ट परमहंस के साथ विवा हुआ था ठीक है तो आप ध्यान याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं दो नंबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर वह बंगाली नेता प्रश्ण दीख रहा है पूरा पूछ रहा वह बंगाली नेता कौन था जिसने सामाजिक धार्मिक सुधारों का विरोध किया और रूडवाधिता का समर्थन किया विकलपे राधाकांत देओ बी नेमी शागन बोस सीबोला हेमचंद विस्वास डीबोला हेमचंडे साही जबाब क्या हो सकता है तेजी से क अगर मैं सही विकलप की बात करूँ तो यह विकलप पर ध्यान दीजिए राधाक देओ का नाम आपके सामने आ रहा है यह बंगाली आपके नेता थे 1830 की 1830 की 1830 में किया हुआ था बंगाल में धर्म सभा की इनोंने अस्थापना की एक सभा की इसका नाम दिया धर्म सभा और उससे जो समाजिक धार्मिक सुधार समंधी थे जो समाज में सुधार लाने थे उसका ब्यापक इनका बिरोध भी हुआ था क्योंकि आप जानते हो समाज में जो चीज बनती है परम परावाधिता है इसको अगर आप तोड़ने का बेड़ा उठाते हो तो समाज आपका बहुत भरपूर बिरोत करेगा तीन नंबर प्रश्णा आप के सामने हैं ठीक है बिकल्ब देखें जबाब दें निमलिकित में से वाक कौन 1880 में अस्थापित बंबाई Presidency Association के सबकों में से एक था A बोला फिरोसा मेता, B बोला B आनन चालू, C विकल्ब कहरा M B रागुचेरिया, D बोला S N बनर जी, सही जबाब क्या होगा गोड इवनिंग अनामिका जी बहुत दिन बात दिखी हैं आप बहुत बढ़ियां रिशी जी चलिए चलिए बहुत बढ़ियां A विकल्ब पा रहा 3B, सुगंधा जी, मिश्ठाकोब B, चलिए बही केदार जी, D है देख लेते हैं सही जबाब तीन नमबर प्रश्ण में सही जबाब वो होगा जिन्होंने बिकल्ब के तोर पर चुना है A, फिरोसाब महता ठीक है, 1885 में जो अस्थापी थोई, बंबई प्रेसिडेंसी ठीक, एस्सोसियेशन इसके संस्थापक में फिरोसाब महता का भी नाम आता है, ठीक है हुआ क्या था, इसमें कौन-कौन अनिभी थे ये भी देख लीजे, क्योंकि परिक्षा के लिए अईसा भी पूछा जा सकता है, कि निमलिकित में से कौन एक, बंबई प्रेसिडेंसी एस्सोसियेशन का सदसी नहीं था, तो पहला तो हो गया फिरोसामेहता, दूसरा नाम याद अपने को क्या रखना है, बदुरुद्दीन तैयब जी, ठीक है, कौन नाम है इनका, बदुरुद्दीन तैयब जी तीसरा प्रश्नागर मैं तीसरे ब्यक्ति की नाम का उलेख करू तो नाम है केटी तेलंग क्या नाम है, केटी तेलंग ये तीन ऐसे ब्यक्ति हुए, जिनके योगदान से बंबई प्रेसिडेंसी एसोसियेशन की अस्थापना हुई है, कब 1885, चार नमबर प्रश्नागर की स्क्रीन पर, चार नमबर आप से बोल यूं रहा कि भारतिय राष्टी कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित इरूपिय अगधिक्ष कौन था, एवो हिउम जार जी ले, अल्फरेड बेब एनिवेसेंड, सही जबाब सभीक से अपएक्षित, तेजी से कैमेट करें बहुत अच्छे, बहुत बढ़ियां वही रश्मीबाला जी, विनीद जी, बहुत बढ़ियां, केदार जी, बहुत अच्छे, मिश्ठा कुरभी जी, प्रमो जी, चलिए देख लेते हैं सही जबाब अखिर क्या होता है बहुत सारे जबाब आ चुके, चार नंबर प्रश्ण के सही जबाब की, अगर मैं बात करूँ तो यहाँ विकल्ब के तौर पर, ठीक है 1888 की बात है, कांग्रेस का चौथा अधिवेशन ठीक है, उसमें इनको जो है अध्यचता इन्होंने की थी पांच नंबर देखें पांच नंबर बुला, 16, 1908 में 6 वर्स के कारागार की सजा स्वतनता शंग्राम के किस उग्रवादी नेता को दी गई थी सही जबाब क्या हो सकता है तेजी से कमेंट करें महाजन जी बेलकुल भाई, देख रहा हूं सभी को रिशी मोहन बहुत बड़ियां भाई प्रमोज जी ये विकल पा रहा है देख लेते हैं इसका सही जबाब पांच नंबर प्रश्ण में सही जबाब अगर हम देखें तो बिकल पी यहां पर जो आपका सही होगा कि 1908 में 6 वर्स के कारागार की बात कर रहा है आपसे कारावास की सजा का तो इसमें वो हुगरवादी नेता बालगंगा धरतिलक था जिसे 6 वर्स का कारागार दिया गया था ठीक है तो इसमें क्या हुआ था क्यों क्योंकि केसरी इनका पत्र जानते हैं केसरी में इनके जो आलेख प्रकासित हुए वो कही ना कही अंग्रेजों के बहुत ही ज़्यादा खिलाब थे ठीक है तो इनके आधार पर राजद्रोह का मुकदमा इन पर चला ठीक है राजद्रोह का मुकदमा चला और राजद्रोह के मुकदमे के बाद इनको जो है छे वर्स कारावास की सजा दी गई और इनको भेजा गया था मांडले जेल ध्यान है ना मांडले जेल कहाँ पर कहाँ आवस्तित है मैं नहीं बताऊंगा जबाब आप कमेंड करिए मांडले जेल कहाँ है जबाब आपका होना चाहिए छे नंबर प्रशन देख लें छे नंबर आपसे पूछ रहा है कि निमलिखित में से किस महिला क्रेंदकारी ने दिछांत समारोह में अपनी उपाद यानी जो डिग्री दिया जाता है ग्रेहन करते समय अंग्रेज गवर्नर जो कुलाधिपती था उसमय पर गोली चलाई थी सांती घोस सुनीती चौधरी बीनादास कलपनादत या कलपना जोसी सही जबाब दीजिए बीनादास रिशी जी बीनादास जी जबाब आ चुक है इसमें सही बात करूँ ठीक है तो वो महला ग्रेहन करते समय अंग्रेज गवर्नर पर गोली चलाई नाम है उसका बीनादास ठीक है अभी बीनादास एक और आपकी चर्षा में रही है हाकी से समभंदित कहीं ना कहीं उनको भी ध्यान रखेगा करेंट का मुद्दा है बात है जन्वरी की जन्वरी सन था आपका 1932 ठीक है जन्वरी 1932 की ये घड़ना है दिछान्त समारोह चल ला था यानि कि कुलाधिपद डिग्रियों का वितनड कर रहे थे और बीनादास जब डिग्री लेने गई तो बहुत पास से जाकर के गोली इन्होंने मारी थी छे के बाद साथ नंबर देख लीजिए साथ नंबर आपसे कह रहा है कि निमलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन यानि 1905 के विरोध में हुए अंदोलन का नेतुर्त किया था सुरेननाद बनर जी, सी आरदास, आसुतोस सुरेननाद बनर जी को या विकल्प डेर अविन्ना टैगोर, सही जबाब क्या होगा, गोडिवनिंग कलबना जी, बहुत-बहुत स्वागत है वाई, रश्मिवाला जी ये विकल्प प्रमोजी डी, बहुत-बढ़ियां गोतम जी, डी विकल पारा है, सही जबाब देख ल प्रारंबिक आंदोलन चला था, इसका नेत्युत किया था, उनी सो पांच में जो प्रारंब में आंदोलन चला, इसका नेत्युत करता सुरिन्नाद बनर जी थे, आगे बढ़ते हैं, आठ नंबर प्रशन आपके सामने, थोड़ा सा ध्यान दें और जबाब आसानी से दें, पैड़ा पध्धती या पैड़ा पध्धती क्या है, जंगल काटकर सूखने को छोड़ना राशाइनिक खात का अधिकुपियोग सीचाई या सूखी कास्त, साही जबाब आप सभी से आप एक्षित, चले भई, राकेश जी, बहुत बढ़ियां, आठ नंबर प्रशन का साह मैंने नहीं लिखा कि देखते हैं कौन साही जबाब बताता, देखो पैड़ा पध्धत बोलते हैं जूम पध्धती को, अब जूम समझ गए न, अस्थांतरित खेती, ठीक, तो जंगल को काटकर सूखने के लिए छोड़ देते हैं हम लोग, ठीक, उसके बाद जब जंगल स पूझ सकता, तो इस चीज को धियान रखें, आगे बढ़ते हैं नौ नंबर पर, नौ नंबर आपसे पूछ रा, सुमेलिद नहीं है, ठीक है, सुमेलिद कौन सा नहीं है, असान अंतरन क्रिशी का नाम दिया, राजी दिया, मैंने एक प्रशन वो डाला, एक ही हो गया, बत जी, आप कभी जबाब आ रहा है, बहुत बढ़ी हामिद जी, अनूब जी, बहुत अच्छे, ये विकल्फ है, ये आ रहा है, देख लेते हैं, किसका जबाब होता है, सही, डी आ रहा है, गरिमा जी, चलिए, सुमेद जी, आप दोनों के नाम दिख गए, इसमें सही बारत सामिल जरूर किये जाते हैं, यहां ध्यां दिखिए, पॉंडू को ओडिशा में बोला सही है, मासा को हिमाचल प्रदेश में बोला गलत है, क्यों गलत है, क्योंकि मासा आपकी मध्ध प्रदेश की अस्थानांतरन क्रिशी है, कहां कि मध्ध प्रदेश में जो अस्थ दस नंबर आप ध्यान दे, दस आप से पूछा है, फसलों से संबंदित है, निमनमे से कौन सा समूह, रेसे वाली फसलों से संबंदित है, विकल पे बोला पटशन, चना, अलसी, बी बोला मसूर, जै, डहचा, सी बोला कपास, जूट सनई, और डी बोला जूट, गेहूं कपा साही जबाब क्या हो सकता है, गरिमा जी, इधर तो नेटवर्क समस्या कोई नहीं रहे गई है, क्योंकि इतना प्रियास कर दिया गया है, सी, रश्मी बाला जी, बहुत बड़ी हाँ, कपास, जूट, सनई, बहुत बड़ी हाँ, कुछ लोग पूरा पूरा आंसर देते हैं, देख लेते हैं, सही जबाब, दस नमबर में, दस में ध्यान दे, जिनोंने भी विकल्प के तोर पर, ठीक है, चुल लिया है कौन सा विक सी, कपास, जूट, सनई, एकदम सही हैं, रेश्या इसमें ही सबसे ज़्यादा होता ना, खेती बाड़ी जो लोग करते हो तो जानते ही जानते हैं, कि जूट पैदा हुआ, कपास हुआ, सनई हुआ, कपास तो सब पैदा नहीं करते, लेकिन जूट भी अपने यहाँ बहु सुमेलिन नहीं, फसल है, इदार प्रजातियां है, धान की फसल, गोविंद कोई प्रजाति है, यहूं, शुस्क समराट कोई प्रजाति है, अरहर, पारस कोई प्रजाति है, मतर का क्या प्रकास कोई प्रजाति है, बताएं, सनी होता है, बहुत बढ़ी हाँ, बहुत बढ़ चलिए सई जबाब इसका अगर मैं बात करूं कि सई जबाब है क्या तो सई जबाब में यहां ध्यान दीजिए ठीक है ऐसे प्रशन आएंगे जरूर तो इसमें देखो धान की फसल को गोविंद बोला है ठीक तो गोविंद हमें बोलना ही बोलना है ठीक है गोविंद सही है बाई गेहूं को बोला है सुस्क समराड ये सुस्क समराड गेहूं की नहीं है ये धान की ही फसल है ये धान की ही एक फसल है सुस्क समराड इसलिए विक आंकित में से कौन फसले हैं अधिकांसता निर्वाहमूलक क्रिशी के अंतरगत पैदा की जाती निर्वाहमूलक यानि मलब गुजारा होता रहे बताओ मोटी अनाज तथा चावल कपास तथा तंबाकू चाय तथा कहवा सबजी तथा फल बताईए सही जबाब क्या है थोड़ा सा भी मलब ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है इसमें ठीक है थोड़ा सा प्रियास करें बता दें चलिए भाई रवी जी डी विकलप आगे आपका द देख लेते हैं हेमा जी बहुत दिनों बाद आज दिखाई दी हैं सही जब आप देखते हैं बारा नंबर में देखो ठीक है कि अपना पेट चलता रहे ठीक है और परिवार का पेट चलता रहे तो उसमें सही आपके लिए सबसे बेस्ट कौन सी खेती होगी बाई मोटा अन पर राष्टी डेरी सोज संस्थान इस्थित है कहां पर जहांसी में नई दिल्ली में लुधियाना में करणाल में सही जबाब तेरा नंबर का क्या होगा सही जबाब दीजिए बहुत बढ़ियां रवी जी कमलेशर जी बहुत अच्छे अनूब जी विकल पारा देखते हैं तेरा नंबर में चलिए बहुत बढ़ियां रिश्मी बाला जी देख लेते हैं सही जबाब के जबाब के जबाब आ चुके हैं तो तेरा में जिन्होंने विकल चुना है इनको मैं कहूंगा सही ठीक है करणाल में है भाई कब अस्थापना एक इससे जोड़ा थोड़ा सा ध आप से जानकारी या पेक्षित हैं कि आप इसे ध्यान रखेंगे आगे बढ़ते हैं चौदा नंबर प्रशन पर आपके चौदा नंबर बोला राजस्थान की नायरा की पाल नाम तो याद ही है ना बताओ इस छेतर में कौन सा खनीज पाया जाता लोह एस या तामबा सीसा वज़स्ता या फिर मैगनीज सही जब आप कमेंट करिए बहुत बढ़ियां भाई गोड़ इबनिंग अनिल जी थोड़ा सा देर हो गए चलिए भाई स्वागत है स्वागत है अनुजी स्वागत है लग जाईए भाई आठ वज़े कोसिस करिए ठीक है कामवम जो भी है उसको थोड़ा सा मनलब अरजेश्ट करिए और आठ वज़े सारे लोग पहुँच जाईए चलिए भाउना जी 14 सी आ रहा निलोगों के भी जबाब आए है देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या है तो 14 नमबर प्रश्ण में जिनों ने भी बताया है ये राजस्थान के जब जाओगे उदैपुर जिला ठीक है उदैपुर जब आप जाएंगे तो वहां मिलेगा आपको नैरा की पाल उदैपुर में ठीक है योम एक तो नैरा की पाल है उदैपुर में दूसरी चीज एक और आपका छेतर है जिसका आपका नाम है धूर हुडेर अगला नाम है वो छेतर का धूर हुडेर धूर मनलब धूल तो वहां ऐसा बोलते ना धूर हुडेर और नैरा की पाल ये दोनों की दोनों आपकी किस से संबंदित हैं लोह आयस से तो विकल्प ए चुना है एकदम सह ही हैं ठीक है पंदरा नंबर देख लेते हैं बाई मानों आखों की पुतली समझ गये ना जिस एलकेलाइड के अतितन विलैन से फैलाई जाती वह कौन सी है एफेडरीन एक्वेरनिल एट्रॉपिन या एड्रिनलीन सही जबाब आप सभी से अपेक्षित तेजी से कमेंट करें नेट स्लो चला इधर तो भाई समस्या नहीं है इस पीड तो सही दिखा रहा सारी चीजे हैं चलिए इसका सही जबाब दीजिए अनिल जी कोई दिक्कन नहीं है बाद में ये लेक्षर जो छूट गया है उनको देख लीजिएगा चलिए बाई केदार जी भी विकल पा रहा देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या है आपका बहुत बढ़ी हां रश्मी बाला जी सही जबाब की 15 नमबर की अगर आपसे अपेक्षा मलब बात की जाए तो विकल सी पर ध्यान दे एट्रोपिन होता है आपका वह है अलकुलाइड जिससे क्या किया जाता है आती ये तन बात 16 नमबर बीमारी कोई पूछा है आपसे बताएं बीमारी जिसमें उच्च मात्रा में रक्त में यूरिक अमल प्रधान रूप से पाया जाने लगता है कौन सी बिमारी है अर्थराइटिस हो गई या गठिया हो गई जिसको गाउड बोलते या संधिवात हो गया या फि स्राइटिस बी ए डी देख लेते हैं सही जवाब आखिर तो 16 नमबर में ध्यान दें 16 में अगर सही जवाब जिनोंने चुना है बी वाला एकदम सही गठिया रोग हो जाता है जब यूरिक अमल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा रक्त में ठीक है तो गठिया में गठिय ज़्यादे दर्द होता है ठीक है और यह ऐसा क्यों होता कि खून में जो है यूरिक अमल बहुत उच्च मात्रा में पाया जाता है तब उसकी वज़े से ऐसा होता है 17 नमबर आपके सामने 17 नमबर प्रश्ण आपसे पूछा है कजाय खंज रोग ठीक जिसको बोलते हैं किस खेसारी अरे वहां वाला मत समझेगा खेसारी चलिए सई जबाब दीजिए बिरेंजी कहीं से भी नरहो न निरास करो मन को हमेशा अपना कर्व करना है गलत सही तो सही तो वह तो बता ही रहा हो डिसका सो ही रहा है 17 नमबर बहुत बढ़ी हैं वाई जबाब बहुत तीजी से आ गए हैं सभी के देख लेते हैं 17 में सही जबाब देखिए ये कलाय खंज रोग होता है ये अगर खेसरी डाल का उपियोग बहुत किया गया खेसरी या खेसारी बोलते हैं ठीक आपको खेसारी भी लिखा जाता है रहर के दाल में इसको मिक्स करके बेच चते भी हैं मिक्सिंग जानते ही हो कोई ऐसा छेतर नहीं जहां मिक्सिंग नहीं है रहर के दाल जैसी पीली दिखती है ठीके लेकिन कुछ चीजों में बहुत ज़्यादा फाइदेमन्द है कुछ चीजों बीमारियों में एक अंग्रेजी जुलसा आलू में पाया जाने वाला रोग है, जूट कंड बोला है या फाल्स इसमट जिसको बोलते जो में पाया जाने वाला रोग है, खैरा धान में पाया जाने वाला रोग है, सही जबाब इसका क्या होगा बताएं बफरिंग हो रही है इधर तो मैंने चेक किया इधर ऐसी समस्या नहीं है नेट वाली खास कर चले बहुत बढ़ियां सभी के जबाब आ रहे हैं देखते हैं इसका विकल्ब क्या है तो इसमें ध्यान दीजिए जितने विकल्बों के बारे में कहा है पहला विकल्ब तो वो बोला है आपसे की जो है इसमें कथन सही नहीं है वो पूछना था हमें तो पहला विकल्ब गिरवी पूछा गेहूं में बिल्कुल सही है अंग्रेजी जुलसा आलू में पाया जाता बिल्कुल सही है जूटकंड को इसने बोला है जूटकंड यानि फाल्स इसमट ये जो में बोल दिया है जबकि आप जानते हो ये धान की फसल में पाया जाता है किसकी ये धान की फसल का रोग है तो धान की फसल में ये रोग लगता है इसलिए बिकल्ब C आपका सही नहीं है, बाकी सब सही है, ठीक है, खैरा भी आपके धान में एक रोग लगता है, आगे बढ़ लेते हैं, 19 नंबर आपसे पूछ रहा है, निमलेखित में से कौन सुमेलिस सही नहीं है, इधर फसल है, इधर बीमारी रोग है, धान को बोला हरित मेरी नहीं जा रही, सी विकल्ब C आ रहा, भाई सभी के कमेंड भी आ रहे है, चलिए इसका सही जबाब देखते हैं, ठीक है, 19 नंबर प्रश्ण का अगर सही जबाब देखें इसमें से, ठीक है, कि कौन सी फसल, कौन सी बीमारी से सही सुमेलिस नहीं है, तो इनमें ध्यान जबकि आप जनते हैं, यह रित जो वाल होता है, यह धान में नहीं, यह बाजरे में पाया जाने वाला रोग है, तो विकल्ब A ही आपका सुमेलित नहीं है, ठीक है, इस चीच को ध्यान दीजिए, विकल्ब A सुमेलित नहीं है, 19 का, आगे बढ़ते हैं, अब बाकी सब सही हैं, 20 नमबर आपसे पूछ रहा है कि किस योजना का उद्देशी, सर्वांगीर मानो विकास था, किसमें यह रखा गया उद्देशी, सात्वी पंच वरसी योजना, आट्वी, नवी, या फिर छट्वी, सही जबाब इसका क्या हो सकता है, सही जबाब इसका बताईए, बह अंगडीन, मानो विकास हो, तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है, 20 के बाद 20 नमबर प्रशन आपके सामने है, एक योजना चली थी, ध्यान होगा आपको, नई मंजिली योजना, इसका एम क्या था, उद्देशी क्या था, अल्पशंख्यक समुदायों, खासकर जैसे योजन कोशल विकास से, जीवी को पारिजन में साहिता करना, बी बोला, सांस्कृति बिरास्त का समर्चन, शी बोला, विशम लेंगी कंपात की समस्या को दूर करना, डी बोला, उप्युक्त में से कोई नहीं, कोई और इसका उद्देशी रहा, बहुत बढ़ियां भाई, इसके जबा बार है, नयन सुगला, स्वागत है भाई, पहली बार दिखें, फरीन जी, चली भाई, बखफरिंग हो रही, स्टाफ हो गया, एक सेगंड देख लेते हैं, अगर क्या समस्या है, दिक्कत कोई नहीं है, इधर सारी चीज़े सही है, बिरेंजी, डीविकल पा रहा, अनि लोग भी, हनुप जी, तेज़ डी आ रहा, जिनको एकदम क्लियर है, वो लोग कमेंट करते रहें भाई, सुमिच जी, सी विकल्ब है, चलिए इसका सही जवाब देखते हैं, ठीक है, क्लियर हो चुगा है, नहीं सभी को, बेट कर लेते हैं, अगर ऐसी समस्या लग रही है, कि बफरिंग हो रही है, तो बेट कर लेते हैं, सारी लोग बने रहे हैं, सारी लोग बने रहे हैं, जाहिए गामत क्लियर हो जाए, फिर बढ़ते हैं, कर दो बने YouTube? मुझा है नहीं टूए है? ठीक है मुझा थ्री लोग सुनिए मुषगा दोग्षट बने रहे हैं, सबी को क्लीर दिख रहा है या नहीं सबी को क्लीर दिख रहा हूं तो मैं आगे बढ़ूं नेट नहीं चलना अखिर एक साथ जबाब भी आ रहे है लोगों के और समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर नेट कैसे नहीं चलना प्र रपिर भी आखित्फावं प्र पर रहा है कि अ सब्सक्वी आखित्व में आखित्वेशना अबाब भी आखिव रहा है कि आखित्वा में नहीं है वँ आखित्वां? झाल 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 देखे सारी चीजे सही हुई आप लोगों की अब क्लियर हो गया हो तो मैं आगे सुरू करूँ क्लियर हो चुगा हो तो मैं बढ़ूँ देखे सही हुआ कमेंट करके बताईए क्लियर हो चुगा हो तो बोली आप लोग फिर मैं सुरू करूँ क्लियर दिख रहा है तो मैं सुरू कर रहा हूँ आगे चली सभी को क्लियर आ रहा है तो मैं सुरू करूँ साथ क्वेशन आपके बाकी है साथ देख ले उसके बाद क्लियर दिख रहा है आप लोगों को कमेंट करिए तीजी शे चली क्लियर हो चुका है ठीक है मैं स्टार्ट कर रहा हूँ 23 में देखिए जिन्होंने भी विकल्प के तोर पर यहां चुना है ए एकदम सही है सूखा चेत्रों के बिगास से सम्मंदित यह आपकी समित रही जैन्द पाटिल समित 23 नंबर का सही जबाब आपका यह होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण पर इसमें अगर 24 देखा जाए 24 नंबर प्रश्ण आपका है विश्व आर्थिक पर इस रिपोर्ट जो होती है यह कौन जारी करता है विकलब A बोला IMF, B बोला बिश्व एंग, C बोला WEF, D विकल बोला आपका अंकटाड तो इनमें सही जबाब आपका 24 नंबर में क्या हो सकता है ठीक है जिन लोगों तक क्लियर है तेजी से बोल दें इसका जबाब चलिए बाई, गोट इपनिम गेजे जी, बहुत बाद में है इसका 24 नंबर का अगर सही जब आप देखें ठीक है तो विकलब A आपका एकदम सही होगा IMF सही होगा क्योंकि बेस्वार्थिक परदिस रिपोर्ट ये IMF आपका जारी करता है ठीक है तो 24 का विकलब आपका A सही होगा 25 नंबर में प्रोजेक्ट एलिफैंट के बारे में आपसे पूछा है कि प्रोजेक्ट एलिफैंट की सुरवात कब होई A बोला 1991, B बोला 1993, C बोला 1992, D बोला 1994, 24 का A आ रहा है चले वई C आ रहा है मुकेश जी बहुत बड़ी हाँ चले वई सभी के जबाब आ रहा है 25 के देख लेते हैं प्रोजेक्ट एलिफैंट क्या है ठीक है C वी आ रहा है तो सही जबाब इसका अगर देखे कि क्या हो सकता है ठीक है तो 25 नमबर में सही विकल्प आपका सही होगा 1992 की बात है 1992 जब प्रोजेक्ट जो है एलिफैंट सुरू हुई थी हाथी के और उसके जो है हाथी के एक तरीके से परिवास के लिए ठीक है निवास के लिए परिवास के लिए जो भी बोला जाए 26 नमबर आपसे पूछा है कि भारती वन सर्वेक्षंड देहरादून की अस्थापना कब हुई A बोला 1980, B बोला 1982, C बोला 1983, D बोला 1981 सही जबाब क्या हो सकता है भारती वन सर्वेक्षंड जो है आपका ठीक है इसके बारे में बताए 26 नमबर प्रश्न चलिए अन्जू जी बहुत बढ़ियां आपका जबाब सबसे पहले होता है A आ रहा, D आ रहा, अन्नन जी बहुत बढ़ियां चलिए भाउना जी, D आ चुका है C आ रहा, बहुत बढ़ियां नूब जी, A आ है आपका सही जबाब देखते हैं, 26 में देखिए अगर भारती वन सर्वेक्षंड देहरादून की अस्थापना के बारे में कहा जाए तो इसका सही जबाब 1981 है 1981 की बात है, ठीक है जब इसकी अस्थापना देहरादून में की गई थी इसका उद्देश ही था कि जो भी खनिस संपदा देहरादून जानते ही है वन खनिस संपदा के मामरे में धनी है तो उसकी एक तरीके से संरच्छा के लिए ऐसा किया गया था 1981 में अगला है 27 नंबर आपके सामने Clouded Leopard National Park कहां इस्थित है Clouded Leopard National Park A बोला त्रिपुरा B बोला मिजोरम C बोला सिक्किम D बोला जम्मू एंड कास्मीर इसका सही जबाप क्या हो सकता है चलिए भाई इसका सही जबाप बताइए 27 नंबर A विकल पा रहा अनूप जी चलिए यह निलोग भी कमेंट करिए 27 के अगर बात मैं करूँ आपसे कि इसमें Clouded Leopard National Park है इसमें सही विकल के तोर पर हमेशा ध्यान रखिए त्रिपुरा में कहां पर है त्रिपुरा में है या लागू हुआ 1981 1980 1986 1990 28 नंबर प्रश्ण का सही जबाब क्या हो सकता है भाउना जी आप पीछे पहुँच गई है 28 नंबर बताए B आ रहा चलि मुकेस्त जी बहुत बड़ी हाँ C आ रहा है चलि B आ रहा देख लेते हैं इसका सही जबाब 28 नंबर का तो 28 में सही जबाब के तौर पर देखें विकल B को याद रखे 1980 की बात है जबाब का वन सर्दचन अधिरियम पारित हुआ था ठीक है लागू हुआ था 1980 की बात है तो इस चीज को ध्यान रखना है आगे बढ़ते हैं 29 नंबर पर ओजोन छिदर के लिए कौन उत्तरदाई है जो ओजोन छिदर बन जाता है इसके लिए उत्तरदाई गैस के तौर पर कौन सी है CO2, SO2, O2 या CFC ठीक है इसका सही जबाब क्या हो सकता है 29 नंबर परशन का सही जबाब क्या हो सकता है ओजोन छिदर जो है चलिए CFC आ रहा जबाब D आ रहा A आ रहा भाउना जी 29 D बहुत बड़ी हाँ D है देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या है 29 मैं ध्यान ने ठीक है यहाँ D बेखल पर CFC को कमेंट किया है क्लोरो फ्लोरो कार्बन यहीं सबसे ज़्यादा मुख्य उत्तरदाई आपकी यहीं है ओजोन छिदर के लिए तो इस चीज को ध्यान रखें ओजोन छिदर से बहुत सारे सवाल इसे पहले भी मैंने कबर किये किसने सबसे पहले खोजा कहां पर खोजा यह सारे सवाल हो चुके है तीस नंबर आपसे पूचा है कि भारत के उच्चतम नयाले की अस्थापना ठीक किसके द्वारा की गई थी PITS India Act 1784 Regulating Act 1773 Charter Act 1793 D.Bula Charter Act 1813 सही जबाब 30 नंबर का क्या होगा 30 B बहुत बढ़ी हां अन्जू जी चले भाई 30 का जबाब बताएं कभी यह आया था मुके जी बहुत बढ़ी हां भाई B अनूप जी B बेनित जी बहुत अच्छे चले भाई B जबाब सभी के आ रहे एकदम सही है 1773 की बात है Regulating Act की जब यह क्या होई थी उच्छतम नयाले की अस्थापना की घोशड़ा लेकिन कभी भी सवाल में ध्यान रखना अगर यह पूच लेया सीधा अगर सवाल दे दे 1773 Regulating Act की द्वारा उच्छतम नयाले की अस्थापना की गई तो वहाँ गलत कर देना क्योंकि 1774 में इसकी अस्थापना होई थी बनकर तयार हुआ था स्थापना होई थी 73 में प्रावधान आया था समझ गए ना 74 में बनकर तयार हुआ था तो इस चीज को ध्यान रखेगा क्योंकि सब्दों का बहुत बड़ा खेल होता है UPPCS में खास कर आज की अपनी स्रेंखला पूरी हो चुकी है पहला प्रशन आपसे पूछ रहा है कि बिधवा पुनर विवाह ठीक है ध्यान है ना कहरा बिधवा पुनर विवाह अधिनियम किसके साशन में क्रियान बिध किया गया ध्यान रखियेगा क्रियान बिध पूछा है लाड डल हो जी लाड कैनिंग सर हेनरी होर्डिंग लाड लॉरेंस सही जबाब क्या होगा तेजी से कमेंट करके बताएं यह जबाब बहुत बड़ी है अगर मैं आपसे बात करूँ तो ध्यान रखियेगा हमेशा लाड कैनिंग को लाड कैनिंग का उस समय शाषनकाल था जब ये किरियान बन हुआ ठीक है बात थी अठारा सो कब की अठारा सो चपन की बात थी अठारा सो चपन की और साथी साथ इसमें सबसे जादा योगदान था आपके युशर्चंद बिद्या सागर का ठीक है किसका युशर्चंद 15 के अंतरगत किसके अंतरगत इस अधनियम के भाग 15 के अंतरगत इसको क्या किया गया था विद्वा विवा को वैलिड माना गया था बैद माना गया था समझ गए ठीक है तो इसको ध्यान रख लीजेगा यानि अगर कोई विद्वा हो जाती है तो उसके बाद में संतान होत दो नंबर प्रश्न आप से पूछ रहा है इसके बारे मैंने बात किया था एक दिन इसे दूसरा प्रश्न मेंने रखा था आपको ध्यान हो तो कि नीती के साथ जुड़ा है चतुराइग पूलिंडिन निस्क्रियाता कौन लेकर आया था? बिलियम बेंटिंग, लाड कैनिंग, लाड मेयो या जॉन लारेंस, सही जबाब क्या होगा आपका, सही से कमेंट करीए, गोड इबनिंग भाई, गोरो जी, गरिमा जी, थोड़ा लेट, लेकिन जुट जाएं, एक प्रशन आपका हुआ है, हैमा जी स्वागत है, चलिए निसक्रेता की बात की है, बिकल डी पर ध्यान दीजिए, जॉन लारेंश को, ये बेक्ति एक ऐसा था, जो इस नीती में बहुत ज़्यादा माहिर था, ये नीती एगर मैं आपसे बात करूँ कि मुख्रूप से कहां से आपको प्रभाव में दिखेगी, जब आप इतिहास प पढ़ेंगे तो वहां पर आपको चली हो शुरू हो मिलेगा ठीक है उस समय सासनकाल था लाड एलन बरो का किसका लाड एलन बरो का सासनकाल था वहां से यह चीज प्रारंब होती है और किसमें ठीक है जॉन लारेंस तक यह चीजें जो है जॉन लारेंस के एक सबसे अंतिम सब तका पूरी नीत यहां तक चलती रही तो यह अपने हमें बहुत बड़ी चीज है इतिहास में अगर देखा जाए तीन नंबर प्रश्ण देखें तीन नंबर प्रश्ण आप से पूछ रहा कि पेसवाई पेसवा समस्ते हैं ना को कब समाप्त किया गया था अठारा सो अठारा 1818, 1861, 1802 सही जबाब क्या होगा तीन नंबर प्रश्ण आपके सामने है प्रैक्टिस परिवार बहुत दिन बात दिखें बलब आपके कमेंट मैं देख रहा था कल उस पर थे बहुत बड़ी हाँ है बई प्रणाम प्रणाम लग जाईए गरिमा जी सी वेकल बहुत बड़ी सुनू सुसील जी बहुत अच्छे देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या है आपका ठीक है इसका सही जबाब की बात की जाए कि पेशवाई को समापत आखिर कव किया गया पेशवा जो एक तरीके से पच चल ला था तो आप जानते हैं बिकल्प इसमें भी एकदम राइट है ठारजो अठारा की बात है वहा क्या था जानते हैं जब आप पढ़ोगे यह जो तृतियों आपका यह ओध्धक यह हुआ था क्या बोलते हैं आंगल माराठा यूध्ध जब हुआ अधिये अंग्ल मराथा युद्ध जबा पढ़ते हैं, ठीक है, तो इसमें आपको जब इस युद्ध का पढ़ाम आया, तो उसमें मराथों की हुई थी पराजे, और मराथों की जब पराजे हो गई, तो वो समय वेकती था आपका लाड हेस्टिंग, बैठा था गद्धी पर लार्ड हेष्टिंग्स इसने क्या किया पेषवा के पद को ही समाथ कर दिया 1818 में ठीक है तो यहाँ से क्या हुआ मराथा जब आप पढ़ना प्रारव करते हैं तो मराथाओं की राझनैतिक सकती यहीं से समाथ हो जाती है इसमें बताइए इस सिधान को दिया इन्होंने तो इस पर बिश्वास करने वाला कौन नहीं था, बाल गंगा धर तीलक, आर सी धक, एम जी रानाडे, सर सयद अहमद खा, सही जबाब चार नमबर प्रश्ण का, आप सभी से अपेचित, अनपम जी, स्वागत है भाई, गूड इबनिंग, ये विकल, बहुत बड़ी हैं, प् के नामों के अंतराल से, चले भाई, देख लेते हैं, चार नमबर प्रश्ण का सही जबाब क्या है, चार नमबर ध्यान दीजिए, इस विकल्ब में सबसे बेस्ट आपका उप्शन है, सरसयद अहमद खा, विकल्ब D आपका एकदम सही है, ठीक है, इसमें क्या हुआ था, कि ये जो सरसयद आहमद खा है, ये सबसे ज़्यादा किसके वफादार थे, ये ब्रिटिसर्स के वफादार थे, सरसयद आहमद खा, ये ब्रिटिस के वफादार के तोर पर जानने जाते हैं, इनका ये मानना था कि मुशलमानों का कल्यान तभी होगा, अगर ब्रिटिस की नीत रहें इस चीज को इन्होंने अपोज किया था समझ गए आगे बढ़ लेते हैं चार के बाद पांच देगे कोसिस मेरी यहीं होती है कि उससे संबंधित में इतिहास आपको बता सकूँ ताकि आपका यहीं होगा कि आपके साथ बहुत सारी कॉंसेप्ट यहां किलियर रहेंगे निमलिखित मैं से कौन इलहाबाद में अठारसो सताओन के संग्राम का नेता था नना साहिब अजी मुल्ला तात्या टोपे मौलवी लिया का तली इलहाबाद में मैंने पूछा है बताएं गोडिवनिंग भाई अखंड जी थोड़ा सा लेट हो गए गोडिवनिंग मुकेश जी चलिए लग जाइए बहुत बड़ी हैं अवलाज जी स्वागत है भई फाइवे नाना साहब केदार जी अभी दिखा है कमें मैं सोच रहा ता कहा रहे गए देख लेते हैं ठीक है इस इसलिए आपसे खास कर पूछा है ठीक सुरुवात में क्या थी लियाकत अली ने संभाली थी बाद में अगर इसके बिद्रोह को समाप्त किसने किया मान लीजे प्रश्न पूछ लिया जाए ठीक है तो उस समय बेकती था जन्रन नील कौन सा नाम था जन्रन नीम नाम का जो बेकती था ठीक कमेंडर था इसने इस भी द्रोह को समाप्त किया था आगे बढ़ लेते हैं पांच के बाद छे नंबर पर छे नंबर आपसे पूछ रहा है कि भारतिय भासा में 1857 के बिलब के काड़ों पर लिखने वाला प्रथम भारती बताईए प्रथम इंडियन को था सर सेद जो है एमत खां बेडी शावर्कर बंकेंचेंचेनर जी इनमें से कोई नहीं चलिए बताईए सही जबाब इसका क्या हो सकता है कोई नहीं करें माजी सही जबाब तो मैं यहां बता ही रहा हूं बहुत बढ़ी हां रिया जीतेन जी बहुत अच्छे चलिए भाई बी विकल पारा देख लेते हैं इसका सही जबाब क्या है अगर सही जबाब की मैं आपसे बात कर रहा हूं आप आपको धीमी तो नहीं जो प्रश्न है ठीक है इसमें विकल ए वाले कुछ जिन लोगों ने भी चुना है एकदम सही है सरसयद एहमत खा ठीक है यह बिलब के कारणों को अठारा सो सत्तामन जो आपका हुआ मलब फेल हुआ एक तरीके से पूरी तरीके से मलब इतिहास में गायब होने लगा तो इस असबाग ए बगावत क्या नाम था असबाग ए बगावत समझ गए इस किताब का नाम था इसमें इन्होंने जिक्र किया था ठारा सो सत्तामन के संग्राम की समझ गए इसको ध्यान रखिएगा ठीक है चलिए यह ठारा सो 69 में प्रकासित हुई थी तो दो चीजे इसको ध्या गाई है लेकिन किसी भी एक्जाम के स्लेवस में देखो हमेसा ये जरूर जिक्र करता है कि आपका भारती सुतंता संग्राम इसलिए थोड़ा सा प्रश्ण के अस्तर इसमें हर दिन टीम ये कोसिस करती है कि बढ़ी हां दिया जाए नेशनल काउंसिल आफ एजूकेशन की अस्थापना कब हुई 15 अगस्त 1903, 15 अगस्त 1904, 15 अगस्त 1905, 15 अगस्त 1906 इव पीपीचेस ऐसे अप्शन दिया है जिसमें आप कन्फ्यूज हूँ इसलिए थोड़ा सा इसके अप्शन ऐसे हैं चलिए बटाएं 1904, सही बात है, चलो भाई, और लोग जबाब करूँ, डी विकल्फ है, डी है सरज जी, बहुत अच्छे, अंजनी जी यह विकल्फ है, सही जबाब देख लेते हैं, केदार जी आप सी विकल्फ से उत्तर दे रहे हैं, तो इसमें साथ नमबर प्रशन का, अगर सही जबाब सदगुर्दास बनर जी का नाम, सदगुर्दास बनर जी, मैरे सब्धों पर बहुत जाला मत जाइएगा लिखा उड़ पर, मैरी वाड़ी पर भी थोड़ा सुनियेगा, इन के द्वारा राष्ट्य सिख्चा परिषट की स्थापना हुई थी, किसकी? राष्ट्य सिख्च परिशाद की अस्थापन होई थी किसके द्वारा सद्गुर्दास बनर जी के द्वारा तो दो चीजें यहां से धियान रखेएगा ठीक है एक तो यह कि नेशनल काउंसिल आफ एजूकेशन ठीक है वहीं चीज इसका नाम है लेकिन कौन किया तो यह सद्गुर्दास बनर जी इन में से कोई नहीं है सही जबाब क्या हो सकता है युठांग घाटी सही जबाब बोली है बहुत बढ़ी है जबाब आ रहे हैं बहुत अच्छे सारे लोग बीविकल पा रहा है देख लेते हैं इसका सही जबाब भाई कि क्या है युठांग घाटी कहां पर अवस्तित है तो इसके सही जब आपकी अगर मैं आपसे बात कुनूँ तो बीविकल में थोड़ा सा ध्यान दीजिए, सिक्किम को कमेंट किया है, युथांग घाटी आपकी सिक्किम में अवस्तित है, जब आओगे कहां, गंग्टो का आप जाएंगे कभी भी, ठीक है, गंग्टो सिक्किम की राजधानी है, यहाँ पर आपको मिलेगी कौन सी, ये युथांग घाटी, समझ गए ना, ठीक, गंग्टो जो आपकी है, ये लगभग वहाँ से 150 के अप्राक्स, 150 किलोमेटर के अप्राक्स पड़ती है, 149 ऐसे करके कुछ है, ठीक है, उतनी किलोमेटर दूरी पर ये इस्थित है, युथांग, बोर्डर निवासी बता दीजिए, कहां के में ली है, ठीक है, क्योंकि ऐसे प्रशन पूच्छता है बोर्डर निवासी है कहां के, गारू पाड़ी के, संथाल परगना के, अमेजन बेसिन के या मध्र प्रदेश के, चले सही जवाब दीजे इसका, बहुत बड़ी हां, चले फरींजी इसका सही जवाब दीजे, नो नंबर प्रशन का सही जवाब आपका क्या हो सकता है, नो सही जवाब क्या है, तो नो नंबर में ध्यान दीजे, यह जो बोर्डो आपकी जंजाती है एक तरीके से, ठीक है, यह आपको कहां मिलेगी, उत्तरपूर जब आप भारत में जाएंगे और गारू की पहाड़ीयां विजिट करेंगे, वहाँ पर मिलेगी, मुक्यता कहां, बोर्डो निवासी, गारू की पहाड़ीयों पर मिलते हैं, इसलिए इस चीज को ध्यान रखिएगा, यह समदाए बहुभासी है, यानि भासाओ का प्रशलन यहां बहुत जादा है, और दूसरी चीज निरिजाती है, यानि एकदम बेस है, मूल है, ठीक, आगे बढ़ लेत पूछा है, गद्धी पूछा है, लेर्चा पूछा है, ठारू, चलिए, सही जवाब दीजे, दस नमबर का, धौलाधार स्रेणी अगर आप विजिट करेंगे, तो कौन सा है, देखें, मैं जंजाती से सम्मदित, कल भी बहुत अच्छे-चे प्रसन थे, परसों भी थे, ठ ठीक है, और कहां, दौलाधर स्रेणी में जाओगे, उसकी ये प्रमुक जंजात के तोर पर मिलेगी, गद्धी जंजात, ठीक है, वैसे इसके अलामा बहुत सारी जंजाती हैं, कौन-कौन सी देख लो, एक तो आपकी है, जिसको बोलते हैं, नाम दिया गया है, लद्धाख तो इतनी जंजाती है, ये कहां से प्रमुक रूप से हैं, दौलाधर स्रेणी से, आगे बढ़ लेते हैं, दस नमबर में, के बाद 11 नमबर, इस पीती किसकी साहग नदी है, ठीक है, इस पीती, नदी पूछा है, साहग नदी, दामोधर, सतलज, जेलम, ब्यस, साही जबाब इसका 11 नमबर प्रश्ण के सही जबाब हो की, अगर मैं आपसे बात करूँ, तो यहां ध्यान दीजिए, बी विकल सतलज को, ठीक है, सतलज की साहग नदी है, आपकी स्पीती, ठीक है, विकल बी राइट है, आगे बढ़ लेते हैं, 11 के बाद 12 नमबर आपसे पूछा है, न गोविंद घाट पूछलिया, गोप्तकासी, तो यह मंदाकिनी नदी के किनारे कौन नहीं पड़ेगा, बताईए, बहुत अच्छे, रिया जी, D है, आनन जी, 12D, बहुत अच्छे, आओ लोग कमेंट कर दीजे, चलिए, देख लेते हैं, इसका जबाब, आरा है जबाब, जब आपकी अगर इसमें सही बात करूँ मैं, तो यहां देखिए, मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित नहीं है, तो यह आप गोविंद घाट को नहीं पाएंगे यहां पर, ठीक है, गोविंद घाट को नहीं पाएंगे, ठीक है, अलगनन्दा और एक आपकी वो नदी है, क्या बोलते हैं, लचमड, अलगनन्दा और लचमड नदी जो है, इन दोनों के यह किनारे पर वस्थित है, ठीक है, कौन, गोविंद घाट, आगे बढ़ लेते हैं, तेरा नंबर आपके सामने है, तेरा आपसे बोल ला है, कि यह डुडुम्मा जलप्रपात बता दीजी अब लोग, डुडुम्मा जलप्रपात कहां है, किस पर है, मांडवी पर, मच्छकुंड पर, घाट प्रभा पर या सरावती ने दी पर, सही जबाब क्या होगा, डुडुम्मा का, गोड एविनिंग भाई, राम निवास जी, बहुल लेट हो गए, अंजु जी, तिरा सी, बहुत बड़ी हैं, देख लेते हैं, सही जबाब, हम भी भाई, आनन जी, बहुत अच्छे, देख लेते हैं, इसके सही जबाब की, अगर मैं आपसे बात कुरू, तो तेरा नमबर प्रश्मे, जबो, लोगों ने भी उत्तर के तोर पर, यहां पर ध्यान दीजिए, बिगल बी वाला देखिए, ठीक है, एकदम सही है, मच्छकुंड पर है, डुडुम्मा जलब्रपाद, मच्छकुंड आपकी जो है, वहां क्या बोलते हैं, कोरापुट, कोरापुट यानि आपका यह हो गया, ओडिशा, कोरापुट यानि ओडिशा में पढ़ता है, कोरापुट पर आपको मिलेगा क्या, मच्छकुंड यह नदी है, एक मचकुण नदी यह ओडिशा में है और इस पर कोरापुट जो आपका है जगे ठीक है वहाँ पर यह डैम आपका बना हुआ है ड्यान रखेगा तेरा के बाद चोदा नंबर आपके सामने हैं चोदा आप से पूझ रहा है कि भारत की निम्निव जीलों में से कौन असम में आवस्तित है बताइए ठीक है हमेरे सर पूझा है जील कोलोरू सला चपनाला चार में से नाम चूझ करिए गोड़ इविनिंग भाई अनिल जी आप लोग लेट होगे मनलब समझ में नहीं आ रहा है रिया जी क्वश्चन अजीब नहीं है ठीक है पीसी एस प्री में लगना है पीसी एस बीओ अगर देना है तो इन सब के लिए खासकर तयार रहिए चले देख लेते हैं सही जवाब 14 नमबर प्रश्ण का सही जवाब अगर देखें तो इसमें विकल्ब में ध्यान देए डी वाला चपनाला जील जो है ये आपकी कहां असम में अवस्थित जील है चपनाला ठीक है चपनाला के बाद अगर बात कुनू तो एक नाम सुन लीजिए वो चंदुवी असम में है ये चंदुवी चपनाला हो गई चंदुवी हो गई और एक पढ़ती है वो क्या नाम है हाफलांग ये पूछा भी गया है हाफलांग को हाफलांग चपनाला और जो है जो है चंदुवी तीन जीलो को याद रखेगा असम में है आपके आगे बढ़ लेते हैं 15 नमबर गन्य में स्वय बीन में किस में लग जाता है पायरी लाकीटा चली बहुत अच्छे बहुत बढ़ी है प्रमोजी सी विकलब है रिया सी अंजु जी फिफ्टीन है देख लेते हैं सही जबाब अगर 15 नमबर प्रश्ण की सही जबाब के तौर पर बात कुरूं तो जिनोंने भी विकलब सी वाला चुना है ठीक है गन्या वाला एकदम सही है क्योंकि ये देखा जाए अगर गन्या की जो पांड होती है पती गन्या की जो पती होती है ठीक है उस पर ये आपके लग जाते है छोटा सा ये पतंगा टाइप का होता है कीट होता है चोटा सा कीट होता है उस पर लग जाता है, ये क्या करता है, उसकी जो पत्तियां होती है गन्य की, और गन्य का तना जो होता है, उससे रस चूसता है, ठीक है, और इसकी वज़े से गन्य में जगे जगे आपको सुराग मिलेगी, वो सुराग इसी कीट के, पाइरिला कीट की वज़े से होता है, क्य इधर फसल दे दिया, इधर मैंने रोग दे दिया, A पूझरा धान में उख्ठा रोग, B पूझरा सरसों में सफवेद गिरवी रोग, C पूझरा बाजार में कंडुवा रोग, बाजरा होगा, ठीक है, बाजरा में कंडुवा रोग, D विकल बोला मुंगफली में टिक का, सही जब आप 16 नमबर प्रश्ण का आपका क्या हो सकता है CR आप बहुत बड़ी हाँ अंजनी जी आपका भी जब आप CR है देख लेते हैं 16 नमबर में कौन सा सही सुमेलिन नहीं है ठीक है इसमें चले भाई जितेन जी 15 A आनन जी देख लेते हैं जब आप 16 नमबर में देखिए ध्यान दीजी आप लोग ठीक है इसमें जैसे धान में उक्ठा बोला है धान में उक्ठा रोग नहीं होता है यहीं चीज़ आप थोड़ा सा क्लियर करते तो एकडम सही हो जाते उक्ठा रोग इसे पहले कल भी मैंने सामिल किया है ठीक है यह समझ जैए जहाँ पर कोई भी पउधा मिल गया जिनमें पतियां है ऐसे फ़सल वाले पतोधे उनमें उक्ठा रोग होगा ठीक पतियों में खास कर क्योंकि पतियां इसमें सूह जाती है जो पतियां होगी वो सूह जाएंगी उक्ठा रोग की वजे से तेक इसलिए और क्या ध्यान रखना है जो दलहनी की फसल है दलहनी फसल हो गई और दूसरी बात तिलहनी की फसल हो गई इन दोनों में आपको उक्ठा रोग मिलेगा दलहनी और तिलहनी की फसलों में उक्ठा रोग पाया जाता है बाकी सुमेलित है गरिमा सिकेंड बताइए गरिमा जी, गरिमा सिकंड नाम किसका है एक, क्लोन भेंस का, क्लोन गाए का, ख्लोन भेंड का, बीटी टमाटर का, चलिए सही जवाब इसका क्या हो सकता है, बहुत बढ़ी हैं भाई, अन्जू जी 17 यह, चलिए भाई भी, बहुत बढ़ी हैं, देख लेते हैं, इसका सही आया गया था किसका वेफैलो का भैस का तो इसलिए ध्यान रखना है क्या हुआ था करनायल में अपनी इस्थित है जो क्या बताएं है अभी कली ध्यान रखिएगा राष्टी डेरी यान संधान संस्थान जो करनाल में इस्थित है उसमें क्या हुआ था 2010 में वहां के जो आपक ना है 2010 की बात है आगे बढ़ लेते हैं 18 नंबर 18 आप से पूछाए DNA को किस ने अंता पातर में बनाया ये पूछ रहा है आर्थर कोरवन बी बोला रावर्टो फूक सी बोला एडवर्ड जेनर्ड डी बोला जोसेफ लेड जो है लिस्टर सही जवाब इसका क्या हो सकता है ते यह आ रहा", यह आ रहा है, चले-फट के लिए आप लोग, सही जवाब इसका या क्या है? चले वह बहुत लोग 550 के जवाब आ चुके हैं, अब हम लोग जवाब दिखते हैं इसका सही जवाब आपका क्या है, तो इसमें ध्यान दीजिये, ठीक है? जवाब के तोर पर 18 नमबर प्रस्ट में जिन्हों ने भी विकल्प A वाला चुन लिया है ठीक है आर्थर कोड़ बर ये एक दम सही है ठीक है आर्थर कोड़ नमबर एक ऐसा बैग्यानिक था जिसने सर्फ प्रतम क्या किया था DNA को एक अंता पात्रम में बनाया था आगे बढ होता है इनमें से सही जवाब उन्निश नमबर का क्या हो सकता है कि बहुत बढ़ियां वाई है एक ठैन्जी कलौण वारत गय सिद्ध making अगर उन्नीश नमबर प्रश्ट का साही जवाब कि मैं आप से बात करओ तो निस नमबर प्रश्ट का जो सही जवाब होगा ये विकल् मैं याद हूँ ठीक है आगे बढ़ लेते हैं अगला प्रश्म 20 नंबर 20 आप से पूछा है निमने में कौन सा जैविक मूल का है ठीक है कौन सा इन में से जैविक मूल का है चली बताइए मूंगा पन्ना मडिक या माडिक पोखराज इन चारों में से कौन सा सही जबाब होगा जैविक मूल जिसमें बायो के कोई ना कोई चीजे पाती है चली बाई बहुत बढ़ी हैं 20 यार है हमा जी यह विखल समर जी बहुत बढ़ी हैं देख लेते हैं 20 नंबर बें ठीक है आसान सी चीज है जैविक मूल आप से पूछा है तो 20 नंबर में ध्यान दे मूंगा जो ह रखेएगा 20 के बाद 21 आपके सामने है बायो सुरच्छा आपसे पूछा है ठीक है बहुत अच्छा प्रश्ण है जैव सुरच्छा यानि बायो सेफ्टी का कार्टे जो ना जो प्रोटोकाल रहा ठीक है ये किस से संबंधित एक तरीके से रहा बताइए विज्ञानियों प्र प्रोटोकाल हुआ था उसमें जैव सुरच्छा को लेकर जित्ते मुद्दे चलाए बताए गए उन मुद्दों को कौन चलाता है आपका इन में से कौन सा मंत्राल है जो इन पर कारी करता है चलिए वाई 21C भावना जी बहुत बढ़ी हाँ देख लेते हैं बी आ रहा फॉर संधित एक प्रोटोकाल जो ये काटे जेना था इस पर भारण ने 2001 में हस्ताचर किये थे कब 2001 में ठीक है बात थी 23 जनवरी की संथा आपका 2001 तब हुआ था परियावरण वनियों जलवाई परिवर्तन मंत्रा ले इसको करता है अगला प्रशन देख लें 22 नंबर आपके साम नहीं ना है बताए फड़ा फड़ कोई नहीं दिपक जी अब आ चुके हैं तो आप लग जाएं ठीक है है 22 नंबर प्रशन का सही जबाब बता दीजी आप फिर मैं आगे बढ़ू चलिए देख लेते हैं सही जबाब है किसका 22 नंबर में जिनोंने भी विखल्ब के तोर पर यहां ध्यान दें ठीक ए वाला चुल लिया 22 मैं एकदम सही हो गए ठीक है जह विवित्ता 22 मैं को मनाया जाता है आगे बढ़ लेते हैं अगला है 23 नंबर आप से पूचाएं निमन में से कौन सी चीज कौनसी गैस ग्रीन हाइए उस गैस नहीं है मिथेन पूचा नैटरस आकसाइड पूचा क्लोरो फोरो कारबन पूचा है ओड्रोजन पूचा बता दे इन में से कौन सा नहीं है चलिए वाई आमेज जी बहुत बड़ी हाँ विद्यानन जी बिल्कुल बिल्कुल चलिए देख लेते हैं इसका हाइड्रोजन आ रहा है सही जब आप के तोर पर देखते हैं तो 23 नंबर प्रस्ट में जिनों ने भी चलिए यहा बेगल्ब के तोर पर डी बाले को चुना एकदम सही है वहाई हाईड्रोजन इसमें ग्रीन हाँस गैसों में समलेद नहीं होती है आगे बढ़ लेते हैं अगला प्रश्ण है आपके सामने तेज के बाद 24 नमबर जलवाई परिवर्तन का कारण क्या है बहुत सामा निश्या प्रश्ण है जलवाई परिवर्तित होती है ग्रेन हाउस गैस की वज़े से ओजुन पर्त गे चरण की वज़े से प्रश्ण की वज़े से या उपिक्त सभी रिजन इसके लिए जरूरी है या जिम्मेदार है चले बाई बताएं इसका सही जबाब जलवाई परिवर्तन नाखिर क्यों हो जाता है ठीक है 24 नमबर में चले देख लेते हैं हम भी डी वाले जित्ते लोग बता रहें ना ये लोग एकदम सही है बाई सही है ग्रेन हाउस गैस ठीक है वो जोन परत का चारण होगा प्रदूशन होगा तो जाहिर सी बात है क्लाइमेट चेंज होगा ही होगा ठीक है 24 के बाद 25 नमर आपकी स्क्रीन पर स सुमेलीन नहीं ध्यान दीजिए प्रशन आराम से पढ़िए और जबाब दीजिए सुमेलीन नहीं है पहले तो यह फोकस करिए प्रथम 22 सल जलवाई सम्मेलेन 1969 प्रथम 20 सिख़ समेलेन एजनटा21 प्रथम 20 सिख़ समयलेन प्लस फाइब नाइटी नाइटी सेवन कार्बन ब्यापार मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल चलिए 25 नमबर में बताएं कौन सो मेलिन नहीं है चलिए 25 नमबर अंजू जी ये विकल को आप जबाब दे रही है डी आ रहा है देखते हैं कौन होता है सही तो सही होने में देख लिजिए कौन सा जबाब सही है ठीक है 25 में यहां डी वाला देखें कार्बन ब्यापार को इसने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से जोड़ दिया अगला है 26 नंबर पूछा है दूतिय पंच वर्षी योजना इसको तो नहीं भोलना है ना दूतिय पंच वर्षी योजना किस माडल पर आधारित थी शुलो माडल डोमर माडल रॉबिंसन माडल महाल नोविश माडल सही जबाब क्या होगा देख लेते हैं 26 नंबर मैंने जैसा समझा था वैसा ही है डी वाला ही सही है और सारे लोग जबाब भी बता रहे हैं बहुत बढ़ी है अभी नीतियायोग बन गया है तो क्या पांच वर्षी पर योजनाए चल नहीं अभी भी अब जो क्या गवर्मेंट की जो योजनाए चल यह कितने वर्ष की हैं जबाब आप देंगे हम नहीं 27 नंबर 27 आप से पूछा है कि निमलेखित मेंसे कौन संग सरकार की राजयसु प्राप्तियों का घटक नहीं है संग सरकार को थे के बजट का ला चुका है उसके बारे में आर्थिकी के बारे में पहले ही डाल दिया गय है चले वाई सोरकान जी बहुत बढ़ी है सोसेल जी डीविकल पा रहा है देख लेते हैं सही जबाब इसका क्या है तो सही जबाब की अगर बात करें एकॉनमी में मलब ठीक है 27 वाला देखिए सी वाला बीनिवेस प्राप्तियां कल वाला बजट देख रहे थे निर्मला सी के बाद 27 के बाद 28 ठीक है नॉर्मल सा प्रशन है राजा चलाईया समीत संबंध बता दीजिए से जनसंख्या नहीं दी साक्षिक सुधार बैंकिंग आपका सुधार या कर सुधार साही जबाब क्या है इसका कमलेसर जी बैडी विकलप आप चुनने रश्मी बाला जी स्री है आपका स्री आ रहा है अंजो जी डी है देख लेते हैं सही जबाब 28 में अगर मैं आपसे सही जबाब की बात करूँ ठीक है तो इसका प्रशन जीनों ने भी कर सुधार को चुना एकदम सही है ठीक है राज है रगट्टा जैपुर में जहां सी में गाजियाबाद में सही जबाब बता ये जबाब 29 नमबर बता दीजिए एविकल डेविकल देखते हैं कौन होता है सही इसमें देखो सही जबाब क्या होगा है सर गट्टा मलब जहां समझ जो तीन विकल्ब एक जहीं से लग रहा ए तो इसको मारने में जो है लगबख चांसर होते हैं सही होने ये हैसर गट्टा की बात कुरू ये जानते हैं कहा पड़ता है ये बैंगलोर में आपका पड़ता है ठीक है बैंगलोर में पड़ता है तो यहां पर जो है चारा बीज उत्पादन फॉर्म है मैंने ये तो बताय यह प्रश्ण सामिल आया है लेकिन मैंने सिर्फ बताया था कि बैंगलोर में है ठीक है तो यह हैसर गट्टा नाम याद रखेगा इसका भूलिएगा मत चलिए उन्तिस के बाद तीस नंबर आपके सामने हैं तीस नंबर रिपोर्ट से समध्नित प्रश्ण है हमें इसा होगा प्रदुक की रिपोर्ट कौन जारी करता है आई एम एफ डबलू एफ विश्व बैंक इन में से कोई नहीं कोई और संस्था बैठी है बताएं चलिए वह सभी के जवाब आ रहे हैं ठीक है देख लेते हैं इसके सही जवाब की और अगर बढ़ें के दर जी ती से बी भी आ प्रदुक की रिपोर्ट के बारे में मैंने इसके बारे में चर्चा किया है आपसे प्रशनिक्स के आ चुके हैं आज आपका बैस्विक सुचना प्रदुक की रिपोर्ट भी आ गया ठीक है यह आपका विश्वार्थिक मंच जारी करता है तीस प्रशन आज की सीरीज के संबान होगा आपके द्वारा जित्ता वर्क होगा जो लोग नए है बाई चैनल सब्सक्राइब कर लें कोर्स से जरूर जुट जाएं कल चार फरोरी है चल कल से हमारा कोर्स यह प्रारम हो रहा है ठीक है यूपी-पी-पी-स का ठीक है सारी नोट्स और वगेरा यह सारी चीज 6007 इन सब नंबर पर कॉल करिए वाटसब करिए और कोर्स से ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इसमें पार्टिसिपेट करिए क्लास केदार जी मैं थोड़ा बाहर था काम की वज़े से इसलिए नहीं ले पाया बलकि कल जरूर होगी रिया जी ठीक है बिलकुल गुड़नाइट भाई बाई लंगल रिया जी कोसिस जरूर करूंगा लेकिन इसमय जो है इतने ज़्यादा काम हो रहे हैं ठीक है कि यह चीजे मैं कई दिन से कोसिस कर रहा हूँ सभी का बहुत स्वागत जो लोग नए है भाई अभी भी जाकर के आप डाउनलोड करिए और पहला डेमो टेस्ट आप देख लीजिए इसकी गुणवत्ता देख लीजिए उसके बाद जो है टेसरीज में आप लोग जरूर जोईन करें आपके जो हित्मित्र करना चाह रहे उनको भी बताईए पूरे माटेरियल हम लोग देही रहे मलब उनको सिर्फ प्रिंट कराके आपको पढ़ना है बागे समस्य है सुबह आठ बज़े सारी लोग ध्यान रखेगा करेंट के साथ एटेम पर मिलूँगा मैं करेंट के लिए ठीक है तो मस्त होकर पढ़िए हसी खुसी रही है कोई समस्या है टेलिग्राम पर आईए ठीक है मैं सारी चीजे आपसे जरूर डेसकस करता रहूंगा तो सभी का भाई धन्यवार टीम की यूर से मैं रमन मिश्रा आप सभी से विद्या लेता हूं सुबह फिर मिलते हैं 8 बजे ठीक है बाए बाए